Hello friends, welcome to our YouTube channel studyourlife. Friends, EduTeria का न्यू करंट अफेयर का बुक आया है, जो करंट अफेयर का बुक आपका वार्षिकांक है, यानी yearly current affair का बुक है। और ये करंट अफेयर आप देख सकते हैं यहाँ पे September 2022 से लेके September 2023 तक का करंट अफेयर है। ये शायद आपको नहीं दिख पा रहा होगा, यहाँ पे 2022 से 2022 लिखा हुआ है, 2022 से 2023 तक का करंट अफेयर पूरे एक साल का है। सर का बुक तो हर बार की तरह अच्छी बुक ही होती है, बट इस बार जो है ना बहुत बहुत अच्छी बुक है। रीज़न ऑफ कि इसमें ना जो बिहार सर, आपको पता है कि सर का Bihar special भी आता है, तो सर Bihar special को इसी बुक में इंक्लूड कर दिए हैं एक साइड से, ठीक है। पीछे आपको इसमें ना ये टू इन वन बुक है, इसमें दोनों बुक आपको मिल जाएगा। करंट अफेयर तो मिलेगा ही, साथ में Bihar special करंट अफेयर भी आपको इसमें दे दिया गया है पूरे एक साल का। तो काफ़ी अच्छी बुक है और इस बुक को आप परचेज करने के लिए का, काफ़ी कम प्राइस है, मतलब एक्सपेक्ट भी नहीं कर सकते हो आप कि इतना कम प्राइस में आपको दो बुक मिल रहा है। तो ये चीज़ मुझे बहुत अच्छा लगा कि सर फाइनली कुछ तो अच्छा लाए हैं इस बुक के लिए, और दो बुक खरीदना नहीं पड़ेगा, एक बुक में ही हम सभी लोग जो है पढ़ लेंगे, ठीक है फ्रेंड्स। तो चलिए इस बात को हम यहीं पे स्टॉप करते हैं, then हम अपने टॉपिक की ओर बढ़ते हैं। सबसे पहले आप विषय सूची देखेंगे। विषय सूची में आपको देखने को मिलेगा फटाफट से लेके यहाँ पे आप देख सकते हैं जो भी आपका नया टॉपिक है इसमें सारा इंक्लूड किया गया है। चंद्रयान थ्री से रिलेटेड भी क्वेश्चन आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो हम पेज नंबर 72, 72 तक करने वाले इस वीडियो के माध्यम से, एंड पार्ट टू आपका आएगा जो कि वन लाइनर होगा 73 से लेके 113 पेज नंबर तक। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। और ये देखिए इसी बुक में बिहार करंट अफेयर का विषय सूची आपको दिया हुआ है, यहाँ पे बिहार करंट अफेयर है फ्रेंड्स, ठीक है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। और मैं आपको बता दूं कि मैं जब वीडियो बनाती हूँ ना तो हम अपने आसपास के इन्वायरमेंट को कंट्रोल नहीं कर सकते, वहाँ पे हमारे अगल बगल में जो भी एक्टिविटी हो रही है उसको हम कंट्रोल नहीं कर सकते हैं। कोशिश करते हैं कि बाहर की आवाज़ें ना आए हमारे साइड से, बट ये थोड़ी सी भी आवाज़ को कैच करता है तो उसे हम नहीं कंट्रोल कर सकते। तो प्लीज़ आप लोग इस चीज़ बैकग्राउंड जो साउंड हो रहा है ना उस पर ध्यान ना दें। कभी किन्हीं किन्हीं लोगों का कोई और कमेंट आ जाता है, कोई मजाक करते हैं, ये क्या है, ये सब अच्छा नहीं लगता। आप बड़े स्टूडेंट हो, आप पढ़ने आते हो यहाँ पे, आप बच्चे क्लास के नहीं हो, आप जूनियर क्लास के नहीं हो, नाइन्थ टेंथ के स्टूडेंट नहीं हो जो कमेंट करते हो, है ना। तो आप सभी लोग बहुत सीनियर हो और आप लोग उस लेवल पे हो ना कि पूरा मेच्योर मेच्योर हो चुके हो आप। तो आप बैकग्राउंड पे ध्यान मत दो प्लीज़। एंड आप अपने जो अपने जिस काम के लिए हमारे चैनल पे आप आए हैं ना, आप उस चीज़ पे फोकस कीजिए, ठीक है। मैं सभी की नहीं बोल रही, सभी लोग बहुत समझदार हैं, बहुत अच्छे से आते हैं, सब लोग पढ़ते हैं। एक दो कमेंट आता है थोड़ा सा तो अच्छा नहीं लगता कि आप लोग ऐसा मत कीजिए, ठीक है। चलिए हम स्टार्ट करते हैं फटाफट डॉट हंड्रेड से।
अच्छा, एक चीज़ और कि आप ना अभी जो आप वीडियो देख रहे हैं इसका इसका वॉइस क्वालिटी कैसा है आप लोग कमेंट करके एक बार बताइएगा। अगर वॉइस क्वालिटी इसका ठीक है तो ठीक है, नहीं तो हम पहले जिससे बनाते थे हम उसे ही यूज़ करेंगे। तो प्लीज़ आप एक बार कमेंट करके बता दीजिएगा ना, तो हमें सेटिस्फेक्शन हो जाएगा कि चलो आप लोगों को वॉइस क्वालिटी पसंद है। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। सबसे पहले हम राष्ट्रीय देखेंगे। राष्ट्रीय फटाफट हंड्रेड डॉट कॉम में क्या दिया है कि रेलवे बोर्ड की पहली महिला सीईओ और अध्यक्ष कौन बनी? तो रेलवे बोर्ड की पहली महिला और सीईओ बनी है जया वर्मा शर्मा। जया वर्मा सिन्हा जो है, सॉरी जया वर्मा सिन्हा जो है रेलवे बोर्ड की पहली सीईओ और अध्यक्ष बनी है। कौन? जया वर्मा सिन्हा। 15 अगस्त 2023 को मनाया गया भारत के 77वें स्वतंत्रता दिवस का थीम था नेशन फर्स्ट ऑलवेज फर्स्ट। 15 अगस्त 2023 को 77वें स्वतंत्रता दिवस हम लोग मनाए हैं, जिसका थीम रखा गया है नेशन फर्स्ट ऑलवेज फर्स्ट। क्या थीम रखा गया है? Nation first always first. Free IVF उपचार की शुरुआत करने वाला भारत का पहला राज्य कौन बना? गोवा बना है। कौन बना है? गोवा। पहला। अच्छा, ये आईवीएफ होता क्या है? तो आईवीएफ की अगर हम बात करें कि आईवीएफ होता क्या है, तो आईवीएफ का मतलब होता है इन विट्रो फर्टिलाइजेशन। क्या होता है? इन विट्रो फर्टिलाइजेशन। ठीक है, तो आप समझ गए होंगे। तो पन, ये फ्री आईवीएफ यानी कि इन विट्रो फर्टिलाइजेशन उपचार की शुरुआत करने वाला भारत का पहला राज्य बना है कौन? गोवा बना है। ठीक है, किस शहर में भारत का पहला नाइट स्ट्रीट रेसिंग सर्किट बनाया गया है? तो चेन्नई तमिलनाडु में। चेन्नई तमिलनाडु में भारत का पहला नाइट स्ट्रीट रेसिंग सर्किट बनाया गया है। भारत का पहला एआई स्कूल शांतिगिरी विद्या भवन कहाँ खोला जाएगा? तो भारत का पहला भारत का पहला एआई स्कूल शांतिगिरी विद्या भवन को तिरुवनंतपुरम में खोला जाएगा। कहाँ पे? तिरुवनंतपुरम में। महाराष्ट्र सरकार ने पहले उद्योग रत्न पुरस्कार किसे सम्मानित किया? तो रतन टाटा को। महाराष्ट्र सरकार ने पहले उद्योग रत्न पुरस्कार से रतन टाटा को सम्मानित किया है। किसने? महाराष्ट्र सरकार ने। अमृत भारत योजना के तहत कितने रेलवे स्टेशनों को पुनर्विकास के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आधारशिला रखी है? तो 508। अमृत भारत योजना के तहत 508 रेलवे स्टेशन के पुनर्विकास के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आधारशिला रखी है। अमृत भारत योजना के तहत 508 रेलवे स्टेशन के पुनर्विकास के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आधारशिला रखी है। सीबीएसई ने कितने वर्ग तक की कक्षाओं में स्वस्थ और शारीरिक शिक्षा अनिवार्य कर दी है? तो एक से बारहवीं तक। कक्षा एक से लेकर बारहवीं तक के छात्रों को सीबीएसई ने स्वास्थ्य और शारीरिक शिक्षा का अनिवार्य कर दिया है, जो कि बहुत जरूरी है, है ना। जी ट्वेंटी देशों को समर्पित टुगेदर we art नामक विशेष विशेष कला प्रदर्शनी की शुरुआत बिहार संग्रहालय पटना में किया गया। जी ट्वेंटी देशों को समर्पित टुगेदर we art, क्या है? टुगेदर we art नामक विशेष कला प्रदर्शनी की शुरुआत बिहार संग्रहालय पटना में किया गया।
श्रीनगर के डल झील में देश का पहला तैरता हुआ I have space store launch किया गया है अमेजॉन इंडिया के द्वारा। याद रखिएगा कि श्रीनगर के डल झील में देश का पहला तैरता हुआ I have space centre को लॉन्च किया है अमेजॉन इंडिया ने। किसने? अमेजॉन इंडिया ने। भारत का पहला कृषि डेटा एक्सचेंज कहाँ लॉन्च किया गया? तो भारत का पहला कृषि डेटा एक्सचेंज को हैदराबाद में लॉन्च किया गया है। भारत का पहला कृषि डेटा एक्सचेंज को कहाँ लॉन्च किया गया दोस्तों? हैदराबाद में। देश का पहला वैदिक थीम पार्क वाला देश का पहला वैदिक थीम पार्क वाला वेदवन खुल रहा है नोएडा उत्तर प्रदेश में। देश का पहला वैदिक थीम पार्क वाला वेदवन कहाँ से खुलेगा? नोएडा उत्तर प्रदेश में। यहाँ जो है आपको वेदों से संबंधित ज्ञान मिलेगा, है ना, वेदों से संबंधित सब कुछ दिखाया गया है। किसकी अध्यक्षता में केंद्र सरकार ने एक राष्ट्र एक चुनाव के अध्ययन के लिए आठ सदस्यीय समिति का गठन किया है? रामनाथ कोविंद। रामनाथ कोविंद की अध्यक्षता में केंद्र सरकार ने एक राष्ट्र एक चुनाव के अध्ययन के लिए आठ सदस्यीय समिति का गठन किया है। किसने? केंद्र सरकार ने रामनाथ कोविंद की अध्यक्षता में। दुनिया का सबसे बड़ा कार्यालय भवन किस शहर में निर्मित किया गया है? तो सूरत गुजरात में। दुनिया का सबसे बड़ा कार्यालय भवन जो है वो सूरत गुजरात में निर्मित किया गया है। अगला है, उत्तरी चैनल को पार करने वाली दुनिया की सबसे कम उम्र की व्यक्ति बने हैं अंशुमन झिंगरन। अंशुमन झिंगरन जो है उत्तरी चैनल को पार करने वाले दुनिया के सबसे कम उम्र के व्यक्ति बने हैं। कौन? अंशुमन झिंगरन। रिश्वत रोधी प्रबंधन प्रणाली के लिए प्रमाणित होने वाला देश का पहला सार्वजनिक क्षेत्र उद्यम बना है ओएनजीसी। रिश्वत रोधी प्रबंधन प्रणाली के लिए प्रमाणित होने वाला देश का पहला सार्वजनिक क्षेत्र उद्यम बना है ओएनजीसी। आगे है भारत का पहला स्वदेशी car crash test programme Bharat NCAP. Bharat NCAP programme को लागू किया गया एक अक्टूबर 2023 से। याद रखिएगा कि भारत का पहला स्वदेशी car crash test programme Bharat NCAP programme को लॉन्च लागू किया गया है एक अक्टूबर 2023 से। उड़ीसा की कैबिनेट ने कुई भाषा, उड़ीसा की कैबिनेट जो है इसने कुई भाषा को संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल की सिफारिश की है। ठीक है, अभी तक हमारे संविधान में 22 भाषा शामिल है, है ना, 22 भाषा को मान्यता प्राप्त है। एंड नेक्स्ट आप देखिएगा कि उड़ीसा की कैबिनेट जो है वो कोई भाषा को शामिल करने के लिए सिफारिश कर रही है। तो फिर जब इसे शामिल कर दिया जाएगा तो 23 हो जाएगा, बट अभी शामिल नहीं किया गया है, इस बात को ध्यान रखिएगा। कि सरकार ने R O R O water ATM की शुरुआत की है? तो दिल्ली सरकार ने। दिल्ली सरकार ने आरओ वाटर एटीएम की शुरुआत की है। किसने? दिल्ली सरकार ने। ई स्पोर्ट्स जूनियर चैंपियनशिप के लिए भारत की पहली ऑनलाइन गेमिंग अकादमी की शुरुआत मध्य प्रदेश में की गई। ई स्पोर्ट्स जूनियर चैंपियनशिप के लिए भारत की पहली ऑनलाइन गेमिंग अकादमी की शुरुआत मध्य प्रदेश में की गई। वर्ल्ड सिटीज कल्चर फोरम में शामिल होने वाला भारत का पहला शहर बना है Bengaluru. World cities culture forum में शामिल होने वाला भारत का पहला शहर कौन बना? बेंगलुरु बना।
नेक्स्ट है कि किस राज्य में भारत का पहला मत्स्य पालन अटल इनोवेशन सेंटर स्थापित किया जाएगा? तो केरल में किया जाएगा। भारत का पहला मत्स्य पालन अटल इनोवेशन सेंटर केरल राज्य में स्थापित किया जाएगा। किस राज्य सरकार ने देश का पहला गिग वर्कर्स, क्या है गिग वर्कर्स मतलब पंजीकरण और कल्याण यानी रजिस्ट्रेशन, पंजीकरण और कल्याण विधेयक 2023 को पारित किया है? तो राजस्थान ने, राजस्थान राज्य सरकार ने देश का पहला गिग वर्कर्स को विधेयक 2023 को लॉन्च किया है। स्वा-, स्वास्थ्य के अधिकार को भी लॉन्च करने वाला सबसे पहला राज्य कर-, कर्नाटक ही है, हाँ सॉरी कर्नाटक बोलते हैं, सॉरी राजस्थान है, मिस्टेक से निकल गया। स्वास्थ्य अधिकार को लागू करने वाला भी राजस्थान ही पहला राज्य है। चार रनवे वाला भारत का पहला अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा बना है इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, नई दिल्ली। चार रनवे वाला भारत का पहला अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा बन चुका है इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, नई दिल्ली। मैकडोनाल्ड्स इंडिया ने किस शहर में देश का पहला एयरपोर्ट ड्राइव थ्रू रेस्तरां लॉन्च किया है? मुंबई। ध्यान रखिएगा कि मैकडोनाल्ड्स इंडिया ने मुंबई शहर में देश का पहला एयरपोर्ट ड्राइव थ्रू रेस्तरां को लॉन्च किया है। मैकडोनाल्ड इंडिया ने कहाँ पे? मुंबई शहर में। एकल उपयोग वाले प्लास्टिक के पुनर्चक्रण के लिए विस्तारित उत्पादक जिम्मेदारी क्रेडिट कार्ड पाने वाला देश का पहला शहरी निकाय इंदौर बना। एकल उपयोग वाले प्लास्टिक के पुनर्चक्रण के लिए विस्तारित उत्पादक जिम्मेदारी क्रेडिट कार्ड पाने वाला देश का पहला शहरी निकाय बना है इंदौर। इंदौर कहाँ है? मध्य प्रदेश में। हाल ही में जारी एक रिपोर्ट के अनुसार सूक्ष्म ऋण देने के मामले में भारत का अग्रणी राज्य बिहार है। <clears throat> हाल ही में जारी एक रिपोर्ट के अनुसार सूक्ष्म ऋण देने के मामले में भारत का अग्रणी राज्य अपना बिहार है। किस राज्य की एक निजी समाचार चैनल ने भारत का पहला क्षेत्रीय क्षेत्रीय कृत्रिम बुद्धिमत्ता यानी एआई समाचार एंकर लीसा को लॉन्च किया है? तो समाचार एंकर जो कि आपका एक एआई आधारित है उसे लॉन्च किया है उड़ीसा ने। लीसा इसका नाम है। अगला है कि गुजरात राज्य सरकार ने समर्पित सेमीकंडक्टर नीति 2022 से 27 जारी किया है। गुजरात राज्य सरकार ने गुजरात राज्य सरकार ने समर्पित सेमीकंडक्टर नीति 2022 से 27 को जारी किया है। उत्तर भारत का पहला स्किन बैंक खोला गया है सफरदज सफर सफदरजंग सफदरगंज सॉरी सफदरजंग ही है सफदरजंग अस्पताल नई दिल्ली में। उत्तर भारत का पहला स्किन बैंक खोला गया है सफदरजंग अस्पताल नई दिल्ली में। केंद्रीय गृह मंत्री ने शहीदों को श्रद्धांजलि देने के लिए किस शहर में बलिदान स्तंभ की आधारशिला रखी? तो श्रीनगर जम्मू कश्मीर में। केंद्रीय गृह मंत्री ने शहीदों को श्रद्धांजलि देने के लिए श्रीनगर जम्मू कश्मीर में बलिदान स्तंभ की आधारशिला रखी। किस राज्य सरकार ने <clears throat> Bharat की सबसे बड़ी निजी रेल फैक्ट्री की शुरुआत की? तो तेलंगाना में।
भारत की सबसे बड़ी निजी रेल फैक्ट्री की शुरुआत तेलंगाना राज्य में की गई। कहाँ पे दोस्तों? तेलंगाना राज्य में। विश्व के सबसे बड़े रामायण मंदिर विराट रामायण मंदिर का निर्माण पूर्वी चंपारण बिहार में किया जा रहा है, जो कि विश्व का सबसे बड़ा रामायण मंदिर होगा, जिसका नाम है विराट रामायण मंदिर और इसका निर्माण पूर्वी चंपारण बिहार में किया जा रहा है। हाल ही में किस राज्य की पुलिस ने देश की पहली ड्रोन पुलिस यूनिट को लॉन्च किया है? तो greater Chennai city police Tamil Nadu ने। Greater Chennai city police Tamil Nadu जो है इसने हाल ही में देश की पहली ड्रोन पुलिस यूनिट को लॉन्च किया है। ड्रोन पुलिस यूनिट को किसने? Greater Chennai city police Tamil Nadu ने। वित्त मंत्रालय की सिफारिश पर किस सरकारी तेल कंपनी को तेरहवीं महारत्न का दर्जा दिया गया है? तो ऑयल इंडिया लिमिटेड को। ऑयल इंडिया लिमिटेड लगा के अब तेरह महारत्न कंपनी हो चुका है, इसे याद रखिएगा। और वित्त मंत्रालय की सिफारिश पर इसे जो है महारत्न कंपनी का दर्जा दिया जा चुका है। किस शहर में भारत का पहला स्वदेशी रूप से विकसित magnetic resonance imaging scanner launch किया गया? नई दिल्ली में। नई दिल्ली शहर में भारत का पहला स्वदेशी रूप से विकसित मैग्नेटिक रिजोनेंस इमेजिंग एमआरआई, इसका फुल फॉर्म है मैग्नेटिक रिजोनेंस इमेजिंग स्कैनर को लॉन्च किया गया है नई दिल्ली में, जो कि भारत का स्वदेशी है। भारत का पहला राष्ट्रीय खेल विश्वविद्यालय मणिपुर में बनाया जा रहा है। भारत का पहला स्वदेशी सॉरी भारत का पहला राष्ट्रीय खेल विश्वविद्यालय मणिपुर राज्य में बनाया जा रहा है। अगला है पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन लिमिटेड की पहली महिला अध्यक्ष और प्रबंधक निदेशक परमिंदर चोपड़ा बने हैं। पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन लिमिटेड की पहली महिला अध्यक्ष और प्रबंधक निर्देशक बने हैं परमिंदर चोपड़ा। भारत का पहला थ्री डी प्रिंटेड डाकघर लॉन्च किया गया है बेंगलुरु शहर में। भारत का पहला थ्री डी प्रिंटेड डाकघर जो है इसे शुरू किया गया है बेंगलुरु शहर में। केंद्रीय बैंक डिजिटल मुद्रा के साथ interoperable UPI QR code को लॉन्च करने वाला पहला बैंक बना एचडीएफसी बैंक। केंद्रीय बैंक डिजिटल मुद्रा के साथ इंटरऑपरेबल कोड को लॉन्च किया है किसने? एचडीएफसी ने। केरल में ट्रिपल पी ट्रिपल पी यानी पीपी मॉडल पर आधारित भारत की पहली अटल टिंकरिंग लैब को लॉन्च करने के लिए किस कंपनी ने अटल इनोवेशन मिशन के साथ सहयोग किया है? ओप्पो इंडिया ओप्पो इंडिया के साथ किया है। केरल में ट्रिपल पी मॉडल पर आधारित भारत की पहली अटल टिंकरिंग लैब को लॉन्च करने के लिए ओप्पो ओप्पो कंपनी के साथ अटल इनोवेशन मिशन के साथ सहयोग किया। अगला है एक ट्रिलियन डॉलर सॉरी एक ट्रिलियन बाजार पंजीकरण तक पहुंचने वाली पहली भारतीय विमानन कंपनी बनी है इंडिगो। एक ट्रिलियन बाजार पंजीकरण तक पहुंचने वाली पहली भारतीय विमानन कंपनी बनी है इंडिगो।
रुपे क्रेडिट कार्ड के माध्यम से व्यापारियों के लिए यूपीआई भुगतान शुरू करने वाला भारत का पहला सार्वजनिक क्षेत्र का बैंक बना Canara bank. RuPay credit card के माध्यम से व्यापारियों के लिए यूपीआई भुगतान शुरू करने वाला भारत का पहला सार्वजनिक क्षेत्र का बैंक कौन बना है दोस्तों? केनरा बैंक बन चुका है। भारत का 100 प्रतिशत डाईमिथाइल ईथर ईंधन वाला ट्रैक्टर किसने विकसित किया है? तो आईआईटी कानपुर। आईआईटी कानपुर जो है वो भारत का पहला 100 प्रतिशत डाईमिथाइल ईथर ईंधन वाला ट्रैक्टर को विकसित किया है। भारत के राष्ट्रपति ने किस राज्य में भारत के सबसे बड़े उच्च न्यायालय का उच्च न्यायालय परिसर का उद्घाटन किया? तो झारखंड। भारत के राष्ट्रपति ने झारखंड राज्य में भारत के सबसे बड़े उच्च न्यायालय परिसर का उद्घाटन किया है। अब है अंतर्राष्ट्रीय। अब आपका आता है अंतर्राष्ट्रीय। अंतर्राष्ट्रीय में है कि किस समन्वित वैश्विक ऑपरेशन में America, France, Germany, Latvia, Romania, Netherland और यूके की कानून प्रवर्तन agency Qakbot malware malware network को नष्ट कर दिया। तो ऑपरेशन डक डक हंट, याद रखिएगा ऑपरेशन डक हंट जो है ये operation America, France, Germany, Latvia, Romania, Netherland और यूके की कानून प्रबंधन एजेंसी ने क्विक बोट मालवेयर नेटवर्क को नष्ट कर दिया है, मैलवेयर नेटवर्क को नष्ट कर दिया है। अगला है Indian Oil Corporation Limited IOCL और किस देश के बीच लागू स्थानीय मुद्रा निपटान एलसीएस एलसीएस प्रणाली के तहत कच्चे तेल का पहला लेन देन किया गया? तो UAE. Indian Oil Corporation Limited और यूएई देश के बीच स्थानीय मुद्रा निपटान प्रणाली के तहत कच्चे तेल का लेन देन किया गया है। किसके किसके बीच? आईओसीएल के बीच और यूएई के बीच। जो स्थानीय मुद्रा होगा उसी में लेन देन किया जाएगा। कच्चे तेल के लिए ध्यान रखिएगा। किस देश ने सरकारी स्कूल में मुस्लिम महिलाओं द्वारा पहने जाने वाले पूर्ण लंबाई के वस्त्र अबाया अबाया पहनने पर प्रतिबंध लगाया? तो फ्रांस। अबाया अबाया वो होता है बुर्का, जो अपने यहाँ बुर्का बोलते हैं उसे अबाया बोला जाता है, उसको पहनने पर प्रतिबंध लगा दिया है। ठीक है, किसने? फ्रांस ने। अगला है किस देश ने भारत के साथ व्यापार बढ़ाने के लिए अलाइव विद अपॉर्चुनिटीज अभियान शुरू किया है? तो ब्रिटेन। ब्रिटेन जो है भारत देश के साथ व्यापार करने बढ़ाने के लिए अलाइव विद अपॉर्चुनिटीज अभियान शुरू किया है ब्रिटेन और भारत ने मिलकर। 14 जुलाई 2023 को फ्रांस में आयोजित बास्टिल डे परेड में मुख्य अतिथि कौन बने थे? तो अपने देश के प्रधानमंत्री PM Narendra Modi. Mister PM Narendra Modi जो हैं इन्होंने 14 जुलाई 2023 को फ्रांस में आयोजित बास्टिल डे परेड में मुख्य अतिथि बने थे।
इंटरनेशनल एमी डायरेक्टेड क्या है, एमी डायरेक्टेड अवार्ड पाने वाली पहली भारतीय महिला बनी है Ekta Kapoor. International Emmy directed award पाने वाली पहली भारतीय एकता कपूर बनी है। तीसरा विश्व हिंदी सम्मेलन का आयोजन नवंबर नवंबर 2023 में बैंकॉक थाईलैंड में किया गया। तीसरा विश्व हिंदी सम्मेलन का आयोजन नवंबर 2023 में बैंकॉक थाईलैंड में किया गया। उबिनास ज्वालामुखी में विस्फोट के कारण 60 दिनों के आपातकाल की घोषणा पेरू ने किया है। उबिनास ज्वालामुखी में विस्फोट के कारण 60 दिनों के आपातकाल की घोषणा पेरू ने किया है। और अच्छा, एक एक स्वास्थ्य के कारण भी इसने आपातकाल घोषित किया है, वो कौन सा बीमारी के कारण आप लोग कमेंट करके बताएंगे। speedy में मैं बताई हूँ, वो मैं भी आपको इसमें ना मिले, लेकिन speedy जब पढ़ाई हूँ उसमें बताई हूँ। एशिया प्रशांत मनी लॉन्ड्रिंग पर पर्यवेक्षक का दर्जा पाने वाला पहला देश है यूएई। एशिया प्रशांत मनी लॉन्ड्रिंग पर पर्यवेक्षक का दर्जा पाने वाला पहला देश कौन है? यूएई यानी संयुक्त अरब अमीरात है। अगला है कि किस देश के चिड़ियाघर में दुनिया के पहले दुर्लभ जिराफ का जन्म हुआ जिसके शरीर पर कोई भी धारी नहीं है? तो अमेरिका। याद रखिएगा कि अमेरिका देश के चिड़ियाघर में दुनिया के दुर्लभ जिराफ का जन्म हुआ है जिसके शरीर में कोई भी धारी नहीं है। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा के लिए एआई के खतरों पर चर्चा के लिए यूके के यूके अध्यक्षता में बैठक की है। याद रखिएगा कि संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा के लिए एआई खतरों पर चर्चा के लिए यूके की अध्यक्षता में बैठक की है। बिम्स्टेक की पहली विदेश मंत्रियों की बैठक कहाँ आयोजित की गई? तो बिम्स्टेक की पहले विदेश मंत्रियों की बैठक बैंकॉक थाईलैंड में की गई। बिम्स्टेक बिम्स्टेक की अगर बात करें हम तो मैं आपको बता दूं एक मिनट, बिम्स्टेक की अगर बात करूं तो बिम्स्टेक की बात करूं तो इसमें सदस्य देश की संख्या जो है वो हो जाएगा आपका, एक तो भारत है बिम्स्टेक में, भारत है, उसके उसके बाद है बांग्लादेश, बांग्लादेश भी है। देखिए मैं फिंगर का यूज़ करती हूँ तो राइटिंग यहाँ पे अच्छा नहीं होता है। भूटान, भूटान है, कौन कौन हो गया? भूटान, बांग्लादेश, भारत हो गया। उसके बाद है नेपाल, नेपाल है, म्यांमार है, कौन है? म्यांमार, म्यांमार है, फिर थाईलैंड है, थाईलैंड है एंड उसके बाद एक श्रीलंका है। कौन है? श्रीलंका। यही सात देश जो है आपका बिम्स्टेक में सम्मिलित सात सदस्य है, ठीक है, इसे याद रखिएगा। और ये सात देश है जिसमें से कि पांच दक्षिण एशिया से हैं, जिनमें बांग्लादेश, भूटान, भारत, नेपाल और श्रीलंका शामिल है, और दो म्यांमार और थाईलैंड दक्षिण से हो जाएंगे, ठीक है। और पता है मैं आपको देश का नाम क्यों बताई? क्योंकि हाल ही में जो एस डी एफ ओ सी का एग्जाम हुआ था तो आपने देखा था कि जी ट्वेंटी कहाँ पे हुआ बैठक, सब लोग याद करके गए थे। क्वेश्चन क्या पूछा कि जी ट्वेंटी में कितने जो सदस्य हैं वो कौन इसमें से नहीं है। तो इसलिए मैं कोशिश करूँगी कि जितना भी सदस्य देश का नाम आएगा ना, मतलब इस टाइप के जो भी आएंगे, मैं उस सदस्य देशों का नाम आप लोगों को जरूर रिपीट कर दूँ ताकि आप लोग एग्जाम में एक नंबर ना छूटे, ठीक है ना। <clears throat> तो ये समझ गए, आगे देखते हैं। आगे क्या था यहाँ पे, जुलाई 2023 में जारी हेनले पासपोर्ट सूचकांक 2023 के अनुसार किस देश के पास विश्व का सबसे शक्तिशाली पासपोर्ट है? तो वो सिंगापुर के पास। जुलाई 2023 में जारी हेनले पासपोर्ट सूचकांक 2023 के अनुसार सबसे शक्तिशाली पासपोर्ट अभी जो है वर्तमान में वो सिंगापुर के पास है। भारत ने किस शहर में आईआईटी दिल्ली का पहला परिसर स्थापित करने के लिए यूएई के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है? तो अबू धाबी। याद रखिएगा, भारत जो है अबू धाबी के आई सॉरी भारत ने अबू धाबी शहर में आईआईटी दिल्ली का पहला परिसर स्थापित करने के लिए यूएई के साथ समझौता किया है। समलैंगिक विवाह की अनुमति देने वाला पहला मध्य यूरोपीय देश एस्टोनिया बना है। समलैंगिक विवाह को अनुमति देने वाला पहला मध्य यूरोपीय देश बना है <clears throat> एस्टोनिया। सुपरमार्केट में सिंगल यूज प्लास्टिक उत्पाद बैग पर प्रतिबंध लगाने वाला दुनिया का पहला देश बना है न्यूजीलैंड। सुपरमार्केट में सिंगल यूज प्लास्टिक उत्पाद बैग पर प्रतिबंध लगाने वाला दुनिया का पहला देश कौन बना? न्यूजीलैंड। हाल ही में किस देश में स्थित माउंट मेयोनो ज्वालामुखी में विस्फोट की घटना हुई है? तो फिलीपींस में। हाल ही में फिलीपींस देश में स्थित माउंट मेयोनो ज्वालामुखी में विस्फोट हुई है। कहाँ पे? फिलीपींस देश में। किस देश की rail company Alstom Alstom sleeper सुविधा के पास 100% एल्युमिनियम बॉडी वाली वंदे भारत ट्रेन का निर्माण करेगी? तो वो फ्रांस। फ्रांस देश की रेल कंपनी एल्स्टॉम स्लीपर सुविधा के साथ 100 एल्युमिनियम बॉडी वाली वंदे भारत ट्रेन का निर्माण करेगी। कौन? फ्रांस करेगा। ऑस्ट्रेलिया के रिजर्व बैंक की पहली महिला गवर्नर बनी है मिशेल बुलॉक। ऑस्ट्रेलिया के आरबीआई बैंक की पहली महिला गवर्नर बनी है मिशेल बुलॉक। दक्षिण एशिया में पहला सेंटर फॉर स्पेसीज सर्वाइकल क्षेत्रीय केंद्र किस देश में स्थापित किया जाएगा? तो भारत में। दक्षिण एशिया में पहले centre for species survival survival क्षेत्रीय केंद्र जो है यह स्थापित किया जाएगा भारत में। कहाँ पे? भारत में। आगे देखते हैं। विश्व का पहला तरल हाइड्रोजन संचालित फेरी एम एफ हाइड्रा जो है वो नॉर्वे देश में चलाया जाएगा। विश्व का पहला तरल हाइड्रोजन संचालित फेरी एम एफ हाइड्रा को नॉर्वे देश में चलाया जाएगा। दुबई एयरपोर्ट पर दुनिया के पहले रोबोटिक चेक इन सहायक को लॉन्च किया गया है, जिसका नाम रखा गया है सारा। दुबई एयरपोर्ट पर दुनिया के पहले रोबोटिक चेक इन से रोबोटिक चेक इन सहायक को लॉन्च किया गया है, जिसका नाम क्या रखा गया? सारा।
भारत, फ्रांस और यूएई के बीच त्रिपक्षीय समुद्री अभ्यास 2023 का पहला संस्करण ओमान की खाड़ी में आयोजित हुआ। भारत, फ्रांस और यूएई देश के बीच त्रिपक्षीय समुद्री अभ्यास 2023 का आयोजन ओमान की खाड़ी में किया गया, जो कि पहला संस्करण था। किस देश ने विश्व की सबसे शक्तिशाली हाइपरसोनिक पवन सुरंग जे एफ ट्वेंटी टू का उद्घाटन किया है? तो चीन। हाइपरसोनिक पवन सुरंग है जिसका नाम है जे एफ ट्वेंटी टू और इसका उद्घाटन चीन ने किया है। एशिया के सबसे बड़े चार मीटर इंटरनेशनल लिक्विड टेलीस्कोप का उद्घाटन उत्तराखंड ने किया। एशिया के सबसे बड़े इंटरनेशनल लिक्विड टेलीस्कोप का उद्घाटन उत्तराखंड देश ने किया है। <clears throat> सॉरी, उत्तराखंड देश में बोल दी, सॉरी, राज्य ने किया है, मिस्टेक से निकल गया। एशिया के सबसे बड़े राज्य, राज्य बोलना चाहिए मेरे को। एशिया के सबसे बड़े इंटरनेशनल लिक्विड टेलीस्कोप का उद्घाटन उत्तराखंड राज्य ने किया है। ठीक है, मुझे पता है इस पे भी गलत कमेंट आएंगे, बट हो जाता है स्लिप ऑफ टंग, कोई बड़ी बात नहीं है। विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी, किस राज्य में भारत का पहला मानव रहित हवाई प्रणाली सामान्य परीक्षण केंद्र स्थापित किया जाएगा? तो तमिलनाडु में। तमिलनाडु राज्य में भारत का पहला मानव रहित हवाई प्रणाली सामान्य परीक्षण केंद्र स्थापित किया जाएगा। कहाँ पे? तमिलनाडु में। भारत के पहले सौर मिशन का नाम क्या है? आदित्य एल वन नाम है, जो कि भारत का पहला सौर मिशन है जिसका नाम है आदित्य एल वन। किस कंपनी ने दुनिया का पहला मीथेन तरल ऑक्सीजन अंतरिक्ष रॉकेट जी क्यू टू को लॉन्च किया है? जी क्यू टू को तो लैंड स्पेस, चीन की कंपनी है लैंड स्पेस ने जी क्यू टू को लॉन्च किया है, जो कि दुनिया का पहला मीथेन तरल ऑक्सीजन अंतरिक्ष रॉकेट है जिसका नाम है जी क्यू टू। किस देश ने अपना पहला open source desktop operating system open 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 Kylin जारी किया है? तो वो है चीन। चीन देश जो है इसने क्या किया है? तो ओपन काइलिन जो है इसे जारी किया है किसने? चीन ने। याद रखिएगा, ओपन काइलिन किसने जारी किया है? चीन ने किया है। अगला है कि किस केंद्र शासित प्रदेश ने मानसिक स्वास्थ्य सेवा प्रदान करने के लिए भारत का पहला टेली मानस चैटबॉट लॉन्च किया है? तो टेली मानस चैटबॉट को लॉन्च किया है जम्मू कश्मीर ने। टेली मानस चैटबॉट को लॉन्च किया है जम्मू कश्मीर ने, जिससे कि मानसिक स्वास्थ्य सेवाएं प्रदान किया जाएगा, जो कि भारत का पहला है। अगला है मानसिक स्वास्थ्य स्थितियों के चिकित्सा उपचार हेतु M D M A, M D M A और मैजिक मशरूम का उपयोग की अनुमति देने वाला दुनिया का पहला देश बना है ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया देश जो है वो दुनिया का पहला देश है जिसने मानसिक स्वास्थ्य स्थिति के चिकित्सा उपचार के लिए एम डी एम ए और मैजिक मशरूम का उपयोग को अनुमति दिया है। सरोगेसी तकनीक से जन्मे भारत के पहले साहिवाल नस्ल के बछड़े का नाम क्या है? पद्मावती। सरोगेसी तकनीक से जन्मे भारत के पहले साहिवाल नस्ल के बछड़े का नाम पद्मावती है। हाइड्रोजन से चलने वाली ट्रेन के लिए भारत का पहला हाइड्रोजन संयंत्र जो है ये बनाया गया हरियाणा राज्य में। हाइड्रोजन से चलने वाली ट्रेनों के लिए भारत का पहला हाइड्रोजन संयंत्र बनाया गया हरियाणा राज्य में।
National botanical research institute NBRI द्वारा विकसित 108 पंखुड़ियों वाले किस फूल के किस्म नमो 108 का अनावरण किया गया? तो कमल। याद रखिएगा कि national botanical research institute NBRI द्वारा विकसित किया गया है 108 पंखुड़ी वाला फूल जिस किस्म का नाम है नमो 108 और ये कमल की किस्म है। नमो 108 कमल की किस्म है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के घोषणा के अनुसार चंद्रमा पर जिस जगह पर विक्रम लैंडर उतरा उस बिंदु को किस नाम से जाना जाएगा? शक्ति पॉइंट। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। प्रधानमंत्री मोदी जी के घोषणा के अनुसार चंद्रमा पर जिस जगह विक्रम लैंडर उतरा है उस बिंदु का नाम रखा गया है शक्ति पॉइंट। अब खेलकूद से संबंधित आपका है, किस टीम ने 23 साल बाद डुरंड कप 2023 का खिताब जीता है? तो मोहन बगान सुपर जॉइंट्स ने। मोहन बगान सुपर जॉइंट्स ने 23 साल बाद डुरंड कप 2023 का खिताब जीता है। किस हॉकी टीम ने पाकिस्तान को हराकर अपना पहला hockey five S Asia cup जीता है? तो भारत। भारत देश ने भारत देश की टीम ने पाकिस्तान को हराकर अपना पहला हॉकी फाइव एस को एशिया कप को जीता है। विश्व एथलीट चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले भारतीय नीरज चोपड़ा बने हैं। विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले भारतीय बने हैं नीरज चोपड़ा, जो कि जैवलिन थ्रो से संबंधित है। जैवलिन थ्रो मतलब भाला फेंक से। इंस्टाग्राम पर इंस्टाग्राम पर 600 मिलियन फॉलोअर्स पाने वाले पहले व्यक्ति बने हैं क्रिस्टियानो रोनाल्डो। शतरंज विश्व कप के फाइनल में पहुंचने वाले दूसरे भारतीय खिलाड़ी एवं फाइनल में पहुंचने वाले सबसे कम उम्र के खिलाड़ी आर प्रज्ञानंद बने हैं। याद रखिएगा कि शतरंज विश्व कप के फाइनल में पहुंचने वाले, एक मिनट साउंड चेक कर लेते हैं, हाँ ठीक है। शतरंज विश्व कप के फाइनल में पहुंचने वाले दूसरे भारतीय खिलाड़ी एवं फाइनल में पहुंचने वाले सबसे कम उम्र के खिलाड़ी कौन बने हैं? आर प्रज्ञानंद बने हैं। आगे है कि किस देश ने इंग्लैंड को हराकर पहली बार महिला फीफा वर्ल्ड कप का खिताब जीता है? तो स्पेन। स्पेन देश ने इंग्लैंड को हराकर पहली बार महिला फीफा वर्ल्ड कप का खिताब जीता है। आगे है फीफा वर्ल्ड कप के मुकाबले में हिजाब पहनकर खेलने वाली पहली महिला फुटबॉलर नोहेला बेंजिना बनी है मोरक्को की। नोहेला बेंजिना जो है मोरक्को की खिलाड़ी हैं और इन्होंने फीफा वर्ल्ड कप के मुकाबले में हिजाब पहनकर खेलने वाली पहली फुटबॉलर महिला बनी है। विश्व के सबसे कम उम्र के विश्व के सबसे कम उम्र के एफ I D rated शतरंज खिलाड़ी तेजस तिवारी हैं उत्तराखंड राज्य के। विश्व के सबसे कम उम्र के एफ I D rated शतरंज खिलाड़ी तेजस तिवारी हैं कहाँ के? उत्तराखंड राज्य के। महिला कैरेबियन प्रीमियर लीग के लिए अनुबंधित होने वाली पहली भारतीय क्रिकेटर श्रेयंका पाटिल बनी है। महिला कैरेबियन प्रीमियर लीग की अनुबंधित होने वाली पहली भारतीय क्रिकेटर श्रेयंका श्रेयंका पाटिल बनी है। भारत की पहली महिला कबड्डी लीग 2023 का आयोजन किया गया दुबई में। भारत की पहली महिला कबड्डी लीग 2023 का आयोजन कहाँ किया गया? दुबई में।
आगे आपका पर्यावरण से रिलेटेड आता है, पर्यावरण परिस्थिति, इसे भी देखते हैं। ब्रिटिश अंटार्कटिक सर्वेक्षण के शोधकर्ता के अनुसार अंटार्कटिका के कौन से प्रसिद्ध जीव जीव अर्थ विलुप्त, क्या नाम है इसका, अर्थ विलुप्ति के गंभीर खतरे का समा, सम, सामना कर रहे हैं? तो सम्राट पेंगुइन। सम्राट पेंगुइन जो है वो ब्रिटिश अंटार्कटिक सर्वेक्षण के शोधकर्ता के अनुसार अंटार्कटिका के प्रसिद्ध जीव अर्थ विलुप्ति के कगार पर हैं। और इस बात को, इस नाम को याद रखिएगा, ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा कि सम्राट पेंगुइन किस खतरे का सामना कर रहा है, तो अर्थ विलुप्ति का, अर्ध विलुप्ति का। 2005 से 2019 तक 14 वर्ष में भारत की उत्सर्जन तीव्रता का दर 33% की कमी आई है। भारत में उत्सर्जन तीव्रता का 33% कमी आई है। राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन संस्थान की पहली ब्रांड एम्बेसडर बनी है मैथिली ठाकुर। राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन संस्थान की पहली ब्रांड एम्बेसडर मैथिली ठाकुर, जो कि लोक गायिका हैं, वो बनी हैं। भारत का पहला निजी hill station Lavasa hill station Maharashtra में है। भारत का पहला निजी hill station Lavasa hill station कहाँ है? महाराष्ट्र राज्य में। वृक्षारोपण जन अभियान 2023 के तहत 22 जुलाई 2023 को 30 करोड़ से अधिक पौधारोपण का कीर्तिमान बनाया उत्तर प्रदेश ने। उत्तर प्रदेश जो है वो वृक्षारोपण जन अभियान 2023 के तहत 22 जुलाई 2023 को 30 करोड़ से अधिक पौधारोपण का कीर्तिमान बनाया उत्तर प्रदेश ने। इंस्टीट्यूट ऑफ डायरेक्टर्स के द्वारा किस कंपनी को पावर ट्रांसमिशन सेक्टर में गोल्डन पीकॉक पर्यावरण प्रबंधन का पुरस्कार 2023 दिया गया है? तो दिया गया है अडानी ट्रांसमिशन लिमिटेड को। इंस्टीट्यूट ऑफ डायरेक्टर्स द्वारा अडानी ट्रांसमिशन लिमिटेड कंपनी को पावर ट्रांसमिशन सेक्टर में गोल्डन पीकॉक पर्यावरण प्रबंधन पुरस्कार 2023 दिया गया। हरित हाइड्रोजन पर तीन दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय ग्रीन हाइड्रोजन सम्मेलन का आयोजन नई दिल्ली में किया गया। हरित हाइड्रोजन पर तीन दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय ग्रीन हाइड्रोजन सम्मेलन नई दिल्ली में किया गया। गुइलेन बैरे सिंड्रोम, यही मैं बताने वाली थी कि कौन कौन सी बीमारी के कारण है ना। गुइलेन बैरे सिंड्रोम के बढ़ते मामले को देखते हुए जो है नब्बे दिनों का हेल्थ इमरजेंसी लगाया है पेरू ने, हेल्थ इमरजेंसी। विश्व का पहला जटायु संरक्षण और प्रजनन केंद्र जो है वो उत्तर प्रदेश राज्य में विकसित किया गया है। विश्व का पहला जटायु संरक्षण और प्रजनन केंद्र जो है वो यूपी राज्य में विकसित किया जा रहा है। भारत का पहला कार्बन न्यूट्रल गांव विकसित किया गया भिवाड़ी महाराष्ट्र में। भिवंडी महाराष्ट्र में एक गांव है जिसे कार्बन न्यूट्रल गांव विकसित किया गया है। <clears throat> अब एक केंद्रीय बजट 2023-24 के कुछ महत्वपूर्ण शब्द और उसके फुल फॉर्म। सबसे पहले L I F life, life का फुल फॉर्म है life style for environment, life style for environment. U I D F, U I D F का फुल फॉर्म है urban infrastructure development fund, urban infrastructure development fund.
गोवर्धन, गोवर्धन का फुल फॉर्म है galvanising organic bio agro resource Dhan. PM Pranam, PM Pranam का फुल फॉर्म है PM programme for restoration awareness nourishment and ameliorations of mother earth. क्या है पीएम प्रणाम का full form? PM programme for restoration awareness nourishment and ameliorations of mother earth. PM Vikas, PM Vikas का फुल फॉर्म है पीएम विश्वकर्मा कौशल सम्मान, पीएम विश्वकर्मा कौशल सम्मान। मिस्टी का फुल फॉर्म है mangrove initiative for shoreline habitats and tangible incomes, है ना। Mangrove initiative for shoreline habitats and tangible incomes जो है वो मिस्टी का फुल फॉर्म है। पीएसीएस, पीएसीएस का फुल फॉर्म है primary agriculture credit societies, primary agriculture credit societies PACS का फुल फॉर्म है। भारत श्री, भारत श्री का फुल फॉर्म है भारत शेयर्ड रिप्रोज रिपोसे रिपोज क्या बोलते हैं उसको, रिपोजिटरी ऑफ इंस्क्रिप्शंस, है ना। भारत श्री का फुल फॉर्म है Bharat share repository of inscriptions. LGD, LGD का फुल फॉर्म है lab ground diamonds, lab ground diamonds LGD का फुल फॉर्म है। जैम का फुल फॉर्म है जनधन आधार मोबाइल, जैम का फुल फॉर्म क्या है? जनधन आधार मोबाइल, ठीक है। चलिए ये हो गया, आगे इधर देखते हैं। अगला टॉपिक है 2022 से 23 में आयोजित किए गए राष्ट्रीय महोत्सव को से देखते हैं। आदि पेरक्कू उत्सव, आदि पेरक्कू उत्सव को अगस्त 2023 में मनाया है तमिलनाडु ने। आदि पेरक्कू उत्सव अगस्त 2023 में तमिलनाडु राज्य में मनाया गया। कहाँ पे? तमिलनाडु राज्य में। पुस्त पुस्तकालय महोत्सव नई दिल्ली में मनाया गया। पुस्तकालय महोत्सव को नई दिल्ली में मनाया गया अगस्त 2023 में। बोनालू त्यौहार हैदराबाद तेलंगाना राज्य ने मनाया है बोनालू त्यौहार को जुलाई 2023 में। बोनालू हैदराबाद तेलंगाना में मनाया गया, सॉरी हैदराबाद तेलंगाना में मनाया गया 2023 जुलाई महीने में। चचिन ग्रेजिंग महोत्सव, चचिन ग्रेजिंग महोत्सव जुलाई 2023 में अरुणाचल प्रदेश द्वारा मनाया गया है। चचिन ग्रेजिंग महोत्सव को अरुणाचल प्रदेश राज्य ने। चिखल कालो उत्सव, चिखल कालो उत्सव को गोवा द्वारा मनाया गया जून 2023 में चिखल कालो उत्सव को। वित्सता महोत्सव जून 2023 में जम्मू कश्मीर ने मनाया है वित्सता महोत्सव को। वित्सता किस नदी की प्राचीन नाम है? झेलम की प्राचीन नाम है वित्सता। इसे आप याद रखिएगा और इसे जो है इस फेस्टिवल को जम्मू कश्मीर ने मनाया है। हेमिस, हेमिस महोत्सव जून 2023 में लद्दाख द्वारा सेलिब्रेट किया गया हेमिस महोत्सव, हेमिस महोत्सव लद्दाख ने मनाया है। उसके बाद नेक्स्ट है आपका <clears throat> राजा कृषि महोत्सव जून 2023 में, राजा कृषि महोत्सव जून 2023 में उड़ीसा द्वारा मनाया गया।
पहला जनजातीय खेल महोत्सव जून 2023 में भुवनेश्वर ने मनाया। पहला जनजातीय खेल महोत्सव जून 2023 में भुवनेश्वर ने मनाया। लेवेंडर महोत्सव को जून 2023 में जम्मू कश्मीर ने मनाया है लेवेंडर को। लेवेंडर एक फूल है, वहाँ का फ्लावर का नाम है लेवेंडर, है ना। बिहान मेला, बिहान मेला को कौन जनजाति द्वारा मनाया गया है? उड़ीसा में मई 2023 में कौन जनजाति द्वारा बिहान मेला को मनाया गया उड़ीसा में। मोनलम चेनमो फेस्टिवल लद्दाख ने मनाया है 2023 में मोनलम चेनमो फेस्टिवल। माता खीर भवानी मेला ये जम्मू कश्मीर ने सेलिब्रेट किया है माता खीर भवानी मेला 2023 को। थावे महोत्सव को मनाया है गोपालगंज बिहार ने अप्रैल 2023 में थावे महोत्सव गोपालगंज बिहार में। गज उत्सव, गज मतलब होता है हाथी, संस्कृत शब्द है गज। इसे काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान असम के द्वारा गज उत्सव को मनाया गया है। मातुआ धर्म महामेला, मातुआ धर्म महामेला आयोजित किया है पश्चिम बंगाल ने। मातुआ धर्म महामेला पश्चिम बंगाल द्वारा सेलिब्रेट किया गया है। सियांग उनिंग महोत्सव अरुणाचल प्रदेश ने मनाया है सियांग उनिंग महोत्सव को किसने? अरुणाचल प्रदेश ने। भूमचू महोत्सव सिक्किम द्वारा मनाया गया है भूमचू महोत्सव को मार्च 2023 में। राष्ट्रीय युवा संसद महोत्सव नई दिल्ली ने सेलिब्रेट किया है राष्ट्रीय युवा संसद महोत्सव को मार्च 2023 में। राष्ट्रीय युवा महोत्सव, राष्ट्रीय युवा संसद महोत्सव को नई दिल्ली में मनाया गया। काला घोड़ा कला महोत्सव मुंबई द्वारा मनाया गया। काला घोड़ा कला महोत्सव मुंबई में। आदि महोत्सव नई दिल्ली में। <clears throat> आदि महोत्सव कहाँ मनाया गया? नई दिल्ली में। राष्ट्रीय संस्कृति महोत्सव फरवरी 2023 में मुंबई ने सेलिब्रेट किया है 11 से 19 फरवरी के बीच राष्ट्रीय सांस्कृतिक महोत्सव को 11 से 19 फरवरी मुंबई में। राष्ट्रीय सांस्कृतिक महोत्सव चौदहवां था जो कि बीकानेर राजस्थान में मनाया गया, 25 फरवरी से 5 मार्च तक चला था। राष्ट्रीय सांस्कृतिक महोत्सव का चौदहवां बीकानेर राजस्थान में मनाया गया। खजुराहो नृत्य महोत्सव मध्य प्रदेश में, खजुराहो नृत्य महोत्सव मध्य प्रदेश राज्य में। एलोरा अजंता अंतर्राष्ट्रीय महोत्सव महाराष्ट्र में, एलोरा अजंता अंतर्राष्ट्रीय महोत्सव मनाया गया महाराष्ट्र में फरवरी 2023 में। ऑरेंज फेस्टिवल जनवरी 2023 में कोहिमा नागालैंड में मनाया गया ऑरेंज फेस्टिवल कोहिमा नागालैंड में। तोरगया उत्सव अरुणाचल प्रदेश में मनाया गया तोरगया उत्सव अरुणाचल प्रदेश में। अंतर्राष्ट्रीय पतंग महोत्सव जनवरी 2023 में अहमदाबाद ने मनाया है अंतर्राष्ट्रीय पतंग महोत्सव को जनवरी 2023 अहमदाबाद में। मेला माघी, मेला माघी पंजाब मनाया गया है जनवरी 2023 में मेघा मेला माघी को पंजाब ने। विज्ञान साहित्य महोत्सव भोपाल द्वारा सेलिब्रेट किया गया है। विज्ञान साहित्य महोत्सव को भोपाल ने सेलिब्रेट किया है।
अवतार महोत्सव, अवतार महोत्सव जनवरी 2023 में राजस्थान में मनाया गया। अवतार महोत्सव राजस्थान में। परशुराम कुंड महोत्सव अरुणाचल प्रदेश में मनाया गया। परशुराम कुंड महोत्सव अरुणाचल प्रदेश में। स्वयं धरोहर महोत्सव नई दिल्ली में, स्वयं धरोहर महोत्सव नई दिल्ली में मनाया गया। हॉर्नबिल महोत्सव को दिसंबर 2022 में नागालैंड ने मनाया है। हॉर्नबिल महोत्सव को 2022 में ने नागालैंड द्वारा मनाया गया। राष्ट्रीय जनजाति नृत्य महोत्सव नवंबर 2022 में रायपुर छत्तीसगढ़ में मनाया गया। राष्ट्रीय जनजाति नृत्य महोत्सव रायपुर छत्तीसगढ़ में। अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव कुरुक्षेत्र हरियाणा में मनाया गया। अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव कुरुक्षेत्र हरियाणा में। वांगला महोत्सव मेघालय में, वांगला महोत्सव मेघालय में नवंबर 2022 में मनाया गया। आमूर फाल्कन फेस्टिवल मणिपुर में, आमूर फाल्कन फेस्टिवल मणिपुर में मनाया गया। संगाई महोत्सव को मणिपुर ने मनाया है। संगाई महोत्सव मणिपुर ने। सरस फूड फेस्टिवल को नई दिल्ली में, सरस फूड फेस्टिवल मन, मन, नई दिल्ली में मनाया गया है सरस फूड फेस्टिवल। पहलगांव पक्षी महोत्सव अक्टूबर 2022 में जम्मू कश्मीर द्वारा मनाया गया। पहलगांव पक्षी महोत्सव जम्मू कश्मीर में। नुआखाई महोत्सव को सितंबर 2022 में उड़ीसा ने मनाया। नुआखाई महोत्सव उड़ीसा में। सुमंग लीला महोत्सव मणिपुर के द्वारा मनाया गया। सुमंग लीला महोत्सव। बथुकम्बा फूल उत्सव तेलंगाना में, बथुकम्बा फूल उत्सव तेलंगाना में मनाया गया। महत्वपूर्ण फेस्टिवल आपका समाप्त होता है। अब केंद्रीय बजट 2023-24 को देखेंगे। बजट में आप देखने वाले हैं सबसे पहले केंद्रीय बजट को। केंद्रीय बजट में दिया है कि 2023 से 24 को वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने 1 फरवरी 2023 को संसद में पेश किया है बजट को। ठीक है, किसने? वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने। ये अमृतकाल का पहला बजट है, अमृतकाल का पहला बजट है। और अमृतकाल के विजन सशक्त एवं समावेशी अर्थव्यवस्था को हासिल करने के लिए आर्थिक एजेंडों में तीन चीज़ों पर ध्यान केंद्रित किया गया है। तीन चीज़ों पर क्या ध्यान केंद्रित किया गया है? तो पहला आपका है नागरिक, विशेषकर जो युवा वर्ग को है उनको अपनी आकांक्षाओं की पूर्ति करने के लिए पर्याप्त अवसर उपलब्ध कराना। किसे? नागरिक को, नागरिक में ज़्यादातर युवा वर्ग के लिए। दूसरा, विकास और रोजगार सृजन पर विशेष ध्यान। दूसरा क्या है? विकास और रोजगार पर विशेष ध्यान। तीसरा जो एजेंडा है वो है वृद्ध आर्थिक सुस्थिरता को सुदृढ़ करना। तीसरा क्या है? वृद्ध आर्थिक स्थिरता को सुदृढ़ करना, ये तीसरा एजेंडा है। तो इसे याद रखिएगा कि आर्थिक एजेंडों में तीन चीज़ों पर ध्यान केंद्रित किया गया था। ठीक है, अमृतकाल Bharat at the rate hundred तक हमारी यात्रा के दौरान निम्नलिखित चार मौके रूपांतरितकारी हो सकते हैं। अमृतकाल यानी कि Bharat at the rate hundred तक हमारी यात्रा के दौरान चार मौके रूपांतरणकारी हो सकते हैं। पहला, महिलाओं का आर्थिक सशक्तिकरण। महिलाओं का आर्थिक सशक्तिकरण में सबसे पहले दीनदयाल अंत्योदय योजना, दीनदयाल अंत्योदय योजना शुरू किया गया है। और इसमें क्या होगा कि जो राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन के तहत इक्यासी लाख स्वयं सहायता समूह को बड़े उत्पादन उद्यमियों में परिवर्तित करना। महिलाओं का आर्थिक सशक्तिकरण। दीनदयाल अंत्योदय योजना के तहत आजीविका मिशन के तहत इक्यासी लाख स्वयं सहायता समूह को बड़े उत्पादन उद्यमियों को परिवर्तित करना, यह है दीनदयाल अंत्योदय योजना का उद्देश्य। उसके बाद दूसरा आपका जो रूपांतरणकारी है उसमें दूसरा है मौका है पीएम विश्वकर्मा कौशल सम्मान। पीएम विश्वकर्मा कौशल सम्मान यानी पीएम विकास, इसमें जो है वो पारंपरिक कारीगर और शिल्पकारों को वित्तीय सहायता, कौशल प्रशिक्षण और जानकारी देना, यह है पीएम विश्वकर्मा कौशल सम्मान के तहत। तीसरा जो मौका है वो तीसरा है पर्यटन। पर्यटन में अपार संभावनाओं का उपयोग करना। और चौथा है हरित विकास। हरित विकास जो कि विविध क्षेत्रों में ऊर्जा के कुशल उपयोग और हरित रोजगार सुनिश्चित करेगा, ये है आपका चौथा मौका। तो याद रखिएगा कि जो आपका अमृत काल Bharat at the at the rate hundred तक हमारी यात्रा के दौरान चार मौके रूपांतरितकारी हुए। पहला, महिलाओं का आर्थिक सशक्तिकरण, पीएम विश्वकर्मा कौशल सम्मान, तीसरा पर्यटन और चौथा हरित विकास। आगे दिया है कि केंद्रीय बजट दो हज़ार तेईस चौबीस के अनुसार चालू वित्त वर्ष में भारत की आर्थिक विकास दर सात सात परसेंट रहने का अनुमान लगाया गया है। केंद्रीय बजट दो हज़ार तेईस चौबीस के अनुसार चालू वित्त वर्ष में भारत की जो आर्थिक विकास दर है वो सात परसेंट रहने का अनुमान लगाया गया है। अब अपना जो कुल बजट है उसे हम देखने वाले हैं। कुल बजट को 45.03 लाख करोड़ का बजट है, पैंतालीस दशमलव जीरो तीन लाख का है ना, इसमें यानी पैंतालीस लाख तीन हजार सत्तावन करोड़ रुपया का बजट है, जिसमें कि कुल प्राप्तियां होने का अनुमान क्या है। देखिए, कुल प्राप्तियां होने का अनुमान पैंतालीस लाख तीन हजार संतानवे करोड़ है, जिसमें कि राजस्व यानी कि रेवेन्यू रिसिप्ट्स जो है वो छब्बीस लाख बत्तीस हजार दो सौ इक्यासी करोड़ का है। राजस्व प्राप्ति कितना है, छब्बीस लाख बत्तीस हजार दो सौ इक्यासी करोड़ का राजस्व प्राप्तियां हैं। पूंजीगत प्राप्ति है अट्ठारह लाख सत्तर हजार आठ सौ सोलह करोड़ का पूंजीगत प्राप्ति। ये तो आपका है कुल प्राप्ति होने का अनुमान। वही कुल खर्च होने का अनुमान कितना है, कुल खर्च होने का अनुमान पैंतालीस लाख तीन हजार सत्तावन करोड़ रुपया का है, जिसमें से कि राजस्व खर्च आपका पैंतीस लाख दो हजार एक सौ छत्तीस करोड़ का है। राजस्व खर्च पैंतीस लाख दो हजार एक सौ छत्तीस करोड़ का और पूंजीगत खर्च है दस लाख नौ सौ इकसठ करोड़ का पूंजीगत खर्च है। उसके अलावा आप यहाँ पे देखिएगा कि विभिन्न घाटा और दो हज़ार तेईस चौबीस का बजट अनुमान। तो सबसे पहले राजकोषीय घाटा को देखिए। राजकोषीय घाटा जो है वो जीडीपी का फाइव पॉइंट फाइव पॉइंट नौ प्रतिशत रहने का अनुमान है जीडीपी का, यानी कि कुल जो है वो सत्रह लाख छियासी हज़ार आठ सौ सोलह करोड़ का आपका जीडीपी है बस दो हज़ार तेईस चौबीस के बजट अनुमान में राजकोषीय घाटा। वहीं आपका राजस्व घाटा जो है, राजस्व घाटा जीडीपी का 2.9 परसेंट रहने का अनुमान है दो हज़ार तेईस चौबीस में, यानी कि राजस्व घाटा कुल जो है वो आठ लाख उनहत्तर हज़ार आठ सौ पचपन करोड़ का है।
उसके बाद है नेक्स्ट आपका प्रभावी राजस्व घाटा। प्रभावी राजस्व घाटा है 1.7% जीडीपी का। जीडीपी 1.7% है, यानी कुल चार लाख निन्यानवे हज़ार आठ सौ सड़सठ करोड़ का है। प्राथमिक घाटा क्या है? प्राथमिक घाटा आप देखेंगे तो प्राथमिक घाटा जीडीपी का 2.3% है, 2.3% यानी कुल है सात लाख छः हज़ार आठ सौ पैंतालीस करोड़ का, सात लाख छः हज़ार आठ सौ पैंतालीस करोड़ का, ठीक है। आगे देखते हैं, अगला है नोट में दिया हुआ कि सरकार ने सरकार ने वर्ष 2025-26 तक राजकोषीय घाटा को जीडीपी का 4.5% तक रखने का लक्ष्य रखा है। किसने? सरकार ने। कितना? तो राजकोषीय घाटा को जीडीपी का four point five percent, five percent, four point five percent तक रखने का लक्ष्य रखा है। अगला है राज्यों का, राज्यों को जीएसडीपी के 3.5% के राजकोषीय घाटे की अनुमन, अनुमति होगी, जिसका 0.5% विद्युत क्षेत्र में सुधार से जोड़ा जाएगा। यानी राज्यों को जीएसडीपी के 3.5% के राजकोषीय घाटे की अनुमति होगी, जिसका 0.5% विद्युत क्षेत्र में सुधार से जोड़ा जाएगा। अगला है वित्तीय वर्ष 2023-24। वित्तीय वर्ष 2023-24 में राजकोषीय घाटा का अनुमान सत्रह लाख छियासी हजार आठ सौ सोलह करोड़ का है। कितना है राजकोषीय घाटा? तो सत्रह लाख छियासी हजार आठ सौ सोलह करोड़ का है। अर्थात इस बार सरकार को सत्रह दशमलव आठ सात लाख, सरकार को इस बार सत्रह दशमलव आठ सात लाख करोड़ का उधार यानी कर्ज लेना पड़ेगा। उसके अलावा रुपया कहाँ से आता है? रुपी कम फ्रॉम, यानी रुपया जो है वो आता कहाँ है? तो बजट 2023-24 के शीर्ष छः मंद हैं। छः मंद जो है यहाँ से रुपया आते हैं, जिसमें कि वॉरविंग्स यानी कि उधार, उधार और अन्य देताएं जो है वो चौंतीस परसेंट देते हैं, चौंतीस परसेंट। माल और सेवा कर यानी जीएसटी, गुड सर्विसेज टैक्स, यहाँ से आपका सत्रह परसेंट आता है। कॉरपोरेशन टैक्स यानी निगम कर, निगम कर से पंद्रह परसेंट आता है। इनकम टैक्स से पंद्रह परसेंट, इनकम से निगम से दोनों से पंद्रह पंद्रह परसेंट। उसके बाद यूनियन एक्साइज ड्यूटी यानी केंद्रीय उत्पाद शुल्क से सात परसेंट आता है, केंद्रीय उत्पाद शुल्क से सात परसेंट। और कस्टम ड्यूटीज यानी सीमा शुल्क से चार परसेंट आता है, सीमा शुल्क से कितना आता है? चार परसेंट। अब रुपया जाता कहाँ है? आया तो फिर जाएगा भी तो खर्च भी तो होगा, तो रुपया जाता है आपके ये भी छः मंद हैं। ब्याज अदायगी में बीस परसेंट जाता है, ब्याज अदायगी में बीस परसेंट जाता है। कर और शुल्क में राज्यों का हिस्सा अठारह परसेंट है, कर और शुल्क में राज्यों का हिस्सा अठारह परसेंट। केंद्रीय क्षेत्र की योजना में सत्रह परसेंट, केंद्रीय क्षेत्र की योजना में सत्रह परसेंट। वित्त आयोग और अन्य अंतरण में नौ परसेंट, वित्त आयोग और अन्य अंतरण में नौ परसेंट।
केंद्र प्रायोजित योजना में नौ परसेंट, केंद्र प्रायोजित योजना में नौ परसेंट और रक्षा में आठ परसेंट, रक्षा में आठ परसेंट। तो ये बजट में आपका जो रुपया आता और जाता है आपने दोनों मंथ को देखा। अब है कि बजट 2023 से 24 में सात प्राथमिकताएं, जहां से आपसे प्रश्न पूछा जाता है। सबसे पहले सात प्राथमिकता में दो चीज यहां से पूछे गए हैं अभी तक के एग्जाम में, वो ये कि सात सात प्राथमिकता में क्या शामिल नहीं है, और दूसरा क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि जो सात प्राथमिकताएं हैं उसे क्या नाम दिया गया है। इस दोनों पॉइंट को ज़्यादा ध्यान दीजिएगा। सात प्राथमिकता को नाम दिया गया है सप्तऋषि की भांति कर कार्य करती है। सप्तऋषि इसका नाम दिया गया है सात प्राथमिकता को, जो अमृत काल के दौरान हमारा मार्गदर्शन के भांति कार्य करती है। सात प्राथमिकता में शामिल सात चीज है। सबसे पहला शामिल है समावेशी विकास। क्या शामिल है? समावेशी विकास। दूसरा है अंतिम व्यक्ति तक पहुंच, अंतिम व्यक्ति तक पहुंच। तीसरा है अवसंरचना एवं निवेश, तीसरा अवसंरचना एवं निवेश। चौथा सक्षमता को सामने लाना, चौथा क्या है? सक्षमता को सामने लाना। पांचवा है हरित विकास, हरित विकास। छठा है युवा शक्ति, छठा है युवा शक्ति। और सातवां है वित्तीय क्षेत्र, सातवां वित्तीय क्षेत्र। चलिए आगे हम प्राथमिकता सातों को हम एक एक करके देखेंगे। सबसे पहले प्राथमिकता फर्स्ट को देखेंगे। प्राथमिकता फर्स्ट में समावेशी विकास है। समावेशी विकास में सबसे पहला है कृषि एवं सहकारिता के बारे में। कृषि एवं सहकारिता के बारे में देखिएगा तो कृषि के लिए डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर का निर्माण किया जाएगा। कृषि के लिए डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर का निर्माण किया जाएगा। दूसरा है ग्रामीण क्षेत्र में युवा उद्यमी को एग्री स्टार्टअप्स खोलने को प्रोत्साहित करने के लिए एग्रीकल्चर एक्सीलरेटर फंड यानी कृषि वर्धक निधि स्थापित की जाएगी। एग्रीकल्चर एक्सीलरेटर फंड को स्थापित की जाएगी ग्रामीण क्षेत्र में युवा उद्यमी को एग्री स्टार्टअप्स खोलने के लिए प्रोत्साहित करने के लिए। दूसरा है बाईस सौ करोड़ रुपए की लागत से आत्मनिर्भर बागवानी स्वच्छ पौधे कार्यक्रम का शुभारंभ करने की घोषणा की गई। बाईस सौ करोड़ रुपए के लागत से आत्मनिर्भर बागवानी स्वच्छ पौधे कार्यक्रम का शुभारंभ करने का घोषणा की गई, जिसका उद्देश्य क्या है? उद्देश्य क्या है इसका कि उच्च गुणवत्ता वाली बागवानी फसल के लिए रोग मुक्त और गुणवत्तापूर्ण पौधे सामग्री की उपलब्धता को बढ़ाना। क्या उद्देश्य क्या है कि जो उच्च गुणवत्ता वाली बागवानी फसल के लिए रोग मुक्त तथा गुणवत्तापूर्ण पौधे सामग्री की उपलब्धता बढ़ाना। उसके बाद नेक्स्ट है कि केंद्रीय वित्त मंत्री जो निर्मला सीतारमन है, उन्होंने मोटे अनाज को लोकप्रिय बनाने के लिए उसका नाम श्री अन्न, श्री अन्न नाम बजट भाषण में दिया है। मोटे अनाज को श्री अन्न नाम दिया गया है। भारत जो है वो श्री अन्न का सबसे बड़ा उत्पादक और दूसरा सबसे बड़ा निर्यातक बना है, इस बात को ध्यान रखिएगा। तो प्रश्न यहाँ से आएगा कि श्री अन्न का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है, तो अपना भारत, और निर्यातक में दूसरा स्थान पे भारत है।
आगे देखेंगे कि भारत श्री अन्न का वैश्विक केंद्र बनने के लिए भारतीय बाजरा अनुसंधान संस्थान हैदराबाद को उत्कृष्टता केंद्र के रूप में बढ़ावा दिया जाएगा। ध्यान रखिएगा कि भारत को श्री अन्न का वैश्विक केंद्र बनाने के लिए भारतीय बाजरा अनुसंधान संस्थान हैदराबाद को उत्कृष्टता केंद्र के रूप में बढ़ावा दिया जाएगा। ठीक है, 6000 करोड़ रुपए के निवेश से पीएम मत्स्य संपदा योजना की एक नई उपयोजना शुरू की जाएगी। 6000 करोड़ रुपए के निवेश से पीएम मत्स्य संपदा योजना की एक नई उपयोजना शुरू की जाएगी, जिसका उद्देश्य मछली पालक मछली पालकों, मत्स्य विक्रेताओं और सूक्ष्म लघु उद्योगों को अधिक सक्षम बनाना है। पशुपालन, डेयरी और मत्स्य क्षेत्र के लिए, पशुपालन हो गया, डेयरी और मत्स्य क्षेत्र के लिए 20 लाख करोड़ रुपए के ऋण का लक्ष्य रखा गया है। दूसरा आपका है स्वास्थ्य, शिक्षा और कौशल वर्धन। दूसरा क्या है? स्वास्थ्य, शिक्षा एवं कौशल वर्धन। इसमें क्या है, जो केंद्रीय बजट 2023-24 के अनुसार एक सौ सत्तावन नए नर्सिंग कॉलेज स्थापित किए जाएंगे। कितना? एक सौ सत्तावन। दो हज़ार सैंतालीस तक सिकल सेल एनीमिया का उन्मूलन करने का जो मिशन की शुरुआत की जाएगी। दो हज़ार सैंतालीस तक सिकल सेल एनीमिया का उन्मूलन करने का मिशन शुरुआत की जाएगी और इससे प्रभावित जनजातीय क्षेत्र में जागरूकता सृजन किया जाएगा। इसमें जीरो से लेकर चालीस वर्ष आयु के वर्ग के सात करोड़ लोगों को यूनिवर्सल स्क्रीनिंग करवाई जाएगी। सात करोड़ लोगों को। बच्चों और किशोरों के लिए एक ही राष्ट्रीय डिजिटल पुस्तकालय की स्थापना की जाएगी। चाहे वो बच्चा हो या फिर किशोर हो, इसके लिए एक ही राष्ट्रीय डिजिटल पुस्तकालय की स्थापना की जाएगी। फार्मास्यूटिकल अनुसंधान को बढ़ावा देने के लिए नए कार्यक्रम की शुरुआत की जाएगी। फार्मास्यूटिकल्स अनुसंधान को बढ़ावा देने के लिए नए कार्यक्रम की शुरुआत भी की जाएगी। प्राथमिकता वन कंप्लीट हो गया, अब है प्राथमिकता टू। प्राथमिकता टू क्या है आपका कि अंतिम व्यक्ति तक पहुंच बनाना। अंतिम व्यक्ति तक पहुंच बनाना, इसमें क्या है देखिए, आकांक्षी जिला कार्यक्रम की सफलता को देखते हुए सरकार ने 500 ब्लॉकों में आकांक्षी ब्लॉक कार्यक्रम शुरू की है। सरकार 500 ब्लॉक में आकांक्षी ब्लॉक कार्यक्रम की शुरुआत की है। विशेष रूप से संवेदनशील जनजाति समूह यानी कि पीवीटीजी को सामाजिक आर्थिक स्थिति में सुधार लाने के लिए प्रधानमंत्री पीवीटीजी विकास मिशन शुरू किया जाएगा। प्रधानमंत्री पीवीटीजी विकास मिशन शुरू किया जाएगा। अगले तीन वर्ष में इस मिशन को लागू करने के लिए पंद्रह हजार करोड़ रुपए की राशि उपलब्ध कराई जाएगी। कितने? पंद्रह हजार करोड़ रुपए की राशि उपलब्ध कराई जाएगी। अगले तीन वर्ष में केंद्र सरकार साढ़े तीन लाख जनजातीय छात्रों के लिए चलाए जा रहे हैं ए सात सौ चालीस, कितना? सात सौ चालीस एकलव्य मॉडल स्कूल में अड़तीस हजार आठ सौ अध्यापक और सहायक कर्मचारी की नियुक्ति की जाएगी। अगले तीन वर्ष के तीन वर्ष में केंद्र में साढ़े तीन लाख जनजातीय छात्रों के लिए चलाए जा रहे हैं साढ़े सॉरी सात सौ चालीस लाख एकलव्य मॉडल आवासीय स्कूल में अड़तीस हजार आठ सौ अध्यापक <coughs> और सहायक कर्मचारी की नियुक्ति भी की जाएगी। इसके अलावे कर्नाटक के सूखा प्रवण मध्य क्षेत्र में साधारणीय सूक्ष्म सिंचाई तथा पेयजल की सुविधा मुहैया कराने के लिए ऊपरी भद्रा परियोजना को केंद्रीय सहायता दी जाएगी। किसे? ऊपरी भद्रा परियोजना को जो है वो केंद्रीय सहायता दी जाएगी। पीएम आवास योजना, पीएम आवास योजना के लिए परिव्यय में छियासठ प्रतिशत वृद्धि कर उन्नासी हजार करोड़ रुपया से अधिक किया गया है। पीएम आवास योजना के लिए परिव्यय में छियासठ प्रतिशत वृद्धि कर उन्नासी हजार करोड़ रुपया की अधिक इसमें जो है रुपये से अधिक किया गया है। और भारत साझा पुरालेख, भारत साझा पुरालेख निधान यानी भारत श्री, भारत श्री जो है एक प्रकार का डिजिटल पुरालेख यानी पांडुलिपि संग्रहालय है। इसके प्रथम चरण में एक लाख प्राचीन पुरालेख का डिजिटलीकरण करके इसमें स्थापित किया जाएगा। कितना? एक लाख। इसमें जो है प्रथम चरण में एक लाख प्राचीन पुरालेखों का डिजिटलीकरण करके इसमें स्थापित किया जाएगा। और जेल में बंद निर्धन व्यक्तियों को जो जमानत राशि व्यवस्था करने में असमर्थ हैं उन्हें वित्तीय सहायता प्रदान करने की घोषणा इस बजट में की जाएगी, मतलब की गई है, जो जेल में बंद निर्धन व्यक्ति हैं उनके लिए, ठीक है, जो कि अपनी जमानत की राशि को क्या करते हैं, नहीं दे पाते हैं, इनके लिए, ठीक है। तीसरा है प्राथमिकता, तीसरा प्राथमिकता तीन, प्राथमिकता तीन है अवसंरचना और निवेश। अवसंरचना और निवेश क्या है? अवसंरचना एवं निवेश में तेजी लाने के लिए 1.3 लाख करोड़ रुपया बढ़े परिव्यय के साथ राज्यों के लिए 50 वर्षीय ब्याज मुक्त ऋण और एक वर्ष जारी रखने का निर्णय लिया गया है। अवसंरचना निवेश में तेजी लाने के लिए 1.3 लाख करोड़ रुपया बढ़े परिव्यय के साथ राज्यों के लिए 50 वर्षीय ब्याज मुक्त ऋण को और एक वर्ष में जारी रखने का निर्णय लिया गया है। रेलवे के लिए 2.40 लाख करोड़ रुपया की पूंजीगत निधि का प्रावधान किया गया है। रेलवे के लिए 2.40 लाख करोड़ रुपया का, जो अब तक के रेलवे के इतिहास में सबसे ज़्यादा राशि का आवंटन है, सबसे ज़्यादा। क्षेत्रीय हवाई कनेक्टिविटी में सुधार लाने के लिए 50 अतिरिक्त हवाई अड्डे का पुनरुद्धार किया जाएगा। क्षेत्रीय हवाई कनेक्टिविटी में सुधार लाने के लिए कितने? 50। अगला है यूआईडीएफ, शहरी अवसंरचना विकास कोष। यूआईडीएफ की स्थापना प्राथमिकता वाले क्षेत्रों में आई ऋण की कमी के उपयोग के माध्यम से की जाएगी। ऋण की शहरी अवसंरचना विकास की स्थापना प्राथमिकता वाले क्षेत्रों में आई ऋण की कमी के उपयोग के माध्यम से की जाएगी और इसका प्रबंधन राष्ट्रीय आवास बैंक द्वारा किया जाएगा। इसका प्रबंधन कौन करेगा? राष्ट्रीय आवास बैंक करेगा। इसका उपयोग टीयर टू तथा टीयर थ्री शहरों में अवसंरचना के निर्माण के लिए सार्वजनिक एजेंसियां द्वारा किया जाएगा और इसके लिए सरकार प्रति वर्ष दस हजार करोड़ रुपया की धनराशि उपलब्ध कराएगी। कितना? दस हजार करोड़ रुपया की। अब है प्राथमिकता फोर। प्राथमिकता फोर है सक्षमता को सामने लाना। सक्षमता को सामने लाना जो है इसमें एकीकृत ऑनलाइन प्रशिक्षण के लिए आई गॉट, आई गॉट कर्मयोगी नामक एक प्लेटफॉर्म शुरू किया जाएगा। आई गॉट कर्मयोगी नामक एक प्लेटफॉर्म लॉन्च किया जाएगा, शुरू किया जाएगा।
देश के शीर्ष शैक्षिक संस्थान में कृत्रिम बुद्धिमत्ता के लिए तीन उत्कृष्टता केंद्र स्थापित किए जाएंगे। कितने? तीन। स्टार्टअप्स और शिक्षाविदों द्वारा नवाचार और अनुसंधान शुरू करने के लिए राष्ट्रीय डाटा शासन नीति लाई जाएगी। स्टार्टअप्स और शिक्षाविदों द्वारा नवाचार और अनुसंधान शुरू करने के लिए राष्ट्रीय डाटा शासन नीति लाई जाएगी। न्याय के प्रशासन में दक्षता लाने के लिए सात हजार करोड़ रुपए के परिव्यय से ई ई न्यायालय परियोजना का चरण थ्री शुरू किया जाएगा। ई न्यायालय परियोजना का चरण थ्री शुरू किया जाएगा सात हजार करोड़ रुपए के परिव्यय से। साथ में एमएसएमई के संविदा निष्पादन को सरल बनाने के लिए विवाद से विश्वास फर्स्ट लाया जाएगा। एमएसएमई के संविदा निष्पादन को सरल बनाने के लिए विवाद से विश्वास फर्स्ट लाया जाएगा। सरकार और सरकारी उपक्रम को संविदागत विवादों से विवादों के निपटान के लिए विवाद से विश्वास टू लाया जाएगा। सरकार और सरकारी उपक्रम के संविदागत विवादों के निपटने के लिए विवाद से विश्वास टू लाया जाएगा। एमएसएमई बड़े व्यवसायों और चैरिटेबल ट्रस्टों के प्रयोग के लिए एक निकाय डिजी लॉकर स्थापित किया जाएगा। एक डिजी लॉकर। पहचान और पते के अप टू डेट के लिए वन स्टार्टअप समाधान, वन स्टॉप वन स्टॉप स्टॉप समाधान की व्यवस्था की जाएगी, जिसमें डिजी लॉकर और आधार को मूलभूत पहचान के रूप में प्रयोग किया जाएगा। साथ में फाइव जी सेवाएं पर आधारित एप्लीकेशन विकसित करने के लिए एक सौ लैब्स स्थापित किए जाएंगे। फाइव जी सेवाओं पर आधारित एप्लीकेशन विकसित करने के लिए एक सौ लैब स्थापित किया जाएगा। व्यापारिक सुगम्यता को बढ़ावा देने के लिए उनचालीस हजार से ज़्यादा अनुपालनों को कम किया जाएगा और चौंतीस सौ चौंतीस सौ से अधिक, तीन हज़ार चार सौ से अधिक विधिक उपबंधों को अपराध की श्रेणी से हटाया जाएगा। चौंतीस सौ से अधिक विधिक उपबंधों को क्या है, अपराध की श्रेणी से हटाया जाएगा। बयालीस अधिनियमों में संशोधन के लिए जन विश्वास विधेयक पेश किया गया। बयालीस केंद्रीय अधिनियमों में संशोधन के लिए जन विश्वास विधेयक पेश किया गया। अब है प्राथमिकता पाँच। प्राथमिकता पाँच है आपका हरित विकास। प्राथमिकता पाँच क्या? हरित विकास। इसमें पर्यावरण के प्रति सजग जीवन शैली के आंदोलन को गति देने के लिए लाइफ लाइफ शुरू किया गया, जिसकी चर्चा बजट भाषण में की गई। लाइफ का फुल फॉर्म मैं आपको बताई थी पिछले में, आप लोग कमेंट करके बताएंगे अभी क्या कि लाइफ का क्या होगा। उन्नीस हज़ार सात सौ करोड़ रुपए की लागत से शुरू किए गए राष्ट्रीय हरित हाइड्रोजन मिशन के मदद से अर्थव्यवस्था को निम्न कार्बन संघनता वाली स्थिति से लाया जाएगा, ले जाया ले जाया जाएगा। यानी कि उन्नीस हज़ार सात सौ करोड़ रुपए के लागत से शुरू किए गए राष्ट्रीय हरित हाइड्रोजन मिशन के मदद से अर्थव्यवस्था को निम्न कार्बन सघनता वाली स्थिति ले जाया जाएगा।
इस मिशन की मदद से जीवाश्म ईंधन के आयातों पर निर्भरता को कम करके 2030 तक 5 एमएमटी के वार्षिक उत्पादन का लक्ष्य निर्धारित किया जाएगा। 5 एमएमटी के वार्षिक उत्पादन का लक्ष्य निर्धारित किया जाएगा। आगे है लद्दाख। लद्दाख से 13 गीगावाट <clears throat> नवीकरणीय ऊर्जा के निष्क्रमण और ग्रिड एकीकरण के लिए अंतर्राज्यीय पारेषण प्रणाली 20,700 करोड़ रुपए के निवेश के साथ निर्मित की जाएगी। लद्दाख से 13 गीगावाट नवीकरणीय ऊर्जा के निष्क्रमण और ग्रिड एकीकरण के लिए अंतर्राज्यीय पारेषण प्रणाली 20,700 करोड़ रुपए के साथ निवेश के साथ निर्मित भी की जाएगी। वहीं पर्यावरण संरक्षण अधिनियम के तहत हरित ग्रीन हरित ऋण यानी क्रेडिट कार्यक्रम को अधिसूचित किया जाएगा। उसके बाद दूसरा है आपका पीएम प्रणाम। पीएम प्रणाम योजना जो है इसका उद्देश्य रासायनिक उर्वरकों को संतुलित प्रयोग तथा इनके स्थान पर वैकल्पिक उर्वरक के प्रयोग को बढ़ावा देने के लिए इस कार्यक्रम को शुरू किया गया है। पीएम प्रणाम को शुरू किया गया है क्यों? तो जो रासायनिक उर्वरक है उसको संतुलित प्रयोग करना और उनके स्थान पर वैकल्पिक उर्वरक का प्रयोग को बढ़ावा देने के लिए, साथ में चक्रीय अर्थव्यवस्था को बढ़ावा देने के उद्देश्य से गोवर्धन, गोवर्धन का फुल फॉर्म था galvanising organic bio agri agro resource Dhan. इस योजना नामक योजना के तहत दस हजार हजार दस हजार करोड़ रुपए के कुल निवेश के साथ 500 नए अपशिष्ट से आमदनी संयंत्र स्थापित किए जाएंगे। कितना? दस हजार करोड़ रुपए के कुल निवेश से 500 नए अपशिष्ट आमदनी संयंत्र स्थापित किए जाएंगे। साथ में अगले तीन वर्ष में सरकार एक करोड़ किसानों को प्राकृतिक खेती अपनाने की सहायता भी देगी। मैंग्रोव पर्यावरण के लिए, मैंग्रोव पौधारोपण के लिए तटीय पर्या, पर्यावास और ठोस आमदनी के लिए मैंग्रोव पहल यानी मिष्टी, मिष्टी की शुरुआत की जाएगी। अगले तीन वर्ष में सरकार अमृत धरोहर योजना के माध्यम से आर्द्र भूमि तथा जैव विविधता को बढ़ावा देगी। अगले तीन वर्ष में सरकार अमृत धरोहर योजना के माध्यम से आर्द्र भूमि तथा जैव विविधता को बढ़ावा देगी। अब है युवा शक्ति, प्राथमिकता छठा में है युवा शक्ति। युवा शक्ति है अगले तीन वर्ष में लाखों युवाओं को कौशल प्रदान करने के लिए प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना 4.0 शुरू की जाएगी। प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना 4.0 जो है ये शुरू की जाएगी। तो इससे, इससे क्या होगा कि तीन वर्षों में लाखों युवाओं को कौशल प्रदान किया जाएगा। और इस योजना में इंडस्ट्री 4.0, इंडस्ट्री 4.0 जैसे coding, AI, robotics, 3D printing इत्यादि जैसे नए युग के पाठ्यक्रम को भी इसमें शामिल किया जाएगा। युवाओं को अंतर्राष्ट्रीय अवसर के लिए कौशल प्रदान करने, करने हेतु अलग-अलग राज्यों में 30 स्किल इंडिया इंटरनेशनल सेंटर स्थापित किए जाएंगे। युवाओं को अंतर्राष्ट्रीय अवसर के लिए कौशल प्रदान करने हेतु अलग-अलग राज्यों में 30 स्किल इंडिया इंटरनेशनल स्थापित किए जाएंगे।
उसके बाद एक योजना है आपका skill India digital platform. Skill India digital platform की शुरुआत कौशल वर्धन हेतु डिजिटल तंत्र और विस्तार प्रदान किया जाएगा। इसके जो लक्ष्य हैं उसे देखिए। इसमें लक्ष्य क्या है स्किल इंडिया डिजिटल प्लेटफॉर्म का कि मांग आधारित औपचारिक कौशल वर्धन सक्षम करना, मांग आधारित औपचारिक कौशल वर्धन सक्षम करना, एमएसएमई सहित नियोक्ताओं के साथ जोड़ना, एमएसएमई सहित नियोक्ताओं के साथ जोड़ना, उद्यमिता योजना को सुलभता सुगम करना, उद्यमिता योजना को सुलभता सुगम करना। उसके बाद इसमें है अगला अखिल भारतीय राष्ट्रीय प्रशिक्षुता प्रशिक्षुता प्रोत्साहन योजना के अंतर्गत तीन वर्ष में सैंतालीस लाख युवाओं को वृत्ति का सहायता प्रदान करने के लिए डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर शुरू किया जाएगा। तीन वर्ष, सॉरी याद रखिएगा कि अगले तीन वर्ष में। उसके बाद है चुनौती मोड के माध्यम से चुने जाने वाले कम से कम पचास पर्यटन गंतव्यों को घरेलू और विदेशी पर्यटकों के लिए एक संपूर्ण पैकेज के रूप में विकसित किया जाएगा। चुनौती मोड के माध्यम से चुने जाने वाले कम से कम पचास पर्यटन गंतव्यों को घरेलू और विदेशी पर्यटकों के लिए एक संपूर्ण पैकेज के रूप में विकसित किया जाएगा। देखो अपना देश, देखो अपना देश पहल का उद्देश्य हासिल करने के लिए क्षेत्र विशिष्ट कौशल वर्धन और उद्यमिता विकास में समन्वयन समन्वय स्थापित किया जाएगा। थीम आधारित पर्यटन सर्किटों के एकीकृत विकास के लिए स्वदेश दर्शन योजना की चर्चा बजट भाषण में की गई है। स्वदेश दर्शन योजना की। Vibrant village programme, vibrant village programme के अंतर्गत सीमावर्ती गांव में पर्यटन पर्यटन के बुनियादी ढांचों का विकास किया जाएगा और पर्यटन सुविधाएं प्रदान की जाएगी। <clears throat> राज्यों के उनके स्वयं के एक जिला एक उत्पाद, जीआई उत्पाद और अन्य हस्तशिल्प उत्पादों को बढ़ावा देने के लिए और उनकी बिक्री करने के लिए अपने अपने राजधानियों में या सबसे प्रमुख पर्यटन केंद्रों पर एक यूनिटी मॉल स्थापित किया जाएगा। याद रखिएगा कि राज्यों के उनके स्वयं के एक जिला एक उत्पाद या फिर जीआई उत्पाद और अन्य हस्तशिल्प उत्पाद को जो बढ़ावा दिया जाएगा उसके लिए बिक्री करने के लिए अपने अपने राजधानियों में या फिर सबसे प्रमुख पर्यटन केंद्रों पर एक यूनिटी मॉल स्थापित किया जाएगा। सात प्राथमिकता, प्राथमिकता सात क्या है आपका? वित्तीय क्षेत्र। वित्तीय क्षेत्र इसमें क्या है? वित्तीय सहायता सूचना की केंद्रीय रिपोजिटरी, ये रिपोजिटरी मतलब भंडार के रूप में काम करने के लिए राष्ट्रीय वित्तीय सूचना रजिस्ट्री की स्थापना की जाएगी। तो राष्ट्रीय वित्तीय सूचना रजिस्ट्री की स्थापना क्यों की जाएगी? तो वित्तीय सहायक सूचना की केंद्रीय भंडार के रूप में, और इससे ऋण का कुशल प्रवाह संभव होगा, वित्तीय समावेशन को बढ़ावा मिलेगा, वित्तीय स्थिरता भी बढ़ेगी। क्या होगा? ऋण कुशल विकास, सॉरी इसमें जो है ऋण का कुशल प्रवाह संभव होगा, वित्तीय समावेशन को बढ़ावा मिलेगा, वित्तीय स्थिरता भी बढ़ेगी।
उसके बाद है डिजिटल निरंतरता समाधान ढूंढने वाले देशों के लिए G I G I F T I I F S C और उनके डाटा दूतावासों की स्थापना की जाएगी। ध्यान रखिएगा, डिजिटल निरंतरता समाधान ढूंढने के लिए देश में G I F T G I F T और I F S C I F C में उनके डाटा दूतावास की स्थापना की जाएगी। कंपनियों के त्वरित रिस्पांस के लिए एक केंद्रीय डाटा समाधान केंद्र की स्थापना की जाएगी। कंपनियों के त्वरित रिस्पांस के लिए एक केंद्रीय डाटा संसाधन केंद्र की स्थापना भी की जाएगी। वर्ष 2022 में डिजिटल भुगतान के लेन देन में छिहत्तर प्रतिशत की और मूल्य मूल्य में इक्यानवे प्रतिशत की वृद्धि की जाएगी। आज़ादी का अमृत महोत्सव के स्मरण स्वरूप मार्च 2025 तक दो वर्ष की अवधि के लिए एक नई लघु बचत योजना महिला सम्मान बचत प्रमाण पत्र उपलब्ध कराया जाएगा। तो आज़ादी का अमृत महोत्सव के स्मरण स्वरूप यानी कि याद के याद में मार्च 2025 तक दो वर्ष की अवधि के लिए एक नई लघु बचत योजना जिसका नाम है महिला सम्मान बचत प्रमाण पत्र उपलब्ध कराया जाएगा। अगला है वरिष्ठ नागरिक। वरिष्ठ नागरिक मतलब जो एजेड होंगे, जो बूढ़े बूढ़े लोग होंगे, उनके लिए वरिष्ठ नागरिक बचत योजना के लिए अधिकतम जमा सीमा को पंद्रह लाख रुपया से बढ़ाकर तीस लाख रुपया कर दिया जाएगा। ठीक है, तो ये आपका जो था सप्तऋषि की सात प्राथमिकताएं वो समाप्त होता है। अब बजट में जो टू टू दी पॉइंट यानी कि जो एग्जाम के लिए वन लाइनर में इंपॉर्टेंट हो सकता है उसे देखिए। सबसे पहले है मोबाइल फ़ोन का उत्पादन पिछले वित्तीय वर्ष में दो लाख पचहत्तर हजार करोड़ रुपया मूल्य के इकतीस करोड़ यूनिट तक पहुंच गया है। मोबाइल फ़ोन के उत्पादन पिछले वित्तीय वर्ष में दो लाख पचहत्तर हजार करोड़ रुपया से मूल्य में मूल्य में इकतीस करोड़ यूनिट तक बढ़ चुका है। विनिर्दिष्ट सिगरेट पर राष्ट्रीय आपदा आकस्मिकता शुल्क सोलह प्रतिशत की वृद्धि करने का प्रस्ताव किया गया है। विनिर्दिष्ट सिगरेटों पर राष्ट्रीय आपदा आकस्मिकता शुल्क सोलह प्रतिशत की वृद्धि करने का प्रस्ताव किया गया है। भारत विश्व में स्टार्टअप्स के लिए तीसरा सबसे बड़ा इकोसिस्टम है और मध्यम आय देशों के बीच नवाचार गुणवत्ता का दूसरा स्थान है। अगला है केंद्रीय बजट 2023-24 में सरकार ने 2014 से अब तक की उपलब्धियां बताई हैं। जो उपलब्धियां क्या है देखिए, 2014 से अब तक की, तो अब अब तक की जो उपलब्धियां हैं, पहला देखिए, नौ वर्ष में भारतीय अर्थव्यवस्था दुनिया की दसवीं और पांचवीं सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन चुकी है। दुनिया में दसवीं और भारत में पाँच, सॉरी, नौ वर्ष में भारतीय अर्थव्यवस्था दुनिया की दसवीं से पांचवीं अर्थव्यवस्था पर पहुंच चुकी है। जो पहले दसवीं थी वो पांचवीं हो चुकी है।
स्वच्छ भारत मिशन के तहत 11.7 करोड़ घरेलू शौचालय का निर्माण किया गया, घरेलू शौचालय का। उज्ज्वला योजना के तहत 9.6 करोड़ एलपीजी कनेक्शन दिया गया उज्ज्वला योजना के तहत। 102 करोड़ लोगों को 220 करोड़ कोविड टीकाकरण दिया गया, 102 करोड़ लोगों को 220 करोड़ कोविड टीकाकरण। पीएम जनधन योजना, पीएम जनधन योजना के तहत 47.8 करोड़ बैंक खाते खोले गए। पीएम सुरक्षा बीमा एवं पीएम जीवन ज्योति योजना के तहत 44.6 करोड़ व्यक्तियों के लिए बीमा कवर प्रदान किया गया। पीएम सुरक्षा बीमा एवं पीएम जीवन ज्योति योजना के तहत 44.6 करोड़ व्यक्तियों के लिए बीमा कवर दिया गया। पीएम किसान सम्मान निधि के तहत 11.4 करोड़ से अधिक किसानों को 2.2 लाख करोड़ रुपए का नगद हस्तांतरण दिया गया। उसके बाद प्रति व्यक्ति आय दोगुनी से भी अधिक होकर 1.97 लाख रुपया हो गई है प्रति व्यक्ति आय। अब है व्यक्तिगत आयकर। व्यक्तिगत आयकर में देखेंगे जो नई कर व्यवस्था है उसमें सात लाख रुपए तक आय वाले व्यक्तियों को कोई भी भुगतान की राशि नहीं देनी पड़ेगी। जिनका इनकम सात लाख रुपए तक का है उन्हें कोई भी टैक्स नहीं देना होगा। छह आयकर स्लैब वाली व्यक्तिगत छह आयकर स्लैब वाली व्यक्तिगत आयकर व्यवस्था में स्लैब की संख्या घटाकर पाँच कर दिया गया है और कर छूट की सीमा को बढ़ाकर तीन लाख रुपए तक कर दिया गया है। अब आप देखेंगे कि वार्षिक आय और कर की वृद्धि दर, वार्षिक आय और कर की वृद्धि दर, तो जिसमें जीरो पॉइंट तीन, जीरो पॉइंट, सॉरी, जीरो से लेकर तीन लाख रुपए तक शून्य आपका टैक्स देना पड़ेगा, जीरो से तीन लाख। तीन से छः में पाँच परसेंट है, तीन से छः लाख वार्षिक आय वाले में कर की जो दर है वो पाँच परसेंट है। छः से नौ लाख रुपए में दस परसेंट आयकर है, छः से नौ में कर की दर दस परसेंट है। नौ से बारह लाख में पंद्रह परसेंट, नौ से बारह लाख में बारह परसेंट, बारह से पंद्रह में बीस परसेंट, बारह से पंद्रह में बीस परसेंट और पंद्रह से ऊपर जब जाएंगे तो तीस परसेंट देना पड़ेगा, ठीक है। और प्रत्येक प्रत्येक वेतन भोगी को पचास हजार तक का मानक कटौती अनुमान यानी पेंशन भोगियों के लिए पंद्रह हजार तक की उपलब्ध की गई है, यानी कि प्रत्येक वेतन भोगी को पचास हजार तक मानक कटौती अनुमान की गई है। नई कर व्यवस्था में उच्चतम अधिभार को सैंतीस परसेंट से घटाकर घटाकर पच्चीस परसेंट किया गया है नई टैक्स वाले स्लैब में। इसके परिणाम स्वरूप अधिकतम कर दर घटाकर थर्टी नाइन प्रतिशत हो जाएगी। अब यहाँ पे आपका चार टॉप जो है बजट का खर्च आप देखेंगे कि खर्च बजट दो हज़ार तेईस चौबीस की विभिन्न योजनाओं पर खर्च, तो सबसे पहले जो है वो प्रधानमंत्री आवास योजना, इस पे seventy nine thousand five hundred ninety crore रुपया का खर्च है। प्रधानमंत्री आवास योजना के लिए उनासी हज़ार पाँच सौ नब्बे करोड़ रुपया दिया गया है। जल जीवन मिशन पर सत्तर हज़ार करोड़ का, जल जीवन मिशन पर सत्तर हज़ार करोड़ का, मनरेगा पर साठ हज़ार, मनरेगा पर साठ हज़ार और प्रधानमंत्री किसान पी प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि यानी पीएम किसान सम्मान पे भी साठ हज़ार करोड़ रुपया का खर्च है।
वही बजट 2023-24 के तहत प्रमुख मदों पर व्यय देखेंगे यहाँ पे। तो सबसे पहले परिवहन में, परिवहन में पाँच लाख सत्रह हजार चौंतीस करोड़ का परिवहन में है। रक्षा में चार लाख बत्तीस हजार सात सौ बीस करोड़ का, रक्षा में चार लाख बत्तीस हजार सात सौ बीस करोड़ का। ग्रामीण विकास में दो लाख अड़तीस हजार दो सौ चार करोड़ का ग्रामीण विकास में, और शिक्षा में एक लाख बारह हजार आठ सौ निन्यानवे करोड़ का खर्च है। <clears throat> उसके बाद बजट 2023-24 के तहत विभिन्न मंत्रालयों पर खर्च, विभिन्न मंत्रालय में टॉप फाइव मंत्रालय को देखेंगे। तो सबसे पहले रक्षा मंत्रालय, रक्षा मंत्रालय पर 5.94 लाख करोड़ का है, 5.94 लाख करोड़ रुपया का रक्षा मंत्रालय पे। सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय पे 2.70 लाख करोड़ का, सड़क परिवहन पे 2.70 लाख करोड़ का। रेल मंत्रालय पे 2.41 लाख करोड़, रेल में 2.41 लाख करोड़ रेल मंत्रालय। उपभोक्ता मामले, खाद्य और सार्वजनिक वितरण मंत्रालय में two point zero lakh zero six lakh crore का है। उपभोक्ता मामले, खाद्य और सार्वजनिक वितरण मंत्रालय में 2.06 लाख करोड़ का। गृह मंत्रालय में 1.96 लाख करोड़ गृह मंत्रालय पे खर्च है। अब भारत सरकार की आगामी लक्ष्य को देखिए। September 2023 से September 2022 के बीच के जितने भी भारत सरकार के आगामी लक्ष्य है उसे देखेंगे। तो सबसे पहले डब्ल्यू डब्ल्यू एच ओ ने <clears throat> जो काला जहर है उसको समाप्त करने का लक्ष्य 2030 तक रखा है डब्ल्यू एच ओ ने, और वही आपका भारत सरकार का लक्ष्य है काला काला जर को पूरी तरह समाप्त करने का लक्ष्य 2023 तक का। काला जर को पूरी तरह समाप्त करने का लक्ष्य डब्ल्यू एच ने 2030 तक रखा है, भारत सरकार ने 2023 तक। अगला है दिल्ली मुंबई एक्सप्रेस वे को पूरा करने का लक्ष्य 2023 है। दिल्ली मुंबई एक्सप्रेस वे को पूरा करने का लक्ष्य 2023 है। उर्वरक क्षेत्र में आत्मनिर्भर बनने का लक्ष्य भी 2023 है। उर्वरक क्षेत्र में आत्मनिर्भर बनने का लक्ष्य 2023 है। ब्रॉड गेज रूट को 100% विद्युतीकरण करने का लक्ष्य 2023 है। ब्रॉड गेज रूट की 100% विद्युतीकरण करने का लक्ष्य 2023 है। पूर्वोत्तर के सभी राज्यों की राजधानी को रेल नेटवर्क से जोड़ना 2023 तक का इसका लक्ष्य है। पूर्वोत्तर के सभी राज्यों की राजधानी को रेल नेटवर्क से जोड़ने का लक्ष्य 2023 तक का है। कृषि में शून्य डीजल उपयोग तथा नवीकरणीय ऊर्जा के इस्तेमाल का लक्ष्य 2024 है। कृषि में कृषि में शून्य डीजल उपयोग और नवीकरणीय ऊर्जा के इस्तेमाल का लक्ष्य 2024 तक का। सबके लिए आवास मुहैया कराने का लक्ष्य 2024 तक का है। सबके लिए आवास मुहैया कराने का लक्ष्य 2024 तक का है, जो कि पहले 2022 निर्धारित था, इसे एक्सटेंड करके 2024 कर दिया गया। डिजिटल रेडियो लॉन्च करने का लक्ष्य 2024 है। डिजिटल रेडियो को लॉन्च करने का लक्ष्य 2024। हर घर में नल से जल या स्वच्छ जल की आपूर्ति 2024 तक है। हर घर में हर घर में नल से जल को जो है पूर्ति करने का लक्ष्य 2024 तक का है।
या स्वच्छ जल की आपूर्ति भी 2024 तक। सड़क दुर्घटना से होने वाली मौत को 50 परसेंट तक कम करने का लक्ष्य 2024 तक का है। सड़क दुर्घटना से होने वाली मौत में 50 परसेंट की कमी करने का लक्ष्य 2024 है। भारतीय अर्थव्यवस्था को पाँच ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी बनाने का लक्ष्य 2024-25 है। भारतीय अर्थव्यवस्था को जो पाँच ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी है उस वहाँ तक पहुँचने में 2024 से 25 तक का लक्ष्य रखा गया है। भारतीय अर्थव्यवस्था को एक ट्रिलियन डॉलर डिजिटल इकोनॉमी बनाने का लक्ष्य 2025 है। भारतीय अर्थव्यवस्था को एक ट्रिलियन डॉलर डिजिटल इकोनॉमी बनाने का लक्ष्य 2025 है। सभी गांवों में ऑप्टिकल फाइबर बिछाने का लक्ष्य 2025 है। सभी गांवों में ऑप्टिकल फाइबर बिछाने का लक्ष्य 2025। भारत को टीबी मुक्त बनाने का लक्ष्य 2025 है। भारत को टीबी मुक्त करने का लक्ष्य 2025 है। पेट्रोल में इथेनॉल को 20 परसेंट मिश्रित करने का लक्ष्य 2025 है। पेट्रोल में इथेनॉल को 20 परसेंट मिक्स करने का 2025 तक का लक्ष्य है। 100 परसेंट मीट्रिक टन कोयला गैसीकरण प्राप्त करने का लक्ष्य 2030 है। 100 परसेंट मीट्रिक टन कोयला गैसीकरण प्राप्त करने का लक्ष्य 2030। 50 गीगावाट अक्षय ऊर्जा प्राप्त करने का लक्ष्य 2030 है। सॉरी पचास नहीं है, सॉरी सॉरी पाँच सौ पाँच सौ गीगावाट अक्षय ऊर्जा प्राप्त करने का लक्ष्य 2030 है। 280 गीगावाट सौर ऊर्जा प्राप्त करने का लक्ष्य 2030 है। 280 गीगावाट सौर ऊर्जा प्राप्त करने का लक्ष्य 2030 है। कुल कार्बन उत्सर्जन में एक अरब टन की कमी करने का लक्ष्य 2030 रखा गया है। कुल कार्बन उत्सर्जन में एक अरब टन की कमी करने का लक्ष्य 2030 है। कुल वाहन में 30 परसेंट इलेक्ट्रॉनिक वाहन करने का लक्ष्य 2030 है। कुल वाहन में 30 परसेंट इलेक्ट्रॉनिक वाहन करने का लक्ष्य 2030 है। भारत से पूर्ण रूप से मलेरिया उन्मूलन का लक्ष्य 2030 है। भारत से पूर्ण रूप से मलेरिया उन्मूलन का लक्ष्य 2030 है। एच आई वी एड्स को खत्म करने का लक्ष्य 2030 है। एच आई वी एड्स को खत्म करने का लक्ष्य 2030। भारतीय रेलवे को नेट जीरो कार्बन मिशन या फिर ग्रीन रेलवे बनाने का लक्ष्य भी 2030 है। रेलवे को ग्रीन रेलवे बनाने का लक्ष्य 2030, नेट जीरो कार्बन रेलवे को 2030। हाइड्रोफ्लोरोकार्बन के उपयोग को 80 परसेंट तक कम करने का लक्ष्य दो हज़ार सैंतालीस है। हाइड्रोफ्लोरोकार्बन को 80 परसेंट कम करने का लक्ष्य दो हज़ार सैंतालीस है। <clears throat> Bharat को ऊर्जा स्वतंत्र या फिर आत्मनिर्भर बनाने का लक्ष्य दो हज़ार सैंतालीस है। भारत को ऊर्जा स्वतंत्र या आत्मनिर्भर बनाने का लक्ष्य दो हज़ार सैंतालीस है। उसके बाद पोत निर्माण में आत्मनिर्भरता हासिल करने का लक्ष्य दो हज़ार सैंतालीस है। पोत निर्माण में आत्मनिर्भरता हासिल करने का लक्ष्य दो हज़ार सैंतालीस है। मुंबई शहर में शून्य कार्बन उत्सर्जन का लक्ष्य 2050 तक है। मुंबई शहर में शून्य कार्बन उत्सर्जन का लक्ष्य 2050। भारत द्वारा नेट जीरो का लक्ष्य 2070 है। भारत द्वारा नेट जीरो का लक्ष्य 2070 तक। चलिए अब आर्थिक समीक्षा 2022-23 का देखेंगे।
इकतीस जनवरी 2023 को आर्थिक समीक्षा 2022-23 संसद में प्रस्तुत किया गया। 31 जनवरी को आर्थिक समीक्षा हमेशा बजट से एक दिन पहले प्रस्तुत <clears throat> किया जाता है, तो 31 जनवरी को पेश किया गया था। और आर्थिक समीक्षा 2022-23 वित्त मंत्रालय के मुख्य आर्थिक सलाहकार वी अनंत नागेश्वरन के मार्गदर्शन में आर्थिक कार्य विभाग के आर्थिक प्रभाग द्वारा तैयार किया। आर्थिक समीक्षा 2022-23 वित्त मंत्रालय के मुख्य आर्थिक सलाहकार वी आनंद नागेश्वरन के मार्गदर्शन में आर्थिक कार्य विभाग के आर्थिक प्रभाग द्वारा तैयार किया गया। नोट में है कि 1950 से इक्यावन में भारत का पहला आर्थिक समीक्षा को पेश किया गया 1950 से इक्यावन में। 1964 तक आर्थिक समीक्षा आम बजट के साथ साथ प्रस्तुत होता था। 1964 के बाद इसे आम बजट के एक दिन पूर्व पेश किया जाने लगा 1964 से। <clears throat> आर्थिक समीक्षा 2022-23 के अनुसार भारत की जीडीपी में वृद्धि दर और वृद्धि और राजकोषीय घाटा का अनुमान देखिए। भारत की जीडीपी वृद्धि और राजकोषीय घाटा का अनुमान 2021-22 के अंतिम अनुमान देखिएगा तो 8.7% है जीडीपी में वृद्धि दर 8.7%। वही घाटा जीडीपी का राजकोषीय देखिएगा तो 6.7% है, राजकोषीय घाटा जीडीपी का 6.7%। ये तो 21-22 का था। 22-23 का पहला अग्रिम अनुमान देखिए, 22-23 का पहला अग्रिम अनुमान जीडीपी में वृद्धि दर 7.0% है, जीडीपी में वृद्धि दर 7.0%। वही राजकोषीय घाटा जीडीपी का 6.4% है, राजकोषीय घाटा जीडीपी का 6.4%। 2023-24 में <clears throat> अनुमानित अनुमानित जीडीपी वृद्धि दर 6 से लेकर 6.8% की वृद्धि है, 6 से लेकर 6.8% की वृद्धि है। नेक्स्ट आप देखने वाले इधर कि आर्थिक, सॉरी इसको इतना निर्णय है ये चीज़, इसे स्किप करते हैं। अब है विभिन्न देशों का निब्बल शून्य प्रतिज्ञा, भारत मतलब विभिन्न देशों का निब्बल शून्य प्रतिज्ञा ये क्या है देखिए, इसे जो है ये स्रोत आपका आर्थिक समीक्षा 2022-23 का ही है, जिसमें भारत का जो लक्षित वर्ष है <clears throat> वो 2070 है, भारत का लक्ष्य 2070 तक का है। वही चीन हो गया, रूस, इंडोनेशिया, सऊदी अरब का 2060 है, चीन, रूस, इंडोनेशिया, सऊदी अरब का 2060, तुर्की का 2053, तुर्की का 2053 है, अमेरिका, कनाडा, अर्जेंटीना और Brazil, <clears throat> America, Canada, Argentina, Brazil का 2050 है, 2050। उसके बाद European Union, United Kingdom, France और इटली, दक्षिण Korea, Japan, European Union, United Kingdom, France, Italy, दक्षिण कोरिया, इसका भी 2050 है। साउथ अफ्रीका का 2050 है, ऑस्ट्रेलिया का 2050 है, निब्बल शून्य प्रतिज्ञा 2050 तक। वहीं जर्मनी का 2045 है, जर्मनी का 2045।
अब देखिए कि मूलभूत कीमतों पर सकल मूल्य वृद्धि, मूलभूत कीमतों पर सकल मूल्य वृद्धि को देखिएगा तो अर्थव्यवस्था तीन सेक्टर हैं। पहला सेक्टर है कृषि और संबंध क्षेत्र। कृषि और संबंध क्षेत्र में 2021-22 में जो वृद्धि दर है वो 3.0% है। कृषि और संबंध क्षेत्र का वृद्धि दर 3.0% है। वही 2022-23 का वृद्धि दर है 3.5%। औद्योगिक क्षेत्र, औद्योगिक क्षेत्र में 2021-22 में वृद्धि दर 10.3% है और 2022-23 में वृद्धि दर 4.1% है। सेवाएं, सेवाएं में आपका 2021-22 में वृद्धि दर है 8.4% का और सेवाएं में 2022-23 में जो वृद्धि दर है वो 9.1% है, 9.1%। यहाँ पे देखिएगा कि वर्ष 2022-23 में विश्व के विभिन्न क्षेत्र में भारत का स्थान। <clears throat> सबसे पहले वैक्सीन निर्माण में भारत का स्थान पहला है। वैक्सीन निर्माण में भारत का स्थान क्या है? पहला है। दो पहिया और तिपहिया वाहनों के निर्माण में भी भारत पहले स्थान पे है। दो पहिया और तिपहिया वाहनों के निर्माण में भी भारत पहले स्थान पे है। दुग्ध उत्पादन में भी अपना भारत पहले स्थान पे है। दुग्ध उत्पादन में कच्चे इस्पात के उत्पादन में दूसरा है। कच्चे इस्पात में हो गया मोबाइल फोन, कच्चे इस्पात और मोबाइल फोन दोनों में भारत का स्थान दूसरा है। अंडा उत्पादन, ऑटोमोबाइल और फार्मास्यूटिकल या फिर फार्मो उद्योग तीनों में तीसरा स्थान है भारत का। अंडा उत्पादन, ऑटोमोबाइल और फार्मास्यूटिकल्स फार्मा उद्योग इस तीनों में भारत का स्थान तीसरा है। यात्री गाड़ियों के निर्माण में भारत चौथे स्थान पे है। यात्री गाड़ियों के निर्माण में भारत चौथे स्थान पे है। रेलवे नेटवर्क में भारत चौथे स्थान पे है। विदेशी मुद्रा भंडार में भारत छठे स्थान पे है। विदेशी मुद्रा भंडार में भारत छठे स्थान पे है। विश्व व्यापार के सेवा निर्यात में भारत सातवें स्थान पे है। विश्व व्यापार के सेवा निर्यात में भारत सातवें स्थान पे। मांस में भारत आठवें स्थान पे है। मांस में भारत आठवें स्थान पे और विश्व व्यापार के सेवा आयात में दसवां स्थान है। विश्व व्यापार के सेवा आयात में भारत दसवें स्थान पे। अब हम देखेंगे यहाँ पे <clears throat> आर्थिक समीक्षा की टू दी पॉइंट. आर्थिक समीक्षा की टू दी पॉइंट में आप सबसे पहले देखेंगे कि 2022-23 में कुल 12 अध्याय को बांटकर दिया गया है। जो आर्थिक समीक्षा है उसे 2022-23 को कुल 12 अध्यायों में बांटकर दिया गया है, जिसमें कि अध्याय पहला है अर्थव्यवस्था की स्थिति 2022-23 में पूर्ण सुधार। तो पहला अध्याय अर्थव्यवस्था की स्थिति है, इसमें आप देखिएगा तो वित्त वर्ष 2023-24 के लिए जीडीपी वृद्धि दर 6.0 से लेकर 6.8% रहने का अनुमान लगाया गया है, 6.0 से 6.8%। वहीं आर्थिक समीक्षा के अनुसार 15 वर्ष और उससे अधिक आयु के लोगों के लिए शहरी बेरोजगारी दर सितंबर 2021 तक 7.2% हो गई थी। आर्थिक समीक्षा के अनुसार 15 वर्ष और उससे अधिक आयु के लोगों के लिए शहरी बेरोजगारी दर सितंबर 2021 तक 7.2% हो गई थी।
वित्त वर्ष 2023 के लिए विभिन्न एजेंसी द्वारा भारत सरकार का विकास अनुमान देखिए, अलग अलग एजेंसी के द्वारा। जैसे कि सबसे पहले हम देखेंगे एडीबी। एडीबी का विकास दर है सेवन परसेंट, एडीबी का विकास दर सेवन परसेंट, मूडी के द्वारा भी सेवन परसेंट है। एडीबी और मूडी, फिज, ये तीनों एडीबी, मूडी और फिज तीनों ने सेवन परसेंट विकास दर दिया है। वर्ल्ड बैंक का विकास दर है six point nine percent, World Bank का विकास दर है seven point six point nine percent. और आईएमएफ का, आईएमएफ हो गया, आरबीआई हो गया और एसबीआई, आईएमएफ, आरबीआई और एसबीआई तीनों ने विकास दर अनुमानित किया है six point eight percent, six point eight percent. और ओईसीडी, ओईसीडी का विकास दर है six point six percent, OECD का सिक्स पॉइंट सिक्स परसेंट। ये आपका आर्थिक समीक्षा दो हज़ार बाईस तेईस के रिपोर्ट के अकॉर्डिंग है। नोट में देखिएगा कि इन सभी एजेंसियों द्वारा जो भारत का विकास दर दिया गया है उसके अकॉर्डिंग इसमें एवरेज निकाला गया है और एवरेज का जो दर रखा गया वो सिक्स पॉइंट नाइन परसेंट अनुमानित किया गया है। तो इन सभी एजेंसी द्वारा भारत का औसत विकास दर सिक्स पॉइंट नाइन प्रतिशत अनुमानित किया गया है। अब है ट्रिपल पी यानी क्रय शक्ति क्षमता के अनुसार भारत दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है। भारत दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था। बाजार विनिमय दरों में पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है। बाजार विनिमय दरों में पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है। अब आपका अध्याय वन वन हो गया। अध्याय टू को देखिए। अध्याय टू में है कि भारत की मध्य अवधि, भारत की मध्य अवधि विकास परिदृश्य आशावादी और विश्वसनीय। ये है आपका अध्याय टू। ये क्या है देखिए, यह अध्याय यह दर्शाता है कि महामारी पूर्व, महामारी पूर्व वर्षों की तुलना में अब तक भारत का विकास परिदृश्य बेहतर नजर आ रहा है और भारतीय अर्थव्यवस्था आने वाले वर्ष में अपनी पूरी क्षमता के साथ विकसित होने के लिए तैयार है। सरकार जो है वो 2019 के राष्ट्रीय अवसंरचना पाइपलाइन और 2021 के राष्ट्रीय मुद्रीकरण पाइपलाइन से बुनियादी ढांचे के निर्माण और विकास के लिए एक मजबूत आधार लेखा तैयार की है। किसने? सरकार ने। अध्याय तीन में है राजकोषीय विकास राजस्व सुधार। राजकोषीय विकास और राजस्व सुधार ये क्या है कि अप्रैल से लेकर नवंबर 2022 के दौरान सकल कर राजस्व में 15.5 प्रतिशत की वार्षिक वृद्धि दर्ज की गई है। 15.5 सकल रा-, कर राजस्व में वृद्धि दर्ज की गई है, जो कि प्रत्यक्ष कर और अप्रत्यक्ष कर में दमदार वृद्धि से संभव हुई है। वहीं पिछले कुछ वित्तीय वर्ष में औसत मासिक सकल जीएसटी संग्रह में अप्रत्याशित वृद्धि लिखी गई है। अप्रत्याशित। चालू वित्त वर्ष के दौरान, चालू वित्त वर्ष के दौरान राजस्व व्यय की आवश्यकता काफी अधिक रहने के बावजूद केंद्र सरकार ने पूंजीगत व्यय पर विशेष जोर दिया है। केंद्र सरकार ने पूंजीगत व्यय पे सरकार की पूंजीगत व्यय आधारित विकास रणनीति से भारत में विकास दर एवं ब्याज दर के बीच अंतर को धनात्मक रखने में मदद मिलेगी, जिससे आने वाले वर्षों में जो ऋण और जीडीपी अनुपात को एक दायरे, एक दायरे में रखना संभव हो पाएगा। ठीक है, यह अध्याय तीन था।
अध्याय चार क्या है देखिएगा। अध्याय चार है मौद्रिक प्रबंधन और वित्तीय मध्यस्थता एक अच्छा वर्ष। यह है अध्याय चार, मौद्रिक प्रबंधन और वित्तीय मध्यस्थता एक अच्छा वर्ष। इसमें क्या है कि आरबीआई ने पॉलिसी रेपो दर में संचयी तौर पर 225 आधार अंकों की वृद्धि की है, 225 आधार अंकों की वृद्धि की है। सकल गैर निष्पादित संपत्ति अनुपात यानी जीएनपीए, जीएनपीए घटकर पिछले सात वर्ष के निचले स्तर में पाँच प्रतिशत पहुंच गया है। भारत ने वित्त वर्ष 2023 में यानी अप्रैल से लेकर दिसंबर में घरेलू शेयर बाजार प्रदर्शन में अपने समक्ष समकक्षों को पीछे छोड़ा, समकक्षों को पीछे छोड़ा है। आगे है अध्याय पाँच। अध्याय पाँच है कीमत और मुद्रास्फीति, नाजुक परिस्थिति पर कामयाबी। क्या है अध्याय पाँच? कीमतें और मुद्रास्फीति, नाजुक परिस्थितियों पर कामयाबी। ये क्या है? तो भारत में खुदरा महंगाई दर अप्रैल 2022 में बढ़कर 7.8 प्रतिशत के शिखर पर पहुंच गई है, लेकिन इसके बावजूद पूरी दुनिया में न्यूनतम से एक रही है, न्यूनतम से एक रही है। सरकार ने घरेलू आपूर्ति सुनिश्चित करने और महंगाई को रोकने के लिए बहुआयामी रणनीति अपनाई है। सरकार जो है उसने क्या किया है, जो भी घरेलू आपूर्ति है और उसकी महंगाई को रोकने के लिए बहुआयामी रणनीति को अपनाई है, जिसमें कि प्रमुख कच्चे माल, फेरोनिकल, कोकिंग कोल, कोकिंग कोल इत्यादि पर आयात शुल्क को घटाकर शून्य कर दिया है। कच्चे माल, फेरोनिकल, कोकिंग कोल इत्यादि पर क्या कर दिया है, शुल्क को घटाकर शून्य कर दिया है। पेट्रोल और डीजल के उत्पाद शुल्क में चरणबद्ध कटौती की गई है। पेट्रोल और डीजल में कपास पर सीमा शुल्क माफ कर दिया गया है। गेहूं के निर्यात पर रोक लगा दी गई है, गेहूं के निर्यात पर रोक लगा दी गई है। छठा अध्याय क्या है? छठा अध्याय है सामाजिक अवसंरचना और रोजगार व्यापक व्यवस्था। सामाजिक संरचना और रोजगार व्यवसाय व्यवस्था। इसमें जीवन के बेहतर गुणवत्ता के लिए सरकारी व्यय में वृद्धि की गई। जीवन के बेहतर गुणवत्ता के लिए सरकारी व्यय में वृद्धि की गई। स्वास्थ्य क्षेत्र पर केंद्र एवं राज्य सरकार के अनुमानित व्यय बढ़ाकर वित्त वर्ष दो हज़ार तेईस, दो हज़ार बाईस तेईस में जीडीपी 2.1 प्रतिशत हो गया है। उसके अलावा बाल मृत्यु दर, जिसको बोलते हैं आईएमआर, बाल मृत्यु दर पाँच साल से कम उम्र के बच्चों की मृत्यु दर और नवजात शिशु दर यानी एनएमआर में निरंतर गिरावट दर्ज की गई है। ठीक है, you five M R और एनएमआर दोनों में गिरावट दर्ज की गई है। चार जनवरी 2023 तक, चार जनवरी 2023 तक आयुष्मान भारत योजना के तहत लगभग 22 करोड़ लाभार्थी का सत्यापन किया गया है, लगभग 22 करोड़ लाभार्थियों को। वही जो आयुष्मान भारत है, आयुष्मान भारत के तहत देश भर में वन पॉइंट लाख करोड़, one point five five four lakh crore से भी अधिक स्वास्थ्य एवं वेलनेस केंद्रों को चालू किया गया है। कितना? 1.54 लाख करोड़ से भी अधिक स्वास्थ्य और वेलनेस केंद्रों को चालू किया गया है।
आयुष्मान भारत के तहत। आर्थिक समीक्षा में प्रकाश डाला गया है कि यूएनडीपी के बहुआयामी गरीबी सूचकांक रिपोर्ट 2022 के अनुसार भारत में 41.5 करोड़ लोग वर्ष 2005-6 से वर्ष 2019 2019-20 के बीच गरीबी से उबर गए हैं। 41.5 करोड़ लोग। वहीं आपका 2023 से 2047 तक 14,500 से अधिक पीएम श्री स्कूल का निर्माण किया गया। 14,500 से अधिक पीएम श्री स्कूल का निर्माण किया जाएगा 2023 से लेकर 2047 तक। आर्थिक समीक्षा के अनुसार 6 जनवरी 2023 तक कोविड टीके की 220 करोड़ से भी अधिक खुराक लोगों को दी जा चुकी है। असंगठित कामगारों का एक राष्ट्रीय डेटाबेस बनाने के लिए ई श्रम पोर्टल विकसित किया गया। असंगठित कामगारों का एक राष्ट्रीय डेटाबेस बनाने के लिए ई श्रम पोर्टल विकसित किया गया, जिसका सत्यापन आधार से होता है। 31 दिसंबर 2022 तक कुल मिलाकर 28.5 करोड़ से भी अधिक असंगठित कामगारों ने ई श्रम पोर्टल पर अपना पंजीकरण कराया। ई श्रम पर रजिस्ट्रेशन करवाया है 28.5 करोड़ लोगों से भी ज़्यादा। अध्याय पाँच छः भी हो गया, अब है अध्याय सात। अध्याय सात है जलवायु परिवर्तन और पर्यावरण भविष्य की तैयारी। जलवायु परिवर्तन और पर्यावरण भविष्य की तैयारी ये क्या है कि वर्ष 2070 तक शून्य उत्सर्जन का लक्ष्य हासिल करने के लिए नेट जीरो का संकल्प व्यक्त किया गया है भारत के द्वारा। भारत ने वर्ष 2070 तक शून्य शून्य उत्सर्जन का लक्ष्य हासिल करने के लिए नेट जीरो का संकल्प व्यक्त किया है। भारत जो है वो गैर जीवाश्म ईंधन से 40 प्रतिशत अधिष्ठापित बिजली क्षमता का अपना लक्ष्य 2030 से पहले ही हासिल कर लिया। जो भारत है इसने गैर जीवाश्म ईंधन से 40 प्रतिशत अधिष्ठापित बिजली क्षमता का अपना लक्ष्य 2030 से पहले ही हासिल कर लिया। भारत ने अब 2030 तक गैर जीवाश्म ईंधन से 50 प्रतिशत संचयी विद्युत ऊर्जा संस्थापित क्षमता हासिल करने का लक्ष्य रखा है 2030 से पहले, सॉरी 2030 तक 50 परसेंट। वहीं गैर जीवाश्म ईंधन से संभावित अधिष्ठापित क्षमता वर्ष 2030 से 500 गीगावाट से भी अधिक हो जाएगी, 500 गीगावाट से भी अधिक। और इससे वर्ष 2014-15, इससे क्या होगा कि 2014 से लेके 15 की तुलना में 2029-30 तक औसत उत्सर्जन दर में लगभग 29 प्रतिशत की कमी दर्ज की जाएगी। कितना? 29 प्रतिशत की। भारत अपनी जीडीपी की उत्सर्जन तीव्रता को 2005 के स्तर की तुलना में 2030 तक 45 प्रतिशत कम कर देगा, 2005 से 2030 के तुलना में। वहीं पर्यावरण के लिए जीवन शैली जो लाइफ लाइफ के रूप में जन आंदोलन शुरू किया जाएगा।
आगे है आपका कि अर्थव्यवस्था अर्थव्यवस्था में कार्बन तीव्रता कम करने को ध्यान में रखते हुए सबरेन ग्रीन बॉन्ड फ्रेमवर्क नवंबर 2022 में जारी किया गया। Sovereign green bond framework, sovereign green bond को जारी करने की घोषणा केंद्रीय बजट 2022 से 23 में की गई थी और इसे जारी कर, करने और इसका सत्यापन करने के लिए एक ग्रीन फाइनेंस वर्किंग कमेटी का भी गठन किया गया। वहीं वर्ष दो तक भारत को ऊर्जा स्वतंत्र राष्ट्र बनाने के लिए राष्ट्रीय हरित हाइड्रोजन मिशन की शुरुआत की गई। दो तक भारत को ऊर्जा स्वतंत्र राष्ट्र बनाने के लिए राष्ट्रीय हरित हाइड्रोजन मिशन की शुरुआत भी की गई। राष्ट्रीय हरित हाइड्रोजन मिशन वर्ष 2030 तक कम से कम पाँच एमएमटी यानी एमएमटी मतलब मिलियन मीट्रिक टन की वार्षिक हरित हाइड्रोजन उत्पादन क्षमता विकसित कर ली जाएगी पाँच एमएमटी तक। वहीं राष्ट्रीय हरित हाइड्रोजन मिशन के तहत 2030 तक जीवाश्म ईंधन के आयात में जीवाश्म ईंधन के आयात में एक लाख करोड़ रुपया से भी अधिक का संचय कटौती की जाएगी 2030 तक। और 2030 तक नवीकरणीय ऊर्जा क्षमता में लगभग 125 गीगावाट की वृद्धि की जाएगी 125 गीगावाट की। ग्रीन हाउस गैस के वार्षिक उत्सर्जन में लगभग 50 एमएमटी की कमी की जाएगी 50 मिलियन मीट्रिक टन की कमी की जाएगी। अक्टूबर 2022 तक राष्ट्रीय सौर मिशन के तहत 61.6 गीगावाट सौर ऊर्जा क्षमता अधिष्ठापित किया जा चुका है। अक्टूबर 2022 तक राष्ट्रीय सौर मिशन के तहत 61.6 गीगावाट सौर ऊर्जा क्षमता अधिष्ठापित किया जा चुका है। जलवायु परिवर्तन के लिए 12 उत्कृष्टता केंद्र बनाए गए और इन्हें मजबूत भी किया जा रहा है। 12 उत्कृष्टता केंद्र। सतत कृषि के लिए राष्ट्रीय मिशन, इसके तहत जो है वो जैविक खेती के तहत 0.15 लाख हेक्टेयर और सूक्ष्म सिंचाई के तहत 10 लाख हेक्टेयर को कवर करने का प्रमुख लक्ष्य रखा गया है। याद रखिएगा, सतत कृषि के लिए राष्ट्रीय मिशन के तहत। वहीं 26 अगस्त 2022 को 26 अगस्त 2022 को 26 अगस्त 26 अगस्त 2022 को भारत सरकार ने जलवायु परिवर्तन पर संयुक्त राष्ट्र फ्रेमवर्क कन्वेंशन को सूचित करने के लिए भारत ने अधपतन, क्या है, अधतन अद्यतन राष्ट्रीय स्तर पर निर्धारित योगदान यानी एनडीसी प्रस्तुत किया है। याद रखिएगा, जो भारत सरकार है इसने यूनिसेफ को सूचित करने के लिए भारत ने एनडीसी प्रस्तुत किया है। एनडीसी का फुल फॉर्म यहाँ पे दिया है, अद्यतन राष्ट्रीय स्तर पर निर्धारित योगदान प्रस्तुत किया है। भारत ने अपना पहला एनडीसी अक्टूबर 2015 में यूनिसेफ को प्रस्तुत किया था। भारत ने अपना पहला एनडीसी 2015 में यूनिसेफ को प्रस्तुत किया था, जिसमें आठ लक्ष्य थे। कितना? आठ लक्ष्य शामिल थे।
आर्थिक सर्वेक्षण के अनुसार भारत में वन और वृक्षों के आवरण का कार्बन स्टॉक लगभग बहत्तर सौ चार मिलियन टन है। आर्थिक सर्वेक्षण के अनुसार भारत में वन और वृक्षों के आवरण का कार्बन स्टॉक लगभग बहत्तर सौ चार मिलियन टन है, जहां अरुणाचल प्रदेश में सबसे ज़्यादा ज़्यादा कार्बन स्टॉक है, दस सौ चौबीस मिलियन टन है अरुणाचल प्रदेश में। उसके बाद मध्य प्रदेश में है, मध्य प्रदेश में छः सौ नौ मिलियन टन का स्थान है। वहीं आर्थिक समीक्षा के अनुसार आर्थिक समीक्षा के अनुसार अगस्त 2022 तक भारत ने 18 राज्यों में पचहत्तर पचहत्तर हज़ार सात सौ छियानवे दशमलव आठ करोड़ वर्ग, सॉरी करोड़ नहीं है, वर्ग किलोमीटर में है, पचहत्तर हज़ार सात सौ छियानवे दशमलव आठ वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में तिरपन टाइगर रिजर्व फैले हैं, जो जंगली बाघों की वैश्विक आबादी का पचहत्तर प्रतिशत इसमें रहते हैं। याद रखिएगा कि जो आर्थिक समीक्षा है उसके अकॉर्डिंग 18 राज्यों में पचहत्तर हज़ार सात सौ छियानवे दशमलव आठ वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में तिरपन टाइगर रिजर्व हैं, जो जंगली बाघों की वैश्विक आबादी का पचहत्तर प्रतिशत इसमें रहती है। देश के सत्रह टाइगर रिजर्व अंतर्राष्ट्रीय मान्यता प्राप्त हैं और दो अंतर्राष्ट्रीय टी एक्स टू पुरस्कार मिल चुका है। दो को, एक तो सत्यमंगलम टाइगर रिजर्व है जिसे मिल चुका है, अभी हाल ही में मिला था उसे। आर्थिक समीक्षा के अनुसार भारत में एशियाई शेरों की आबादी छः सौ चौहत्तर और बारह हज़ार आठ सौ बावन तेंदुआ है। आर्थिक समीक्षा के अनुसार भारत में एशियाई शेर की आबादी छः सौ चौहत्तर है और बारह हज़ार आठ सौ बावन तेंदुआ है। पूरे विश्व में साठ प्रतिशत से अधिक हाथी की आबादी भारत में रहती है, सिक्सटी परसेंट से भी ज़्यादा की आबादी। अध्याय आठ है, अध्याय आठ में दिया है कि कृषि और खाद्य प्रबंधन, खाद्य सुरक्षा से पोषण सुरक्षा तक। इसमें जो है आपका दिया है कि जो प्रथम प्रथम अग्रिम अनुमान है यानी दो हज़ार बाईस तेईस, इसके अनुसार भारत में तीन सौ पंद्रह दशमलव सात मिलियन टन कुल खाद्यान्न का उत्पादन हुआ है। तीन सौ पंद्रह दशमलव सात मिलियन टन कुल खाद्यान्न का उत्पादन हुआ है, जिसमें खरीफ फसल का उत्पादन एक सौ चार दशमलव नौ मिलियन टन अनुमानित है। पिछले छः वर्ष के दौरान भारतीय कृषि क्षेत्र 4.6 प्रतिशत की औसत वार्षिक वृद्धि दर से प्रगति कर रहा है। पिछले छः वर्ष के दौरान भारतीय कृषि क्षेत्र 4.6 प्रतिशत की औसत वार्षिक वृद्धि दर से प्रगति कर रहा है और 2021-22 में कृषि और संबद्ध क्षेत्र में सिर्फ तीस तीन दशमलव जीरो तीन दशमलव जीरो प्रतिशत की वृद्धि देखी गई है। उसके अलावे यहाँ पे 2021-22 के दौरान कृषि निर्यात 2021-22 के दौरान कृषि निर्यात 50.2 बिलियन अमेरिकी डॉलर के उच्च स्तर पर पहुंच चुका है। 2018-19 के केंद्रीय बजट में घोषणा की गई है कि किसान को सभी जरूरी फसलों के उत्पादन लागत को कम से कम डेढ़ गुना न्यूनतम समर्थन मूल्य दिया जाएगा।
इसमें जो है 2018-19 के केंद्रीय बजट में यह घोषणा की गई है जो किसान को सभी जरूरी फसलों के उत्पादन लागत का कम से कम डेढ़ गुना न्यूनतम समर्थन मूल्य दिया जाएगा। इसके अनुसार 2018-19 के बाद 2018-19 के बाद से खरीफ, रबी समेत सभी 22 फसलों के लिए एमएसपी दिया जाएगा, सभी 22 फसलों के लिए। और गन्ने के लिए याद रखिएगा कि एमएसपी नहीं होता है गन्ने गन्ने के फसल के लिए, ठीक ना। अगला है तेईस दिसंबर 2022 तक तीन दशमलव आठ नौ करोड़ पात्र किसानों को किसान क्रेडिट कार्ड जारी किया जाएगा। 3.89 करोड़ पात्र किसानों को किसान क्रेडिट कार्ड भी दिया जाएगा। किसान क्रेडिट कार्ड योजना का प्रारंभ उन्नीस सौ अंठानवे से किया गया है। किसान क्रेडिट योजना का शुरुआत कब हुआ? उन्नीस सौ अंठानवे से। भारत में चौवालीस दशमलव तीन लाख जैविक किसान हैं। चौवालीस दशमलव तीन लाख जैविक किसान हैं, जो दुनिया का सबसे अधिक है। परंपरागत कृषि विकास योजना के तहत किसान उत्पादक उत्पादक संगठनों के माध्यम से जैविक कृषि को बढ़ावा दिया जा रहा है। जैविक कृषि को बढ़ावा दिया जा रहा है। Five point sorry fifty nine point one lakh fifty nine point one lakh hectare क्षेत्र को वर्ष दो हज़ार इक्कीस बाईस में जैविक खेती के तहत लाया गया था। तीसरे अग्रिम अनुमान दो हज़ार इक्कीस बाईस के अनुसार तीन सौ बयालीस दशमलव तीन मिलियन टन बागवानी फसलों का रिकॉर्ड उत्पादन किया हुआ है। तीसरे अग्रिम अनुमान के अनुसार तीन सौ बयालीस दशमलव तीन मिलियन टन बागवानी फसलों का रिकॉर्ड उत्पादन हुआ है। वहीं संयुक्त राष्ट्र महासभा ने संयुक्त राष्ट्र महासभा ने मार्च 2021 के दौरान अपने पचहत्तरवें सत्र में वर्ष 2023 को अंतर्राष्ट्रीय मोटा अनाज वर्ष घोषित किया है अपने पचहत्तरवें सत्र में। अंतर्राष्ट्रीय पोषक अनाज वर्ष अंतर्राष्ट्रीय पोषक अनाज वर्ष पहल के माध्यम से भारत मोटे अनाजों को बढ़ावा देने में अग्रणी भूमिका निभा रहा है। और बजट में जो है मोटे अनाज के लिए कौन सा शब्द यूज हुआ है? श्री अन्न, है ना, श्री अन्न शब्द का उपयोग किया गया है मोटे अनाज के लिए, जिसमें बाजरा, मक्का वगैरह आ जाता है। उसके अलावे है कि दो हज़ार इक्कीस बाईस दो हज़ार इक्कीस बाईस के चौथे अग्रिम अनुमान के अनुसार भारत ने पचास दशमलव नौ मिलियन टन से अधिक मोटे अनाज का उत्पादन किया है, जो कि एशिया के 80 प्रतिशत और वैश्विक उत्पादन के 20 प्रतिशत है। पूरे एशिया में 80 परसेंट और वैश्विक में 20 प्रतिशत। अगला है सहकार से समृद्धि। सहकार से समृद्धि विजन को साकार करने के लिए जुलाई 2021 में सहकारिता मंत्रालय की स्थापना की गई। तो सहकारिता मंत्रालय की स्थापना कब की गई? जुलाई 2021 में। 2021-22 के दौरान कृषि खाद्य निर्यात का कुल सॉरी कृषि खाद्य निर्यात का मूल्य भारत के कुल निर्यात का दस दशमलव नौ प्रतिशत था। वहीं सरकार जो है, सरकार ने एक जनवरी 2023 से एक जनवरी 2023 से एक वर्ष के लिए राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम के तहत लगभग इक्यासी दशमलव चार करोड़ लाभार्थियों को मुफ्त खाद्यान्न देने का ऐतिहासिक निर्णय लिया है।
इसमें क्या होगा कि सरकार अगले एक साल के लिए जो लाभार्थी होंगे, लाभार्थियों को प्रति व्यक्ति पाँच किलोग्राम और अंत्योदय अन्न योजना के लाभार्थियों को पैंतीस किलोग्राम प्रति परिवार मुफ्त में खाद्यान्न उपलब्ध कराएगी। तो सरकार इसके तहत जो है पाँच किलोग्राम दिया जाएगा जो लाभार्थी होंगे उनको एक साल के लिए, लेकिन जो अंत्योदय अन्न योजना के तहत जो लाभार्थी है उन्हें पैंतीस किलोग्राम प्रति परिवार दिया जाएगा। नेक्स्ट है कोविड नाइन्टीन महामारी के चलते गरीबों को हुए आर्थिक व्यवधान के कारण अप्रैल से जून 2020 की अवधि के लिए प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना चरण वन की शुरुआत की गई। तो याद रखिएगा कि जो कोविड नाइन्टीन हुआ था उसमें गरीबों को हुए जो आर्थिक व्यवधान था उसको देखते हुए अप्रैल से जून 2020 के लिए प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना का चरण फर्स्ट शुरुआत किया गया था और अभी तक इसके आगे भी विभिन्न चरणों को लागू किया जा चुका है। चरण इसका सातवां जो था, चरण सातवां, ये अक्टूबर से दिसंबर 2022 को शामिल करने वाला नवीनतम चरण है। सातवां चरण इसका नवीनतम है और इसके तहत राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम के अधीन लाभार्थियों को प्रति व्यक्ति प्रति माह पाँच किलो अतिरिक्त खाद्यान्न मुफ्त में प्रदान किया जाएगा। पीएम किसान के अंतर्गत ग्यारह दशमलव तीन करोड़ किसानों को वित्तीय सहायता उपलब्ध कराई जाएगी, ग्यारह दशमलव तीन करोड़ किसानों को। वहीं राष्ट्रीय कृषि विपणन योजना यानी कि ई नाम, इसी का शॉर्ट नाम है ई नाम। राष्ट्रीय कृषि विपणन योजना का शॉर्ट नाम है ई नाम। ई नाम के तहत एक दशमलव सात चार करोड़ किसानों और दो दशमलव तीन लाख व्यापारियों को शामिल किया गया है। अब है अध्याय नौ। सकल घरेलू उत्पाद के हिस्से हिस्से के रूप में वस्तु और सेवाओं का निर्यात वित्त वर्ष 2016 के बाद से सबसे अधिक रहा है। जो सकल घरेलू उत्पाद के हिस्से के रूप में वस्तु और सेवाओं का निर्यात वित्त वर्ष 2016 के बाद सबसे अधिक रहा है। भारत विश्व का दूसरा सबसे बड़ा मोबाइल फोन निर्माता बन चुका है। भारत दूसरा सबसे बड़ा मोबाइल फोन का निर्माता बन चुका है, जिसके हैंडसेट का उत्पादन वित्त वर्ष 2021 में उनतीस करोड़ यूनिट भारत ने कर दिया है। उनतीस करोड़ यूनिट भारत ने कर दिया है। अगला है कि भारत विश्व को सबसे अधिक जेनेरिक दवाई उपलब्ध कराने वाला देश है, जो कि मात्र जो मात्रा के आधार पर वैश्विक आपूर्ति में 20 परसेंट की हिस्सेदारी रखता है। भारत विश्व को सबसे अधिक जेनेरिक दवाइयाँ उपलब्ध कराने वाला देश है, जो मात्रा के आधार पर वैश्विक आपूर्ति में 20 परसेंट की हिस्सेदारी रखता है। अगला है फार्मास्यूटिकल्स या फिर फार्मा उद्योग में भारत दुनिया में तीसरे और मूल्य के आधार पर चौदहवें स्थान पे है। फार्मास्यूटिकल्स या फिर फार्मा उद्योग में भारत दुनिया में तीसरे और मूल्य के आधार पर चौदहवें स्थान पे है। फार्मा उद्योग में प्रत्यक्ष विदेशी निवेश यानी एफडीआई में चार गुना वृद्धि हुई है, जो वित्त वर्ष 2019 में एफडीआई 180 मिलियन डॉलर से बढ़कर वित्त वर्ष 2022 में 699 मिलियन डॉलर हो गया है।
अगला है, भारत विश्व के 60 परसेंट बाजार हिस्सेदारी के साथ सबसे बड़ा वैक्सीन निर्माता भी है। भारत विश्व के 60 परसेंट बाजार हिस्सेदारी के साथ सबसे बड़ा वैक्सीन निर्माता भी है। भारत का लक्ष्य 2025 तक एक ट्रिलियन अमेरिकी डॉलर की डिजिटल अर्थव्यवस्था बनाना है। भारत का लक्ष्य 2025 तक एक ट्रिलियन अमेरिकी डॉलर का डिजिटल अर्थव्यवस्था बनाना है। इलेक्ट्रॉनिक्स के निर्यात में वित्त वर्ष 2019 में 4.4 बिलियन डॉलर से वित्त वर्ष 2016 से 11.6 बिलियन तक लगभग तीन गुना वृद्धि हुई है। इलेक्ट्रॉनिक्स के निर्यात में वित्त वर्ष 2019 में 4.4 बिलियन डॉलर से वित्त वर्ष 2022 में 11.6 बिलियन लगभग तीन गुना वृद्धि हुई है। अगला है कि वित्त वर्ष 2022-23 के लिए कोयले का उत्पादन बढ़कर 911 मिलियन टन होने का अनुमान है, जो पिछले वर्ष की तुलना में लगभग 17% से अधिक है। नेक्स्ट है कि वित्त वर्ष 2022-23 के लिए कोयले का उत्पादन बढ़कर 911 मिलियन टन होने का अनुमान है, जो पिछले वर्ष की तुलना में 17 परसेंट अधिक है। अगला है, वैश्विक मूल्य श्रृंखला में भारत के समेकन को बढ़ाने के लिए make in India 2.0 make in India 2.0 की शुरुआत की गई थी और ये 27 क्षेत्रों पर ध्यान केंद्रित कर रहा है। कितने क्षेत्रों पर ध्यान केंद्रित करेगा? 27 क्षेत्रों पर, जिसमें 15 विनिर्माण क्षेत्र और 12 क्षेत्रों को शामिल किया गया है। 15 विनिर्माण क्षेत्र को और 12 सेवा क्षेत्र को शामिल किया गया है। मेक इन इंडिया 2.0 27 क्षेत्रों के साथ साथ 24 उप क्षेत्रों के विकास को भी बढ़ावा देने का प्रयास कर रहा है। 27 क्षेत्र के साथ 24 उप क्षेत्रों के विकास को भी बढ़ावा देने का प्रयास कर रहा है। आगे है मेक इन इंडिया कार्यक्रम के उद्देश्य के अनुसरण में आत्मनिर्भरता हासिल करने की दृष्टि से सरकार ने पीएलआई योजना शुरू की है। सरकार ने पीएलआई योजना शुरू की है। उसके बाद है, एक मिनट, भारत को वैश्विक आपूर्ति श्रृंखलाओं में शामिल करने के लिए पीएलआई योजना अगले पाँच वर्ष में अनुमानित चार लाख करोड़ पूंजीगत व्यय के साथ 24 श्रेणियों में शुरू की गई। कितने श्रेणियों में? 24 श्रेणियों में शुरू की गई। वही वित्त वर्ष 2022 में जो पीएलआई योजना है, इसके अंतर्गत सैंतालीस हजार पाँच सौ करोड़ रुपए का निवेश देखा गया है। कितना? पैंतालीस, सैंतालीस हजार पाँच सौ करोड़ का, forty seven thousand five hundred crore रुपए का निवेश देखा गया है पीएल पीएलआई योजना के अंतर्गत। अब है अध्याय दस। अध्याय दस है सेवाएं शक्ति का स्रोत। सेवाएं शक्ति का स्रोत के अंतर्गत सेवा क्षेत्र में 9.1 प्रतिशत की दर से बढ़ने का अनुमान है। सेवा क्षेत्र में 9.1 प्रतिशत के दर से बढ़ने का अनुमान है। वित्त वर्ष 2021-22 में भारत का सेवा निर्यात दो सौ चौबीस, दो सौ चौवन दशमलव पाँच बिलियन अमेरिकी डॉलर रहा है। जो भारत का सेवा निर्यात है वो दो सौ चौवन दशमलव पाँच बिलियन अमेरिकी डॉलर रहा है। वित्तीय सेवाएं को वित्तीय सेवाओं को परिवर्तित करने के लिए 75 डिजिटल बैंकिंग इकाइयों की घोषणा की गई। वित्तीय सेवाओं को परिवर्तित करने के लिए 75 डिजिटल बैंकिंग इकाइयों की घोषणा की गई। विश्व निवेश रिपोर्ट 2022 के अनुसार प्रत्यक्ष विदेशी निवेश सेवा क्षेत्र के सूची में भारत का सातवां सबसे बड़ा प्राप्तकर्ता के रूप में दर्शाया गया है। सातवां सबसे बड़ा प्राप्तकर्ता के रूप में। बीमा कंपनी में एफडीआई की सीमा 49% से बढ़कर चौहत्तर फोर्टी नाइन प्रतिशत से बढ़कर चौहत्तर प्रतिशत कर दी गई है। भारत में बीमा कंपनियों में एफडीआई की सीमा। भारतीय बीमा बाजार दुनिया में दसवां सबसे बड़ा है। भारतीय बीमा बाजार दुनिया में दसवां सबसे बड़ा है। ग्यारहवां अध्याय क्या है? अप्रैल से दिसंबर 2000, एक मिनट। वैदेशिक क्षेत्र सतर्क और आश्वासन क्या है? अध्याय ग्यारह में है वैदेशिक क्षेत्र सतर्क और आश्वासन। अप्रैल से दिसंबर 2022 के दौरान व्यापार निर्यात 332.8 बिलियन डॉलर रहा है, जो अप्रैल दिसंबर अप्रैल से लेकर दिसंबर 2022 के दौरान रहा है। वही अप्रैल से दिसंबर 2022 के दौरान व्यापार आयात पूछे तो एक पाँच सौ इक्यावन दशमलव सात बिलियन डॉलर रहा है आपका व्यापार आयात। आगे है, भारत ने अब तक तेरह मुक्त व्यापार समझौते किए हैं। भारत ने अब तक तेरह मुक्त व्यापार समझौते किए हैं। इस सूची में सबसे नया भारत भारत ऑस्ट्रेलिया आर्थिक सहयोग और व्यापार समझौता ई सी टी ए है, जिस पर 2 अप्रैल 2022 को हस्ताक्षर किए गए और 29 दिसंबर 2022 को प्रभावी हुआ। इस सूची में सबसे नया भारत ऑस्ट्रेलिया आर्थिक सहयोग और व्यापार समझौता है, जिस पर 2 अप्रैल 2022 को हस्ताक्षर किए गए और यह 29 दिसंबर 2022 को प्रभावी हुआ था। इससे पहले भारत यूएई व्यापक आर्थिक साझेदारी समझौता यानी सीईपीए है, जिसे 18 जनवरी 2022 को हस्ताक्षर किए गए थे और आधिकारिक तौर पर यह 1 मई 2022 से प्रभावी हुआ। 1 मई 2022 से ये प्रभावी हुआ। नेक्स्ट है आसियान सदस्यों के और छह अन्य डब्ल्यूटीए सदस्यों के बीच क्षेत्रीय व्यापक भागीदार समझौता यानी कि आरईसीईपी 15 नवंबर 2022 को हस्ताक्षरित और 1 जनवरी 2022 से प्रभावी हुआ। अगला है कृषि उत्पादों के परिवहन में किसानों की सहायता करने के लिए अगस्त 2020 में कृषि उड़ान योजना शुरू की गई। कृषि उड़ान योजना और कृषि उड़ान योजना 2.0 को अक्टूबर 2021 में मौजूद प्रावधानों को बढ़ाते हुए प्रारंभ किया गया था। वहीं है अप्रैल से सितंबर अप्रैल से सितंबर 2022 की अवधि के लिए चालू खाता घाटा यानी सीएडी जीडीपी का 3.3 प्रतिशत दर्ज किया गया। अप्रैल से सितंबर अप्रैल से सितंबर 2022 की अवधि के लिए चालू खाता शेष जीडीपी का 4.4 प्रतिशत दर्ज किया गया।
अगला है दिसंबर 2022। दिसंबर 2022 के अंत तक भारत का विदेशी मुद्रा भंडार पाँच सौ बासठ दशमलव सात बिलियन अमेरिकी डॉलर रहा हो गया। उसके बाद नवंबर 2022 तक भारत दुनिया का छठा सबसे बड़ा विदेशी मुद्रा भंडारक धारक था। नवंबर 2022 तक भारत दुनिया का छठा सबसे बड़ा विदेशी मुद्रा भंडारक धारक था। उसके बाद नेक्स्ट क्या है कि सितंबर 2022 के अंत तक भारत का विदेशी ऋण छह सौ दस दशमलव पाँच बिलियन अमेरिकी डॉलर था। सितंबर 2022 के अंत तक भारत का विदेशी ऋण छह सौ दस दशमलव पाँच बिलियन अमेरिकी डॉलर था। नेक्स्ट है जिसमें दीर्घकालिक ऋण सात चार सौ अठहत्तर दशमलव आठ बिलियन अमेरिकी डॉलर और अल्पकालिक ऋण एक सौ इकतीस दशमलव सात बिलियन अमेरिकी डॉलर था। अब अध्याय बारह, अध्याय बारह आपसे पूछा जा रहा है कि भौतिक और डिजिटल अवसंरचना। अध्याय बारह जो कि लास्ट है आपका, इसमें दिया है भौतिक और डिजिटल अवसंरचना। राष्ट्रीय अवसंरचना पाइपलाइन यानी N I P, N I P के तहत एक सौ इकतालीस दशमलव चार लाख करोड़ रुपया की नवासी हजार एक सौ इक्यावन परियोजनाओं का कार्यान्वयन विभिन्न चरणों में हुआ है। वहीं राष्ट्रीय अवसंरचना पाइपलाइन की शुरुआत वित्त वर्ष दो हज़ार उन्नीस बीस से अगले पाँच वर्ष वित्त वर्ष दो हज़ार चौबीस पच्चीस के लिए की गई थी। राष्ट्रीय अवसंरचना पाइपलाइन की शुरुआत वित्त वर्ष दो हज़ार उन्नीस बीस से अगले पाँच वर्ष वित्त वर्ष दो हज़ार चौबीस पच्चीस के लिए की गई थी। नेक्स्ट है अगस्त 2021 में शुरू की गई राष्ट्रीय मुद्रीकरण पाइपलाइन यानी एनएमपी। एनएमपी 9 लाख करोड़ रुपए की निवेश क्षमता के साथ कार्य कर रही है। अगला है राष्ट्रीय मुद्रीकरण पाइपलाइन की शुरुआत 23 अगस्त 2021 से की गई थी। राष्ट्रीय मुद्रीकरण पाइपलाइन की शुरुआत 23 अगस्त 2021 से की गई थी। वित्त वर्ष 2022 के दौरान 0.9 लाख रुपए का मुद्रीकरण लक्ष्य हासिल किया गया। 0.9 लाख रुपए का मुद्रीकरण लक्ष्य हासिल किया गया। वहीं वित्त वर्ष 2023 के लिए 1.6 लाख करोड़ रुपए मुद्रीकरण का लक्ष्य रखा गया। नेक्स्ट है 30 सितंबर। 30 सितंबर 2022 तक सरकार ने 16 राज्यों में उनसठ सोलर पार्कों का विकास को मंजूरी दी, जिसकी कुल लक्ष्य जिसकी कुल लक्ष्य क्षमता 40 गीगावाट है। कितनी? 40 गीगावाट। वित्त वर्ष 2021-22 के दौरान सत्रह दशमलव दो लाख गीगावाट विद्युत का उत्पादन हुआ है। कितना? सत्रह दशमलव दो लाख गीगावाट बराबर विद्युत उत्पादन का हुआ है। उसके बाद है कुल विद्युत उत्पादन में सबसे बड़ा हिस्सा थर्मल पावर यानी कि 49.1 प्रतिशत है थर्मल का सबसे बड़ा हिस्सा। उसके बाद द्वितीय में सबसे बड़ा हिस्सा अक्षय ऊर्जा का है 27.5 परसेंट अक्षय ऊर्जा, और तृतीय में सबसे बड़ा हिस्सा हाइड्रो का है ग्यारह दशमलव सात प्रतिशत। तो सबसे ज़्यादा थर्मल, दूसरा अक्षय और तीसरा हाइड्रो, 59, 27 और 11। वित्त वर्ष 2022 के दौरान दस हज़ार चार सौ सत्तावन किलोमीटर राष्ट्रीय राजमार्ग या सड़कों का निर्माण किया गया। वित्त वर्ष 2022 के दौरान दस हज़ार चार सौ सत्तावन किलोमीटर राष्ट्रीय राजमार्ग या फिर सड़कों का निर्माण किया गया। वित्त वर्ष 2023 में अक्टूबर 2022 तक 4060 किलोमीटर राष्ट्रीय राजमार्ग या फिर सड़कों का निर्माण किया जा चुका है।
भारत में जलमार्ग की कुल नौगम्य लंबाई 14,850 किलोमीटर है। भारत में जलमार्ग की कुल नौगम्य लंबाई 14,850 किलोमीटर है। राष्ट्रीय जलमार्ग की सबसे ज़्यादा लंबाई पश्चिम बंगाल में है। राष्ट्रीय जलमार्ग की सबसे ज़्यादा लंबाई पश्चिम बंगाल में है। हाल ही में 106 नए जलमार्ग को राष्ट्रीय जलमार्ग घोषित किया गया। 106 नए जलमार्ग को राष्ट्रीय जलमार्ग घोषित किया गया है, जिसमें जिससे देश में जो राष्ट्रीय जलमार्ग उसकी संख्या 111 हो चुकी है, है ना। नेशनल वाटरवे की संख्या 111 हो चुकी है। सौ साल पुराने अधिनियम के स्थान पर अंतर्देशीय पोत अधिनियम 2021 लागू किया गया। सौ साल पुराने अधिनियम के स्थान पर अंतर्देशीय पोत अधिनियम 2021 लागू किया गया ताकि अंतर्देशीय जल परिवहन को बढ़ावा देने के साथ पत्तनों के निर्बंध आवाजाही सुनिश्चित की जा सके। अड़सठ हजार इकतीस वर्ग मार्ग किलोमीटर क्या है? अड़सठ हजार इकतीस वर्ग किलोमीटर से अधिक लंबाई के साथ भारतीय रेलवे विश्व का चौथा सबसे बड़ा नेटवर्क बन चुका है। भारतीय रेलवे 2019 से 22 के दौरान यूपीआई आधारित लेन देन के लिए मूल्य के संदर्भ में 121 प्रतिशत की वृद्धि और मात्रा के संदर्भ में 115 प्रतिशत की वृद्धि देखी गई है। 2019-22 के दौरान यूपीआई आधारित लेन देन के लिए मूल्य संदर्भ में 121 प्रतिशत की वृद्धि और मात्रा के संदर्भ में 115 प्रतिशत की वृद्धि देखी गई है। नवंबर 2022 तक भारत में कुल टेलीफोन उपभोक्ताओं की संख्या 117 करोड़ है। टेलीफोन उपभोक्ताओं की संख्या, जिसमें 44.3 प्रतिशत उपभोक्ता ग्रामीण क्षेत्र से हैं, 44.3 प्रतिशत। वहीं नवंबर 2022 तक कुल टेलीफोन उपभोक्ता में से संतानवे प्रतिशत मोबाइल फोन वायरलेस द्वारा जुड़े हुए हैं, वायरलेस द्वारा संतानवे प्रतिशत। भारत में कुल टेली घनत्व चौरासी 84.8 प्रतिशत है। भारत में कुल टेली घनत्व, जिसमें दिल्ली में सबसे ज़्यादा 270 प्रतिशत और बिहार में सबसे कम 55.4 प्रतिशत है। बिहार में सबसे कम। 2015 से 2021 के दौरान ग्रामीण इंटरनेट उपभोक्ताओं की संख्या 200 प्रतिशत की वृद्धि हुई है। 2015 से 2021 के दौरान ग्रामीण इंटरनेट उपभोक्ताओं की संख्या दो दो सौ से 200 प्रतिशत की वृद्धि हुई है। जून 2022 की स्थिति के अनुसार चौरासी करोड़ ग्राहकों के पास इंटरनेट कनेक्शन है, चौरासी करोड़ ग्राहकों के पास। आगे है कि आर्थिक समीक्षा 2022-23 के अनुसार महत्वपूर्ण आंकड़े, ठीक है। सबसे पहले इसमें हम कुल प्रजनन दर को देखेंगे, जो कि आपका एन एफ एच एस फाइव के अनुसार 2019 से 21 के लिए जो आपका कुल प्रजनन दर है वो 2.0 है, 2.0। वही आपका नमूना पंजीकरण प्रणाली के अनुसार 2020 के लिए जो कुल प्रजनन दर है सेम ही है, 2.0।
आईएमआर यानी शिशु मृत्यु दर, शिशु मृत्यु दर आपका है 2019 से 21 के लिए thirty five point two, thirty five point two और नमूना पंजीकरण प्रणाली के अनुसार 2020 के लिए शिशु मृत्यु दर है 28। मातृ मृत्यु दर जो है वो नमूना पंजीकरण प्रणाली के अनुसार 2020 के लिए संतानवे है। 2018 से लेकर 2020 के लिए संतानवे है मातृ मृत्यु दर। नवजात मृत्यु दर 2019 से 21 के लिए 24.9 है और 2020 के लिए 20 है। उसके अलावा पाँच परसेंट पाँच वर्ष से कम आयु, पाँच वर्ष से कम आयु के बच्चों की मृत्यु दर जो है 41.9 है आपका 2019 से 21 के लिए और 2020 के लिए 32 है पाँच वर्ष से कम आयु के बच्चों की मृत्यु दर। उसके अलावा आर्थिक समीक्षा 2022-23 के आधार पर देखिएगा, विश्व बैंक के अनुसार 2022 में शीर्ष धन प्रेषण प्राप्तकर्ता भारत, भारत के पास 100 बिलियन अमेरिकी डॉलर है, मैक्सिको के पास 60 बिलियन अमेरिकी डॉलर और चीन के पास 51 बिलियन अमेरिकी डॉलर है। वहीं आपका 2022-23 में अप्रैल से सितंबर में, 22-23 से 2022 से 23 में अप्रैल सितंबर में देखेंगे तो भारत में टॉप थ्री निवेश करने यानी एफडीआई वाले देश, सबसे पहले है सिंगापुर, सिंगापुर एफडीआई में पहले स्थान पे है, मॉरिशस दूसरे स्थान पे, यूएई तीसरे स्थान पे। वहीं भारत में टॉप थ्री एफडीआई को आकर्षित करने वाला क्षेत्र है कंप्यूटर सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर, कंप्यूटर सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर। उसके बाद दूसरा है सेवा, दूसरा है सेवा, तीसरा है व्यापार। उसके बाद नेक्स्ट आप देखेंगे, चलिए ये तो हो गया। अब इधर देखेंगे कि दिया है कि 2023 में प्रमुख निधन, जो कि 2023 में जितनी भी मृत्युआं मृत्युएं हुई है सभी को आप देखेंगे। तो सबसे पहले आप देखेंगे प्रकाश सिंह बादल को। प्रकाश सिंह बादल पंजाब के जो पूर्व सीएम थे, यानी कि पंजाब के पूर्व मुख्यमंत्री थे। इनकी पार्टी थी शिरोमणि अकाली दल। कौन सी पार्टी थी? शिरोमणि अकाली दल के पंजाब के पूर्व मुख्यमंत्री प्रकाश सिंह बादल थे। ये पांच बार मुख्यमंत्री रह चुके थे। कितने बार? पांच बार पंजाब के मुख्यमंत्री रह चुके थे। और 2015 में इन्हें पद्म विभूषण से भी सम्मानित किया गया था 2015 में, और इनकी हाल इनकी हाल ही में मृत्यु हो चुकी है। दूसरा है एडरसन अरांटिस नो अरांटिस डो नेसमेंटो, पेलो के खिलाड़ी हैं। एडरसन एडरसन अरांटिस अंटार्कटिस लिखा हुआ है, एक मिनट मेरे को तो टॉ ही नजर आ रहा है दोनों, मैं बुक में एक बार चेक करती हूँ क्या नाम है इसका। तो एरन Ederson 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 Arantes do Nascimento Pele के खिलाड़ी है। ये ब्राज़ील के दिग्गज फुटबॉलर थे और जो जिन्हें उन्नीस सौ अट्ठावन में, उन्नीस सौ बासठ में और 1970 में ब्राज़ील को विश्व कप जीतने में प्रमुख भूमिका निभाई थी। हीथ स्ट्रिक, हीथ स्ट्रिक जो है ये जिम्बाब्वे के पूर्व क्रिकेटर थे, इनकी भी मृत्यु हो चुकी है। C R Rao, C R Rao भारतीय अमेरिकी गणितज्ञ और सांख्यविद थे सी आर राव। उसके बाद बिंदेश्वरी पाठक, ये सामाजिक कार्यकर्ता टैलेंट मैन ऑफ इंडिया के नाम से मशहूर थे। टैलेंट मैन ऑफ इंडिया के नाम से मशहूर थे बिंदेश्वरी पाठक, सामाजिक कार्यकर्ता थे। ब्रे वाइट, ब्रे वाइट जो थे ये डब्ल्यू डब्ल्यू ई के सुपरस्टार थे। ओमन चांडी, ओमन चांडी केरल के पूर्व सीएम थे। केरल के पूर्व सीएम का नाम था ओमन चांडी, जिनकी मृत्यु हो चुकी है। गुप्पी पेंटल, गुप्पी पेंटल महाभारत के शकुनी मामा के किरदार के रूप में पहचाने जाते हैं। जो पुराना रामायण है उसमें शकुनी का जो किरदार निभाए थे वो थे गुप्पी पटेल और इनकी मृत्यु हो चुकी है। इम्तियाज अहमद, इम्तियाज अहमद जेएनयू में पूर्व प्रोफेसर एवं समाजशास्त्री थे। गेलेंडा जंक्शन ये ब्रिटिश संसद की पूर्व अभिनेत्री जो कि दो बार अकादमिक पुरस्कार की विजेता भी रहे हैं, गेलेंडा जंक्शन, और ये ब्रिटिश ब्रिटिश सांसद के पूर्व अभिनेत्री थे। उसके बाद नेक्स्ट है डॉक्टर एन गोपाल कृष्णन, ये बार्क के पूर्व निर्देशक थे डॉक्टर एन गोपाल कृष्णन। तारिक फतेह, तारिक फतेह पाकिस्तानी मूल के जाने माने मन, माने कनाडाई लेखक थे तारिक फतेह। पामेला चोपड़ा, पामेला चोपड़ा भारतीय पार्श्व गायिका थे पामेला चोपड़ा। डॉक्टर पूर्णिमा अडवाणी, अडवाणी पूर्व डॉक्टर पूर्णिमा अडवाणी राष्ट्रीय महिला आयोग के पूर्व अध्यक्ष थी। शरद यादव सात बार लोकसभा के सदस्य सदस्य रह चुके हैं शरद यादव। सलीम दुरानी भारतीय पूर्व क्रिकेटर थे सलीम दुरानी। अमो हांजी ये दुनिया के सबसे गंदे आदमी थे, ईरानी थे अमो हांजी। उसके बाद Jamshedji Irani, Jamshedji Irani steel man of India के नाम से जाने जाते थे, Jamshedji Irani steel man of India. Shyam Saran Negi ये स्वतंत्र भारत के पहले मतदाता थे, श्याम सरन नेगी स्वतंत्र भारत के पहले मतदाता। कनक रेले ये मोहिनीअट्टम के प्रतिपादक थे, कनक रेले। ललिता लाजमी ये प्रसिद्ध चित्रकार थे, ललिता लाजमी प्रसिद्ध चित्रकार। जावेद खान अमरोही ये प्रसिद्ध अभिनेता थे, जावेद खान अमरोही प्रसिद्ध अभिनेता। साबिर अली भारत के आयरन मैन के नाम से प्रसिद्ध थे साबिर अली। रहमान राही कश्मीर के पहले ज्ञानपीठ पुरस्कार विजेता थे रहमान राही। सतीश कौशिक प्रसिद्ध अभिनेता थे। मीर बरकत अली खान हैदराबाद के अंतिम निजाम थे मीर बरकत अली खान। नीलमणि फुक्कन ये असमिया भाषा में छप्पनवां ज्ञानपीठ पुरस्कार 2021 में इन्होंने प्राप्त किया था। नीलमणि फुक्कन इनकी भी मृत्यु हो चुकी है। डॉक्टर बालकृष्ण विट्ठलदास दोषी, डॉक्टर बालकृष्ण विट्ठलदास दोषी ये प्रसिद्ध वास्तुकार एवं 2021 में रॉयल गोल्ड मेडल से सम्मानित थे। उसके अलावा परवेज मुशर्रफ ये पाकिस्तान के पूर्व राष्ट्रपति थे परवेज मुशर्रफ। अब आता है आपका जो 2023 में आयोजित विभिन्न परीक्षाओं के करंट अफेयर से संबंधित प्रश्न को। सबसे पहले आप देखेंगे जो परीक्षा की तिथि 24 आठ 2023 को बिहार प्राथमिक शिक्षक का पहले शिफ्ट में जो एग्जाम हुआ था उससे रिलेटेड प्रश्न को। सबसे पहले इसमें पूछा गया था कि जो भारत की संसद ने नए भवन के प्रभारी वास्तुकार का नाम क्या है, तो पद्मश्री बिमल पटेल इनका नाम था, जो कि भारत के संसद भवन के नए भवन के जो प्रभारी वास्तुकार के नाम से जाने जाते हैं। अगला है किस राज्य ने अप्रैल 2023 में ट्रांसजेंडर समुदाय को ओबीसी का दर्जा दिया है, तो मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश राज्य ने जो है अप्रैल 2023 में ट्रांसजेंडर समुदाय को ओबीसी का दर्जा दिया है।
हाल ही में भारत का पहला केबल स्टे रेल पुल बनाया गया जम्मू कश्मीर में। भारत का पहला केबल स्टे रेलवे पुल कहाँ बनाया गया? जम्मू कश्मीर में। भारत का पहला अर्धचालक, अर्धचालक यानी सेमीकंडक्टर निर्माण हेतु प्लांट किस राज्य में स्थापित किया गया है? तो गुजरात में स्थापित किया गया। निम्नलिखित में कौन सा देश हाल ही में गठित I two U two grouping का सदस्य है? तो आई टू you to में है इंडिया, इजराइल, यूएई और अमेरिका। ये आपका चारों जो है आपका इसमें शामिल है। तो इसका आंसर हो जाएगा उपरोक्त में से एक से अधिक। अमेरिका ऑप्शन में नहीं है, अमेरिका भी होगा, ठीक है। 17 मार्च 2023 को अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक न्यायालय यानी आईसीसी ने किसके विरुद्ध गिरफ्तारी वारंट जारी किया है? तो रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन के खिलाफ वारंट जारी किया था अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक न्यायालय ने। तृतीय भारत प्रशांत द्वीपीय सहयोग मंच यानी एफ I P I C शिखर सम्मेलन आयोजित हुआ था पापुआ न्यू गिनी में। तृतीय भारत प्रशांत प्रायद्वीपीय सहयोग मंच शिखर सम्मेलन आयोजित हुआ पापुआ न्यू गिनी में। रॉबन विल्सन किस शहर के पहले अश्वेत न्यायाधीश नियुक्त हुए? तो न्यूयॉर्क के। रॉबन विल्सन जो है वो पहले अश्वेत न्यायाधीश नियुक्त हुए हैं न्यूयॉर्क के। किस देश की संसदीय समिति ने हाल ही में सिफारिश की है कि भारत को नाटो प्लस समूह का हिस्सा बनाया जाना चाहिए? यूएसए। याद रखिएगा कि जो यूएस देश की संसदीय समिति ने हाल में यह सिफारिश किया है कि भारत को नाटो प्लस समूह का हिस्सा बनाया जाना चाहिए। अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार 2030 दिया गया जॉर्जी गोस्पोडिनोव को दिया गया अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार 2023 जॉर्जी गोस्पोडिनोव को। ट्विटर के नए मुख्य कार्यकारी अधिकारी बने हैं लिंडा याकारिनो। ट्विटर के नए मुख्य कार्यकारी अधिकारी बने हैं लिंडा याकारिनो। भारत की 2011 के जनगणना के अनुसार बिहार की कुल महिला साक्षरता दर है, इसमें से आंसर हो जाएगा उपयुक्त में से कोई नहीं है ना, इसमें से कोई ऑप्शन नहीं है क्योंकि इसमें 50, इसमें जो 52 पॉइंट समथिंग है तो वो है ही नहीं, इसमें ऑप्शन ही नहीं है वो, तो इसलिए आंसर आपका ई हो जाएगा। सुभद्रा देवी जिनको 2023 में पद्मश्री पुरस्कार से नवाजा गया, जानी जाती है पेपर मेसी कलाकार के रूप में, पेपर मेसी कलाकार के रूप में जानी जाती है। अब सेकेंड शिफ्ट में जो पूछा गया था टीचर वाले में, उसी में देखिए, भारत ने किस देश के साथ मिलकर net zero innovation virtual centre बनाने का घोषणा किया है? तो ब्रिटेन से मिलकर। भारत ने ब्रिटेन देश के साथ मिलकर net zero innovation virtual centre बनाने का घोषणा किया है। अगला है, भारत की नव उद्घाटित संसद में सांसदों के लिए कुल कितनी सीटें हैं? तो 1272 सीटें हैं। भारत की नव उद्घाटित संसद में सांसदों के लिए कुल 1272 सीट है। भारत सरकार ने किसान बीमा दावों दावों के लिए कौन सा ऑनलाइन प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है? दावों के लिए दाव, तो इसमें है डीजी डीजी क्लेम प्लेटफॉर्म को। भारत सरकार ने किसान बीमा दावों के लिए जो एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म लॉन्च किया वो है डीजी क्लेम प्लेटफॉर्म।
नासा के मून टू मार्स प्रोग्राम के प्रमुख के रूप में नियुक्त किया गया है अमित क्षत्रिय को। नासा के जो मून टू मार्स प्रोग्राम है इसके लिए मुख्य नियुक्त हुए हैं, प्रमुख नियुक्त हुए हैं अमित क्षत्रिय। आगे देखेंगे कि बिहार मद्य निषेध और उत्पाद शुल्क यानी संशोधन अधिनियम 2022 के अनुसार शराब की ढुलाई करने वाले वाहनों को छोड़ने हेतु जुर्माने रूप में उनकी बीमित राशि का कितना प्रतिशत देना होगा? तो 10%। जो बिहार मद्य निषेध और उत्पादन शुल्क के अनुसार शराब की ढुलाई करने वाले वाहनों को छोड़ने हेतु जुर्माने के रूप में बीमित राशि का जो है वो 10% देना होगा। एयरबस एवं बोइंग के मुकाबले के लिए किस देश ने C nine C nine hundred nineteen यात्री विमान बनाया है? तो चीन ने। एयरबस एवं बोइंग के मुकाबले के अनुसार सी नाइन हंड्रेड नाइनटीन यात्री विमान बनाया है चीन ने। कीर्ति राज सिंह किस खेल से संबंधित हैं? तो कीर्ति राज सिंह भारोत्तोलन से हैं। कीर्ति राज सिंह भारोत्तोलन से। बिहार उद्योग विभाग द्वारा जारी औद्योगिक विकास रैंकिंग 2022 में किस जिले ने सर्वोच्च स्थान प्राप्त किया है? तो सिवान ने प्राप्त किया है। कथन एक पृथ्वी एक परिवार एक भविष्य किसके संबंध में है? तो जी ट्वेंटी का ये आपका ध्येय वाक्य था। उसके बाद है कि क्वाड के संबंध में निम्नलिखित में कौन सा कथन सही है? क्वाड चार देशों का भारत, अमेरिका, जापान, ऑस्ट्रेलिया का एक रणनीतिक मंच है, बिल्कुल सही है। इसकी उत्पत्ति 2004 में हुई थी। इसका चार देशों के बीच समुद्री सहयोग को बढ़ा बढ़ाने का इरादा था। उपयुक्त में से एक से अधिक इसका आंसर करेक्ट है। आगे है कि निम्नलिखित में कौन सा कथन सही है? 2011 के जनगणना के अनुसार सिक्किम का जनसंख्या 6 लाख है, ये कथन आपका सही है। अब यूपीएससी प्रीलिम्स जो हुआ था 14/5/2023 को, इसमें जो पूछे गए प्रश्न है उसे देखिए। केंद्रीय बजट 2023-24 के अनुसार अंतर्राष्ट्रीय अवसरों के लिए युवाओं को कौशल प्रदान करने के लिए विभिन्न राज्य में कितने कौशल भारत अंतर्राष्ट्रीय केंद्र स्थापित किए जाएंगे? तो 30। केंद्रीय बजट 2023-24 के अनुसार अंतर्राष्ट्रीय अवसर के लिए युवाओं को कौशल प्रदान करने के लिए 30 राज्यों में सॉरी विभिन्न राज्यों में 30 कौशल भारत अंतर्राष्ट्रीय केंद्र स्थापित किए जाएंगे। कितने? 30 कौशल भारत अंतर्राष्ट्रीय केंद्र स्थापित किए जाएंगे। स्पेयर पुस्तक के लेखक प्रिंस हैरी हैं। स्पेयर पुस्तक के लेखक प्रिंस हैरी हैं। 25 दिसंबर 2022 को किस देश द्वारा 1 जनवरी 2005 के बाद उन जन्मे हुए पुरुषों के लिए एक वर्ष की सैनिक सेवाएं अनिवार्य कर दी? तो ताइवान। 25 दिसंबर 2022 को ताइवान देश के द्वारा 1 जनवरी 2005 के बाद जन्म हुए पुरुष के लिए एक वर्ष की सैनिक सेवाएं अनिवार्य कर दी। अगला है <clears throat> अगला है पोप बेनेडिक्ट सोलह में, जिनका हाल ही में निधन हुआ, के संदर्भ में निम्नलिखित कथन में से कौन सही है? वह जर्मनी के मूल निवासी थे, यह सही है पोप बेनेडिक्ट। वह 600 वर्ष में इस्तीफा देने वाले पहले पोप थे, ये भी सही है। दोनों आपका कथन सही है पोप बेनेडिक्ट के बारे में।
जनवरी 2023 में किस एयरलाइन का विमान नेपाल में दुर्घटनाग्रस्त हुआ? तो येटी एयरलाइन, यति एयरलाइन जो है इसकी विमान जो है नेपाल में दुर्घटनाग्रस्त हो चुका है। दिसंबर 2022 में सुदर्शन प्रहार सैन्य अभ्यास आयोजित हुआ है राजस्थान में। सुदर्शन प्रहार सैन्य अभ्यास कहाँ पे? राजस्थान में। विश्व वेटलैंड दिवस मनाया जाता है 2 फरवरी को। विश्व वेटलैंड दिवस यानी आर्द्रभूमि दिवस 2 फरवरी को मनाते हैं। माध्यान्ह भोजन योजना को पीएम पोषण योजना में किस वर्ष पुनर्निर्मित किया गया? तो 2021 में। मध्यान्ह भोजन योजना को पीएम पोषण योजना में पुनर्निर्मित किया गया है 2021 में। जननी सुरक्षा योजना के प्रमुख उद्देश्य मातृ मृत्यु दर तथा नवजात मृत्यु दर में कमी करना जननी सुरक्षा योजना का प्रमुख उद्देश्य है। आगे है संघीय बजट 2023-24 में योजनाओं के अनुसार आवंटन के संदर्भ में निम्न कथन में कौन सा कथन सही है? दिया है कि पिछले वर्ष की तुलना में मनरेगा हेतु आवंटन में सर्वाधिक प्रतिशत कटौती दर्ज की गई, ये गलत है। पिछले वर्ष की तुलना में जल जीवन मिशन हेतु आवंटन में सर्वाधिक प्रतिशत वृद्धि दर्ज की गई, ये सही है आपका संघीय बजट 2023-24 की योजनाओं के अनुसार। अगला है दिसंबर 2022 में न्यूजीलैंड ने अगली पीढ़ी के लिए धूम्रपान पर प्रतिबंध लगाने वाला विश्व का पहला कानून पारित किया है। किसने? न्यूजीलैंड ने। और न्यूजीलैंड का लक्ष्य क्या है कि 2025 तक धूम्रपान मुक्त होना। न्यूजीलैंड का उद्देश्य है 2025 तक धूम्रपान मुक्त होना। अगला है from dependence to self reliance. From dependence to self reliance पुस्तक के लेखक हैं बिमल जलान। कौन है? बिमल जलान। निम्नलिखित में कौन सा सतत विकास का लक्ष्य नहीं है जिसे 2030 तक प्राप्त करने का लक्ष्य रखा गया? तो अंतरिक्ष अनुसंधान जो है आपका, ये इसका विकास मतलब जो अंतरिक्ष अनुसंधान है ये सतत विकास का लक्ष्य नहीं है। आगे है पीएम गति शक्ति योजना के संदर्भ में निम्नलिखित में कौन सा कथन सही है? पीएम गति शक्ति योजना, पीएम गति शक्ति योजना जो है इसमें राष्ट्रीय योजना का शुभारंभ 2022 में किया गया, गलत है। राष्ट्रीय अवसंरचना पाइपलाइन में सात इंजन, सात इंजन मतलब सड़क, रेल, एयरपोर्ट, बंदरगाह, जनसंचार संसाधन, जलमार्ग और लॉजिस्टिक अवसंरचनाएं से संबंधित परियोजनाओं को पीएम गति शक्ति ढांचे के साथ जोड़ा जाएगा, ये बिल्कुल सही है। अगला है 2022 में विश्व में ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन में भारत किस स्थान पे है? तो 10वें स्थान पे। 2022 में विश्व में ग्रीन हाउस गैस के उत्सर्जन में भारत जो है वो 10वें स्थान पे है। आगे है निम्नलिखित में कौन एक यानी योजना वर्ष सही सुमेलित नहीं है? तो श्यामा प्रसाद मुखर्जी रूअर्बन मिशन 2015 ये सुमेलित नहीं है।
बाकी rural housing interest subsidy scheme 2017 सही है। सांसद आदर्श ग्राम योजना 2014 सही है। दीनदयाल उपाध्याय ग्रामीण कौशल योजना 2014 ये भी सही है। 2022-23 के लिए गरीबी उन्मूलन के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस का विषय है व्यवहार में सभी के लिए गरिमा। 2022-23 के लिए गरीबी उन्मूलन के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस का विषय है व्यवहार में सभी के लिए गरिमा। भारतीय जैविक डेटा केंद्र जो है यह हरियाणा राज्य में स्थापित किया जा रहा है। भारतीय जैविक डेटा केंद्र जो है वो हरियाणा राज्य में स्थापित किया जा रहा है। नेक्स्ट है निसार उपग्रह। निसार उपग्रह जो है वो इसरो और नासा दोनों का संयुक्त रूप से विकसित किया गया जो है उपग्रह है निसार। मानव विकास रिपोर्ट 2021-22 के संदर्भ में जो कथन सत्य है उसे देखिए। कथन सत्य है कि मानव विकास सूचकांक में भारत की श्रेणी 2020 में 130 से उन्नत होकर 2022 में 132 हो गई है, ये गलत है। मानव विकास सूचकांक भारत की श्रेणी 2020 में 130 से 2022 में 132 तक गिर गई है, ये सही है, बढ़ी नहीं बल्कि गिर गई है। आगे है केंद्रीय बजट 2023 में वित्तीय क्षेत्र में जो राजकोषीय प्रबंधन है इसके लिए कौन सा वाक्य सही है? तो वित्तीय क्षेत्र में राजकोषीय प्रबंधन के लिए वाक्य सही है जीएसडीपी का साढ़े तीन प्रतिशत राजकोषीय घाटों की राज्यों की अनुमति, ये लाइन आपका बिल्कुल सही है। दो <clears throat> आगे देखेंगे कि किस सिद्ध किस सिद्ध दोष के आधार पर फरवरी 2023 को ब्रिटिश प्रधानमंत्री ऋषि सुनक द्वारा अपनी सरकार के सरकार से वित्त मंत्री नदीम जहावी जहावी को हटा दिया गया। टैक्सोस स्कैंडल, याद रखिएगा कि जो टैक्सोस स्कैंडल है इनके आधार पर फरवरी 2023 को ब्रिटिश प्रधानमंत्री ऋषि सुनक द्वारा अपने सरकार से वित्त मंत्री नदीम जहावी को हटा दिया गया। अगला है निम्नलिखित में कौन सा एक केंद्रीय सही सुमेलित नहीं है, यानी कि 2000 केंद्रीय बजट विभाग 2023-24 अनुमानित आवंटित राशि में सही सुमेलित नहीं है। तो स्वास्थ्य मंत्रालय के लिए नवासी हजार एक सौ पचपन करोड़ रुपया, ये बिल्कुल सही नहीं है, स्वास्थ्य में इतना नहीं खर्च है। फरवरी 2023 में भारत के सबसे बड़े हेलीकॉप्टर निर्माण संयंत्र का उद्घाटन किया गया है तुमकुर कर्नाटक में। फरवरी 2023 में <clears throat> Bharat के सबसे बड़े हेलीकॉप्टर निर्माण संयंत्र का उद्घाटन किया गया है तुमकुर कर्नाटक में। केंद्रीय बजट 2023-24 में कुल परिव्यय निम्नलिखित में से जो कथन सही है वो देखिएगा, सब्सिडी 9%, ये बिल्कुल सही है, मतलब सही नहीं है, सॉरी सही नहीं है, सब्सिडी 9% सही नहीं है।
अगला है भारत के जी ट्वेंटी प्रतीक चिन्ह के संदर्भ में निम्नलिखित कथन में कौन सा सही है? तो प्रतीक चिन्ह में सात पंखुड़ी वाला कमल, ये सही है। प्रतीक चिन्ह सात पंखुड़ी सात महाद्वीप को प्रतिनिधित्व करती है, ये भी सही है जी ट्वेंटी के बारे में। आगे है कि किस स्कॉर्पियन श्रेणी की पनडुब्बी को जनवरी 2023 में भारतीय नौसेना में शामिल किया गया? तो आईएनएस वागीर को। आईएनएस वागीर जो कि भारतीय नौसेना में शामिल हो चुका है। 2 फरवरी 2023 को किस देश ने केंद्रीय बैंक के अपने करेंसी नोट से ब्रिटिश राजशाही को हटाने का घोषणा किया है? तो ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया देश ने केंद्रीय बैंक के अपने करेंसी नोट ब्रिटिश राजशाही को हटाने का घोषणा किया है ऑस्ट्रेलिया ने। आगे है कि दिसंबर 2022 में जारी सामाजिक प्रगति सूचकांक के अनुसार टीयर वन में कौन अति उच्च सामाजिक प्रगति में शीर्ष तीन स्थान पर है? तो पांडुचेरी, लक्षद्वीप और गोवा शीर्ष तीन स्थान पर है टीयर वन में। साहित्य अकादमी पुरस्कार 2022 प्राप्त करने वाले प्रसिद्ध उपन्यास all the lives we never lived के लेखक हैं Anuradha Roy. All the lives we never lived पुस्तक के लेखक अनुराधा राय है। अगला है एससीओ फिल्म महोत्सव 2023 के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? तो शंघाई सहयोग संगठन की भारत की अध्यक्षता के दौरान एससीओ फिल्म महोत्सव आयोजित किया जा रहा है, ये सही है। एससीओ फिल्म महोत्सव में एससीओ देशों की फिल्म की संग दिखाई जाएगी, ये भी सही है एससीओ के बारे में। अगला है किसे जनवरी 2023 में न्यूजीलैंड के प्रधानमंत्री के रूप में चुना गया? तो क्रिस क्रिस हिपकिंस को न्यूजीलैंड का प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया। भारत का प्रथम national centre for marine biodiversity स्थित है जामनगर में। जामनगर कहाँ पे? गुजरात में। भारत का प्रथम national centre for marine biodiversity स्थित है जामनगर में। अगला है गोल्डन ग्लोब पुरस्कार विजेता गीत नाटू नाटू के रचनाकार हैं एम एम कीरावानी। कौन है? एम एम कीरावानी। अब है आपका कि तीस चार दो हज़ार तेईस को जो यूपी यूपीएसएससी वन दरोगा का एग्जाम हुआ था उससे रिलेटेड प्रश्न को देखेंगे। 2027 से 2031 के लिए भारत के राष्ट्रीय वन्यजीव एक्शन प्लान यानी एन डब्ल्यू ए पी के बारे में कौन सा कथन पर विचार, मतलब कौन सा कथन सही से विचार करना है? तो ये तीसरी राष्ट्रीय वन्यजीव कार्यक्रम योजना है, बिल्कुल सही है। और एन डब्ल्यू पी में दस घटक हैं, बिल्कुल ये गलत है आपका। केंद्रीय पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय ने कूनो राष्ट्रीय उद्यान में चीता परिचय परियोजना की निगरानी के लिए कार्यदल का गठन किया है कूनो नेशनल पार्क में। आगे है पिछले साल अगस्त 2022 में विश्व हाथी दिवस यानी वर्ल्ड एलिफेंट डे भारत में, भारत के पेरियार केरल में मनाया गया था। ठीक है, केरल में हाथी वर्ल्ड डे। उसके बाद है कि किस देश ने कॉप ट्वेंटी सेवन सम्मेलन का आयोजन किया है? तो मिस्र। मिस्र देश जो है वो कॉप ट्वेंटी सेवन का आयोजन किया है। 2030 तक जलवायु परिवर्तन पर संयुक्त राष्ट्र का अंतर सरकारी पैनल वार्मिंग का लगभग 1.5 डिग्री सेल्सियस तापमान में वृद्धि तक सीमित करना चाहता है।
कॉप 27 कॉप 27 के दौरान सेनेगल के साथ स्पेन देश ने अंतर्राष्ट्रीय शुष्कता प्रतिरोध गठबंधन शुरू किया है। अगला है जलवायु परिवर्तन के संबंध में कौन सा कथन गलत है? तो जलवायु परिवर्तन के बारे में दिया है कि कॉप 27 में भारत ने निम्न कार्बन विकास के लिए अपनी दीर्घकालिक रणनीति प्रस्तुत की, यह कथन सही है। कॉप 26 में प्रधानमंत्री मोदी ने 250 गीगावाट गैर जीवाश्म क्षमता का लक्ष्य घोषणा किया, गलत है। प्रधानमंत्री मोदी द्वारा लॉन्च किया गया मिशन लाइफ जलवायु परिवर्तन के प्रभाव से हमारे पर्यावरण की रक्षा के लिए एक वैश्विक आंदोलन है, सही है। तो गलत कथन दो है, बाकी सभी सही है। अगला है कार्बन क्रेडिट के लिए, कार्बन क्रेडिट के लिए एक स्वैच्छिक व्यापार प्रणाली के सामान्य मापदंडों को लोकसभा 2022 में किस अधिनियम में पेश किया गया? तो ऊर्जा संरक्षण अधिनियम में पेश किया गया है। कार्बन क्रेडिट के लिए एक स्वैच्छिक व्यापार प्रणाली के सामान्य मापदंडों को लोकसभा 2022 में ऊर्जा संरक्षण अधिनियम में पेश किया गया। अगला है आपका कि भारत की पहली कार्बन रजिस्ट्री का नाम सी आर आई है। क्या है? सी आर आई है। भारत की पहली कार्बन रजिस्ट्री का नाम सी आर आई है। नेक्स्ट है कि भारत में पारिस्थितिकी का जनक माना गया है रामदेव मिश्र को। चलिए अब हम देखेंगे बीपीएससी अड़सठवीं का जो पीटी का परीक्षा हुआ था उससे रिलेटेड। खेलो इंडिया महिला टूर्नामेंट में पहली बार किस खेल को शामिल किया गया है? तो ट्रैक साइकिलिंग को। खेलो इंडिया महिला टूर्नामेंट में पहली बार ट्रैक साइकिलिंग को शामिल किया गया। आगे है 28 नवंबर 2022 को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार द्वारा गंगा जल आपूर्ति योजना का उद्घाटन बोधगया में किया गया। कहाँ पे? बोधगया में। किस एसोसिएशन बोर्ड यानी कि अक्टूबर 2022 में पुरुष और महिला खिलाड़ियों के लिए समान वेतन की घोषणा की? तो भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड का। याद रखिएगा कि भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड ने है, इसने अक्टूबर 2022 में पुरुष और महिला खिलाड़ियों के लिए समान वेतन की घोषणा की। केंद्रीय केंद्रीय मंत्रालय ने 2022 में युवा 2.0 योजना का शुभारंभ किया है, तो वह शिक्षा मंत्रालय। शिक्षा मंत्रालय ने 2022 में युवा 2.0 योजना का शुभारंभ किया है। गृह मंत्रालय ने नवंबर 2022 में 576 देश की भाषाओं की फील्ड वीडियोग्राफी के साथ भारतीय मातृभाषा सर्वेक्षण कार्य को पूरा करेगा, 576 भाषाओं को। किस समिति ने 1 जनवरी 2026 से पूर्ण मूल्य निर्धारण स्वतंत्रता की सिफारिश करते हुए गैस मूल्य निर्धारण पर एक रिपोर्ट प्रस्तुत की? तो किरीट पारिख समिति ने 1 जनवरी 2026 से पूर्ण मूल्य निर्धारण स्वतंत्रता की सिफारिश करते हुए गैस मूल्य निर्धारण पर एक रिपोर्ट प्रस्तुत की, तो वो है किरीट पारिख समिति ने। निम्नलिखित में से किस शहर को स्वच्छ सर्वेक्षण 2022 के अनुसार 5 सितारा कचरा मुक्त शहर रैंक से सम्मानित नहीं किया गया था? तो याद रखिएगा कि जो आपका इसमें आंसर हो जाएगा नवी मुंबई, सूरत और भोपाल, है ना, एक से अधिक आंसर है इसका। पांच सितारा कचरा मुक्त शहर के अंतर्गत सूरत, भोपाल, नवी मुंबई, मैसूर, विशाखापत्तनम और तिरुपति को शामिल किया गया था। तो तीनों ऑप्शन में है, इसलिए ई आंसर हो जाएगा। प्रधानमंत्री ने किस स्थान पर पहला ग्रीनफील्ड हवाई अड्डा डोनी पोलो हवाई अड्डा का उद्घाटन किया? तो डोनी पोलो हवाई अड्डा ईटानगर में। कहाँ पे? ईटानगर में। किस जानवर को नवंबर 2022 में भारतीय खाद्य सुरक्षा और मानक प्राधिकरण द्वारा एक खाद्य पशु के रूप में अनुमोदित किया गया? तो हिमालयी याक का। हिमालयी याक जो है इसे नवंबर 2022 में भारतीय खाद्य सुरक्षा और मानक प्राधिकरण द्वारा एक खाद्य पशु के रूप में अनुमोदित किया गया है। आगे है कि भारत का पहला फ्लोटिंग वित्तीय साक्षरता शिविर हाल ही में इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक द्वारा श्रीनगर में स्थापित किया गया। कहाँ पे? श्रीनगर में। भारत के राष्ट्रपति ने गुवाहाटी गुवाहाटी आईआईटी में परम कामरूप सुपर कंप्यूटर सुविधा का उद्घाटन किया है। भारत के राष्ट्रपति ने 8 अक्टूबर 2022 को मनाए गए नब्बेवें भारतीय वायुसेना दिवस पर 80 वायुसेनाओं को घंटे भर का हवाई प्रदर्शन जो है आयोजित किया गया सुखना झील चंडीगढ़ में। सुखना झील चंडीगढ़ में जो है नब्बेवें भारतीय वायुसेना दिवस के 80 वायुयानों के घंटे भर का हवाई प्रदर्शन जो है आयोजित किया गया। अगला है भारत सरकार के पोषण अभियान के तहत जो है भारत सरकार के पोषण अभियान के तहत सितंबर महीने को राष्ट्रीय पोषण माह या नेशनल न्यूट्रिशन मंथ के रूप में मनाया गया। आगे है चीन। चीन के तियांगोंग अंतरिक्ष स्टेशन से हाल ही में लॉन्च किए गए अंतिम मॉड्यूल का नाम मेगा टीएन है। क्या है? Mega TN. Next, कौन सा विश्व का सबसे बड़ा ज्वालामुखी है जो पिछले 38 वर्ष में पहली बार फूटा है? तो वो है मोनालोआ। मोनालोआ ज्वालामुखी जो कि विश्व पिछले 38 वर्ष में पहली बार फूटा है। किसे हाल ही में उनके उपन्यास the seven moons of Maali Almeida के लिए 2022 का बुकर पुरस्कार मिला है? तो वो है सेहान करुणा तालिका। सेहान करुणा तालिका का उपन्यास है the seven moon of Maali Almeida. इसके लिए इन्हें से 2022 का बुकर पुरस्कार दिया गया है। विश्व अंतरिक्ष सप्ताह 2022 का थीम था अंतरिक्ष और निरंतरता। विश्व अंतरिक्ष सप्ताह 2022 का थीम है अंतरिक्ष और निरंतरता। किस लैबोरेटरी ने दिसंबर 2022 तक एक ऐतिहासिक नाभिकीय संलयन सफलता का दावा किया था? तो वो है Lawrence Livermore National Laboratory. Lawrence Livermore National Laboratory जो है इसने ऐतिहासिक नाभिकीय संलयन सफलता का दावा किया था। कोलिंस डिक्शनरी का वर्ड ऑफ द ईयर 2022 मिला है वर्ड को परमा क्राइसिस वर्ड को। कौन से वर्ड को? परमा क्राइसिस को। किस देश ने सेनेगल के साथ मिलकर कॉप 27 के दौरान अंतर्राष्ट्रीय सूखा लचीलापन गठबंधन का शुभारंभ किया है? तो स्पेन। याद रखिएगा कि स्पेन देश ने सेनेगल के साथ मिलकर कॉप 27 के दौरान अंतर्राष्ट्रीय सूखा लचीलापन गठबंधन का शुभारंभ किया है।
भारत में पहली बार जापान देश के दूतावास ने नोहोंसू के लिए जीआई टैग के लिए आवेदन किया है, जापान ने नोहोंसू द्वीप के लिए। आगे है, किस अंतरिक्ष एजेंसी ने यह घोषणा किया है कि उसे उन्हें क्यूलेसिस अंतरिक्ष यान को आगे बढ़ाने के लिए भाप का सफलतापूर्वक उपयोग किया है? तो वो जक्सा। जक्सा ने यह घोषणा किया है कि उसने अपने इक्वेलेसिस अंतरिक्ष यान को आगे बढ़ाने के लिए भाप का सफलतापूर्वक प्रयोग किया है। अक्टूबर 2022 में लॉन्च किए गए टेस्ला ह्यूमनाइड रोबोट का नाम ऑप्टिमस है। क्या नाम है? तो ऑप्टिमस। चलिए अब छत्तीसगढ़ पीसीएस की बात करते हैं। निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? भारत पवन ऊर्जा स्थापित क्षमता के आधार पर विश्व में चौथे स्थान पर है। उसके बाद है कि भारत कुल पवन ऊर्जा स्थापित लगभग 4000 गीगावाट है। ये सही है कथन नहीं है, गलत है। पहला सही था। भारतीय राज्यों में सबसे ज़्यादा पवन ऊर्जा क्षमता जमीन से 100 मीटर की ऊंचाई पर गुजरात में है, ये सही है। तो दूसरा गलत है, बाकी दूसरों सही, दोनों सही है। क्वाड समूह के संदर्भ में क्या सही है? क्वाड समूह के शीर्ष नेताओं के बीच पहली बैठक 2017 में हुई। क्वाड 2022 की 24 अप्रैल को टोक्यो में आयोजित हुआ बैठक, 24 अप्रैल को। और क्वाड 2022 बैठक में हिंद प्रशांत समुद्री कार्य क्षेत्र जागरूकता IPMDA पहल की घोषणा की गई है। ये बिल्कुल सही है। तीसरा सही है, बाकी दोनों गलत है क्वाड के बारे में। आगे है, चेन्नई में आयोजित चौवालीसवें चेस ओलंपियाड 2022 के संबंध में सही है कि ओपन वर्ग में 188 टीमों द्वारा सॉरी 188 टीम तथा महिला वर्ग में एक सौ बासठ टीम ने हिस्सा लिया था चेन्नई में आयोजित चौवालीसवें चेस, चेस ओलंपियाड में। यह कथन सही है। भारत की कुल छह टीमों ने इस आयोजन में हिस्सा लिया, ये भी सही है। भारत ने ओपन और महिला वर्ग में कांस्य पदक हासिल किया, ये भी सही है। FIFA under 17 women's world cup 2022 का final match DY Patil stadium Navi Mumbai में आयोजित किया गया, जो कि अंडर 17 वोमेन्स वर्ल्ड कप था फाइनल मैच में। वर्ष 2022 के लिए पद्म विभूषण पुरस्कार के संबंध में सही है कि कुल चार लोगों को जो है पुरस्कार दिया गया, कुल दो लोगों को पुरस्कार मरणोपरांत दिया गया, प्रभा अत्रे को यह पुरस्कार दिया गया। कथन सही है, सभी कथन आपका सही है पद्म विभूषण के बारे में। 2022 का उत्कृष्ट सेवा के लिए राष्ट्रपति पुलिस मेडल दिया गया मोहसेन शहीदी को, राष्ट्रपति पुलिस मेडल दिया गया मोहसेन शहीदी को। इसरो द्वारा 2022 में भेजे गए अंतिम पीएसएलवी मिशन का नाम पीएसएलवी सी फिफ्टी फोर है। क्या है? PSLV C fifty four. Bharat G twenty के वार्षिक शिखर सम्मेलन की मेजबानी कर रहा है, जो कि अठारहवां है। अठारहवां जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन की मेजबानी भारत कर रहा है। अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार 2022 दिया गया है गीतांजलि श्री को, जिनकी पुस्तक है sand of sorry tomb of sand. स्वर्गीय महारानी एलिजाबेथ द्वितीय के बारे में सही नहीं है, वो दो बार आधिकारिक रूप से भारत आई, गलत है। 1961 में भारतीय गणतंत्र दिवस पर मुख्य अतिथि के रूप में रही। वो भारत की स्वतंत्रता के 50वीं वर्षगांठ के समारोह में सम्मिलित होने के लिए भारत आई, सही है। पहला गलत है, बाकी सभी सही है। अगला है, निम्न में से गलत को गलत को चुने।
दिया है कि जो हेरिटी है, heritage city development and organisation योजना। उसके बाद है सेहत, social advance social adware for health care and telemedicine. उसके बाद नेक्स्ट है AMRUT, Atal mission for rejuvenation and urban transformation. उपयुक्त में से कोई नहीं गलत है, सभी सही है। आगे है जी ट्वेंटी के संदर्भ में क्या सही नहीं है। जी ट्वेंटी समूह यूरोपियन यूनियन और अन्य उन्नीस देशों की औपचारिक समूह है, यह सही नहीं है। जी ट्वेंटी सचिवालय लंदन में है। उसके बाद है अध्यक्ष पद के लिए चुनाव हेतु बने समूह में भारत समूह टू में, जिसमें रूस, दक्षिण अफ्रीका और तुर्की शामिल है। आगे देखते हैं कि यूपी यूपीपीसीएस जे 2023 में जो पूछा गया था उससे रिलेटेड प्रश्न को। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के वर्तमान उपाध्यक्ष किरिल गोबोग्रियन है, गोबोग्रियन अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के वर्तमान उपाध्यक्ष। उसके बाद एक अप्रैल 2022 से प्रत्येक प्रकार की परिसंपत्तियों पर दीर्घकालीन पूंजी अधिलाभ कर पर अधिभार आरोपित किया गया है पंद्रह प्रतिशत। कितना? पंद्रह प्रतिशत। आठवें अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस का थीम है मानवता के लिए योग। क्या थीम है? आठवें अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस का थीम है मानवता के लिए योग। टॉम ऑफ सेंट के रचयिता जिनको अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार 2022 दिया गया वो है गीतांजलि श्री। डब्ल्यू एच ओ पारंपरिक औषधि वैश्विक केंद्र भारत में स्थापित किया गया है जामनगर में, जो कि औषधिक वैश्विक केंद्र है भारत में, जामनगर में स्थापित किया गया। व्योमित्रा नामक रोबोट किसके द्वारा विकसित किया गया है? तो व्योमित्रा नामक रोबोट को इसरो ने विकसित किया है। किसने? इसरो ने। पंद्रहवें वित्त आयोग की सिफारिश की जो है वो 2021-22 से 2025-26 के लिए किया गया है। पंद्रहवें वित्त आयोग की सिफारिश 21 से 22, 25 से 26। अगला है भारत का पहला स्वदेश में विकसित रिमोट सेंसिंग उपग्रह उपग्रह किसके माध्यम से प्रक्षेपित किया गया है? तो वाइकोनूर कॉस्मोड्रोम से प्रक्षेपित किया गया है। भारत का पहला स्वदेश में विकसित रिमोट सेंसिंग उपग्रह जो है ये वाइकोनूर कॉस्मोड्रोम माध्यम से प्रक्षेपित किया गया। आगे है योजना और संघीय मंत्रालय, इसे सुमेलित कीजिए। स्माइल सामाजिक न्याय एवं सशक्तिकरण, सेहत रक्षा, स्वनिधि आवास एवं नगरीय मामले, सार्थक शिक्षा सुमेलित है। कोविड नाइन्टीन महामारी के समय सफरिंग इन साइलेंस शीर्षक के नाइजर की दुर्दशा को दर्शाने वाली रिपोर्ट किस संस्था ने जारी की? तो यूनिसेफ ने। ध्यान रखिएगा, जो कोविड नाइन्टीन महामारी के समय सफरिंग इन साइलेंस शीर्षक से नाइजर की जो दुर्दशा था उसको दिखाने वाली रिपोर्ट संस्था का नाम है यूनिसेफ। चंद्रयान टू रोवर जो कि प्रज्ञान नाम की एक विद्युत उत्पादन प्रणाली है या संबंधित है, छह पहियों वाला रोबोटिक वाहन, छह पहियों वाला रोबोटिक वाहन। किस अंतर्राष्ट्रीय संगठन ने कोविड नाइन्टीन वैक्सीन मार्केट डैशबोर्ड शुरू किया है? तो यूनिसेफ जो है वो कोविड नाइन्टीन वैक्सीन मार्केट डैशबोर्ड को शुरू किया है।
जेफ बेजोस के स्वामित्व वाली एरोस्पेस कंपनी का नाम डब्ल्यू ओरिजिन है। क्या है? डब्ल्यू ओरिजिन, जो कि जेफ बेजोस की स्वामित्व वाली एरोस्पेस कंपनी का नाम जो है उसका रखा गया है डब्ल्यू ओरिजिन। 2022-23 के संघीय बजट के लिए अमृत काल में भारत की आकांक्षाओं के लिए जो लक्ष्य सही है वो है विकास एवं समावेशी कल्याण पर जोर, प्रौद्योगिकी सक्षम को बढ़ावा देना। ये दोनों कथन आपका बिल्कुल सही है। अमृत काल में भारत की आकांक्षाओं के लिए जो है लक्ष्य सही है। आगे है यूएस डॉलर के नामित ऋण के बाद दिसंबर 2021 के अंत तक भारत के बाहरी ऋण में सब भारत के बाहरी ऋण में किस मुद्रा के नामित ऋण का दूसरा सबसे बड़ा भाग है? तो वो है भारतीय रुपया। यूएस डॉलर के नामित ऋण के बाद दिसंबर 2021 के अंत तक भारत के बाहरी ऋण में भारतीय रुपया के नामित ऋण का दूसरा सबसे बड़ा भाग है। आगे है जन समर्थन पोर्टल संबंधित है क्रेडिट लिक्विड सरकारी योजना से जन समर्थन पोर्टल संबंधित है। किस देश में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आह्वान किया था कि भारत चलो भारत से जुड़ो? जापान में। मोदी जी ने जापान में यह आह्वान किया था कि भारत चलो भारत से जुड़ो। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा विश्व के पहले नैनो यूरिया संयंत्र का उद्घाटन गुजरात में किया गया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा विश्व के पहले नैनो यूरिया संयंत्र का उद्घाटन गुजरात में किया गया। किस भारतीय कर्मी को W H O global health leaders award 2022 प्राप्त हुआ है? तो आशा कर्मी को। यहाँ पे मिलान करना है योजना और वर्ष। आत्मनिर्भर 2020, पीएम वाणी 2020, पीएम कुसुम 2019, आयुष्मान भारत 2018। भारत के किस शहर में राष्ट्रीय स्तर का पहला अमृत सरोवर बनकर तैयार हुआ? तो रामपुर उत्तर प्रदेश में अमृत सरोवर बनकर तैयार हुआ है, रामपुर उत्तर प्रदेश में। प्राण योजना के अंतर्गत किस भारतीय संस्थान द्वारा intensive care unit grade ventilator ventilator क्या है वेंटिलेटर सॉरी वेंटिलेटर लिखा हुआ है, वेंटिलेटर विकसित किया गया? तो आई I S C Bengaluru के द्वारा। याद रखिएगा कि प्राण योजना के अंतर्गत I I T sorry I I C Bengaluru I I S C Bengaluru जो है इस भारतीय संस्थान द्वारा intensive intensive care unit grade ventilator विकसित किया गया, आईसीयू। केंद्रीय बजट 2022-23 के लिए कुल कितने खर्च का अनुमान है? तो 39.45 लाख रुपए करोड़ का खर्च है। उसके बाद है राजस्थान सीईटी के परीक्षा में पूछे गए प्रश्न। 30 अक्टूबर 2022 को गुजरात के मोरबी शहर में एक पैदल सस्पेंशन पुल ढह गया। यह जो बना है मांगछू नदी पर। किस नदी पर? मंछू नदी पर बना है। द एडेप्टेशंस गैप रिपोर्ट 2022 के प्रकाशनकर्ता संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम है।
देखिए इस क्वेश्चन को हम एक ही बार पढ़ रहे हैं क्योंकि क्वेश्चन आपको बस हमको क्वेश्चन दिखाना है कि क्वेश्चन ये सब पूछा गया है, बाकी आप सारा करंट अफेयर को इस वीडियो के माध्यम से करने वाले हैं, ठीक है। तो इसलिए हम इसको एक ही बार पढ़ रहे हैं, इसको याद करने का नीड नहीं है, हो सकता है इससे रिलेटेड आपसे कुछ और पूछ ले, है ना। India state of forest report 2019 के अनुसार वह राज्य जहां वन क्षेत्र का प्रतिशत मान न्यूनतम है वो है Haryana. India state of forest report 2019 के अनुसार वह राज्य जहां वन क्षेत्र का प्रतिशत मान न्यूनतम है वो है हरियाणा। प्रभा अत्रे पद्म विभूषण पुरस्कार विजेता हैं 2022 के। इनका संबंध भारतीय शास्त्रीय संगीत से है, प्रभा अत्रे का संबंध। अगला है राष्ट्रीय महिला की वर्तमान अध्यक्ष अट्ठाईस दिसंबर अठारह दिसंबर 2022 के अनुसार श्रीमती रेखा शर्मा है। आगे देखेंगे कि किस दिन को भारत में राष्ट्रीय एकता दिवस के रूप में मनाया गया, तो 31 अक्टूबर को भारत में राष्ट्रीय एकता दिवस के रूप में मनाया गया, 31 अक्टूबर को। वोलोदिमीर जेलेंस्की राष्ट्रपति हैं यूक्रेन के। भारत के National Council of Applied Economy Research की पहली महिला महानिदेशक पूनम गुप्ता है। भारत के National Council of Employed Economy Research की पहली महिला निदेशक पूनम गुप्ता। जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2023 में भारत की रैंक आठवां है। अहमदाबाद में छत्तीसवां राष्ट्रीय खेलों का आयोजन हुआ है। अहमदाबाद में छत्तीसवां राष्ट्रीय खेलों का। 30 दिसंबर 2022 को अड़सठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार में दादा साहब फाल्के पुरस्कार से आशा पारेख को सम्मानित किया गया। अड़सठवें दादा साहब फाल्के पुरस्कार आशा पारेख को दिया गया। मार्च 2022 में योगी आदित्यनाथ ने लगातार दूसरे कार्यकाल के लिए यूपी के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली और वह राज्य वह राज्य के तैंतीसवें मुख्यमंत्री हैं योगी आदित्यनाथ। चर्चा में रहा गुइंडी राष्ट्रीय उद्यान चेन्नई में स्थित है। गुइंडी राष्ट्रीय उद्यान चेन्नई में। रिलायंस इंडस्ट्रीज द्वारा भारत का प्रथम multi modal logistic park Tamil Nadu में विकसित किया गया। कहाँ पे? तमिलनाडु में। भारत के प्रथम चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ यानी जनरल बिपिन रावत को मरणोपरांत जो है वो पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया है बिपिन रावत को। भारत के किस राज्य की अड़सठवीं नेहरू ट्रॉफी बोट रेस में आयोजित की गई? तो केरल में। भारत के जो भारत के केरल राज्य में 68वीं नेहरू रिपोर्ट ट्रॉफी का आयोजन किया गया। आगे है 2024 के ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेल की मेजबानी पेरिस फ्रांस में किया गया। फेमिना मिस इंडिया 2022 प्रतियोगिता में रूबल शेखावत रूबल शेखावत प्रतियोगिता फास्ट रनर अप रही है फेमिना मिस इंडिया में। गोवा में आयोजित गोवा में आयोजित आईएफएफआई भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म समारोह 2022 में जो है चिरंजीवी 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 जो है इसे 2022 में चिरंजीवी को भारतीय फिल्म व्यक्तिगत घोषित किया गया है।
I F F I के द्वारा गोवा में। अब है परीक्षा तिथि पाँच दो दो हज़ार तेईस का शिफ्ट फर्स्ट एंड सेकेंड का पूछा हुआ प्रश्न। चर्चा में रहा अरुण जल विद्युत परियोजना भारत और नेपाल के सहयोग का परिणाम है। जो अरुण जल विद्युत परियोजना है ये भारत और नेपाल के सहयोग से है। भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त जो कि राजीव कुमार हैं। लक्ष्य सेन एवं किदाम्बी श्रीकांत का संबंध बैडमिंटन से है। लक्ष्य सेन और किदाम्बी श्रीकांत बैडमिंटन के खिलाड़ी हैं। सैल्यू वन एक अंतरिक्ष स्टेशन है। सैल्यू वन एक अंतरिक्ष स्टेशन है। किसने आठ दस दो हज़ार बाईस को कुआलालंपुर में आयोजित विश्व बिलियर्ड्स चैंपियनशिप में पच्चीसवां विश्व शतरंज जीता है? तो पंकज आडवाणी ने पच्चीसवां विश्व खिताब जीता है। किसका? विश्व बिलियर्ड्स चैंपियनशिप का पच्चीसवां विश्व खिताब जीता है पंकज आडवाणी ने। आगे है किस बैंक द्वारा भारत की प्रथम इलेक्ट्रॉनिक बैंक गारंटी जारी की गई? तो एच डी एफ सी के द्वारा। एच डी एफ सी बैंक द्वारा भारत की प्रथम इलेक्ट्रॉनिक बैंक गारंटी जारी की गई है। अगला है एलेस बालियात्स्की को नोबेल शांति पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है, जो कि बेलारूस की है। एलेस बालियात्स्की कहाँ की है? बेलारूस के। शंघाई सहयोग संगठन के शिखर सम्मेलन की मेजबानी 15 से 16 सितंबर 2022 को उज्बेकिस्तान देश में किया गया। एससीओ की शिखर सम्मेलन की मेजबानी उज्बेकिस्तान में। कौन स्नो टाइगर के नाम से जाना जाने वाला 1977 में कंचनजंघा को फतह करने वाला प्रथम भारतीय था, जिसकी हाल ही में अक्टूबर 2022 में मृत्यु हो गई? तो कर्नल प्रेमचंद्र। कर्नल प्रेमचंद्र जो कि स्नो टाइगर नाम से जाने जाते थे, 1977 में इन्होंने कंचनजंघा को फतेह किया था और पहले भारतीय थे जिनकी हाल ही में मृत्यु हो गई है, कर्नल प्रेमचंद्र के। भारत के बास्केटबॉल दिग्गज और अर्जुन पुरस्कार विजेता जिनका 15 नवंबर 2022 को देहांत हुआ, गुलाम अब्बास मुटसीर हैं। क्या है? गुलाम अब्बास मुटसीर हैं। आगे है कि भारत सरकार ने 2025 तक, भारत सरकार ने 2025 तक टीबी मुक्त भारत का लक्ष्य निर्धारित किया है। आर प्रज्ञानंद जो है वो शतरंज के प्रसिद्ध खिलाड़ी हैं। आर प्रज्ञानंद आप अभी काफ़ी चर्चे में रहे थे, मोदी जी उन्हें उनसे मिले वगैरह भी हैं, है ना। 1 नवंबर 2022 को याद रखिएगा कि स्पेस एक्स कंपनी द्वारा फाल्कन हैवी रॉकेट को लॉन्च किया गया है। फाल्कन हैवी रॉकेट को स्पेस एक्स कंपनी के द्वारा लॉन्च किया गया है। रेमन मैग्सेसे पुरस्कार विजेता इला भट्ट, जिनका 2 नवंबर 2022 को निधन हो गया, वो सेवा की स्थापना की जानी जानी जाती है, सेवा की स्थापना के लिए जानी जाती है। कौन? तो याद रखिएगा इला भट्ट। छिहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस पर राष्ट्र राष्ट्र के नाम अपने संबोधन में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 2047 तक विकसित भारत की घोषणा की है। 2047 तक। आर्टेमिस फर्स्ट नामक अंतरिक्ष मिशन को लॉन्च किया है नासा द्वारा। आर्टेमिस फर्स्ट को नासा ने लॉन्च किया है। खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2022 का पांचवा संस्करण मध्य प्रदेश में आयोजित किया गया। खेलो इंडिया का पांचवा संस्करण मध्य प्रदेश में। नोबेल शांति पुरस्कार 2022 के लिए जो है, 2022 के लिए जो है वो फिलीपींस, फिलीपींस देश कार्यकर्ताओं को नहीं दिया गया।
अगला है बर्मिंघम। बर्मिंघम राष्ट्र खेलों 2022 में भारत ने इकसठ पदक जीते हैं। बर्मिंघम राष्ट्रमंडल खेल में 2022 में भारत ने इकसठ पदक जीते हैं। अगला है कि कौन सा पुल रूस और यूक्रेन को जोड़ने वाला लिंक था? तो केर्च ब्रिज। केर्च ब्रिज जो था ये रूस और यूक्रेन को जोड़ने वाला लिंक था। The father of artificial intelligence John McCarthy को कहा जाता है। The father of artificial intelligence John McCarthy को कहा जाता है। अब ग्यारह दो दो हज़ार तेईस पहला और दूसरा शिफ्ट का परीक्षा का प्रश्न को देखिएगा। हाल ही में बैंकॉक में आयोजित Asia cup table tennis tournament में जो है कांस्य पदक जीता मनिका बत्रा ने। Asia cup table tennis Bangkok में हुआ था और इसमें कांस्य पदक जीता है मनिका बत्रा ने। सितंबर 2022 में मेक इन इंडिया को आठ साल पूरे हुए। सितंबर 2022 में मेक इन इंडिया को आठ साल पूरे हो चुके हैं। 27 अक्टूबर 2022 को भारत में डैसमा यानी डैसमा यानी छिहत्तरवा छिहत्तरवा पैदल सेना दिवस मनाया गया। पैदल सेना मतलब इन्फेंट्री डे छिहत्तरवा मनाया गया भारत में 27 अक्टूबर को। किस शहर ने वर्ल्ड ग्रीन सिटी अवार्ड 2022 जीता है? तो हैदराबाद। हैदराबाद शहर ने वर्ल्ड ग्रीन सिटी अवार्ड 2022 को जीता है। उपराष्ट्रपति द्वारा हॉर्नबिल उत्सव का उद्घाटन नागालैंड में किया गया। उपराष्ट्रपति द्वारा हॉर्नबिल में फेस्टिवल जो है वो नागालैंड में मनाया गया। सत्ताईस आठ दो हज़ार बाईस को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा उद्घाटन किया गया अटल पुल जो कि साबरमती नदी पर है। किस पर? अटल साबरमती नदी पर। माउंट एवरेस्ट और माउंट मकालू पर चढ़ने वाली प्रथम भारतीय महिला जिनका 4 अक्टूबर 2022 को हिमस्खलन में देहांत हो गया वो सविता कंसवाल थी। सविता कंसवाल। उसके बाद है सुधा सिंह। सुधा सिंह ओलंपिक की खिलाड़ी जिन्होंने हाल ही में संन्यास की घोषणा की है, ये एथलीट है सुधा सिंह। प्रचंड क्या है जिसे हाल ही में शामिल किया गया है? तो प्रचंड एक हेलीकॉप्टर है। प्रचंड एक हेलीकॉप्टर। अरीटापट्टी तथा मीनाक्षीपुरम गांव की जैव विविधता धरोहर स्थल तमिलनाडु में है। अरीटापट्टी और मीनाक्षीपुरम गांव की जैव विविधता धरोहर स्थल कहाँ पे? तमिलनाडु में। पीएम श्री योजना के का उद्देश्य निम्नलिखित में से किस एक उन्नयन विकास करना है? तो स्कूल का। पीएम श्री योजना का उद्देश्य जो है आ, स्कूल स्कूल का एक उन्नयन तथा विकास करना है। आगे है कि निम्नलिखित में किसने चिकित्सा के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार 2022 जीता है? तो चिकित्सा के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार स्वांते पाबो ने जीता है। जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2023 में भारत तिरसठवें में से आठवें स्थान पे आ चुका है। तिरसठ में आठवां स्थान भारत का है। अगला है निसार। निसार जो है वो नासा और इसरो के मध्य दोहरी आवृत्ति संश्लिष्ट द्वारक रडार उपग्रह प्रक्षेपण करने के लिए एक संयुक्त परियोजना है निसार। ठीक है, तो ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन मतलब जो एग्जाम आपका हुआ है हाल ही में उससे रिलेटेड जो भी प्रश्न था वो आपका कंप्लीट होता है। अब यहाँ से आपका फाइनली करंट अफेयर स्टार्ट होता है जो कि आपका हाल के वर्षों में शुरू किए गए नए दिवस है उससे रिलेटेड प्रश्न को देखेंगे।
राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस कब मनाया जाएगा? तेईस अगस्त को। तेईस अगस्त को राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस मनाया जाएगा क्योंकि चंद्रयान थ्री के चंद्रमा के दक्षिण ध्रुव चंद्रयान थ्री के चंद्रमा के दक्षिण ध्रुव पर सफल लैंडिंग होने के उपलक्ष्य में प्रति वर्ष तेईस अगस्त को जो है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस के रूप में मनाने का घोषणा किया है तेईस अगस्त को। ठीक है, अगला है स्वतंत्र वीर गौरव दिवस। स्वतंत्र वीर गौरव दिवस 28 मई को मनाया जाएगा। 28 मई को क्यों? क्योंकि महाराष्ट्र सरकार ने प्रत्येक साल वी डी सावरकर की जो जयंती होती है वो 28 मई को उस दिन स्वतंत्र वीर गौरव दिवस के रूप में मनाने का घोषणा किया है। किसने? महाराष्ट्र सरकार ने। तो 28 मई को स्वतंत्र वीर गौरव दिवस मनाया जाएगा। विश्व सतत परिवहन दिवस 26 नवंबर को। विश्व सतत परिवहन दिवस 26 नवंबर को मनाया जाएगा। सतत परिवहन को लेकर लोगों को जागरूक करने के उद्देश्य से संयुक्त राष्ट्र सभा ने 26 नवंबर को विश्व सतत परिवहन दिवस के रूप में घोषित किया है। याद रखिएगा कि विश्व सतत परिवहन दिवस 26 नवंबर को मनाया जाएगा। इससे क्या है कि जो सतत परिवहन को लेकर लोगों को जागरूक करने के उद्देश्य से संयुक्त राष्ट्र महासभा ने 26 नवंबर को विश्व सतत परिवहन दिवस के रूप में घोषित किया है। आगे है अंतर्राष्ट्रीय बायोस्फीयर रिजर्व दिवस, जो कि 3 नवंबर को मनाया जाएगा। अंतर्राष्ट्रीय बायोस्फीयर रिजर्व दिवस 3 नवंबर 2022 को पहली बार बायोस्फीयर रिजर्व के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया गया। अंतर्राष्ट्रीय बायोस्फीयर रिजर्व दिवस 3 नवंबर को, 3 नवंबर 2022 को पहली बार बायोस्फीयर रिजर्व, रिजर्व के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया गया। अगला है समानता दिवस, जो कि 14 अप्रैल को मनाया जाएगा। समानता दिवस ये तमिलनाडु सरकार ने भीमराव अंबेडकर की जयंती को समानता दिवस के रूप में मनाने का घोषणा किया है। किसने? तमिलनाडु सरकार ने भीमराव अंबेडकर की जयंती 14 अप्रैल को। सामाजिक न्याय दिवस, सामाजिक न्याय दिवस जो है ये 17 सितंबर को मनाया जाएगा। और 17 सितंबर को सामाजिक न्याय दिवस क्यों मनाया जाएगा? क्योंकि तमिलनाडु सरकार ने <clears throat> ई रामास्वामी की जयंती को सामाजिक न्याय दिवस के रूप में मनाने का घोषणा किया है। किनकी जयंती पर? तो ई रामास्वामी के जन्म जयंती पर। समर्पण दिवस 11 फरवरी को, समर्पण दिवस 11 फरवरी को पंडित दीनदयाल उपाध्याय की पुण्यतिथि के उपलक्ष्य में मनाया जाएगा। 11 फरवरी को समर्पण दिवस। राष्ट्रीय डॉल्फिन दिवस 5 अक्टूबर को, राष्ट्रीय डॉल्फिन दिवस 5 अक्टूबर को मनाया जाएगा। राष्ट्रीय वन्यजीव बोर्ड की अस्थायी समिति ने प्रति 5 अक्टूबर को राष्ट्रीय डॉल्फिन दिवस मनाने का घोषणा किया है। किसने? राष्ट्रीय वन्यजीव बोर्ड की अस्थायी समिति ने। और इस दिवस के आयोजन का उद्देश्य डॉल्फिन की प्रजाति के संरक्षण के लिए जागरूकता बढ़ाने के लिए होगा।
अगला है मैत्री दिवस, जो कि मनाया जाएगा 6 दिसंबर को। मैत्री दिवस 6 दिसंबर को ही मैत्री दिवस क्यों मनाया जाएगा? तो वो इसलिए मनाया जाएगा क्योंकि भारत और बांग्लादेश ने 6 दिसंबर को फ्रेंडशिप डे के रूप में मनाने का फैसला लिया है और इसी दिन 1971 को भारत ने बांग्लादेश को मान्यता दी थी, <clears throat> इसीलिए 6 दिसंबर को मैत्री दिवस मनाएगा। अगला है महामारी की तैयारी अंतर्राष्ट्रीय दिवस। महामारी की तैयारी अंतर्राष्ट्रीय दिवस जो है ये 27 दिसंबर को मनाया जाएगा। 27 दिसंबर को महामारी की तैयारी अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया जाएगा क्योंकि संयुक्त राष्ट्र और विश्व स्वास्थ्य संगठन दोनों ने मिलकर 27 दिसंबर को महामारी की तैयारी का अंतर्राष्ट्रीय दिवस घोषित किया है। अगला है राष्ट्रीय स्टार्टअप दिवस, जो कि 16 जनवरी को मनाया जाएगा। राष्ट्रीय स्टार्टअप दिवस कब? 16 जनवरी को राष्ट्रीय स्टार्टअप दिवस क्यों मनाया जाएगा? तो 16 जनवरी को राष्ट्रीय स्टार्टअप दिवस भारत के पिछले दो वर्ष में स्टार्टअप्स की संख्या में लगातार बढ़ोतरी को देखते हुए केंद्र सरकार ने 16 जनवरी को इसके लिए दिवस मनाने का घोषणा किया है, क्योंकि लगातार दो साल से जो है स्टार्टअप की संख्या में बढ़ोतरी हो रही है। अगला है पराक्रम दिवस, तेईस जनवरी को मनाया जाएगा पराक्रम दिवस। <clears throat> सुभाष चंद्र बोस की एक सौ पाँच, एक सौ पच्चीसवीं जयंती को केंद्र सरकार ने पराक्रम दिवस के रूप में मनाने का फैसला लिया है, सुभाष चंद्र बोस की 125वीं जयंती के अवसर पर। अब प्रत्येक तेईस जनवरी को पराक्रम दिवस के रूप में मनाया जाएगा। <clears throat> वीर बाल दिवस, वीर बाल दिवस 26 दिसंबर को, वीर बाल दिवस 26 दिसंबर को मनाया जाएगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गुरु गोविंद सिंह के चार पुत्रों को श्रद्धांजलि देने हेतु प्रत्येक 26 नवंबर को वीर बाल दिवस के रूप में मनाने का घोषणा किया है, गुरु गोविंद सिंह के चार पुत्रों को श्रद्धांजलि देने के लिए। अगला है विभाजन विभीषिका स्मृति दिवस, जो कि 14 अगस्त को मनाया जाएगा। विभाजन विभीषिका स्मृति दिवस क्यों? क्योंकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 14 अगस्त को प्रतिवर्ष विभाजन विभीषिका स्मृति दिवस के रूप में मनाने का निर्णय लिया, क्योंकि इसी दिन भारत तथा पाकिस्तान का विभाजन हुआ था, भारत और पाकिस्तान का। जनजातीय गौरव दिवस 15 नवंबर को, 15 नवंबर को जनजातीय गौरव दिवस मनाया जाएगा। भगवान बिरसा मुंडा की जन्मदिन को अब प्रत्येक वर्ष जनजातीय गौरव दिवस के रूप में मनाने का फैसला केंद्र सरकार ने लिया है। <clears throat> चलिए यहाँ पे आता है वर्ष 2022-23 में आए तूफान या चक्रवात। सओला, सओला सितंबर 2023 में आया था, दक्षिण चीन को प्रभावित किया था। सओला दक्षिण चीन को प्रभावित किया, सितंबर 2023 में आया। बिपरजॉय, बिपरजॉय जून 2023 में आया है और गुजरात, महाराष्ट्र और राजस्थान को प्रभावित किया था बिपरजॉय, और ये बांग्लादेश ने इसका नामकरण किया था, बिपरजॉय का बांग्लादेश ने नामकरण किया था।
इल्सा, इल्सा जो है अप्रैल से अप्रैल 2023 में आया था और ऑस्ट्रेलिया के पश्चिमी तट पर इल्सा आया था, ऑस्ट्रेलिया के पश्चिमी तट पर। मोचा भी मई 2023 में आया मोचा, और मोचा जो है ये म्यांमार और बांग्लादेश को प्रभावित किया था। मोचा म्यांमार और बांग्लादेश को। यमन जो है वो मोचा का नामकरण किया था, यमन मोचा का नामकरण किया था। फ्रेंडी, फ्रेंडी फरवरी 2023 में आया, मोजाम्बिक और मेडागास्कर को प्रभावित किया। फ्रेंडी जो आया फरवरी 2023 में, ये मोजाम्बिक और मेडागास्कर को प्रभावित किया। गैब्रियल फरवरी 2023 में आया गैब्रियल, और गैब्रियल जो है आपका, गैब्रियल जब आया तो ये गैब्रियल प्रभावित किया ऑकलैंड और न्यूजीलैंड को, ऑकलैंड और न्यूजीलैंड को प्रभावित किया गैब्रियल। उसके बाद अगला है आपका बम चक्रवात। बम चक्रवात दिसंबर 2022 में आया, अमेरिका और कनाडा को प्रभावित किया। बम चक्रवात दिसंबर 2022 में आया और अमेरिका और कनाडा को प्रभावित किया। उसके बाद है मैंडिस। मैंडिस दिसंबर 2022 में आया, भारत में चेन्नई तट से टकराया, भारत में चेन्नई तट से, और यूएई इसका नामकरण किया था मैंडोस का, यूएई इसका नामकरण किया था। सितरांग, सितरांग जो है ये अक्टूबर 2022 में आया और पश्चिम बंगाल एवं बांग्लादेश इसका नामकरण करता है, पश्चिम बंगाल और बांग्लादेश। थाईलैंड जो है, थाईलैंड सॉरी पश्चिम बंगाल एवं बांग्लादेश को प्रभावित करता है सितरांग, और थाईलैंड इसका नामकरण करता है, थाईलैंड इसका नामकरण करता है। अब है कि 2023 में राज्यों के विधानसभा चुनाव के नतीजे। तो सबसे पहले कर्नाटक, कर्नाटक में विधानसभा सीट 224 है, कर्नाटक में विधानसभा सीट 224 है। पहला चरण में चुनाव हुआ था यहाँ पे, प्रथम चरण में चुनाव हुआ था। कांग्रेस ने यहाँ पे 135 सीटें प्राप्त किया, कर्नाटक में कांग्रेस ने 135 सीटें प्राप्त किया। नेक्स्ट है मेघालय। मेघालय की बात करें तो मेघालय में 60 सीटें हैं, जहाँ पे कि प्रथम चरण में चुनाव हुआ था, प्रथम चरण में, और नेशनल पीपुल्स पार्टी को 26 सीट यहाँ पे मेघालय में मिला था। कोनराड संगमा यहाँ के सीएम है। नागालैंड, नागालैंड में 60 सीटें हैं और पहला चरण में यहाँ पे नागालैंड में चुनाव हुआ था। पहले चरण में नेशनल डेमोक्रेटिक प्रोग्रेसिव पार्टी को 25 सीट मिला। किसको? नेशनल डेमोक्रेटिक प्रोग्रेसिव पार्टी को 25 सीट मिला। नेक्स्ट है त्रिपुरा। त्रिपुरा में 60 सीटें हैं। पहले चरण में चुनाव हुआ, भारतीय जनता पार्टी यानी बीजेपी को यहाँ पे 32 सीट मिला था, बीजेपी को त्रिपुरा में। चलिए अब आता है अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी, जो कि आपका सबसे स्पेशल चैप्टर है चंद्रयान थ्री से रिलेटेड, और ये पूरा आपका चंद्रयान थ्री से ही आपको देखने को मिलेगा। तो चलिए इसे देखते हैं। चंद्रयान थ्री के बारे में सबसे पहले देखिए कि चंद्रयान थ्री भारत का एक महत्वाकांक्षी चंद्र मिशन है। कैसा मिशन है? चंद्र मिशन। उद्देश्य क्या है? चंद्रमा की संरचना को बेहतर ढंग से समझने और उसके विज्ञान को अभ्यास में लाने के लिए चंद्रमा की सतह पर उपलब्ध रासायनिक और प्राकृतिक तत्व, मिट्टी, पानी आदि पर वैज्ञानिक का प्रयोग करना है। जो चंद्रयान थ्री है वो एक चंद्र मिशन है जिसका उद्देश्य है कि संरचना, चंद्रमा की संरचना को बेहतर ढंग से समझने और उसके विज्ञान को अभ्यास में लाने के लिए चंद्रमा की सतह पर उपलब्ध रासायनिक और प्राकृतिक तत्व, मिट्टी, पानी आदि पर वैज्ञानिक प्रयोग करना। चंद्रयान थ्री के बारे में अगर जानें तो L V M three L V M three M four द्वारा चौदह जुलाई 2023 को सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र श्रीहरिकोटा से इसे लॉन्च किया गया था। किसके द्वारा? L V M three M four के द्वारा चौदह जुलाई 2023 को सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से श्रीहरिकोटा से इसे लॉन्च किया गया। चंद्रयान थ्री ने चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव के पास स्थित Maginus U Maginus U crater crater के पास 40 दिन की यात्रा के बाद 23 अगस्त 2023 को भारतीय समय अनुसार संध्या छः बजकर चार मिनट में सफलतापूर्वक सॉफ्ट लैंडिंग किया है चंद्रमा दक्षिणी ध्रुव पर मैजिनस यू क्रेटर के पास। इस बात को याद रखिएगा। चंद्रयान थ्री को सफलतापूर्वक सफलतापूर्वक पूरा करने में एस सोमनाथ जो कि इसरो के वर्तमान अध्यक्ष हैं और पी वीरमुथुवेल, क्या नाम है इनका? पी वीरमुथुवेल जो चंद्रयान थ्री प्रोजेक्ट के डायरेक्टर हैं, मोहन कुमार मिशन डायरेक्टर हैं, किनकी महत्वपूर्ण भूमिका थी इन तीनों की। इसकी विशेषताएं क्या है चंद्रयान थ्री की? तो इसकी प्रमुख तीन मॉडल मॉड्यूल है। पहला है प्रोपल्सन मॉड्यूल, दूसरा है लैंडर मॉड्यूल, तीसरा है rover module. Propulsion module, lander और रोवर। प्रोपल्सन मॉड्यूल जो है यह लैंडर और रोवर को चंद्र चंद्र कक्षा में 100 किलोमीटर तक ले जाएगा। जो आपका प्रोपल्सन मॉड्यूल है ये लैंडर और रोवर को चंद्र कक्षा में 100 किलोमीटर तक ले जाएगा। साथ में इसमें एक विशेष यंत्र सेफ स्पेक्ट्रो, इसका फुल फॉर्म, सेफ का फुल फॉर्म है spectro polarimetry of habitable planetary earth, इसका फुल फॉर्म है सेफ का लगा हुआ है। तो ये एक विशेष यंत्र सेफ लगा हुआ है जिसका फुल फॉर्म आपने देखा, जो चंद्र कक्षा से पृथ्वी को ध्रुवीय माप के साथ साथ महत्वपूर्ण अध्ययन भी करेगा। उसके बाद है चंद्रयान थ्री के लैंडर का नाम विक्रम और रोवर का नाम प्रज्ञान रखा गया है। चंद्रयान थ्री के लैंडर का नाम विक्रम और रोवर का नाम प्रज्ञान रखा गया है। रोवर में छह पहिए हैं। रोवर में कितने पहिए हैं? छह पहिया है। विक्रम लैंडर पर चार पैलोड लगे हुए हैं। विक्रम लैंडर पर चार पैलोड लगे हुए हैं। एक है रंभा, पहला है रंभा, दूसरा है चास्टे, दूसरा है चास्टे, तीसरा है इल्सा, चौथा है लारा। रंभा, चास्टे, इल्सा, लारा, ये चार विक्रम लैंडर पैलोड लग, विक्रम लैंडर में चार पैलोड लगे हुए हैं। प्रज्ञान रोवर पर दो payload laser induced breakdown spectroscope, LIBS का फुल फॉर्म है, लिब्स का, लिब्स और alpha particle x-ray spectrometer, APEX का फुल फॉर्म है, लगे हैं। यानी कि प्रज्ञान रोवर पर दो payload laser induced breakdown spectroscope, short में उसको एल आई बी एस भी बोलते हैं, और दूसरा लगा हुआ है Alpha particle x ray spectrometer, जिसको A P X, A P X S बोलते हैं, जिनका उद्देश्य लैंडिंग स्थल के आसपास मौलिक संरचना प्राप्त करना है। जो लैंडिंग स्थल के पास जो भी मौलिक संरचना है उसे प्राप्त करना है, दोनों का उद्देश्य। रोवर प्रज्ञान लैंडर विक्रम के साथ कम्युनिकेशन करेगा और डेटा को क्या करेगा, इकट्ठा करेगा। चंद्रयान थ्री मिशन के दौरान रोवर के टायरों ने चंद्रमा की सतह पर भारत का राष्ट्रीय चिन्ह अशोक स्तंभ का मिशन बनाया। चंद्रयान थ्री मिशन के दौरान रोवर के टायरों ने चंद्रमा की सतह पर भारत का राष्ट्रीय चिन्ह अशोक स्तंभ का निशान बनाया। चंद्रयान थ्री ने चंद्रमा की सतह पर एक चंद्र दिवस यानी चौदह, चौदह तारीख को पृथ्वी दिवस तक काम किया, है ना। चंद्रयान थ्री ने चंद्रमा के सतह पर एक चंद्र दिवस यानी चौदह पृथ्वी दिवस तक काम किया, चौदह पृथ्वी दिवस तक काम किया, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है आपका कि अन्य बिंदु चंद्रयान थ्री के बारे में, और ये चौदह पृथ्वी दिवस मैं आपको बताई हूँ, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम यहाँ, एग्जाम में यहाँ से प्रश्न आएंगे। अन्य बिंदु में है कि भारत चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर पहुंचने वाला दुनिया का पहला देश बन गया है। अमेरिका, रूस, चीन के बाद भारत चंद्रमा पर सॉफ्ट लैंडिंग हासिल करने वाला चौथा देश है। यानी कि चंद्रमा पर पहुंचने वाला भारत चौथा, चौथा देश बना है, लेकिन दक्षिणी ध्रुव पर पहुंचने वाला भारत पहला देश बना है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने घोषणा की कि चंद्रमा पर जिस जगह विक्रम लैंडर उतरा है उसे शिव शक्ति पॉइंट कहा जाएगा। जहाँ पे चंद्र चंद्रयान थ्री उतरा है, उस जिसका विक्रम लैंडर उतरा है उसे शिव शक्ति पॉइंट कहा जाएगा। चंद्रयान टू के पद चिन्ह पड़े थे उस स्थान को तिरंगा पॉइंट के नाम से जाना जाएगा। जो चंद्रयान टू का जहाँ पे पद चिन्ह पड़ा था उसे तिरंगा पॉइंट। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने यह घोषणा की है कि हर साल तेईस अगस्त को नेशनल स्पेस डे के तौर पर मनाया जाएगा। तेईस अगस्त को चंद्रमा थ्री सॉरी चंद्रयान थ्री की चंद्रमा पर सफल लैंडिंग हुई थी, इसीलिए नेशनल स्पेस डे के रूप में हम लोग मनाएंगे। नोट में क्या दिया है कि Chandrayaan mission first, Chandrayaan mission first जो है ये 22 अक्टूबर 2008 को rocket P S L V X L C eleven द्वारा सफलतापूर्वक लॉन्च किया गया था। चंद्रयान फर्स्ट। चंद्रयान टू को भेजा गया था 22 जुलाई 2019 को G S L V M K three द्वारा लॉन्च किया गया था, जिसके अंतर्गत एक ऑर्बिटर ने सफलतापूर्वक चंद्रमा की कक्षा में प्रवेश किया, किंतु लैंडर विक्रम सुरक्षित लैंडिंग करने में विफल रहा था। लैंडर जो था वो सुरक्षित लैंडिंग करने में विफल हो गया था। अभी आपका चर्चा में है आदित्य एल वन, काफी ये भी चर्चा में अभी है। आदित्य एल वन सूर्य के व्यापक अध्ययन के लिए समर्पित उपग्रह है, जिसके project director Nigar Nigar Sanchi, mission director Biju S R हैं। इसके मिशन डायरेक्टर बीजू एस आर हैं आदित्य एल वन के। संस्कृत में आदित्य का अर्थ सूर्य होता है। संस्कृत में आदित्य का अर्थ सूर्य होता है और यहाँ एल वन सूर्य पृथ्वी प्रणाली के लैग्रेंज पॉइंट फर्स्ट लैग्रेंज पॉइंट फर्स्ट को संदर्भित करता है। एल वन अंतरिक्ष में वह स्थान है जहां सूर्य और पृथ्वी जैसे दो खगोलीय पिंड के गुरुत्वाकर्षण बल संतुलन में है। इसरो ने 2 सितंबर 2023 को अपने पहले सूर्य मिशन आदित्य एल वन को प्रक्षेपित किया है। इसरो ने पहले सूर्य मिशन आदित्य एल वन को प्रक्षेपित किया है। सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र श्रीहरिकोटा से P S L V C fifty seven के माध्यम से आदित्य एल वन उपग्रह का सफल प्रक्षेपण किया गया है। आदित्य एल वन का आदित्य एल वन को पृथ्वी से लगभग 15 लाख किलोमीटर की दूरी पर पृथ्वी और सूर्य के बीच एल वन लैग्रेंज बिंदु के आसपास एक प्रभाव मंडल कक्षा में स्थापित किया जाएगा, जहां यह सौर वायुमंडल जहां यह सौर वायुमंडल, सौर चुंबकीय तूफान और पृथ्वी के चारों ओर पर्यावरण और उनके प्रभाव का अध्ययन करेगा। ठीक है, याद रखेंगे कि पृथ्वी सूर्य प्रणाली पृथ्वी सूर्य प्रणाली के ऑर्बिटर में पांच बिंदु हैं, L one, L two, L three, L four और एल फाइव स्थित है, पांच बिंदु, जिसका नाम इटली के खगोलशास्त्री जोसेफ लुई लैग्रेंज के नाम पर रखा गया है। सूर्य पृथ्वी सूर्य प्रणाली के ऑर्बिटर में पांच बिंदु है, जिसका नामकरण इटली के खगोलशास्त्री जोसेफ लुई लैग्रेंज के नाम पर रखा गया है और वो पांच बिंदु है L one, L two, L three, L four और L five. Aditya L one में सात अलग अलग पेलोड लगे हुए हैं। आदित्य एल वन में सात अलग अलग पेलोड लगे हुए हैं जो सूर्य का विस्तृत अध्ययन करेगा, जिसमें चार पेलोड उपकरण सूर्य से प्रकाश का निरीक्षण भी करेगा, शेष तीन प्लाज्मा और चुंबकीय क्षेत्र के स्थानीय मापदंडों को मापेगा। आगे देखते हैं, चलिए अब यहाँ पे दिया हुआ है कि 2022-23 में इसरो द्वारा किए गए महत्वपूर्ण मिशन, इसरो के द्वारा किए गए महत्वपूर्ण मिशन को देखिएगा। तो सबसे पहले हम आदित्य एल वन मिशन को पढ़ेंगे। आदित्य एल वन मिशन को 2 सितंबर 2023 को लॉन्च किया गया है। आदित्य एल वन मिशन को 2 सितंबर को और P S L V C fifty seven के द्वारा आदित्य एल वन को P S L V C fifty seven के द्वारा इसे लॉन्च किया गया है और यह भारत का प्रथम सौर मिशन है, यह भारत का पहला सौर मिशन है। अगला है D S D S R mission. D S R mission जो है ये 30 जुलाई 2023 को लॉन्च किया गया है P S L V C fifty six से। डी एस आर मिशन को P S L V C fifty six द्वारा लॉन्च किया गया है, जो सिंगापुर के डी एस आर उपग्रह सहित कुल सात उपग्रह को P S L V C fifty six के जरिए सफलतापूर्वक अंतरिक्ष में भेजा जाएगा। सिंगापुर के डी एस आर उपग्रह सहित कुल सात उपग्रह को P S L V C fifty six के जरिए सफलतापूर्वक अंतरिक्ष में भेजा जाएगा। अगला है चंद्रयान थ्री, जो कि 14 जुलाई 2023 को लॉन्च किया गया था। चंद्रयान थ्री को L V M three M four प्रक्षेपण यान के द्वारा चंद्रयान थ्री को चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर सफल लैंडिंग करने वाला विश्व का प्रथम उपग्रह चंद्रयान थ्री बन चुका है।
N V S zero one, N V S zero one इसे मई 2023 में लॉन्च किया गया था G S L V F twelve के द्वारा। एन वी एस जीरो वन को मई 2023 में G S L V F twelve के द्वारा लॉन्च किया गया और एन वी एस जीरो वन अगली पीढ़ी में नैवलिक नैबलिक श्रृंखला का पहला उपग्रह है जिसका उद्देश्य देश की नौवहन क्षमताओं को बढ़ाना है। देश की नौवहन क्षमताओं को बढ़ाना उद्देश्य है। Tel E O S zero two mission, tel E O S two mission ये जो है अप्रैल 2023 में लॉन्च हुआ था और P S L V C fifty five के द्वारा टेल ई ओ एस टू को लॉन्च किया गया था P S L V C fifty five के द्वारा। इस मिशन के तहत सिंगापुर के दो उपग्रह जिसमें प्राथमिक उपग्रह के रूप में टेल ई ओ एस टू और सहयात्री उपग्रह के रूप में ल्यूमिलाइट फोर शामिल है। तो याद रखिएगा कि जो टेल ई ओ एस मिशन है, इस मिशन के तहत सिंगापुर के दो उपग्रह जिसमें प्राथमिक उपग्रह के रूप में टेल ई ओ एस टू और सहयात्री उपग्रह के रूप में ल्यूमिलाइट फोर शामिल है। अगला है one wave India two. One wave India two को मार्च 2023 में लॉन्च किया गया था L V M three M three के द्वारा। L V M three M three से वन वेव इंडिया टू को लॉन्च किया गया है और यह मिशन के तहत 36 उपग्रह को उनकी कक्षाओं में स्थापित किया जाएगा, 36 उपग्रह को। E O S zero seven, E O S zero seven को फरवरी 2023 में S S L D V two, क्या है, S S L D two E O को लॉन्च किया, sorry S S L V D two द्वारा ई ओ एस जीरो सेवन को लॉन्च किया गया फरवरी 2023 में। ई ओ एस जीरो सेवन के sorry E O S zero seven एवं दो अन्य उपग्रह जानूस प्रथम जो कि अमेरिका का और चेन्नई स्थित स्पेस किड्स इंडिया के आज़ादी सेट टू को लॉन्च किया गया। याद रखिएगा कि ई ओ एस जीरो सेवन को S S L V D two के द्वारा प्रक्षेपित किया गया है। इसमें दो अन्य उपग्रह जानूस फर्स्ट अमेरिका के, चेन्नई स्थित स्पेस किड्स इंडिया के आज़ादी सेट टू को लॉन्च किया गया है। आगे है E O S zero six. E O S zero six को नवंबर 2022 में P S L V C fifty four के द्वारा लॉन्च किया गया। ई ओ एस जीरो फोर को जीरो सिक्स को नवंबर 2022 में P S L V C fifty four के द्वारा प्रक्षेपित किया गया है और ocean sat two, ocean sat two और आठ अन्य नैनो उपग्रह को लॉन्च किया गया इसके द्वारा। आगे है one wave India first. One wave India first जो है इसे अक्टूबर 2022 में प्रक्षेपित किया गया था L V M three M two के द्वारा, L V M three M two के द्वारा। और यह एल वी एम थ्री का पहला वाणिज्यिक मिशन था। यह एल वी एम थ्री का पहला वाणिज्यिक मिशन था। इसरो ने इस मिशन के द्वारा 36 कॉमर्शियल सैटेलाइट को लॉन्च किए हैं।
आगे है इसरो के आगामी मिशन। इसरो के आगामी मिशन को आप जरा देखिएगा तो सबसे पहले देखिए गगनयान प्रथम। गगनयान प्रथम को 2023 में लॉन्च किया जाएगा और यह मानव रहित अंतरिक्ष उड़ान परीक्षण है। यह मानव रहित अंतरिक्ष उड़ान परीक्षण है गगनयान प्रथम। गगनयान टू, इसे 2023-24 में प्रक्षेपित किया जाएगा गगनयान टू को, और गगनयान टू जो है यह मानव रहित अंतरिक्ष यान उड़ान परीक्षण है। क्या है? यह मानव रहित अंतरिक्ष यान उड़ान परीक्षण है गगनयान टू। निसार, निसार को जनवरी 2024 में प्रक्षेपित किया जाएगा और ये NASA ISRO synthetic aperture radar जो है ये है निसार, और नासा और इसरो के बीच एक संयुक्त परियोजना भी है निसार, नासा और इसरो। गगनयान थ्री को 2024 में लॉन्च किया जाएगा गगनयान थ्री को 2024 में। गगनयान मिशन का पहला चालक दल, यह गगनयान मिशन का पहला चालक दल है। उसके बाद है शुक्रयान फर्स्ट। शुक्रयान फर्स्ट को दिसंबर 2024 में प्रक्षेपित किया जाएगा और शुक्र ग्रह के अध्ययन के लिए ऑर्बिटर भेजा जाएगा शुक्रयान प्रथम को, शुक्र ग्रह के अध्ययन के लिए। चंद्र ध्रुवीय अन्वेषण मिशन, चंद्र ध्रुवीय अन्वेषण मिशन जो है ये 2025 में प्रक्षेपित किया जाएगा चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव क्षेत्र का पता लगाने के लिए। जक्सा और इसरो के द्वारा एक अवधारणा का मिशन है चंद्र ध्रुवीय अन्वेषण मिशन, जक्सा और इसरो का। मंगलयान टू, इसे 2024 में प्रक्षेपित किया जाएगा मंगलयान टू को। मंगल ग्रह के अध्ययन के लिए ऑर्बिटर, लैंडर एवं रोवर को भेजा जाएगा। मंगल ग्रह के अध्ययन के लिए ऑर्बिटर, लैंडर और रोवर को भेजा जाएगा। अब है कि 2023 में बने नए ब्रांड एम्बेसडर। चुनाव आयोग के राष्ट्रीय आइकॉन सचिन तेंदुलकर बने हैं। चुनाव आयोग के राष्ट्रीय आइकॉन कौन बने हैं? सचिन तेंदुलकर। आईसीसी विश्व कप 2023 के ब्रांड एम्बेसडर शाहरुख खान बने हैं। आईसीसी विश्व कप 2023 के ब्रांड एम्बेसडर शाहरुख खान को बनाया गया है। भारत पेट्रोलियम के ब्रांड एम्बेसडर राहुल द्रविड़ बने हैं। भारत पेट्रोलियम के ब्रांड एम्बेसडर राहुल द्रविड़। रेगुलर के ब्रांड एम्बेसडर स्मृति मंधाना बनी है। रेगुलर के brand ambassador Smriti Mandhana. Herbalife Nutritions India के स्मृति मंधाना। रेगुलर के और हर्बालाइफ दोनों के दोनों के जो ब्रांड एम्बेसडर बने हैं वो स्मृति मंधाना को बनाया गया है। त्रिपुरा पर्यटन के ब्रांड एम्बेसडर सौरभ गांगुली हैं। त्रिपुरा पर्यटन के ब्रांड एम्बेसडर सौरभ गांगुली। बंधन बैंक के ब्रांड एम्बेसडर सौरभ गांगुली हैं। त्रिपुरा पर्यटन के brand ambassador Saurav Ganguly, Bandhan bank के ब्रांड एम्बेसडर सौरभ गांगुली। मिंत्रा, मिंत्रा के ब्रांड एम्बेसडर बने हैं रणबीर कपूर। मिंत्रा के ब्रांड एम्बेसडर रणबीर कपूर हैं। प्यूमा इंडिया के ब्रांड एम्बेसडर हरमनप्रीत कौर हैं। प्यूमा इंडिया के brand ambassador Harmanpreet Kaur. Hyundai motor India limited Yastika Bhatia एवं Renuka Renuka Singh Thakur. Hyundai motor India limited के ब्रांड एम्बेसडर यास्तिका भाटिया एवं रेणुका सिंह ठाकुर हैं।
पेप्सिको इंडिया के ब्रांड एम्बेसडर रणवीर सिंह हैं। पेप्सिको इंडिया के brand ambassador Ranveer Singh. UNICEF India के राजदूत हैं आयुष्मान खुराना। यूनिसेफ इंडिया के राजदूत हैं आयुष्मान खुराना। राष्ट्रीय खनिज विकास निगम के ब्रांड एम्बेसडर हैं निखत जरीन। राष्ट्रीय खनिज विकास निगम के ब्रांड एम्बेसडर निखत जरीन हैं। उत्तराखंड के ब्रांड एम्बेसडर प्रसून जोशी हैं। उत्तराखंड के प्रसून जोशी हैं। बायजूस के बने हैं लियोनल मेसी। बायजूस के लियोनल मेसी ब्रांड एम्बेसडर हैं। टीवी उन्मूलन कार्यक्रम निक्षय मित्रा दीपा मलिक। टीवी उन्मूलन कार्यक्रम निक्षय मित्रा के ब्रांड एम्बेसडर दीपा मलिक हैं। नायका फैशन के जाह्नवी कपूर हैं। नायका फैशन जाह्नवी कपूर इसके ब्रांड एम्बेसडर हैं। उसके बाद है हीरो मोटो कॉपर्स। हीरो मोटो कार्प के हीटो सॉरी हीरो मोटो कार्प के ब्रांड एम्बेसडर रामचरण तेजा हैं। हीरो मोटो कार्प के brand ambassador Ramcharan Teja. Max Life Insurance Company Limited के ब्रांड एम्बेसडर रोहित शर्मा और रितिका सजदे हैं। Max Life Insurance Company Limited के ब्रांड एम्बेसडर रोहित शर्मा और रितिका सजदे। गरुड़ एरोस्पेस, गरुड़ एरोस्पेस के ब्रांड एम्बेसडर महेंद्र सिंह धोनी हैं। गरुड़ एरोस्पेस के ब्रांड एम्बेसडर महेंद्र सिंह धोनी। अब है कि 2022-23 के विभिन्न ऑपरेशन, 2022-23 के विभिन्न ऑपरेशन, ऑपरेशन को देखेंगे। सबसे पहले है ऑपरेशन बॉर्डर स्वार्ड। स्वार्ड जो है ऑपरेशन ऑपरेशन बॉर्डर स्वार्ड, ये क्या है? ये राजस्व खुफिया निर्देशालय, ये इसके द्वारा शुरुआत किया गया है। राजस्व खुफिया निदेशालय के द्वारा ऑपरेशन बॉर्डर स्वार्ड को शुरू किया गया है। भारत के राजस्व खुफिया ने निदेशालय यानी डीआरआई तथा अमेरिका ने अवैध खतरनाक दवाइयों के अंतर्राष्ट्रीय शिपमेंट रोकने के लिए ऑपरेशन बॉर्डर स्वार्ड को चलाया है। ठीक है, किसने? तो डीआरआई ने। इसे जो भी मतलब खुफिया वगैरह हैं उससे उसके लिए जो है और उस जो भी अवैध दवाई का जो व्यापार करते हैं इस सब चीज़ के शिपमेंट को रोकने के लिए है। ऑपरेशन कन्विक्शन, ऑपरेशन कन्विक्शन को यूपी सरकार ने चलाया है। इसमें क्या होगा, जो यौन उत्पीड़न है, धर्म परिवर्तन, गो हत्या आदि को कम करना और इसमें शामिल अपराधियों की गिरफ्तारी को सुनिश्चित करना ऑपरेशन कन्विक्शन जो है इसका उद्देश्य है। ऑपरेशन करुणा को भारत सरकार ने चलाया है, ऑपरेशन करुणा को, और इसमें म्यांमार में चक्रवात मोचा से जो प्रभावित लोग थे उनकी मदद के लिए ऑपरेशन करुणा की शुरुआत की गई है। ऑपरेशन करुणा। ऑपरेशन कावेरी ये भारत सरकार का है। ऑपरेशन कावेरी सूडान में चल रहे गृह युद्ध के कारण वहां फंसे भारतीय नागरिक को निकालने के लिए भारत द्वारा ऑपरेशन कावेरी की शुरुआत की गई। आईएनएस सुमेधा के द्वारा अड़तीस सौ बासठ व्यक्ति को भारत लाया गया। सूडान में जो चल रहा था गृह युद्ध, इसमें भारतीय जो फंसे थे उनको निकालने के लिए ऑपरेशन कावेरी भारत सरकार ने चलाया और आईएनएस सुमेधा के द्वारा अड़तीस सौ बासठ व्यक्ति को भारत लाया गया। आगे अगला है आपका कि ऑपरेशन मर्यादा, उत्तराखंड पुलिस ने चलाया है ऑपरेशन मर्यादा को। उद्देश्य है राज्य में तीर्थ स्थलों एवं पर्यटक स्थलों में स्वच्छता बनाए रखना। ऑपरेशन सद्भावना, ये भारतीय सेना ने चलाया है ऑपरेशन सद्भावना को। जम्मू कश्मीर में ग्रामीण क्षेत्रों और एलओसी के पास के क्षेत्रों में लोगों की मदद करने के लिए ऑपरेशन ऑपरेशन सद्भावना चलाया गया है। ऑपरेशन सद्भावना जम्मू कश्मीर में ग्रामीण क्षेत्रों में एलओसी के पास के क्षेत्रों में लोगों की मदद करने के लिए है। ऑपरेशन ऑक्टोपस जो है इसे निया एंड ईडी ने चलाया है ऑपरेशन ऑक्टोपस को। ये कट्टर इस्लामी संगठन पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया यानी पीएफआई के विरुद्ध देश में हिंसा फैलाने एवं टेरर फंडिंग को लेकर छापेमारी की गई है, उसके लिए है ऑपरेशन ऑक्टोपस। ये निया और ईडी ने मिलकर स्टार्ट किया है। ऑपरेशन दोस्त, ऑपरेशन दोस्त ये भारत सरकार ने शुरू किया है ऑपरेशन दोस्त को। तुर्की एवं सीरिया में आए भूकंप से प्रभावित लोगों की मदद के लिए भारत सरकार द्वारा ऑपरेशन दोस्त चलाया गया। ऑपरेशन गरुड़, ऑपरेशन गरुड़ को सीबीआई तथा एनसीबी के द्वारा चलाया गया ऑपरेशन गरुड़ को। इसमें अवैध मादक तस-, पदार्थ की तस्करी नेटवर्क के खिलाफ एक बहुचरणीय ऑपरेशन शुरू किया गया। अवैध मादक पदार्थ की तस्करी नेटवर्क के खिलाफ एक बहुचरणीय ऑपरेशन की शुरुआत की गई ऑपरेशन गरुड़ के द्वारा। ऑपरेशन मेघचक्र, इसे सीबीआई ने चलाया है ऑपरेशन मेघचक्र को। ये बाल यौन शोषण से जुड़ी सामग्री को ऑनलाइन प्रसारित करने वालों के खिलाफ कार्रवाई करना ऑपरेशन मेघचक्र का उद्देश्य है। इसे सीबीआई ने शुरू किया है। ऑपरेशन नार्कोस, ऑपरेशन नार्कोस ये आरपीएफ के द्वारा शुरू किया गया है। जून 2022 में रेलवे सुरक्षा बल द्वारा रेल के माध्यम से नशीले पदार्थ की तस्करी को रोकने के लिए ऑपरेशन चलाया गया था, operation Narcos. Operation mission Amanat, ये भारतीय रेलवे ने चलाया था ऑपरेशन मिशन अमानत। इसमें रेल यात्रियों के खोए हुए सामान को ट्रैक करने के लिए ऑपरेशन मिशन अमानत चलाया गया था। ऑपरेशन उपलब्ध, ऑपरेशन उपलब्ध है रेलवे सुरक्षा बल के द्वारा चलाया गया। ऑपरेशन उपलब्ध रेलवे सुरक्षा बल के द्वारा चलाया गया। रेलवे टिकट की कालाबाजारी करने वाले की गतिविधियों पर अंकुश लगाना तथा लोगों को रेलवे टिकट उपलब्ध कराना ये ऑपरेशन उपलब्ध का उद्देश्य है। ऑपरेशन गंगा, ऑपरेशन गंगा केंद्र सरकार ने चलाया। रूस यूक्रेन के युद्ध के कारण भारत सरकार ने यूक्रेन से भारतीय नागरिक को निकालने के लिए ऑपरेशन गंगा की शुरुआत की। ऑपरेशन गंगा केंद्र सरकार ने रूस यूक्रेन के युद्ध के कारण भारत सरकार ने यूक्रेन में भारतीय नागरिक को निकालने के लिए ऑपरेशन गंगा की शुरुआत की। अगला है ऑपरेशन दोस्त। ऑपरेशन दोस्त के संबंधित जो परीक्षा उपयोगी पॉइंट्स है इसे यहाँ पे दिया गया है। तुर्की और सीरिया में 6 फरवरी 2023 को 7.8 रिएक्टर तीव्रता वाला विनाशकारी भूकंप आया था। तुर्की और सीरिया में 7.8 वाली जो तीव्रता वाली भूकंप आया था, जो विनाशकारी भूकंप था। भारत ने तुर्की एवं सीरिया में राहत और बचाव कार्य के लिए राष्ट्रीय आपदा मोचन बल एनडीआरएफ की टीमों को भेजा और भारतीय वायुसेना के सी सेवेंटीन ग्लोब मास्टर विमान द्वारा इस ऑपरेशन में लगाया गया।
उसके अलावे भारत ने भारत ने जो है वो तुर्की एवं सीरिया में इस खोज और राहत अभियान का नाम ऑपरेशन दोस्त दिया। भारत ने तुर्की एवं सीरिया में इस खोज की और राहत अभियान का नाम ऑपरेशन दोस्त दिया। आगे है ऑपरेशन गंगा। ऑपरेशन गंगा से रिलेटेड तो बहुत बार किए हैं, इस प्रश्न को देखें, बाकी अभी भी देखते हैं। 26 फरवरी 2022 को भारत सरकार द्वारा विदेश मंत्रालय के सहयोग से ऑपरेशन गंगा की शुरुआत की गई। उद्देश्य यूक्रेन में फंसे भारतीय छात्रों और लोगों को बाहर निकालना इसका उद्देश्य था ऑपरेशन गंगा का। क्या उद्देश्य था? तो भारत सरकार द्वारा विदेश मंत्रालय के सहयोग से ऑपरेशन गंगा की शुरुआत की गई। उद्देश्य था यूक्रेन में फंसे भारतीय छात्रों और लोगों को बाहर निकालना। भारत ने इस ऑपरेशन के तहत तेईस सौ से अधिक भारतीय नागरिक के साथ साथ 18 देश के एक सौ सैंतालीस विदेशी नागरिकों को भी यूक्रेन से सफलतापूर्वक सुरक्षित निकाला। रूस के द्वारा घोषित दो स्वतंत्र क्षेत्र डोनतेस्क और लुहांस्क, डोनतेस्क और लुहांस्क यूक्रेन के उत्तर पूर्वी भाग का हिस्सा है दोनों। ये रूस ने जो स्वतंत्र रूस के ये द्वारा घोषित दो स्वतंत्र क्षेत्र थे। यूक्रेन की राजधानी कीव है और यूक्रेन से सीमा साझा करने वाला देश है रूस, Belarus, Poland, Slovakia, Hungary, Romania, Moldova, काला सागर, एजोव सागर। ठीक है, ये सभी वो देश हैं जो यूक्रेन की राजधानी कीव से कीव यानी यूक्रेन के साथ अपनी सीमा साझा करते हैं। और यूक्रेन के राष्ट्रपति हैं व्लादिमीर जेलेंस्की। कौन है? व्लादिमीर जेलेंस्की। अब यहाँ पे देखेंगे कि वर्ष 2023 में प्रमुख स्थानों के परिवर्तित नाम को, तो सबसे पहले आप देखिएगा नेहरू मेमोरियल संग्रहालय, नेहरू मेमोरियल संग्रहालय एवं पुस्तकालय, जिसके परिवर्तित नाम है प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री संग्रहालय एवं पुस्तकालय। नेहरू मेमोरियल संग्रहालय पुस्तकालय का नाम रखा गया है प्रधानमंत्री संग्रहालय पुस्तकालय। उसके बाद है Itwari railway station. Itwari railway station इसका नाम रखा गया है सुभाष चंद्र बोस स्टेशन, जो महाराष्ट्र में है। सुभाष चंद्र बोस रेलवे स्टेशन रखा गया है इतवारी रेलवे स्टेशन का नाम। केरल का नाम है केरलम, केरलम प्रस्तावित है। अहमदनगर जिला का नाम है अहिल्याबाई होलकर नगर, अहिल्याबाई होलकर नगर। शिवमोगा हवाई अड्डा, कुपेम्बू हवाई अड्डा प्रस्तावित है। शिवमोगा हवाई अड्डा का परिवर्तित नाम कुवेम्पु हवाई अड्डा प्रस्तावित है। औरंगाबाद शहर, औरंगाबाद शहर का नाम है छत्रपति संभाजी नगर। उस्मानाबाद शहर का नया नाम रखा गया है धाराशिव। उस्मानाबाद शहर का नया नाम Dharashiv. Church gate railway station का नया नाम C D Deshmukh railway station प्रस्तावित है, C D Deshmukh railway station. Rourkela hockey stadium का नया नाम बिरसा मुंडा अंतर्राष्ट्रीय हॉकी स्टेडियम किया गया है। राउरकेला हॉकी स्टेडियम का नया नाम बिरसा मुंडा अंतर्राष्ट्रीय हॉकी स्टेडियम। मुगल गार्डन, इसका नया नाम है अमृत उद्यान। मुगल गार्डन का नया नाम है अमृत उद्यान। हैरिस पार्क जो सिडनी ऑस्ट्रेलिया में है, इसका नया नाम है लिटिल इंडिया। इसका नया नाम है लिटिल लिटिल इंडिया। अब है भारत सरकार की प्रमुख रिपोर्ट 2022-23 में।
भारत में जल स्रोत की पहली गणना को देखिएगा तो केंद्रीय जल शक्ति मंत्रालय द्वारा भारत में पहली बार जल स्रोतों की गणना की गई है। जल शक्ति मंत्रालय द्वारा पहली बार की गई है। भारत में कुल चौबीस लाख चौबीस हज़ार पाँच सौ चालीस जल स्रोत हैं। भारत में कितने जल स्रोत हैं? चौबीस लाख चौबीस हज़ार पाँच सौ चालीस। जो गणना की गई है जिसमें कि नौ सौ सॉरी संतानवे दशमलव एक प्रतिशत ग्रामीण है, संतानवे दशमलव एक प्रतिशत ग्रामीण क्षेत्रों में और दो दशमलव नौ प्रतिशत शहरी क्षेत्रों में है, दो दशमलव नौ प्रतिशत शहरी क्षेत्रों में। जल स्रोतों की मात्रा, जल स्रोतों की मात्रा यानी तालाब में जल, तालाब में जल 59.5% है, 59.5%। टैंक में जल 15.7% है, टैंक में जल कितने हैं? 15.7%। जलाशय में जल 12.1% है, जलाशय में जल 12.1% है। जल संरक्षण योजनाओं या फिर चेक डैम में जल 9.3% है। जल संरक्षण योजनाएं चेक डैम में जल जो है वो 9.3% है। उसके बाद नेक्स्ट है आपका कि झील में जल 0.9% झील में जल है और अन्य स्रोत में 2.5% है। जल स्रोत का स्वामित्व निजी संस्थाओं के पास 55.2% और सार्वजनिक क्षेत्र के पास 44.8% है। जल स्रोत का स्वामित्व निजी संस्थाओं के पास 55.2% है, वही सार्वजनिक क्षेत्र के पास 44.8% है। जल स्रोत की संख्या में शीर्ष पांच राज्य क्रम से हैं। पहला है पश्चिम बंगाल, दूसरा है यूपी, तीसरा है आंध्र प्रदेश, चौथा है उड़ीसा, पांचवा है असम। जल स्रोत की संख्या में शीर्ष पांच राज्य पश्चिम बंगाल, उत्तर प्रदेश, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा और असम। जल स्रोत की संख्या में अंतिम राज्य सिक्किम का है। जल स्रोतों की संख्या में अंतिम राज्य सिक्किम का। कुल जल स्रोत में 78% जल स्रोत मानव निर्मित और 22% जल स्रोत प्राकृतिक हैं। जो कुल जल स्रोत है उसमें 78% जल स्रोत मानव निर्मित है और 22% जल स्रोत प्राकृतिक हैं। आंध्र प्रदेश में टैंकों की संख्या सबसे ज़्यादा है। आंध्र प्रदेश में टैंक की संख्या सबसे ज़्यादा है। आंध्र प्रदेश में टैंक की संख्या सबसे ज़्यादा। वही नेक्स्ट देखेंगे, वही कुल जल स्रोत में सॉरी यहाँ पे पश्चिम बंगाल में तालाबों एवं जलाशयों की संख्या सर्वाधिक है। तो आंध्र प्रदेश में टैंक की संख्या ज़्यादा है। वही पश्चिम बंगाल पश्चिम बंगाल एवं जलाशय पश्चिम बंगाल में तालाब और जलाशय की संख्या सबसे ज़्यादा है। तमिलनाडु में झील की संख्या ज़्यादा है। तमिलनाडु में झील की संख्या सबसे ज़्यादा है। जल संरक्षण योजना में महाराष्ट्र अग्रणी राज्य है। जल संरक्षण योजनाओं में महाराष्ट्र अग्रणी राज्य है।
अगला है राज्य खाद्य सुरक्षा सूचकांक 2022-23। ये 2023 में जून में ये रिपोर्ट जारी हुआ था। इसके अकॉर्डिंग आप देखेंगे तो फजाई के द्वारा 7 जून 2023 को राज्य खाद्य सुरक्षा सूचकांक का पांचवा संस्करण जारी किया गया। फजाई के द्वारा 7 जून 2023 को राज्य खाद्य सुरक्षा सूचकांक का पांचवा संस्करण जारी किया गया। इस रिपोर्ट को केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्री मनसुख मांडविया द्वारा जारी किया गया है। किसके द्वारा? मनसुख मंडाविया के द्वारा। इस सूचकांक में खाद्य सुरक्षा के पांच मापदंड के अनुसार राज्य एवं केंद्र शासित प्रदेश के प्रदर्शन के अनुरूप रैंकिंग दी गई है। इस सूचकांक में खाद्य सुरक्षा के पांच मापदंड के अनुसार राज्यों एवं केंद्र शासित प्रदेश के प्रदर्शन के अनुरूप रैंकिंग दी गई है, जिसमें पहला स्थान केरल का है बड़े राज्यों में। बड़े राज्य में पहला स्थान केरल का है, द्वितीय स्थान पे पंजाब है और तृतीय स्थान पे तमिलनाडु है बड़े राज्यों में। तो बड़े राज्य में पहला स्थान केरल, दूसरा पंजाब, तीसरा तमिलनाडु। छोटे राज्यों में बड़ा राज्य है गोवा। छोटे राज्य में बड़ा है, छोटे राज्यों में सबसे छोटा है गोवा, उसके बाद मणिपुर, उसके बाद सिक्किम। और केंद्र शासित प्रदेश में जम्मू कश्मीर पहले स्थान पे है। केंद्र शासित प्रदेश में जम्मू कश्मीर पहले स्थान पे, दिल्ली दूसरे स्थान पे और चंडीगढ़ तीसरे स्थान पे है केंद्र शासित प्रदेश में। उसके अलावा राष्ट्रीय बहुआयामी गरीबी सूचकांक एक प्रगति समीक्षा 2023 को देखिएगा। इस यह रिपोर्ट नीति आयोग द्वारा जारी की जाती है। राष्ट्रीय बहुआयामी गरीबी सूचकांक को नीति आयोग जारी करता है। इसके अनुसार 2015 से 16 और 2019 से 21 अवधि में 13.5 करोड़ लोग बहुआयामी गरीबी से मुक्त हुए हैं। कितना? 13.5 करोड़ लोग बहुआयामी गरीबी से मुक्त हुए हैं। रिपोर्ट के अनुसार भारत में बहुआयामी गरीबी की संख्या 2015-16 में 24.85% था, जो घटकर 2019 से 21 में 14.96 हो, हो चुका है, 14.96%। उत्तर प्रदेश में गरीबों के अनुपात में तेजी से कमी आई है और उत्तर प्रदेश के बाद बिहार एवं मध्य प्रदेश का स्थान है। तो सबसे ज़्यादा गरीबी में कमी आई, तेजी आई है यूपी में और उसके बाद बिहार और मध्य प्रदेश का स्थान है। वर्ष 2015-16 से 2019-21 अवधि के में गरीबी की तीव्रता 47% से घटकर 44% हो चुकी है। 47% से घटकर 44%। अब है निर्यात तैयारी सूचकांक। निर्यात तैयारी सूचकांक को आप देखेंगे तो निर्यात तैयारी सूचकांक रिपोर्ट 2022 का है और ये नीति आयोग के द्वारा जारी तीसरा संस्करण है। नीति आयोग के द्वारा जारी ये तीसरा संस्करण है। राज्यों में शीर्ष तीन राज्य है तमिलनाडु, महाराष्ट्र और कर्नाटक। निर्यात तैयारी सूचकांक के रिपोर्ट में पहला स्थान है तमिलनाडु का, दूसरा स्थान महाराष्ट्र का, तीसरा स्थान कर्नाटक का। पहाड़ी हिमालयी राज्य में शीर्ष स्थान है उत्तराखंड का। पहाड़ी हिमालयी राज्यों में शीर्ष स्थान है उत्तराखंड का और केंद्र शासित प्रदेश या फिर छोटे राज्यों में शीर्ष स्थान है गोवा का। केंद्र शासित प्रदेश या छोटे राज्यों में शीर्ष स्थान गोवा का है। बिहार का इसमें 22वां स्थान है निर्यात तैयारी सूचकांक में, बिहार 22वें स्थान पे है।
अब है पीजीआई यानी कि प्रदर्शन ग्रेडिंग इंडेक्स 2.0। प्रदर्शन ग्रेडिंग इंडेक्स 2.0 में इसे शिक्षा मंत्रालय जारी करता है। शिक्षा मंत्रालय ने जो जारी किया है पीजीआई 2.0, इसमें तिहत्तर संकेतक में 1000 अंक शामिल हैं। तिहत्तर संकेतक में 1000 अंक शामिल है 2021-22 के लिए। पीजीआई 2.0 ने राज्यों या केंद्र शासित प्रदेश को 10 श्रेणियों में वर्गीकृत किया है। कितने श्रेणियों में? 10 श्रेणियों में। किसी भी राज्य या केंद्र शासित प्रदेश ने उच्चतम ग्रेड यानी दक्ष, उच्चतम ग्रेड दक्ष यानी 940 अंक से अधिक प्राप्त नहीं किया है। वही पंजाब एवं चंडीगढ़ ग्रेड प्रोवेस्टा, प्रवेस्टा 2 जो कि 641 से 700 अंक हासिल किए हैं पंजाब एवं चंडीगढ़। आगे है नीति आयोग एवं स्वास्थ्य सूचकांक रिपोर्ट। नीति आयोग एवं स्वास्थ्य सूचकांक रिपोर्ट। विश्व बैंक और स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय के सहयोग से नीति आयोग ने स्वास्थ्य सूचकांक रिपोर्ट 2020-21 जारी किया है। विश्व बैंक और स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय के सहयोग से नीति आयोग ने स्वास्थ्य सूचकांक रिपोर्ट 2020-21 जारी किया है। 19 बड़े राज्यों में शीर्ष तीन राज्य हैं केरल, तमिलनाडु, तेलंगाना। 19 बड़े राज्यों में शीर्ष तीन राज्य हैं केरल, तमिलनाडु और तेलंगाना। 19 बड़े राज्यों में अंतिम दो स्थान है, बिहार का 19वां स्थान है और उत्तर प्रदेश का 18वां है। तो यूपी 18 और 19वां बिहार, 19 राज्यों में अंतिम दोनों स्थान है। छोटे राज्यों में पहला स्थान त्रिपुरा का है। छोटे राज्यों में त्रिपुरा पहले स्थान पे है। छोटे राज्यों में अंतिम स्थान मणिपुर का है और केंद्र शासित प्रदेश में पहला स्थान लक्षद्वीप का है। केंद्र शासित प्रदेश में लक्षद्वीप जो है वो पहले स्थान पे है। उसके बाद है कि अंतिम स्थान केंद्र शासित प्रदेश में दिल्ली का है। दिल्ली का अंतिम स्थान है केंद्र शासित प्रदेश में। नेक्स्ट आप देखेंगे कि internet in India report 2022, internet in India report 2022 जो है यह इंटरनेट एंड मोबाइल एसोसिएशन द्वारा जारी किया गया। इस रिपोर्ट के अनुसार भारत का लगभग बावन प्रतिशत आबादी यानी पचहत्तर दशमलव नौ करोड़ सक्रिय इंटरनेट यूजर हैं। 52% भारत के लोग जो हैं वो इंटरनेट का यूज़ करते हैं। गोवा में सबसे ज़्यादा 70% इंटरनेट यूज़र हैं। गोवा में सबसे ज़्यादा 70% लोग इंटरनेट यूज़र हैं। बिहार में सबसे कम है, बिहार में 32% लोग इंटरनेट के यूज़र हैं। उसके अलावा आप आइए इधर राज्य ऊर्जा दक्षता सूचकांक 2021-22। ऊर्जा दक्षता सूचकांक में इसे केंद्रीय विद्युत और नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्री श्री आर हरि के सिंह ने राज्य ऊर्जा दक्षता सूचकांक 2021-22 रिपोर्ट जारी की है। तो केंद्रीय विद्युत और नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्री श्री आर के सिंह ने राज्य ऊर्जा दक्षता सूचकांक 2021-22 को जारी किया है। राज्यों को दो समूह फ्रंट रनर और अचीवर में वर्गीकृत किया गया है। फ्रंट रनर और अचीवर में वर्गीकृत किया गया है। फ्रंट रनर श्रेणी में 60 अंक से अधिक स्कोर वाले राज्य को शामिल किया गया है। फ्रंट रनर में 60 अंक से अधिक स्कोर प्राप्त करने वाले राज्य हैं, जबकि अचीवर श्रेणी में 50 से 60 अंक के बीच स्कोर वाले राज्य को शामिल किया गया है।
पांच राज्य हैं आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, केरल, राजस्थान और तेलंगाना। ये पांच राज्य हैं आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, केरल, राजस्थान और तेलंगाना। वही फ्रंट रनर श्रेणी में चार राज्य हैं असम, हरियाणा, महाराष्ट्र और पंजाब। और पंजाब ये अचीवर श्रेणी में पांच राज्य हैं। अब है कि स्वच्छ सर्वेक्षण रिपोर्ट 2022, ये सातवां संस्करण है। स्वच्छ सर्वेक्षण रिपोर्ट में सातवां संस्करण, इसे केंद्रीय आवास और शहरी मंत्रालय जारी किया है। इसे स्वच्छ सर्वेक्षण रिपोर्ट को कौन जारी करता है? केंद्रीय आवास और शहरी मंत्रालय। इसमें जो है जनसंख्या के आधार पर शहरों का वर्गीकरण कर रैंकिंग जारी की गई और रिपोर्ट में इंदौर को लगातार छठे वर्ष भारत का सबसे स्वच्छ शहर घोषित किया गया। याद रखिएगा कि रिपोर्ट में इंदौर को लगातार छठे वर्ष भारत का सबसे सबसे स्वच्छ शहर घोषित किया गया। सूरत गुजरात एवं नवी मुंबई को इस रैंकिंग में क्रमशः दूसरा और तीसरा स्थान मिला है। अब आप देखेंगे यहाँ पे श्रेणी श्रेणी और सबसे स्वच्छ शहर, तो एक लाख से अधिक जनसंख्या श्रेणी में इंदौर मध्य प्रदेश का सबसे स्वच्छ शहर है, एक लाख से अधिक जनसंख्या की श्रेणी में। वहीं एक लाख से कम जनसंख्या श्रेणी में स्वच्छ शहर है पंचगनी महाराष्ट्र का, पंचगनी महाराष्ट्र का एक लाख से कम जनसंख्या में। सौ से अधिक शहरी स्थानीय निकाय वाले राज्यों में सबसे स्वच्छ राज्य का अवार्ड मध्य प्रदेश को मिला है। सौ से अधिक शहरी स्थानीय निकाय वाले राज्यों में सबसे स्वच्छ राज्य का अवार्ड मध्य प्रदेश को मिला है। सौ से कम शहरी स्थानीय निकाय वाले राज्यों में सबसे स्वच्छ राज्य का अवार्ड त्रिपुरा को मिला है। किसे? त्रिपुरा को। फास्टेस्ट मूवर सिटी का अवार्ड शिवमोगा जो कर्नाटक को है उसको दिया गया है। फास्टेस्ट मूवर सिटी का अवार्ड शिवमोगा को। हरिद्वार को एक लाख से अधिक आबादी वाले शहरों में सर्वश्रेष्ठ शहर घोषित किया गया है हरिद्वार को। बिजनौर, बिजनौर को एक लाख से कम आबादी वाले शहरों में सर्वश्रेष्ठ गंगा शहर घोषित किया गया है बिजनौर को। नेक्स्ट हम बात करते हैं महाराष्ट्र। महाराष्ट्र का देवलाली, महाराष्ट्र का देवलाली छावनी बोर्ड सबसे स्वच्छ छावनी बोर्ड है महाराष्ट्र का देवलाली। वर्ष 2022 के सर्वेक्षण में कुल तैंतीस सॉरी तैंतालीस सौ पचपन शहर ने भाग लिया है। सर्वेक्षण में कुल तैंतालीस सौ पचपन शहर ने भाग लिया है। स्वच्छ भारत मिशन शहरी 2.0 के तहत कचरा मुक्त शहरों के स्टार रेटिंग में सात स्टार, पाँच स्टार और तीन स्टार रेटेड शहरों की घोषणा की गई है। जो स्वच्छ भारत मिशन है शहरी 2.0, इसके तहत कचरा मुक्त शहर को अलग अलग स्टार रेटिंग के अकॉर्डिंग बांटा गया है, सेवन स्टार, फाइव स्टार और थ्री स्टार, जिसमें सेवन स्टार के तहत सेवन स्टार के तहत एकमात्र शहर इंदौर को चुना गया है सेवन स्टार में, जबकि सूरत, भोपाल, मैसूर, नवी मुंबई, विशाखापत्तनम, तिरुपति ने फाइव स्टार कचरा मुक्त प्रमाण पत्र प्राप्त किया है। वहीं स्वच्छ सर्वेक्षण ग्रामीण 2022 के तहत बड़े राज्यों में प्रथम पुरस्कार तेलंगाना को प्राप्त हुआ है। स्वच्छ सर्वेक्षण ग्रामीण 2022 के तहत बड़े राज्यों में प्रथम पुरस्कार तेलंगाना को प्राप्त हुआ है। द्वितीय स्थान हरियाणा और तृतीय स्थान तमिलनाडु को प्राप्त हुआ है।
सफाई मित्र सुरक्षा चैलेंज में भाग लेने वाले शहरों में तिरुपति को सर्वश्रेष्ठ शहर का पुरस्कार मिला है। सफाई मित्र सुरक्षा चैलेंज में भाग लेने वाले शहरों में तिरुपति को सर्वश्रेष्ठ शहर का पुरस्कार मिला है। अब है राष्ट्रीय विनिर्माण नवाचार सर्वेक्षण 2021-22। राष्ट्रीय विनिर्माण नवाचार सर्वेक्षण 2021-22, इसमें देखेंगे कि इसे 27 अप्रैल 2023 को, इसे जो है 27 अप्रैल 27 अप्रैल 2023 को विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग ने सजीव सन, हाँ, संजीव डॉ सॉरी सचिव बोलते हैं उसको, सचिव डॉक्टर एस चंद्रशेखर ने राष्ट्रीय विनिर्माण नवाचार सर्वेक्षण 2021-22 नीति निर्माताओं के लिए सारांश जारी किया। 27 अप्रैल 2023 को विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग के सचिव डॉक्टर एस चंद्रशेखर ने राष्ट्रीय विनिर्माण नवाचार सर्वेक्षण नीति निर्माताओं के लिए सारांश जारी किया है। सर्वेक्षण के अनुसार कर्नाटक सबसे अभिनव कर्नाटक सबसे अभिनव राज्य है। इसके बाद दादर नागर और इससे इसके बाद दादर और नागर हवेली, फिर दमन और दीव, फिर तेलंगाना और तमिलनाडु है। याद रखिएगा कि सर्वेक्षण के अनुसार कर्नाटक सबसे अभिनव राज्य है। इसके बाद है दादर नागर हवेली, दमन और दीव, तेलंगाना और फिर तमिलनाडु। आगे है कि उच्च शिक्षा संस्थानों की इंडिया रैंकिंग्स 2023, उच्च शिक्षण संस्थानों की इंडिया रैंकिंग्स 2023, ये जो है इसमें आपका केंद्रीय शिक्षा और विदेश राज्य मंत्री डॉक्टर राजकुमार रंजन सिंह ने डॉक्टर राजकुमार रंजन सिंह ने नेशनल इंस्टीट्यूट रैंकिंग फ्रेमवर्क के अंतर्गत भारत के उच्च शिक्षण संस्थानों की ऑल इंडिया रैंकिंग 2023 जारी की है, जो कि आठवां संस्करण है ऑल इंडिया रैंकिंग का आठवां संस्करण। उच्च शिक्षण संस्थानों की रैंकिंग में पहला स्थान, उच्च शिक्षण संस्थान की रैंकिंग में पहला स्थान देखेंगे तो ओवरऑल श्रेणी में आईआईटी मद्रास लगातार पांचवीं बार पहले स्थान पे है। ओवरऑल श्रेणी में आईआईटी मद्रास लगातार पांचवीं बार पहले स्थान पे है। विश्वविद्यालय श्रेणी में भारतीय विज्ञान संस्थान बेंगलुरु, आईएसएससी बेंगलुरु जो है वो है पहले स्थान पे। इंजीनियरिंग श्रेणी में आईआईटी मद्रास पहले स्थान पे है इंजीनियरिंग श्रेणी में। प्रबंधन श्रेणी में आई प्रबंधन श्रेणी में आईआईएम अहमदाबाद पहले स्थान पे है प्रबंधन श्रेणी में। चिकित्सा के श्रेणी में एम्स नई दिल्ली पहले स्थान पे है। चिकित्सा की श्रेणी में एम्स नई दिल्ली पहले स्थान पे। विधि या कानून श्रेणी में National Law School of India University Bengaluru पहले स्थान पे। विधि या कानून श्रेणी में National Law School of University Bengaluru पहले स्थान पे। वहीं वास्तुकला श्रेणी में आईआईटी रुड़की पहले स्थान पे है। वास्तुकला श्रेणी में आईआईटी रुड़की। इनोवेशन में आईआईटी कानपुर पहले स्थान पे है। इनोवेशन में आईआईटी कानपुर और नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ फार्मास्यूटिकल्स।
education and research जो हैदराबाद है, ये फार्मेसी श्रेणी में पहले स्थान पे है। तो फार्मेसी श्रेणी में national institute of pharmaceuticals education and research Hyderabad जो है वो पहले स्थान पे। कॉलेज श्रेणी में मिरांडा हाउस दिल्ली का पहले स्थान पे है कॉलेज श्रेणी में। कृषि और संबंध क्षेत्र में भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान नई दिल्ली पहले स्थान पे है कॉलेज श्रेणी में। कृषि और संबंध क्षेत्र में भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान नई दिल्ली पहले स्थान पे। अब है air world air quality report 2022। World air quality report को देखेंगे तो इसमें I Q air यानी स्विच संगठन द्वारा वर्ल्ड एयर क्वालिटी रिपोर्ट 2022 जारी किया गया। दुनिया के 20 सबसे ज़्यादा प्रदूषित शहर में 14 शहर भारत के हैं। दुनिया के 20 सबसे ज़्यादा प्रदूषित शहर में 14 भारत के हैं। सबसे प्रदूषित देशों की सूची को देखेंगे, प्रथम स्थान चाड का है, सबसे प्रदूषित देश है चाड। यहाँ पे इसका जो पीएम लेवल है वो 89.7 है, 89.7। द्वितीय श्रेणी में इराक है, द्वितीय स्थान पे इराक है जिसमें 80.1 इसका लेवल है। तृतीय स्थान पे पाकिस्तान है, तृतीय स्थान पे पाकिस्तान इसका 70.9 है। और आठवां स्थान अपना भारत का है, आठवां स्थान भारत का है। भारत का पीएच, पीएम जो है, पीएम 2.5 लेवल वो 53.3 है। अब तो देखिए कि सबसे प्रदूषित देशों की सूची आप देख लीजिए, देख लिए। अब देखते हैं विश्व के सबसे प्रदूषित शहर को। तो शहर में प्रथम स्थान लाहौर पाकिस्तान का सबसे ज़्यादा प्रदूषित है शहर में। द्वितीय स्थान पे होटान चीन का है, द्वितीय स्थान पे होटान चीन का। और तृतीय स्थान पे भिवाड़ी राजस्थान का, भिवाड़ी राजस्थान का। नेक्स्ट है कि पब्लिक अफेयर्स इंडेक्स 2022, पब्लिक अफेयर्स इंडेक्स 2022 बेंगलुरु स्थित पब्लिक अफेयर्स सेंटर द्वारा पब्लिक अफेयर्स इंडेक्स 2022 जारी किया गया। ओवरऑल परफॉर्मेंस में राज्यों की स्थिति को देखेंगे तो बड़े राज्यों में हरियाणा का स्कोर 0.6948 है। बड़े राज्यों में हरियाणा पहले स्थान पे और छोटे राज्यों में सिक्किम, सिक्किम है। इस सूची में बिहार का स्थान पंद्रहवां है और बिहार का स्कोर 0.461 है। बिहार का स्थान पंद्रहवां है। आगे देखते हैं अगला आपका क्या आता है। अगला आता है आपका 2022 से 23 में हुए प्रमुख समझौता ज्ञापन। अगस्त 2023 में नागरिक उड्डयन सहयोग को मजबूत करने हेतु समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर हुआ है भारत और न्यूजीलैंड के बीच। तो भारत और न्यूजीलैंड के बीच नागरिक उड्डयन सहयोग को मजबूत करने हेतु समझौता हुआ है अगस्त में। अगस्त में ही कृषि क्षेत्र में सहयोग के लिए समझौता हुआ है भारत और मोल्डोवा के बीच। भारत और मोल्डोवा के बीच कृषि क्षेत्र में सहयोग के लिए एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर हुआ है। जुलाई 2023 में वर्ष 2028 तक क्रमिक प्रबंधन तथा लोक प्रशासन क्षेत्र में सहयोग बढ़ाने हेतु भारत और सिंगापुर के बीच समझौता हुआ है। वर्ष 2028 तक जो क्रमिक प्रबंधन तथा लोक प्रशासन क्षेत्र में सहयोग बढ़ाने हेतु भारत और सिंगापुर के बीच समझौता हुआ है।
जैव प्रौद्योगिकी तथा कृषि के क्षेत्र में युवा शोधकर्ता और स्टार्टअप्स आदान प्रदान हेतु समझौता हुआ है भारत और अर्जेंटीना के बीच। जैव प्रौद्योगिकी तथा कृषि के क्षेत्र में युवा शोधकर्ताओं तथा स्टार्टअप्स आदान प्रदान हेतु समझौता भारत और अर्जेंटीना के बीच हुआ है। नेक्स्ट है रक्षा रक्षा हेलीकॉप्टर तथा औद्योगिक सहयोग को बढ़ावा देने के लिए समझौता हुआ भारत और अर्जेंटीना के बीच। भारत और अर्जेंटीना के बीच रक्षा तथा औद्योगिक सहयोग को बढ़ाने के लिए समझौता हुआ है। बैंकिंग और शिक्षा के क्षेत्र में सहयोग के लिए भारती भारत और यूएई के बीच समझौता हुआ है। बैंकिंग और शिक्षा के क्षेत्र में सहयोग के लिए भारत और यूएई के बीच समझौता हुआ है। यूपीआई से भुगतान को लेकर समझौता ज्ञापन पर भारत ने फ्रांस से समझौता किया है। यूपीआई से भुगतान करने को लेकर समझौता हुआ है भारत ने फ्रांस से। सेमीकंडक्टर पारिस्थितिक तंत्र के विकास के लिए ज्ञाप समझौता हुआ है भारत और जापान के बीच। सेमीकंडक्टर पारिस्थितिकी तंत्र के विकास के लिए समझौता हुआ है भारत और जापान के बीच। आपराधिक मामलों की जांच के लिए पारस्परिक कानूनी सहायता संधि पर हस्ताक्षर भारत और बेल्जियम के बीच। आपराधिक मामलों की जांच के लिए पारस्परिक कानूनी सहायता संधि पर हस्ताक्षर भारत और बेल्जियम के बीच हुआ है। उसके बाद है कि याद रखिएगा कि मई 2023 में जल प्रौद्योगिकी केंद्र बनाने हेतु समझौता हुआ है भारत और इजराइल के बीच। जल प्रौद्योगिकी केंद्र बनाने हेतु भारत और इजराइल के बीच समझौता हुआ है। औद्योगिक अनुसंधान एवं विकास सहयोग के लिए समझौता भारत और इजराइल के बीच हुआ है। औद्योगिक अनुसंधान विकास सहयोग के लिए हस्ताक्षर हुआ है भारत और इजराइल देश के बीच। विज्ञान और नवाचार पर सहयोग के लिए समझौता हुआ भारत और ब्रिटेन के बीच। विज्ञान और नवाचार पर सहयोग के लिए समझौता हुआ है भारत और ब्रिटेन के बीच। द्विपक्षीय संबंधों को मजबूत कर <coughs> सॉरी द्विपक्षीय संबंधों को मजबूत करने के लिए पहले रक्षा सहयोग समझौता हुआ है भारत और रोमानिया के बीच। अनुसंधान प्रौद्योगिकी और नवाचार को सहयोग पर एक समझौता ज्ञापन भारत और मैक्सिको के बीच हुआ है। अनुसंधान प्रौद्योगिकी और नवाचार सहयोग पर समझौता भारत और मैक्सिको के बीच। सेमीकंडक्टर आपूर्ति श्रृंखला और नवाचार साझेदारी पर समझौता भारत और संयुक्त राज्य अमेरिका ने समझौता किया है। सेमीकंडक्टर आपूर्ति श्रृंखला और नवाचार साझेदारी पर समझौता भारत और संयुक्त राज्य अमेरिका ने किया है। राजनयिक और आधिकारिक पासपोर्ट धारक के लिए वीजा में छूट के लिए समझौता भारत और फिजी ने किया है। राजनयिक और आधिकारिक पासपोर्ट धारक के लिए वीजा <coughs> वीजा में छूट के लिए समझौता भारत और फिजी के बीच। समुद्री सुरक्षा में सूचना साझा करने हेतु कुल छह समझौते हुए हैं भारत और सेशल्स के बीच।
समुद्री सुरक्षा में सूचना साझा करने सहित कुल छह समझौते हुए हैं भारत और सेशल्स के बीच। हवाई सेवा समझौता पर हस्ताक्षर भारत और गुयाना किया है। हवाई सेवा समझौता पर हस्ताक्षर भारत और गुयाना किया है। राजनयिक के प्रशिक्षण में सहयोग के लिए समझौता भारत और पनामा ने किया है। राजनयिकों के प्रशिक्षण में सहायक के लिए समझौता भारत और पनामा ने किया है। ग्रीन हाइड्रोजन के विकास और अंडर सी केबल कनेक्टिविटी पर सहयोग के लिए भारत और यूएई ने समझौता किया है। याद रखिएगा कि ग्रीन हाइड्रोजन के विकास और अंडर सी केबल कनेक्टिविटी के सहयोग के लिए हस्ताक्षर भारत और यूएई किया है। जल संसाधन विकास और प्रबंधन के क्षेत्र में सहयोग भारत और डेनमार्क किया है। जल संसाधन जल संसाधन विकास और प्रबंधन के क्षेत्र में सहयोग पर हस्ताक्षर भारत और डेनमार्क किया है। दो हज़ार दो हज़ार करोड़ से अधिक मूल्य के हथियार के निर्यात के लिए समझौता भारत और ओमानिया किया है। भारत और सॉरी भारत और आर्मेनिया किया है। शिक्षा के क्षेत्र में सहयोग जो किया है भारत और यूएई के बीच। शिक्षा के क्षेत्र में सहयोग के लिए समझौता भारत और यूएई के बीच। जैव विविधता को संरक्षण को लेकर समझौता भारत और नेपाल ने किया है। जैव विविधता संरक्षण को लेकर समझौता भारत और नेपाल किया है। राजनयिक के प्रशिक्षण के लिए समझौता भारत और मेडागास्कर किया है। और रक्षा के क्षेत्र में सहयोग बढ़ाने के लिए समझौता भारत और मिस्र किया है। भारत और मिस्र ने रक्षा के क्षेत्र में सहयोग बढ़ाने के लिए समझौता किया है। अब है भारत के प्रमुख पदाधिकारी। तो सबसे पहले हम कैबिनेट सचिव को देखेंगे। वर्तमान में कैबिनेट सचिव हैं राजीव गाबा। कैबिनेट सचिव राजीव गाबा हैं। विदेश सचिव विनय मोहन क्वात्रा हैं। विदेश सचिव कौन है? विनय मोहन क्वात्रा। गृह सचिव हैं अजय कुमार भल्ला। गृह सचिव अजय कुमार <coughs> भल्ला हैं। रक्षा सचिव गिरधर अरमाने हैं। रक्षा सचिव गिरधर अरमाने हैं। वित्त सचिव टीवी सोमनाथन। वित्त सचिव टीवी सोमनाथन। राजस्व सचिव कौन है? अजय मल, संजय मल्होत्रा है। राजस्व सचिव संजय मल्होत्रा। वाणिज्य सचिव है सुनील बर्थवाल। वाणिज्य सचिव है सुनील बर्थवाल। नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक सीएजी हैं गिरीश चंद्र मुर्मू, जो कि चौदहवें नंबर के हैं गिरीश चंद्र मुर्मू सीएजी। भारत के लेखा महानियंत्रक यानी सीजीए सीजीए हैं श्री एस दुबे अट्ठाईसवें नंबर के। और भारत के मुख्य सांख्यिकीविद हैं पी जी पी सामंत। भारत के मुख्य सांख्यिकीविद है G P Samant. Attorney general of India है आर वेंकटरमनी सोलहवें नंबर के। अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया है आर वेंकटरमनी सोलहवें नंबर के। के के वेणुगोपाल पंद्रहवें नंबर के, है ना। सॉलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया है Tushar Mehta. Solicitor general of India Tushar Mehta हैं, पुनः नियुक्त हुए हैं। उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश बने हैं डी वाई चंद्रचूड़ पचासवें क्रम के। उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश डी वाई चंद्रचूड़ पचासवें। और फोर्टी नाइन में जो थे वो उदय उमेश ललित थे, फोर्टी नाइन में उदय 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 उमेश ललित। भारत के लोकनायक क्या है?
भारत के लोकपाल अध्यक्ष हैं न्यायमूर्ति प्रदीप कुमार मोहंती। भारत के लोकपाल अध्यक्ष न्यायमूर्ति प्रदीप कुमार मोहंती हैं। चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ यानी सीडीएस हैं अनिल चौहान। सीडीएस हैं अनिल चौहान। नौसेना के अध्यक्ष हैं एडमिरल आर हरि कुमार पच्चीसवें नंबर के। नौसेना के अध्यक्ष कौन है? आर हरि कुमार है पच्चीसवें नंबर के। वायुसेना अध्यक्ष है विवेक राम चौधरी सत्ताईसवें नंबर के। वायुसेना अध्यक्ष है विवेक राम चौधरी। थल सेना अध्यक्ष है मनोज पांडे उनतीसवें नंबर के, थल सेना है। और भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त हैं राजीव कुमार पच्चीसवें नंबर के, भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त हैं। और अन्य सदस्य हैं अरुण गोयल और अनूप चंद्र पांडे। अनु अरुण गोयल और अनूप चंद्र पांडे। भारत के मुख्य सूचना आयुक्त हैं यशवर्धन कुमार सिन्हा ग्यारहवें नंबर के। यशवर्धन कुमार सिन्हा ग्यारहवें नंबर के भारत के मुख्य सूचना आयुक्त। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष हैं अरुण कुमार मिश्र आठवें नंबर के। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष हैं अरुण कुमार मिश्रा आठवें नंबर के। राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग के अध्यक्ष हैं सुरेश चंद्र शर्मा, पहले अध्यक्ष हैं राष्ट्रीय चिकित्सक आयोग के अध्यक्ष, पहले चिकित्सक बने हैं सुरेश चंद्र शर्मा। राष्ट्रीय महिला आयोग के अध्यक्ष रेखा शर्मा है नौवें नंबर के। राष्ट्रीय महिला आयोग के अध्यक्ष रेखा शर्मा नौवें नंबर के। केंद्रीय सतर्कता आयुक्त यानी सीवीसी के अध्यक्ष हैं प्रवीण कुमार श्रीवास्तव उन्नीसवें नंबर के हैं सीवीसी प्रवीण कुमार श्रीवास्तव। भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग यानी सीसीआई के अध्यक्ष है रवनीत कौर। सीसीआई के अध्यक्ष कौन है? रवनीत कौर। पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष हैं एन के सिंह। पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष एन के सिंह हैं। इक्कीसवें विधि आयोग के अध्यक्ष बलवीर सिंह चौहान हैं। बाईसवें विधि आयोग के अध्यक्ष ऋतु राज अवस्थी हैं। बाईसवें विधि आयोग के अध्यक्ष विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र के निर्देशक है डॉक्टर एस उन्नी कृष्णन नैयर। विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र के निर्देशक है डॉक्टर एस उन्नी कृष्णन नैयर। इसरो के अध्यक्ष एस सोमनाथन दसवें नंबर के इसरो के अध्यक्ष हैं। उसके बाद है डीआरडीओ के अध्यक्ष कौन है? समीर वी कामत है डीआरडीओ के अध्यक्ष समीर वी कामत। आईसीएमआर के महानिदेशक है राजीव बहल। आईसीएमआर के महानिदेशक राजीव बहल है। मुख्य वैज्ञानिक सलाहकार अजय कुमार सूद हैं। मुख्य वैज्ञानिक सलाहकार अजय कुमार सूद। मुख्य आर्थिक सलाहकार अनंत नागेश्वरन है। राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल है। राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल। एनआईए के प्रमुख हैं दिनकर गुप्ता। एनआई के प्रमुख कौन है? दिनकर गुप्ता। सीबीआई के प्रमुख हैं प्रवीण सूद। सीबीआई के प्रमुख हैं प्रवीण सूद। आईबी के प्रमुख हैं तपन कुमार डेका। आईबी के प्रमुख तपन कुमार डेका हैं। रॉ के प्रमुख हैं रवि सिन्हा। रॉ के प्रमुख हैं रवि सिन्हा। भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर हैं शक्तिकांत दास पच्चीसवें नंबर के। आरबीआई के जो गवर्नर हैं वो हैं शक्तिकांत दास पच्चीसवें नंबर के। और उप गवर्नर पूछे तो स्वामीनाथ जानकी रमन हैं, टी आर शंकर हैं, एम राजेश्वर राव हैं, माइकल देवव्रत पात्रा हैं। ये सब उप गवर्नर हैं, ठीक है।
आरबीआई के मुख्य वित्तीय अधिकारी पूछे तो कौन है? सुधा बालकृष्णन। सुधा बालकृष्णन जो हैं वो आरबीआई के मुख्य वित्तीय अधिकारी हैं। उसके बाद है कि भारतीय स्टेट बैंक के अध्यक्ष हैं दिनेश कुमार खारा। एसबीआई के अध्यक्ष कौन है? दिनेश कुमार खारा। रेलवे बोर्ड के सीईओ और अध्यक्ष हैं जया वर्मा सिन्हा, जो कि प्रथम महिला अध्यक्ष बनी है रेलवे बोर्ड की सीईओ और अध्यक्ष जया वर्मा सिन्हा। बहुत इंपॉर्टेंट है, अंडरलाइन कर लीजिएगा। भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण के सीईओ हैं अमित अग्रवाल, यानी उडई के सीईओ कौन बने हैं? तो अमित अग्रवाल। संसद टीवी के सीईओ हैं उत्पल कुमार सिंह। संसद टीवी के सीईओ हैं उत्पल कुमार सिंह। नीति आयोग के सीईओ हैं वीवीआर सुब्रमण्यम। नीति आयोग के सीईओ वीवीआर सुब्रमण्यम हैं। नीति आयोग के उपाध्यक्ष डॉक्टर सुमन के बेरी हैं। डॉक्टर सुमन के बेरी नीति आयोग के उपाध्यक्ष हैं। लोकसभा के विपक्ष के नेता अधीर रंजन चौधरी हैं। अधीर रंजन चौधरी जो हैं वो लोकसभा के विपक्ष के नेता हैं। राज्यसभा में सदन के नेता हैं पीयूष गोयल। राज्यसभा में सदन के नेता पीयूष गोयल हैं। लोक लेखा समिति के अध्यक्ष हैं अधीर रंजन चौधरी, जो कि पुनः बने हैं लोक लेखा समिति के अध्यक्ष अधीर रंजन चौधरी। प्रांकलन समिति के अध्यक्ष हैं गिरीश बापट, जो कि पुनः बने हैं प्रांकलन समिति के अध्यक्ष गिरीश बापट। लोक उपक्रम संबंधित समिति के अध्यक्ष हैं संतोष कुमार गंगवार। लोक उपक्रम समिति के अध्यक्ष हैं संतोष कुमार गंगवार। भारत के राष्ट्रपति पंद्रहवीं हैं द्रौपदी मुर्मू उड़ीसा के। <clears throat> Bharat की राष्ट्रपति हैं पंद्रहवें क्रम की द्रौपदी मुर्मू और ये दूसरी महिला और पहली आदिवासी राष्ट्रपति हैं। इसके विपक्षी उम्मीदवार थे यशवंत सिन्हा, यूपीए पार्टी से विपक्षी थे। भारत के उपराष्ट्रपति चौदहवें हैं जगदीप धनखड़, जो राजस्थान के हैं जगदीप धनखड़। और जगदीप धनखड़ के जो विपक्षी थे उन, उनका नाम था मार्गरेट अल्वा, वो भी यूपीए पार्टी के थे मार्गरेट अल्वा। लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला है, सत्रहवें नंबर के लोकसभा के अध्यक्ष हैं। राज्यसभा अध्यक्ष या सभापति जगदीप धनखड़ हैं। राज्यसभा के अध्यक्ष या सभापति जगदीप धनखड़ हैं। जो उपराष्ट्रपति होते हैं वही तो होते हैं। उसके बाद राज्यसभा के उपसभापति हैं हरिवंश नारायण सिंह। राज्यसभा के उपसभापति हरिवंश नारायण सिंह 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 हैं। राज्यसभा के महासचिव हैं प्रमोद चंद्र मोदी, तेरहवें नंबर के प्रमोद चंद्र मोदी राज्यसभा के महासचिव हैं। लोकसभा के महासचिव उत्पल कुमार सिंह हैं। लोकसभा के महासचिव उत्पल कुमार सिंह। चलिए अब देखते हैं 2023 की प्रमुख नियुक्तियां। 2023 की जो प्रमुख नियुक्तियां हैं इसे आप देखने वाले हैं। सबसे पहले इसमें आप राष्ट्रीय नियुक्तियां को देखेंगे, जो भी राष्ट्रीय नियुक्तियां हुआ है उसे देखने वाले हैं। तो देखिए यहाँ पे जो आर माधवन है ये भारतीय फिल्म एवं टेलीविजन संस्थान के अध्यक्ष हैं। आर माधवन भारतीय फिल्म एवं टेलीविजन संस्थान के अध्यक्ष हैं। मनीष देसाई जो है वो प्रेस इन वो जो है प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो के प्रमुख हैं, पीआईबी के प्रमुख मनीष देसाई हैं। Parminder Chopra power finance corporation की पहली महिला प्रमुख बनी है। Parminder Chopra power finance corporation की पहली महिला सचिव बनी है।
महिला प्रमुख बनी है। उसके बाद नेक्स्ट है कि आर दोरा दोराई स्वामी, ये भारतीय जीवन बीमा निगम के प्रबंधक निदेशक हैं। आर दोराई स्वामी भारतीय जीवन बीमा निगम के प्रबंधक निदेशक। न्यायमूर्ति प्रकाश श्रीवास्तव राष्ट्रीय हरित न्यायाधिकरण के अध्यक्ष हैं। न्यायमूर्ति प्रकाश श्रीवास्तव राष्ट्रीय हरित न्यायाधिकरण के अध्यक्ष। संजय कुमार अग्रवाल सीबीआई के अध्यक्ष हैं। संजय कुमार अग्रवाल। आधव आधव अर्जुन ये बास्केटबॉल फेडरेशन ऑफ इंडिया के अध्यक्ष हैं। आधव अर्जुन। पीएम प्रसाद जो हैं, PM Prasad Coal India Limited के अध्यक्ष और प्रबंधक निदेशक हैं। <clears throat> पीएम प्रसाद याद रखिएगा, जो पीएम प्रसाद है ये कोल इंडिया लिमिटेड के अध्यक्ष और प्रबंधक निदेशक भी हैं। नेक्स्ट है कि Devdutt Chand, Devdutt Chand bank of Baroda के एमडी एंड सीईओ हैं देवदत्त चंद। रविंद्र वास्टू, रविंद्र वास्टू जो हैं वो भारतीय महिला वॉलीबॉल टीम के कोच हैं। भारतीय महिला वॉलीबॉल टीम के कोच रविंद्र बास्टू। अजीत पवार महाराष्ट्र के उप मुख्यमंत्री हैं अजीत पवार। एम यू नायर राष्ट्रीय साइबर सुरक्षा के समन्वयक हैं M U Nair. Kameswar Rao Kodavanti SBI के मुख्य अधिकारी हैं। कामेश्वर राव कोदावंती एसबीआई के एसबीआई के मुख्य वित्तीय अधिकारी हैं। अजीत अगरकर भारतीय क्रिकेट टीम के चयन समिति के अध्यक्ष हैं। अजीत अगरकर भारतीय क्रिकेट टीम चयन समिति के अध्यक्ष हैं। राकेश पॉल भारतीय तटरक्षक बल के महानिदेशक हैं। राकेश पॉल। मनोज यादव ये रेलवे सुरक्षा बल के महानिदेशक हैं। मनोज यादव रेलवे सुरक्षा बल के महानिदेशक। टीवी नरेंद्रन टाटा स्टील के सीईओ और प्रबंधक निदेशक हैं टीवी नरेंद्रन। नीरज प्रभाकर, नीरज प्रभाकर भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद की सलाहकार समिति के अध्यक्ष हैं। नीरज प्रभाकर भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद की सलाहकार समिति के अध्यक्ष हैं। Hasmukh Adhia GIFT City Limited के अध्यक्ष हैं। Hasmukh Adhia GIFT City Limited के अध्यक्ष। अमरेंदु प्रकाश सेल के अध्यक्ष और प्रबंधक निदेशक हैं। अमरेंदु प्रकाश सेल के अध्यक्ष और प्रबंधक निदेशक। निर्मला लक्ष्मण जो है द हिंदू ग्रुप के अध्यक्ष हैं। निर्मला लक्ष्मण द हिंदू ग्रुप के अध्यक्ष हैं। जनार्दन प्रसाद भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण के महानिदेशक हैं। जनार्दन प्रसाद। अजीत कुमार मोहंती परमाणु ऊर्जा आयोग के अध्यक्ष और भामा एटॉमिक रिसर्च सेंटर के भी निर्देशक हैं। अजीत कुमार मोहंती परमाणु ऊर्जा आयोग के अध्यक्ष, भामा एटॉमिक रिसर्च सेंटर के निर्देशक। एयर मार्शल आशुतोष दीक्षित ये वायुसेना के उप प्रमुख हैं। एयर मार्शल आशुतोष दीक्षित वायुसेना के उप प्रमुख हैं। वाइस एडमिरल संजय जसजीत सिंह नौसेना के उप प्रमुख हैं। वाइस एडमिरल संजय जसजीत सिंह नौसेना के उप प्रमुख हैं। मनोज सोनी यूपीएससी के अध्यक्ष हैं। मनोज सोनी यूपीएससी के अध्यक्ष हैं। आर दिनेश, आर दिनेश जो हैं वो भारतीय उद्योग परिसंघ के अध्यक्ष हैं। आर दिनेश। सुधा शिव कुमार ये फिक्की महिला संगठन की चालीसवीं अध्यक्ष हैं। सुधा शिव कुमार फिक्की महिला संगठन की चालीसवीं अध्यक्ष।
शुभ्रकांत पांडा फिक्की के अध्यक्ष हैं। शुभ्रकांत पांडा फिक्की के अध्यक्ष। नैसकॉम के अध्यक्ष बने हैं अनंत माहेश्वरी। नैसकॉम के अध्यक्ष हैं अनंत माहेश्वरी। एलआईसी के चेयरमैन हैं सिद्धार्थ मोहंती। एलआईसी के चेयरमैन सिद्धार्थ मोहंती हैं। नाबार्ड के अध्यक्ष हैं साची के केवी। साची केवी नाबार्ड के अध्यक्ष हैं। ओएनजीसी के अध्यक्ष हैं अरुण कुमार सिंह। ओएनजीसी के अध्यक्ष हैं अरुण कुमार सिंह। डॉक्टर अरविंद विरमानी जो हैं ये नीति आयोग के पूर्णकालिक सदस्य बने हैं। डॉक्टर अरविंद विरमानी नीति आयोग के पूर्णकालिक सदस्य। पंकज कुमार सिंह नए उपराष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार हैं। पंकज कुमार सिंह नए उपराष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार। मैरी कॉम जो है वो आईओए के एथलीट कमेटी के अध्यक्ष बनी है मैरी कॉम। उसके बाद है आयुष्मान खुराना, यूनिसेफ इंडिया के राष्ट्रीय राजदूत बने हैं यूनिसेफ खुराना और बर्लिन स्पेशल ओलंपिक में भारतीय टीम के राजदूत भी रह चुके हैं। राजीव लक्ष्मण करिंदकर ये राष्ट्रीय सांख्यिकी आयोग के अध्यक्ष हैं। राजीव लक्ष्मण करिंदकर जो हैं वो राष्ट्रीय सांख्यिकी आयोग के अध्यक्ष हैं। हंसराज गंगाराम अहीर ये राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग के अध्यक्ष हैं। हंसराज गंगाराम अहीर राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग के अध्यक्ष। मल्लिकार्जुन खड़गे ये कांग्रेस के अध्यक्ष हैं। मल्लिकार्जुन खड़गे। रोजर बिन्नी बीसीसीआई के अध्यक्ष हैं रोजर बिन्नी। कल्याण चौबे अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ के अध्यक्ष हैं कल्याण चौबे। दिलीप टर्की हॉकी इंडिया के अध्यक्ष हैं। दिलीप टर्की हॉकी इंडिया के अध्यक्ष। मेघना अहलावत टेबल टेनिस इंडिया के अध्यक्ष हैं। मेघना अहलावत टेबल टेन, टेबल टेनिस इंडिया के अध्यक्ष मेघना अहलावत। विश्वनाथ आनंद जो है वो एफआईडी के उपाध्यक्ष हैं। हर्षवर्धन श्रृंखला भारत की ओर से जी ट्वेंटी के मुख्य समन्वयक हैं हर्षवर्धन श्रृंखला। अमिताभ कांत जो है वो भारत की ओर से जी ट्वेंटी के शेरपा हैं अमिताभ कांत। एन चंद्रशेखरन की बात करें तो एयर इंडिया के अध्यक्ष हैं एन चंद्रशेखरन, एयर इंडिया के अध्यक्ष। टाटा सन्स के अध्यक्ष पुनः नियुक्त हुए हैं ये <clears throat> N Chandrasekaran. Surendra Chawla Paytm payment bank के एमडी एंड सीईओ हैं Surendra Chawla, Paytm payment bank के MD and CEO. Raseem Shukla SSB के महानिदेशक हैं रसीम शुक्ला। नितिन अग्रवाल जो है वो बीएसएफ के महानिदेशक हैं नितिन अग्रवाल बीएसएफ के महानिदेशक। संतोष कुमार यादव नाही के अध्यक्ष हैं। संतोष कुमार यादव को नाही का अध्यक्ष बनाया गया है। अश्विनी वैष्णव जो हैं वो गति शक्ति विश्वविद्यालय के कुलपति हैं, कुलाधिपति हैं संतोष कुमार सॉरी अश्विनी वैष्णव। मैथिली ठाकुर बिहार स्टेट आइकॉन बने हैं। मैथिली ठाकुर बनी है बिहार के स्टेट आइकॉन। पीटी उषा की बात करें तो भारतीय ओलंपिक संघ की पहली महिला अध्यक्ष हैं पीटी उषा, भारतीय ओलंपिक संघ की पहली महिला अध्यक्ष।
अब अंतर्राष्ट्रीय नियुक्ति को देखिए। अंतर्राष्ट्रीय में Sheikh Talal Fahad Al Ahmad Al Sabah, ये एशिया ओलंपिक परिषद के अध्यक्ष हैं। Sheikh Talal Ahmad, Sheikh Talal Fahad Al Ahmad Al Sabah ये एशिया ओलंपिक परिषद के अध्यक्ष हैं। नुसरत चौधरी अमेरिका की पहली मुस्लिम महिला संघीय जज बनी है। नुसरत चौधरी अमेरिका की पहली मुस्लिम महिला संघीय जज नुसरत चौधरी। डेनिस फ्रांसिस त्रिनिदाद तथा टोबैको टोबैगो की संयुक्त राष्ट्र महासभा में अठहत्तरवें सत्र के अध्यक्ष हैं डेनिस फ्रांसिस और सतहत्तरवें सत्र के अध्यक्ष साबा कोरोशी हंगरी की राजनयिक थी और अठहत्तरवीं है Dennis Francis. Michelle Bullock Australia के केंद्रीय बैंक की पहली महिला गवर्नर है मिशेल बुलाक। ऑस्ट्रेलिया के केंद्रीय बैंक की पहली महिला governor Michelle Bullock. Doctor Abdullah Almandoz विश्व मौसम विज्ञान संगठन के अध्यक्ष हैं। डॉक्टर अब्दुल्ला अलमंडोश विश्व मौसम विज्ञान संगठन के अध्यक्ष। डिल्मा रुसेफ ये ब्रिक्स के अध्यक्ष हैं, ब्रिक्स बैंक के अध्यक्ष हैं Dilma Rousseff. Linda Yaccarino Twitter के नए सीईओ बने हैं लिंडा याकारिनो। रॉब, रॉबन विल्सन न्यूयॉर्क के पहले अश्वेत मुख्य न्यायाधीश बने हैं। रॉबन विल्सन न्यूयॉर्क के पहले अश्वेत मुख्य न्यायाधीश। Sultan Ahmad Al Jaber COP 28 के अध्यक्ष हैं। Sultan Ahmad Al Jaber COP 28 के अध्यक्ष। तैयब इकराम अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ के अध्यक्ष हैं तैयब इकराम। असीम मुनीर जो है ये पाकिस्तान के नया सेना प्रमुख बने हैं। असीम मुनीर पाकिस्तान के नया सेना प्रमुख। नीरज चोपड़ा को स्विट्जरलैंड फ्रेंडशिप के एम्बेसडर बनाया गया है। स्विट्जरलैंड के फ्रेंडशिप एम्बेसडर नीरज चोपड़ा बने हैं। न्यूजीलैंड के ग्रेग बार्कले जो हैं वो आईसीसी, आईसीसी के अध्यक्ष पुनः बने हैं। ग्रेग बार्कले न्यूजीलैंड के खिलाड़ी हैं, आईसीसी के अध्यक्ष बने हैं पुनः। वोल्कर टर्क ये संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार आयोग के प्रमुख हैं। वोल्कर टर्क संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार आयोग के प्रमुख हैं। टी राजा कुमार एफएटीएफ के अध्यक्ष हैं। टी राजा कुमार एफएटीएफ के अध्यक्ष हैं। डॉक्टर टेड्रोस घेब्रेयसस WHO के महानिदेशक हैं। इनका दूसरा कार्यकाल है डॉक्टर टेड्रोस घेब्रेयसस का। गिलबर्ट हंगबो टोगो के हैं, ये अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन के महानिदेशक बने हैं गिलबर्ट हैंगबो। कैथरीन रसेल ये यूनिसेफ की प्रमुख हैं। कैथरीन रसेल यूनिसेफ के नए प्रमुख बने हैं। अब है कि 2023 में नियुक्त विश्व के प्रमुख पद पर भारतीय, भारतीय मूल के व्यक्ति थर्मन शनमुगरत्नम, शनमुगरत्नम, थर्मन शनमुगरत्नम सिंगापुर के राष्ट्रपति जो कि भारतीय मूल के हैं, शनमुगरत्नम। वैभव तनेजा टेस्ला के मुख्य वित्तीय अधिकारी बने हैं, सीएफओ बने हैं वैभव तनेजा टेस्ला के। के राजा रमन, के राजा रमन अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय सेवा केंद्र प्राधिकरण के अध्यक्ष हैं के राजा रमन। समीना सिंह अमेरिका, अमेरिकी राष्ट्रपति के निर्यात परिषद में नियुक्त हुई हैं। समीना सिंह अमेरिकी राष्ट्रपति के निर्यात परिषद में नियुक्त हुई हैं।
आरती होल्लामैनी, आरती होल्लामैनी संयुक्त राष्ट्र बाह्य अंतरिक्ष कार्यकाल के निदेशक हैं। रूबी सिन्हा ये BRICS chamber of commerce and industries women vertical की अध्यक्ष हैं Ruby Sinha. BRICS chamber of commerce and industries women vertical के अध्यक्ष हैं। सुमित सेठ, सुमित सेठ जो हैं वो पनामा में भारत के पहले राजदूत बने हैं सुमित सेठ। निशा विश्वाल अमेरिकी वित्त एजेंसी की उप मुख्य कार्यकारी अधिकारी बनी है निशा विश्वाल। अमेरिकी वित्त एजेंसी की उप मुख्य कार्यकारी अधिकारी निशा विश्वाल। आलोक कुमार एडीबी के मुख्य एडीबी के एडीबी के विकास के लिए डिजिटल प्रौद्योगिकी पर सलाहकार समूह में नियुक्त हुए हैं आलोक कुमार। एडीबी के विकास के लिए डिजिटल प्रौद्योगिकी पर सलाहकार समूह में नियुक्त हुए हैं आलोक कुमार। गिरीश चंद्र मुर्मू WHO के बाहरी लेखा परीक्षक हैं, पुनः बने हैं WHO के बाहरी लेखा परीक्षक। और आईएलओ की बाहरी लेखा परीक्षक भी बने गिरीश चंद्र मुर्मू। अजय बंगा विश्व बैंक के नए अध्यक्ष बने हैं अजय बंगा विश्व बैंक के नए अध्यक्ष। नीरा टंडन अमेरिका में घरेलू नीति सलाहकार हैं नीरा टंडन। अमेरिका में घरेलू नीति सलाहकार नीरा टंडन। गीता राव गुप्ता अमेरिका में वैश्विक महिला मुद्दों के लिए एम्बेसडर बने हैं गीता राव गुप्ता अमेरिका में वैश्विक महिला मुद्दों के लिए एम्बेसडर। अंग अंगशुमाली रस्त क्या है? अंगशुमाली रस्तोगी। अंगशुमाली रस्तोगी जो है वो अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन संगठन में भारत के प्रतिनिधि बने हैं। अरुण सुब्रमण्यम न्यूयॉर्क कोर्ट में पहले भारतीय अमेरिकी न्यायाधीश बने हैं। न्यूयॉर्क कोर्ट में पहले भारतीय अमेरिकी न्यायाधीश कौन? अरुण सुब्रमण्यम। उसके बाद है एसी चरणिया। एसी चरणिया नासा के प्रमुख प्रौद्योगिकीविद हैं। एसी चरणिया नासा का प्रमुख प्रौद्योगिकीविद हैं। नील मोहन यूट्यूब के सीईओ हैं। नील मोहन यूट्यूब के सीईओ। मनप्रीत मोनिका सिंह अमेरिका में पहली महिला सिख न्यायाधीश हैं। मनप्रीत मोनिका सिंह अमेरिका में पहली महिला सिख न्यायाधीश। अश्वनी केपी, अश्वनी केपी अंतरिक्ष में विशेष दूत के रूप में नियुक्त होने वाली पहली भारतीय एशियाई महिला बनी है अश्वनी केपी। अनिल कुमार क्या है? तो अनिल कुमार अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष संघ के उपाध्यक्ष हैं। अनिल कुमार अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष संघ के उपाध्यक्ष। के बी सुब्रमण्यम आईएमएफ में भारत की कार्यकारी निदेशक हैं। के बी सुब्रमण्यम आईएफ में भारत के कार्यकारी निदेशक। इंदरमीत गिल विश्व बैंक की मुख्य अर्थशास्त्री हैं इंदरमीत गिल। रुचिरा कंबोज संयुक्त राष्ट्र में भारत की नई राजदूत बनी है रुचिरा कंबोज संयुक्त राष्ट्र में भारत की नई राजदूत।
2023 में विश्व के प्रमुख पदों पर नियुक्त होने वाली पहली महिलाएं, इसे देखिए। सबसे पहले है गीता श्रीवास्तव। गीतिका श्रीवास्तव पाकिस्तान में भारतीय उच्च आयोग की पहली महिला प्रमुख बनी है। गीतिका श्रीवास्तव पाकिस्तान में भारतीय उच्च आयोग की पहली महिला प्रमुख। सेलेस्टे सोलो अर्जेंटीना की है, विश्व मौसम विज्ञान संगठन की पहली महिला महासचिव है सेलेस्टे सालो अर्जेंटीना की, विश्व मौसम विज्ञान संगठन की पहली महिला महासचिव। मैनुआला रोकाबोटो इक्वेटोरियल गिनी की पहली महिला प्रधानमंत्री बने हैं मैनुआला रोकाबोटो, इक्वेटोरियल गिनी की पहली महिला प्रधानमंत्री। डीना बोलुआर्ट पेरू की पहली महिला राष्ट्रपति है डीना बोलुआर्ट, पेरू की पहली महिला राष्ट्रपति। नताशा पर्क मुसर स्लोवेनिया की पहली महिला राष्ट्रपति है Nataša Pirc Musar. Giorgia Meloni Italy की पहली महिला प्रधानमंत्री बनी है जियोर्जी मेलोनी, इटली की पहली महिला प्रधानमंत्री। रेयाना वर्नाबी सऊदी अरब की पहली महिला अंतरिक्ष यात्री बनी है रेयाना वर्नाबी। नौरा अल मतरोसी यूएई की पहली महिला अंतरिक्ष यात्री है नौरा अल मतरोसी। सना रामचंद्रन गुलवानी शमा सना रामचंद्रन गुलवानी पाकिस्तान की पहली हिंदू महिला असिस्टेंट कमिश्नर बनी है सना रामचंद्रन गुलवानी। नेक्स्ट, अब है 2023 में नियुक्त विभिन्न देशों के राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री। एशिया में सबसे पहले देश देखेंगे थाईलैंड। थाईलैंड की राजधानी बैंकॉक है और थाईलैंड की जो मुद्रा है वो थाई बहत है। क्या है? थाई बहत। यहाँ के प्रधानमंत्री श्रेथा थाविसन हैं। थाईलैंड के जो प्रधानमंत्री हैं वो श्रेथा थाईविसन हैं। कंबोडिया, कंबोडिया की जो राजधानी है वो नोमपेन है, नोमपेन। और रियल यहाँ की मुद्रा है। हुन मैनेट प्रधानमंत्री हैं कंबोडिया के, हुन मैनेट। तुर्की, तुर्की की जो राजधानी है वो अंकारा है। तुर्की की राजधानी अंकारा है और यहाँ की जो मुद्रा है वो लीरा है, मुद्रा यहाँ की लीरा है। और राष्ट्रपति रिसेप तैयब एर्दोगन है, रिसेप तैयब एर्दोगन यहाँ के राष्ट्रपति हैं। नेपाल देश की राजधानी काठमांडू है, नेपाल की राजधानी काठमांडू है और नेपाली रुपया यहाँ की मुद्रा है, सॉरी मुद्रा नेपाली रुपया है। और रामचंद्र पंडौल जो है वो राष्ट्रपति हैं और पुष्प कमल दहाल प्रचंड यहाँ के नेपाल के जो हैं प्रधानमंत्री हैं। पुष्प आ, क्या है इनका नाम? पुष्प कमल दहाल प्रचंड प्रधानमंत्री हैं नेपाल के। बांग्लादेश की राजधानी ढाका है, बांग्लादेश की राजधानी ढाका है और यहाँ की मुद्रा टाका है। मोहम्मद शहाबुद्दीन चुप्पू, मोहम्मद शहाबुद्दीन चुप्पू जो है वो राष्ट्रपति हैं बांग्लादेश के। अगला है मलेशिया। मलेशिया की राजधानी कुआलालंपुर है। रिंगित यहाँ की मुद्रा है, रिंगित यहाँ की मुद्रा। अनवर इब्राहिम जो है वो मलेशिया के प्रधानमंत्री हैं, अनवर इब्राहिम। कतर की राजधानी दोहा है, कतर की राजधानी दोहा। रियल यहाँ की मुद्रा है, रियाल, रियाल कतर की मुद्रा है। और प्रधानमंत्री के नाम है Sheikh Mohammed bin Abdul Rahman Al Thani, Sheikh Mohammed bin Abdul Rahman Al Thani Qatar के जो हैं प्रधानमंत्री हैं।
सऊदी अरब, सऊदी अरब की राजधानी रियाद है। सऊदी अरब की सॉरी सऊदी अरब की राजधानी रियाद है। यहाँ की मुद्रा रियाल है और crown prince Mohammed bin Salman यहाँ के राष्ट्रपति हैं। संयुक्त अरब अमीरात, अबू धाबी इसकी राजधानी है अमीरात की, अबू धाबी। दिरहम यहाँ की मुद्रा है और मोहम्मद बिन जायद अल नहायान यहाँ के राष्ट्रपति हैं, मोहम्मद बिन जायद अल नहायान यूएई के। पाकिस्तान की राजधानी इस्लामाबाद है। पाकिस्तान की राजधानी इस्लामाबाद है। पाकिस्तानी रुपया यहाँ की मुद्रा है। आरिफ अलवी प्रधान यहाँ के जो है आरिफ अलवी ये यहाँ के क्या हैं तो यहाँ के राष्ट्रपति हैं और अनवारुल हक कक्कर ये कार्यवाहक यहाँ के प्रधानमंत्री बने हैं। नेक्स्ट है यूरोप। यूरोप की राजधानी एथेंस है। सॉरी यूरोप में, यूरोप महादेश में आप देखेंगे ग्रीस, ग्रीस की राजधानी एथेंस है, एथेंस। ग्रीस का मुद्रा है यूरो और प्रधानमंत्री क्रियाकोस मितो मित्सोतासिक यहाँ के प्रधानमंत्री हैं। फिनलैंड, फिनलैंड की राजधानी हेलसिंकी है। फिनलैंड की राजधानी हेलसिंकी, यूरो यहाँ की मुद्रा है। पेटेरी ओरोपो, पेटेरी ओरोपो प्रधानमंत्री हैं। ब्रिटेन की राजधानी लंदन है और पाउंड यहाँ की मुद्रा है ब्रिटेन की। किंग चार्ल्स तृतीय राष्ट्रपति हैं, ब्रिटेन के जो राष्ट्रपति हैं किंग चार्ल्स हैं और ऋषि सुनक यहाँ के प्रधानमंत्री हैं, ऋषि सुनक। अगला है दक्षिण एवं उत्तरी अमेरिका। दक्षिणी एवं उत्तरी अमेरिका महादेश में सबसे पहले है क्यूबा। क्यूबा देश की राजधानी हवाना है। पेसो यहाँ की मुद्रा है। Miguel Diaz Canel, Miguel Diaz Canel जो है ये यहाँ के प्रधान क्या है, यहाँ के राष्ट्रपति हैं। पराग्वे, पराग्वे की राजधानी आसियान है। पराग्वे की राजधानी आसियान है। मुद्रा यहाँ के गुआरानी है, गुआरानी यहाँ की मुद्रा है। सैंटियागो पेना राष्ट्रपति हैं। और ब्राजील, ब्राजील देश की राजधानी ब्राजीलिया है। मुद्रा यहाँ की रियल है और लूला डा सिल्वा राष्ट्रपति हैं, लूला डा सिल्वा। आगे है ऑस्ट्रेलिया महादेश। ऑस्ट्रेलिया महादेश में पापुआ न्यू गिनी देश, पापुआ न्यू गिनी की राजधानी पोर्ट मोरेस्बी है, पोर्ट मोरेस्बी। कीना यहाँ की मुद्रा है और जेम्स मारेप यहाँ के प्रधानमंत्री हैं, जेम्स मारेप। फिजी की राजधानी शुबा है, फिजी की राजधानी शुबा, डॉलर यहाँ की मुद्रा है और सतविनी राबुका यहाँ के प्रधानमंत्री हैं फिजी के, सतवनी राबुका। उसके बाद आ, उसके बाद नेक्स्ट हम बात करते हैं ऑस्ट्रेलिया। इस ऑस्ट्रेलिया की राजधानी कैनबरा है, डॉलर यहाँ की मुद्रा है। एंथनी अल्बनीस प्रधानमंत्री हैं ऑस्ट्रेलिया के। न्यूजीलैंड की राजधानी वेलिंगटन है, डॉलर यहाँ की मुद्रा है और क्रिंग्स क्रिस हिपकिंस जो है वो प्रधानमंत्री हैं, क्रिस हिपकिंस। अगला है अफ्रीका। अफ्रीका महादेश में जिम्बाब्वे, जिम्बाब्वे की राजधानी हरारे, मुद्रा यहाँ डॉलर यहाँ का मुद्रा यहाँ का डॉलर है जिम्बाब्वे का। राष्ट्रपति एमरसन मनगम्बा है, एमरसन मनगम्बा। केन्या की राजधानी नैरोबी है और सीलिंग, सीलिंग यहाँ की मुद्रा है। विलियम रूटो राष्ट्रपति हैं, केन्या के राष्ट्रपति विलियम रूटो हैं। अब आता है विभिन्न देशों के उत्पाद को प्राप्त जीआई टैग, देखते हैं इसे भी।
वर्ष 2023 के विभिन्न उत्पादों को जीआई टैग प्राप्त है, इसे देख लीजिएगा। तो सबसे पहले आप गोवा को देखिए। गोवा में जो है अगस्त 2023 में गोवा गोवा बेम्बिका और गोवा मानकुराद आम को दोनों को जीआई टैग दिया गया है। गोवा का गोवा का उत्पाद जो है उसे गोवा बेम्बिका और गोवा मानकुराद आम दोनों को जीआई टैग अगस्त में दिया गया है। राजस्थान राजस्थान के उत्पाद में है बंधेज शिल्प, जोधपुर का बंधेज शिल्प, बीकानेर का जस्ता कला शिल्प, बीकानेर का उस्ता है सॉरी उस्ता कला शिल्प, बीकानेर का काशी दकारी शिल्प, बीकानेर का काशी काशी दकारी शिल्प, उदयपुर का कोफ्तगारी मेटल क्राफ्ट, उदयपुरी उदयपुर का कोफ्तगारी मेटल क्राफ्ट, ये सभी को राजस्थान उत्पाद का जीआई टैग प्राप्त है 2023 में। उसके अलावा कर्नाटक राज्य में कारी इसाद आम को जीआई टैग दिया गया है जून 2023 में। कर्नाटक के कारी इसाद आम को जीआई टैग दिया गया है। नेक्स्ट आप देखेंगे यहाँ पे कि उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश में दिया गया है अमरोहा ढोलक को। उत्तर प्रदेश के अमरोहा ढोलक को जीआई टैग प्राप्त हुआ है। महोबा गौरव पत्थर हस्तशिल्प को जीआई टैग मिला है जून 2023 में। महोबा गौड़ा पत्थर हस्तशिल्प को, मैनपुरी तारकशी, मैनपुरी तारकशी को, संभल हॉर्न क्राफ्ट को, संभल हॉर्न क्राफ्ट को, बगपत होम फर्निक्स क्या है, बगपत होम फर्निंग्स को दिया गया है। बाराबंकी हैंडलूम प्रोडक्ट को दिया गया है, Barabanki handloom product. Kalpi handmade paper, Kalpi handmade paper, Jalser धातु शिल्प को अगस्त 2023 में प्राप्त हुआ है जीआई टैग, जलसेर धातु शिल्प को। उसके अलावे बनारसी पान, इसे भी यूपी का जीआई टैग प्राप्त है बनारसी पान को। रामनगर भांटा बैंगन, जो कि रामनगर का भंटा है जो बैंगन है। बनारसी लांगरा आम को जीआई टैग मिला है, बनारसी लांगरा आम को। ये सभी अप्रैल 2023 में दिया गया है। हाथरस हींग को, हाथरस हींग को, बांदा सजर पत्थर क्राफ्ट को, बांद्रा सजर पत्थर क्राफ्ट को और आम आदम चीनी चावल को दिया गया है। मुजफ्फरनगर का गुड़ को दिया गया है। अलीगढ़ के ताला को दिया गया है, अलीगढ़ का ताला, प्रतापगढ़ का आंवला, प्रतापगढ़ का आंवला, बखीरा बास बेर, बखीरा ब्रास बेयर को, नगीना लकड़ी शिल्प को, नगीना लकड़ी शिल्प को दिया गया है जीआई टैग। उसके अलावा यहाँ पे आप तमिलनाडु के उत्पाद को देखेंगे जीआई टैग प्राप्त, जो कि तमिलनाडु का उत्पाद है, उसमें है जडेरी तुरमन नकमट्टी, इसे जुलाई में दिया गया है। जडेरी तुरमन नक, जो कि नमक कट्टी है। चेदी बुट्टा साड़ी को, चेदी बुट्टा साड़ी को, कत्रिया कुमारी मैटी केला को, कैत्रिया कुमारी मैटी केला को। मनप्पर राय क्या है, मनप्पर राय मुरक्कू को, मनप्पर राय मुरक्कू को। कम्बम पनीर थ्राचाई अंगूर है, कम्बम पनीर थ्राचाई अंगूर का नाम है। मारतंड शहद, शहद को, मारतंडम शहद को। ऊटी बरकी यानी कुरकुरा नाश्ता है ये ऊटी बरकी, उसे दिया गया है। उसके अलावे मनमदुरई मिट्टी के बर्तन को, मनमदुरई मिट्टी के बर्तन को जीआई टैग मिला है। सलेमा साबूदाना को, सलेमा साबूदाना को, थुद्दू कोटू बेत्रीलई को, थुद्दुकोटी बेत्रीलई को, नेगामम सूती साड़ी को, नेगामम सूती साड़ी को, मायलाडी पत्थर की नक्काशी को, मायलाडी पत्थर की नक्काशी को। उसके बाद है माइला माइ माइला थुरा माइलादुथुराई के थिक्कल रतन को, थिक्कल रतन को, जो कि एक शिल्प है वहाँ की, और शोला बंधन बेत्रीलई को, शोला बंधन बेत्रीलई को। ये सभी तमिलनाडु का है जिसका जीआई टैग प्राप्त है और इसके नाम से ही आप पकड़ लेंगे। इतना अल्टर नाम है ना कि आसानी से आप लोग नाम से पकड़ लेंगे। मुझे पता है कि इसके प्रोनाउंसिएशन में मुझे दिक्कत हुआ है तो आप लोग मजाक उड़ाएंगे और आप लोग कमेंट करेंगे, बट कोई नहीं, ये नाम ही ऐसा है कि पढ़ने में ही नहीं बन रहा है, ठीक है। आगे है लद्दाख। लद्दाख में दिया गया है लकड़ी की नक्काशी को, जो कि अप्रैल 2023 में प्राप्त है। लद्दाख, लद्दाख के लकड़ी की नक्काशी को अप्रैल 2023 में जीआई टैग दिया गया है, लद्दाख के लकड़ी के नक्काशी को। बिहार में मरचा चावल, जो कि आपका पश्चिम चंपारण का मरचा चावल है, इसे दिया गया है जीआई टैग। और छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ के नागरी दुबराज चावल, छत्तीसगढ़ का कौन है? नागरी दुबराज चावल, जिसको कि अप्रैल 2023 में जीआई टैग दिया गया। मध्य प्रदेश में बहुत सारे उत्पाद को दिया गया है, तो मध्य प्रदेश का जो दिया गया उत्पाद है उसे देखिए। रीवा सुंदर राजा आम को दिया गया है, रीवा सुंदर राजा आम को, सरबती गेहूं को, सरबती गेहूं को, मोरेना गजक, मोरेना गजक, गोंड पेंटिंग, उज्जैन का वाटिक प्रिंट, उज्जैन का वाटिक प्रिंट, ग्वालियर का हस्त निर्मित कालीन, जबलपुर का stone craft, handloom sari, handloom sari और डिंडोरी का लॉ शिल्प, डिंडोरी का लॉ शिल्प। साथ में जम्मू कश्मीर में दिया गया है बसोहली पेंटिंग को अप्रैल 2023 में जीआई टैग, जम्मू कश्मीर में बसोहली पेंटिंग को। हिमाचल प्रदेश के कांगड़ा चाय, जो कि यूरोपीय संघ स्तर से दिया गया है, कांगड़ा चाय को हिमाचल प्रदेश का। ये जीआई टैग हो गया आपका। अब यहाँ पे प्रमुख सैन्य अभ्यास है, इसे हम देख लेते हैं। जायद तलवार 2023, इसे अगस्त 2023 में हुआ है जायद तलवार, और ये भारत और संयुक्त अरब अमीरात के बीच हुआ है। जायद तलवार भारत और संयुक्त अरब अमीरात के बीच, ये नौसेना का अभ्यास है और दुबई में इसका आयोजन किया गया। कहाँ पे? दुबई में। मालाबार, मालाबार 2023 का आयोजन 27वां संस्करण था और ये अगस्त 2023 में हुआ है, भारत, जापान, अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया में। ये नौसेना का अभ्यास था और इसका आयोजन जो है ऑस्ट्रेलिया के पूर्वी तट पर किया गया, ऑस्ट्रेलिया के पूर्वी तट पर। जेमेक्स, जेमेक्स 2023 का जुलाई 2023 में आयोजन किया गया और ये भारत और जापान के बीच अभ्यास था जेमेक्स 2023। ये भी नौसेना का अभ्यास था और विशाखापत्तनम में इसका आयोजन हुआ। कहाँ पे? विशाखापत्तनम में।
नोमैडिक एलिफेंट 2023, नोमैडिक एलिफेंट 2023 का आयोजन जुलाई 2023 में किया गया भारत और मंगोलिया के बीच। भारत और मंगोलिया के बीच हुआ थल सेना का अभ्यास था और इसका आयोजन मंगोलिया में किया गया। कहाँ पे? मंगोलिया में हुआ। एक्स खान क्वेस्ट 2023, एक्स खान क्वेस्ट 2023 जून 2023 में हुआ। ये बहुराष्ट्रीय अभ्यास है और ये थल सेना के बीच हुआ है मंगोलिया में। खान क्वेस्ट भी आपका, सॉरी, एक्स, एक्स खान क्वेस्ट भी आपका मंगोलिया में हुआ। एक्यूवेरिन, एक्यूवेरिन 2023 जून 2023 में आयोजित किया गया है भारत और मालदीव के बीच। एक्यूवेरिन, एक्यूवेरिन भारत और मालदीव के बीच, ध्यान रखिएगा, थल सेना का अभ्यास है। और चौबटिया उत्तराखंड में इसका आयोजन किया गया है। चौबटिया उत्तराखंड में एकोवेरिन का आयोजन किया गया। एक कथा, एक कथा 2023, एक था 2023 जो है वो जून 2023 में हुआ भारत और मालदीव के बीच। एक था 2023 अभ्यास और ये नौसेना का अभ्यास था, मालदीव में इसका आयोजन किया गया। एमी 2023, एमी 2023 का आयोजन भारत और आसियान देश के बीच हुआ। एमी 2023 मई में हुआ भारत और आसियान देश के बीच। ये नौसेना का अभ्यास है और सिंगापुर दक्षिण चीन सागर के बीच आयोजन किया गया। दक्षिण चीन सागर। समुद्र शक्ति 2023 मई 2023 में इसका आयोजन हुआ है समुद्र शक्ति 2023 का, और भारत और इंडोनेशिया के बीच इसका आयोजन हुआ। भारत और इंडोनेशिया के बीच ये नौसेना का अभ्यास है और इंडोनेशिया में इसका आयोजन किया गया है समुद्र शक्ति का, इंडोनेशिया में। <clears throat> आगे है अल मोहम्मद अल हिंदी 2023, ये भारत और सऊदी अरब में हुआ। अल मोहम्मद अल हिंदी कहाँ पे? सऊदी अरब में, सॉरी भारत और सऊदी अरब के बीच हुआ है। और ये अल जुबेल सऊदी अरब में इसका आयोजन किया गया, अल जुबेल सऊदी अरब में। कारपेट 2023 पैंतीसवां संस्करण है कारपेट 2023, मई में इसका आयोजन किया गया भारत और थाईलैंड के बीच। भारत और थाईलैंड के बीच, जो कि नौसेना का अभ्यास है और अंडमान सागर में हुआ। कहाँ पे? अंडमान सागर में इसका आयोजन किया गया कारपेट 2023 का। कोप इंडिया, कोप इंडिया का आयोजन अप्रैल 2023 में हुआ भारत और अमेरिका के बीच। कोप इंडिया 2023 का आयोजन भारत और अमेरिका के बीच हुआ, जो कि वायुसेना का अभ्यास था और भारत में इसका आयोजन हुआ। <coughs> सॉरी। अजय वारियर, अरे अजय वारियर 2023 ये अप्रैल 2023 में हुआ भारत और ब्रिटेन के बीच। भारत और ब्रिटेन के बीच हुआ। थल सेना का अभ्यास था, ब्रिटेन में इसका आयोजन किया गया। कहाँ पे? ब्रिटेन में। स्लिनेक्स 2023, स्लिनेक्स 2023 का आयोजन अप्रैल 2023 में किया गया भारत और श्रीलंका के बीच। नौसेना का अभ्यास था, कोलंबो में इसका आयोजन किया गया। कहाँ पे? कोलंबो में। अपेंडिक्स 2023 का दूसरा संस्करण, अपेंडिक्स 2023 का दूसरा संस्करण मार्च 2023 में हुआ भारत और अमेरिका के बीच। थल सेना का अभ्यास है, पुणे महाराष्ट्र में इसका आयोजन किया गया, पुणे महाराष्ट्र में।
कोकन 2023 का आयोजन मार्च 2023 में हुआ है। कोकन 2023 का भारत और ब्रिटेन के बीच, भारत और ब्रिटेन के बीच हुआ है कोकन का। नौसेना का अभ्यास है और अरब सागर में इसका आयोजन किया गया। कहाँ पे? अरब सागर में। अगला है कोबरा वारियर। क्या है? कोबरा वारियर 2023, ये भी बहुपक्षीय अभ्यास है कोबरा, और मार्च में हुआ है और जो कि वायुसेना का अभ्यास है। और यूनाइटेड किंगडम जो है इसका आयोजन, यूनाइटेड किंगडम में इसका आयोजन किया गया है कोबरा वॉरियर का, यूनाइटेड किंगडम में। अपेंडिक्स 2023 पहला संस्करण जो है ये मार्च 2023 में भारत और अफ्रीकी महाद्वीप के <coughs> 25 देश के बीच आयोजित किया गया। अपेंडिक्स 2023 का पहला संस्करण भारत और अफ्रीका महाद्वीप के 25 देश के बीच हुआ है, जो कि थल सेना का अभ्यास है और पुणे में इसका आयोजन किया गया। फ्रेंजेक्स, फ्रेंजेक्स 2023 ये मार्च 2023 में हुआ भारत और फ्रांस के बीच। थल सेना का अभ्यास था, तिरुवनंतपुरम केरल में इसका आयोजन किया गया, तिरुवनंतपुरम केरल में। बोल्ड कुरुक्षेत्र, बोल्ड कुरुक्षेत्र का आयोजन कहाँ पे हुआ? तो ये भारत और सिंगापुर के बीच होता है बोल्ड कुरुक्षेत्र। मार्च 2023 में इसका आयोजन हुआ भारत और सिंगापुर के बीच बोल्ड कुरुक्षेत्र। थल सेना का अभ्यास था, जोधपुर राजस्थान में इसका आयोजन किया गया, जोधपुर राजस्थान में। सेन्यू मैत्री 2023 मार्च 2023 में इसका आयोजन हुआ भारत और जापान के बीच सैन्यू मैत्री। वायुसेना का अभ्यास है, जापान के कोमात्सु द्वीप पर इसका आयोजन किया गया सैन्यू मैत्री का, जापान कोमात्सु द्वीप पर। धर्म गार्जियन 2023 फरवरी 2023 में हुआ भारत और जापान के बीच। धर्म गार्जियन भारत और जापान के बीच हुआ, थल सेना का अभ्यास था, जापान में इसका आयोजन किया गया। डस्टलिक 2023 फरवरी 2023 में इसका आयोजन हुआ डस्टलिक का, भारत और उज्बेकिस्तान के बीच। भारत और उज्बेकिस्तान के बीच थल सेना का अभ्यास है, उत्तराखंड में इसका आयोजन किया गया, उत्तराखंड में। साइक्लोन फर्स्ट, साइक्लोन फर्स्ट जनवरी 2023 में हुआ भारत और मिस्र के बीच। थल सेना का अभ्यास था, राजस्थान में इसका आयोजन किया गया। कहाँ पे? राजस्थान में। वीर गार्जियन 2023, वीर गार्जियन 2023 जनवरी 2023 में आयोजन हुआ भारत और जापान के बीच। वायुसेना का अभ्यास है और जापान में इसका आयोजन किया गया है वीर गार्जियन 2023 का। उसके बाद अगला है आपका वरुण 2023। वरुण 2023 का आयोजन जनवरी 2023 में किया गया। भारत और फ्रांस के बीच इसका आयोजन हुआ, भारत और फ्रांस के बीच। ये नौसेना का अभ्यास है और पश्चिमी समुद्री तट पर इसका आयोजन किया गया, पश्चिमी समुद्री तट पर वरुण का। काजिंद 2022 का छठा संस्करण, काजिंद 2022 का छठा संस्करण दिसंबर 2022 में हुआ। भारत और कजाकिस्तान के बीच इसका आयोजन हुआ, भारत और कजाकिस्तान के बीच थल सेना का अभ्यास था। उमरोऊ मेघालय में इसका आयोजन किया गया, उमरोऊ मेघालय में।
गरुड़ सेवन, गरुड़ सेवन का आयोजन नवंबर 2022 में हुआ भारत और फ्रांस में। कहाँ पे? भारत और फ्रांस के बीच हुआ है गरुड़ सेवन, जो कि वायुसेना का अभ्यास था। जोधपुर राजस्थान में आयोजन किया गया, जोधपुर राजस्थान में। नसीम अल बहर 2022, ये नवंबर 2022 में हुआ नसीम अल बहर, भारत और ओमान के बीच हुआ है नसीम अल बहर, भारत और ओमान के बीच नौसेना का अभ्यास है, ओमान तट पर आयोजन किया गया, ओमान तट पर। उसके बाद है कि हरमऊ हरिमऊ शक्ति 2022, नवंबर 2022 <coughs> में हुआ हरिमऊ शक्ति 2022 और भारत और मलेशिया के बीच इसका आयोजन हुआ, थल सेना का आयोजन हुआ और ये मलेशिया में हुआ। हरिमऊ शक्ति का मलेशिया में आयोजन किया गया, भारत और मलेशिया के बीच थल सेना का अभ्यास है। अस्ट्रा हिंद 2022, अस्ट्रा हिंद 2022 जो है ये नवंबर 2022 में हुआ, भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच थल सेना का अभ्यास है, राजस्थान में इसका आयोजन किया गया। गरुड़ शक्ति 2022 ये नवंबर 2022 में हुआ, भारत और इंडोनेशिया के बीच गरुड़ शक्ति थल सेना का अभ्यास है और इंडोनेशिया में इसका आयोजन किया गया। सिम्बेक्स, सिम्बेक्स 2022 ये अक्टूबर 2022 में हुआ, भारत और सिंगापुर के बीच नौसेना का अभ्यास है सिम्बेक्स और ये विशाखापत्तनम में, विशाखापत्तनम की बंगाल की खाड़ी में इसका पहला चरण 26 से 27 अक्टूबर बंगाल की खाड़ी में और दूसरा चरण 28 से 30 अक्टूबर को हुआ। ठीक है, चलिए अब अगला आता है कि वर्ष 2022-23 की प्रमुख सूचकांक को देखेंगे। तो सबसे पहले आप देखिएगा कि एशियाई पावर इंडेक्स 2023, एशियाई पावर इंडेक्स 2023 ये जारी करता है लोबी इंस्टीट्यूट जो कि सिडनी का है, सिडनी का ऑस्ट्रेलिया में। तो एशिया पावर इंडेक्स जो है इसे लोबी इंस्टीट्यूट के द्वारा जारी किया जाता है और एशिया पावर इंडेक्स में अमेरिका पहले स्थान पे है, अमेरिका पहले स्थान पे है। भारत अभी वर्तमान में चौथे स्थान पे है, भारत चौथे स्थान पे है और पिछले सूचकांक में भी भारत चौथे स्थान पे था 2022 में। और अंतिम स्थान पापुआ न्यू गिनी का है, अंतिम स्थान किसका है? पापुआ न्यू गिनी का। ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स 2023, ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स 2023 इसे ग्लोबल फायर फायर पावर जारी करता है, इसे ग्लोबल फायर पावर जारी करता है और अमेरिका इसमें भी पहले स्थान पे है और भारत चौथे स्थान पे है। सेम चीज़ है 2022 में भी भारत चौथे ही स्थान पे था ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स में और अभी जो भूटान है इसमें भूटान अंतिम स्थान पे है, भूटान अंतिम स्थान पे। विश्व निवेश रिपोर्ट 2023 इसे अंकटाड जारी करता है, विश्व निवेश रिपोर्ट को अंकटाड जारी करता है, अमेरिका पहले स्थान पे है और वर्तमान में भारत का स्थान आठवां है।
प्रथम स्थान किसका है? अमेरिका का। उसके बाद वर्तमान में पहला स्थान, सॉरी यहाँ पे विश्व निवेश रिपोर्ट में जो है अंक जारी करता है, अमेरिका पहले स्थान पे, वर्तमान में भारत आठवें स्थान पे है। 2022 में भारत जो है एक अंक पीछे था, सातवें स्थान पे था, है ना। जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2023 इसे जर्मनवाद जारी करता है। जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक को जर्मनवाद जारी करता है और प्रथम तीन कोई नहीं है इसमें, पहला तीन स्थान किसी का नहीं है। चौथा स्थान डेनमार्क का है। भारत आठवें स्थान पे है, भारत आठवें स्थान पे है और पिछला सूचकांक में भारत का स्थान दसवां है 2022 में, ठीक है। और ईरान इसमें अंतिम स्थान पे, ईरान इसमें अंतिम स्थान पे है। वैश्विक आतंकवाद सूचकांक इसे आईईपी जारी करता है। वैश्विक आतंकवाद सूचकांक को आईईपी जारी करता है। अफगानिस्तान पहले स्थान पे है, अफगानिस्तान पहले स्थान पे है। वर्तमान में भारत तेरहवें स्थान पे है और इसमें पिछला सूचकांक भारत का बारहवां स्थान था, पिछला सूचकांक में भारत का 2022 में, और अभी तेरहवें स्थान पे है। अफगानिस्तान पहले स्थान पे। ग्लोबल स्टार्टअप इकोसिस्टम इंडेक्स 2023, ग्लोब सॉरी ग्लोबल नहीं, हाँ ग्लोबल है, ग्लोबल स्टार्टअप्स इकोसिस्टम इंडेक्स 2023 इसे स्टार्टअप ब्लिंक जारी करता है, स्टार्टअप ब्लिंक। और अमेरिका इसमें पहले स्थान पे, अमेरिका पहले स्थान पे है। भारत का स्थान इसमें इक्कीसवां है, भारत का स्थान इक्कीसवां है। पिछला सूचकांक में भारत उन्नीसवें स्थान पे था 2022 में, उन्नीसवां स्थान पे। लॉजिस्टिक प्रदर्शन सूचकांक 2023, लॉजिस्टिक प्रदर्शन सूचकांक 2022 में इसे विश्व बैंक जारी करता है। कौन? विश्व बैंक जारी करता है। और सिंगापुर इसमें पहले स्थान पे है, सिंगापुर। और वर्तमान में अड़तीसवां स्थान अपने भारत का है, अड़तीसवां स्थान है लॉजिस्टिक प्रदर्शन में। भारत 2018 में भारत का स्थान चौवालीसवां था। विश्व प्रतिस्पर्धात्मक सूचकांक 2023, विश्व प्रतिस्पर्धात्मक सूचकांक 2023 आईएमडी जारी करता है। कौन? आईएमडी। डेनमार्क इसमें पहले स्थान पे है। भारत का स्थान वर्तमान में चालीसवां है, भारत का स्थान चालीसवां है। सैंतीस सैंतीसवां रैंक जो है 2022 में भारत का था और अभी चालीसवां है। ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 2022, ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 2022 इसे वैश्विक बौद्धिक संपदा संगठन जारी करता है, वैश्विक बौद्धिक संपदा संगठन जारी करता है। स्विट्जरलैंड पहले स्थान पे है और चालीसवां स्थान भारत का है इसमें, चालीसवां स्थान। और छियालीसवां स्थान 2021 में भारत का था। और गिनी जो है, गिनी इसमें अंतिम स्थान पे है ग्लोबल इनोवेशन में, गिनी इसमें अंतिम स्थान पे है। ग्लोबल पेंशन इंडेक्स 2022 इसे मर्सर जारी करता है। मर्सर एक संस्था है जो इसे ग्लोबल पेंशन इंडेक्स को जारी करती है। आइसलैंड पहले स्थान पे है। भारत का स्थान एक इकतालीसवां है अभी। भारत 2022 में इकतालीसवें स्थान पे है और 2021 में भारत चालीसवें स्थान पे था। लेकिन अंतिम में अभी स्थान पूछे तो वो थाईलैंड है। ग्लोबल पेंशन इंडेक्स में थाईलैंड अंतिम स्थान पे, भारत इकतालीसवां स्थान पे, आइसलैंड पहले स्थान पे।
अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक 2023 इसे यूएस चैम्बर ऑफ कॉमर्स जारी करता है। अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक को यूएस चैम्बर ऑफ कॉमर्स जारी करता है। अमेरिका पहले स्थान पे है। भारत का स्थान वर्तमान में बयालीसवां है और तैंतालीसवां स्थान 2022 में था। तैंतालीसवां स्थान 2022 में था और अभी वर्तमान में जो अंतिम स्थान है वो वेनेजुएला का है अंतिम स्थान। ग्लोबल एविएशन सेफ्टी रैंकिंग 2022 इसे जारी करता है ICO. Global aviation safety ranking को जारी करता है आईसीएओ। सिंगापुर इसमें पहले स्थान पे है और भारत का स्थान इसमें अड़तालीसवां है। पचपनवां स्थान 2021 में भारत का था, लेकिन अभी अड़तालीसवां है। गुड गवर्नमेंट इंडेक्स 2023 इसे चार्टर्ड इंस्टीट्यूट जारी करता है। गुड गवर्नमेंट इंडेक्स 2023 इसे चांडलर इंस्टीट्यूट जारी करता है, जो सिंगापुर का है। कहाँ का? सिंगापुर का। सत्तावनवां स्थान भारत का है, फिफ्टी सेवनवा, और बावनवां स्थान 2022 में भारत का था। वेनेजुएला इसमें पहले स्थान पे है, वेनेजुएला पहले स्थान पे। वैश्विक ऊर्जा संक्रमण संक्रमण सूचकांक 2023, वैश्विक ऊर्जा संक्रमण सूचकांक 2023 में इसे विश्व आर्थिक मंच जारी करता है और स्वीडन पहले स्थान पे है। स्वीडन पहले स्थान पे है, सड़सठवां स्थान भारत का है। सतासीवां स्थान 2022 में पहले भारत का था, अभी सड़सठवां हो चुका है। और यमन इसमें अंतिम स्थान पे है, यमन इसमें अंतिम स्थान पे है। नेक्स्ट है वैश्विक खाद्य सुरक्षा सूचकांक 2022। वैश्विक खाद्य सुरक्षा सूचकांक 2022 इसे लंदन की लंदन के जो है इकोनॉमिक्स इम्पैक्ट संस्था वो जारी करती है। इकोनॉमिक्स इम्पैक्ट लंदन के द्वारा जारी किया जाता है। वैश्विक खाद्य सुरक्षा में पहला स्थान फिनलैंड का है, पहले स्थान पे फिनलैंड है। भारत का स्थान अड़सठवां है, भारत अड़सठवें स्थान पे है और 2021 में भारत इकहत्तरवें स्थान पे था। सीरिया इसमें अंतिम स्थान पे, सीरिया इसमें अंतिम स्थान पे है। रूल ऑफ लॉ इंडेक्स क्या है? रूल ऑफ लॉ इंडेक्स 2022 इसे वर्ल्ड जस्टिस प्रोजेक्ट जारी करता है। रूल लॉ ऑफ इंडेक्स को वर्ल्ड जस्टिस प्रोजेक्ट जारी करता है। डेनमार्क पहले स्थान पे है और भारत का स्थान इसमें सतहत्तरवां है, भारत का स्थान इसमें सतहत्तरवां है और पहले इसमें उनासीवां स्थान था 2021 में और वेनेजुएला इसमें पहले स्थान पे है, सॉरी अंतिम स्थान पे है। Venezuela rule of law index में अंतिम स्थान पे है और वैश्विक खाद्य सुरक्षा में अंतिम स्थान सीरिया का था। किसका था? सीरिया का। अगला है भ्रष्टाचार बोध सूचकांक। भ्रष्टाचार बोध सूचकांक में पहला स्थान जो है, सॉरी, इसे जारी करता है भ्रष्टाचार को ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल के द्वारा भ्रष्टाचार बोध सूचकांक को जारी किया जाता है। डेनमार्क इसमें पहले स्थान पे है, डेनमार्क, और भारत का स्थान इसमें पचासीवां है। 2021 में भी सेम स्थान था और अभी भी पचासीवां ही है। सोमालिया इसमें अंतिम है, सोमालिया इसमें अंतिम है।
Global hunger index 2022, global hunger index 2022 इसे कर्सन वर्ल्ड वाइड और वेलथु हंगर लिफ जारी करता है। कर्सन वर्ल्ड वाइड और वेथल्लू हंगर हिल्फ जारी करता है। 18 देशों को इसमें प्रथम स्थान दिया गया है। ग्लोबल हंगर इंडेक्स में 18 देशों को प्रथम स्थान। 107वां स्थान अपने भारत का है, जो कि 2021 में भारत 101वें स्थान पे था। और बुरुंडी जो है वो ग्लोबल हंगर इंडेक्स में अंतिम स्थान पे है बुरुंडी। भारत 107वें स्थान पे और पहला स्थान पे 18 देश है। वैश्विक सतत विकास रिपोर्ट 2023, वैश्विक सतत विकास रिपोर्ट 2023 इसे सतत विकास समाधान नेटवर्क जारी करता है। सतत विकास समाधान नेटवर्क जारी करता है। फिनलैंड इसमें पहले स्थान पे है। 112 स्थान इसमें 112वां स्थान भारत का है, जो कि 2021 में 2022 में भारत का स्थान 121वां था और अभी 112 हो चुका है। दक्षिणी सूडान इसमें अंतिम स्थान पे है। दक्षिणी सूडान इसमें अंतिम स्थान पे है। Kids right index 2022, kids right index दो किड्स फाउंडेशन द्वारा जारी किया जाता है। किड्स राइट इंडेक्स को किड्स राइट फाउंडेशन जारी करता है। आइसलैंड इसमें पहले स्थान पे है। आइसलैंड इसमें पहले स्थान पे है। 115वां स्थान भारत का है। 115वां स्थान भारत का है। चाड इसमें अंतिम है। चाड इसमें अंतिम स्थान पे है। विश्व आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक 2023, विश्व आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक 2023 इसे हेरिटेज फाउंडेशन और वॉल स्ट्रीट जर्नल जारी करता है। हेरिटेज फाउंडेशन और वॉल स्ट्रीट जर्नल जारी करता है। सिंगापुर इसमें पहले स्थान पे है। 131वां स्थान इसमें भारत का है, 131वां। और 2022 में भी भारत सेम ही स्थान पे था। उत्तर कोरिया इसमें अंतिम है। <clears throat> विश्व आर्थिक में उत्तर कोरिया अंतिम स्थान पे है। मानव विकास सूचकांक 2021-22 इसे यूएनडीपी जारी करता है। मानव विकास सूचकांक को यूएनडीपी जारी करता है। स्विट्जरलैंड पहले स्थान पे है और 32 स्कोर भारत का है इसमें, जो कि 2020 में भारत 131वें स्थान पे था और अभी 132वें पे हो चुका है। दक्षिणी सूडान इसमें अंतिम स्थान पे है। दक्षिणी सूडान इसमें अंतिम स्थान पे है मानव विकास सूचकांक में। वैश्विक शांति सूचकांक, वैश्विक शांति सूचकांक 2023 इसे institute for economy and peace जारी करता है। Institute for economy and peace जो है वो वैश्विक शांति सूचकांक को जारी करता है। आइसलैंड इसमें पहले स्थान पे है और 126वां स्थान भारत का, 126वां। और 135वां स्थान इसमें किसका है? 135वां 2022 में भारत का था, बट अभी 126वां है। और वैश्विक शांति सूचकांक में अफगानिस्तान इसमें अंतिम स्थान पे है, अफगानिस्तान। विश्व खुशहाली सूचकांक 2023 इसे संयुक्त राष्ट्र सतत विकास समाधान नेटवर्क जारी करता है। फिनलैंड इसमें पहले स्थान पे हैप्पीनेस इंडेक्स में फिनलैंड। और 126वां स्थान भारत का है, जो कि पहले 136 था और अभी 126 हो गया है। अफगानिस्तान इसमें भी अंतिम स्थान पे अफगानिस्तान।
ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स 2023 इसे जारी करता है विश्व आर्थिक मंच। ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स को कौन जारी करता है? विश्व आर्थिक मंच। आइसलैंड इसमें पहले स्थान पे है, एक सौ सत्ताईसवां स्थान भारत का, एक सौ सत्ताईसवां, एक सौ पैंतीस दो हज़ार बाईस में था और अभी एक सौ सत्ताईस हो चुका है। इसमें भी अफगानिस्तान लास्ट ही स्थान पे है। विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2023 इसे रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स जारी करता है। विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक को नॉर्वे इसमें पहले स्थान पे है, भारत का इसमें एक सौ इकसठवां स्थान है। विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक में भारत एक सौ इकसठवें स्थान पे है और इसमें एक सौ पचासवां स्थान था 2022 में। उत्तर कोरिया इसमें पहले स्थान, लास्ट स्थान पे है। विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक में उत्तर कोरिया लास्ट स्थान पे। पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक 2022 इसे जारी करता है वर्ल्ड इकोनॉमी फोरम। पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक को कौन जारी करता है? वर्ल्ड इकोनॉमी फोरम। इसमें डेनमार्क पहले स्थान पे है। एक सौ अस्सीवां स्थान भारत का है और इसमें हो जाएगा कि एक सौ अस्सीवां स्थान भारत का तो है, लेकिन 2020 में इसमें भारत का स्थान पूछे तो 168 था 2020 में, और अभी जो है अंतिम स्थान अपने भारत का है 180 में 180। ठीक है, चलिए अब हम देखते हैं 2022-23 के महत्वपूर्ण दिवस और उसके थीम को। तो सबसे पहले आप देखेंगे ओजोन दिवस, जो कि 16 September को मनाते हैं ओजोन दिवस। और Montreal protocol fixing the ozone layer and reducing climate change, ये इसका थीम है ओजोन दिवस का। विश्व ओजोन दिवस 16 September को मनाया जाता है और इसका थीम है Montreal protocol fixing the ozone layer and reducing climate change. अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस 8 September 2023 को मनाया गया है, यानी कि 8 September को अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस मनाया जाता है और इसका थीम है promoting literacy for a world in trans transition. ये 2023 में 8 September इसका थीम हो जाएगा, promoting literacy for a world in transition. विश्व जनसंख्या दिवस 11 जुलाई को मनाते हैं। विश्व जनसंख्या दिवस 11 जुलाई और 2023 में विश्व जनसंख्या दिवस का थीम है unleashing the power of gender equality. क्या है? अनलिशनिंग द सॉरी लेसिंग है, unleashing the power of gender equality, unleashing पढ़ लिए, सॉरी लेसिंग है। अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 21 जून को मनाते हैं। अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 21 जून को। 2023 का योग का थीम है योगा फॉर वासुदेव कुटुंबकम, है ना? क्या है? योगा फॉर वासुदेव कुटुंबकम योग दिवस का थीम है। विश्व रक्तदान दिवस 14 जून को मनाते हैं। रक्तदान दिवस 14 जून को। Give blood give plasma share life share obtain, ये इसका थीम है। विश्व रक्त दिवस 2023 का थीम है 14 जून का कि give blood give plasma share life share obtain.
पाँच जून को मनाते हैं विश्व पर्यावरण दिवस। पाँच जून को क्या मनाते हैं? विश्व पर्यावरण दिवस, जिसमें कि दो हज़ार तीस, दो हज़ार तेईस का थीम है सॉल्यूशन टू प्लास्टिक पॉल्यूशन। क्या थीम है? Solution to plastic pollution. विश्व तंबाकू निषेध दिवस ये इकतीस मई 2023 को मनाते हैं। विश्व तंबाकू निषेध दिवस इकतीस मई को। ग्रो फूड नॉट तंबाकू, है ना, मुझे भोजन भोजन चाहिए, तंबाकू नहीं, है ना। अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस 22 मई को मनाते हैं। अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस 22 मई 2023 का इसका थीम है from agreement to action build back biodiversity. From agreement to action build back biodiversity अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस का थीम है। अंतर्राष्ट्रीय चाय दिवस 21 मई 2023 को मनाया जाता है, मनाया गया 21 मई को, और 2023 में इसका थीम है bringing people together over a cup of tea. Bringing people together over a cup of tea, ये अंतर्राष्ट्रीय चाय दिवस का थीम है। विश्व रेड क्रॉस दिवस 8 मई को मनाया जाता है, विश्व रेड क्रॉस दिवस, और रेड क्रॉस दिवस का थीम है 2023 में everything we do comes from the heart. Everything we do comes from the heart. विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस 3 मई को मनाते हैं, विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस। शेपिंग क्या है? Shaping a future of rights. क्या है? शेपिंग अ फ्यूचर राइट्स इसका थीम है। पृथ्वी दिवस मनाया जाता है विश्व सॉरी पृथ्वी दिवस 22 अप्रैल 2023 को। इन्वेस्ट इन आवर प्लानेट इसका थीम है, इन्वेस्ट इन आवर प्लानेट। विश्व विरासत दिवस 18 अप्रैल 2023 को मनाते हैं, विश्व विरासत दिवस, और 2023 में विश्व विरासत का थीम है हेरिटेज चेंजेज। विश्व स्वास्थ्य दिवस 7 अप्रैल 2023 को मनाया जाता है, विश्व स्वास्थ्य दिवस। हेल्थ फॉर ऑल इसका थीम है, हेल्थ फॉर ऑल। विश्व क्षय रोग दिवस, क्षय रोग मतलब टीबी दिवस 24 मार्च को मनाते हैं और इसका थीम है yes we can end TB. Yes we can end TB, ये विश्व क्षय रोग दिवस का थीम है। विश्व मौसम विज्ञान दिवस 23 मार्च को मनाया जाता है, विश्व मौसम विज्ञान दिवस 23 मार्च को। थीम है 2023 में the future of weather, climate and water water across generation. एक मिनट वेट कर लीजिएगा।
फिर नेक्स्ट था कि आपका आ, ये विश्व जल दिवस, विश्व जल दिवस मनाया जाता है आपका 22 मार्च को विश्व जल दिवस मनाते हैं और 2023 में इसका थीम है accelerating the change to solve water and sanitation crisis crisis है, है ना। ये आपका विश्व जल दिवस का थीम है, accelerating the change to solve water and sanitation crisis. अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस 21 मार्च को मनाया जाता है, अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस, और इसका थीम है फॉरेस्ट एंड हेल्थ। राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस 16 मार्च 2023 को मनाया जाता है, राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस। इसका थीम है vaccine work for everyone, vaccine work for everyone. उपभोक्ता अधिकार दिवस 15 मार्च 2023 को मनाया गया, उपभोक्ता अधिकार दिवस 15 मार्च को मनाया जाता है, जिसका थीम है empowering consumers through clean energy transitions.
अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस 8 मार्च को मनाते हैं। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस 2023 में अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस का थीम है digital all innovation and technology for gender equality. अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस का थीम है digital all innovation and technology for gender equality. आगे है विश्व वन्यजीव दिवस। विश्व वन्यजीव दिवस 3 मार्च 2023 को मनाया जाता है, जिसका थीम है partnership for wild life conservation. Partnership for wild life conservation विश्व वन्यजीव दिवस का थीम है। राष्ट्रीय विज्ञान दिवस 23 जो कि 28 फरवरी को मनाया जाता है, राष्ट्रीय विज्ञान दिवस। और 2023 में राष्ट्रीय विज्ञान दिवस का थीम है global science for global wellbeing, global science for global wellbeing. अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस 21 फरवरी 2023 को मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस, जिसका थीम है multilingual education a necessity to transform education. विश्व रेडियो दिवस, विश्व रेडियो दिवस 13 फरवरी को मनाया जाता है विश्व रेडियो दिवस, और 13 फरवरी को जिसका थीम है 2023 में रेडियो एंड पीसेस, ये इसका थीम है रेडियो एंड पीसेस। विश्व कैंसर दिवस 4 फरवरी को मनाते हैं विश्व कैंसर दिवस, जिसका थीम है क्लोज द केयर गैप. विश्व आर्द्रभूमि दिवस यानी वेटलैंड डे 2 फरवरी को मनाया जाता है वेटलैंड डे, और इसका थीम है it's time for wetlands restoration, it's time for wetlands restoration विश्व आर्द्रभूमि दिवस का थीम है। राष्ट्रीय मतदाता दिवस जो कि 25 जनवरी को मनाते हैं राष्ट्रीय मतदाता दिवस, वोटर्स डे, जिसका थीम है nothing like voting I vote for sure, nothing like voting I vote for sure. राष्ट्रीय युवा दिवस जो कि 12 जनवरी को मनाया जाता है राष्ट्रीय युवा दिवस, और इसका थीम है विकसित युवा विकसित भारत, विकसित युवा विकसित भारत। विश्व हिंदी दिवस, विश्व हिंदी दिवस का थीम है 10 जनवरी को मनाया जाता है और इसका थीम है हिंदी को जनमत की भाषा बनाना बगैर उनकी मातृभाषा की महत्ता को भूले हुए। प्रवासी भारतीय दिवस, प्रवासी भारतीय दिवस का थीम है 9 जनवरी 2023 को मनाया जाता है diaspora reliable partners for India's progress in Amrit Kaal, ये प्रवासी भारतीय दिवस का थीम है जो कि 9 जनवरी को मनाते हैं diaspora reliable partners for India's progress in Amrit Kaal. अंतर्राष्ट्रीय पर्वत दिवस जो कि 11 दिसंबर को मनाते हैं अंतर्राष्ट्रीय पर्वत दिवस, इसका थीम है woman moves mountains, woman moves mountain. विश्व मृदा दिवस 5 फरवरी को मनाया, सॉरी 5 दिसंबर को मनाते हैं विश्व मृदा दिवस 5 दिसंबर। थीम है 2022 में soil where food begins, soil where food begins. अंतर्राष्ट्रीय चीता दिवस ये 4 दिसंबर को मनाते हैं अंतर्राष्ट्रीय चीता दिवस, इसका थीम है क्रिटिकली इंडेंजर्ड।
विश्व एड्स दिवस एक दिसंबर को मनाया जाता है। विश्व एड्स दिवस जिसका थीम है यूकिलाइज, यूकिलाइज। विश्व मधुमेह दिवस चौदह नवंबर को मनाते हैं। विश्व मधुमेह दिवस जिसका थीम है एडुकेशन टू प्रोडक्ट टुमारो 2022 का थीम है विश्व मधुमेह दिवस का, education to product tomorrow, protect tomorrow. विश्व शहर दिवस, विश्व शहर दिवस इकतीस अक्टूबर को मनाया जाता है विश्व शहर दिवस, और 2022 में इसका थीम है act local to global, act local to go global, go global. विश्व पोलियो दिवस 24 अक्टूबर को मनाया जाता है। विश्व पोलियो दिवस 24 अक्टूबर को, जिसका थीम है कि a healthier future for mother and children, a healthier future for mother and children. आगे विश्व खाद्य दिवस 16 अक्टूबर 2022 को मनाया जाता है। लीव नो वन बिहाइंड इसका थीम है, लीव नो वन बिहाइंड। अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस 11 अक्टूबर 2022 को मनाया जाता है। Our time is now, our right our future ये इसका थीम है। अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस 11 अक्टूबर को मनाते हैं, इसका 2022 में थीम है our time is now, our right our future. विश्व पर्यटन दिवस, विश्व पर्यटन दिवस 27 सितंबर को मनाया जाता है और इसका थीम है rethinking tourism from crisis to transformation, है ना। अब आइए आप देखते हैं कि यहाँ पे दिया है नवीन पर्यावरण एवं उसकी परिस्थितिकी। सत्रहवीं भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2021। भारत वन स्थिति रिपोर्ट यानी I S F R Bharat सरकार के पर्यावरण वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के तहत भारतीय वन सर्वेक्षण द्वारा प्रति दो वर्ष पर प्रकाशित किया जाता है भारत वन स्थिति रिपोर्ट, ठीक है, प्रति दो वर्ष पर। यह उन्नीस सौ सतासी में प्रकाशित किया गया था, उन्नीस सौ सतासी में, और I S F R 2021 report इस श्रृंखला की सत्रहवीं रिपोर्ट है, जिसके लिए दूर संवेदी उपग्रह रिसोर्ट सेट टू प्राप्त आंकड़ा का प्रयोग किया गया। किसका? रिसोर्ट सेट टू का। राष्ट्रीय वन नीति 1988 में यह लक्ष्य रखा गया कि देश के कुल भूभाग का 33% भाग वन क्षेत्र है। कितने? 33% भाग पर वन क्षेत्र है। भारत में वनावरण देखेंगे तो भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2021 के अनुसार भारत का वन आवरण, भारत का वन आवरण देखेंगे सात लाख तेरह हजार सात सौ नवासी वर्ग किलोमीटर है। भारत का वन आवरण सात लाख तेरह हजार सात सौ नवासी वर्ग किलोमीटर, जो कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का इक्कीस दशमलव सात एक प्रतिशत है, जो कुल भौगोलिक क्षेत्र का इक्कीस दशमलव सात एक प्रतिशत है। 2019 के रिपोर्ट के तुलना में भारत वन में वन आवरण में 1540 वर्ग किलोमीटर की वृद्धि दर्ज की गई है, जो पिछली रिपोर्ट से 0.22% अधिक है।
अब है भारत में वृक्षावरण, क्या है भारत में वृक्षावरण? देखेंगे इस रिपोर्ट के अनुसार भारत में कुल वृक्षावरण कितना है, पंचानवे हज़ार सात सौ अड़तालीस वर्ग किलोमीटर है भारत में कुल वृक्षावरण, जो कि कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का two point nine one percent है, जो कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का two point nine one percent है। 2019 के रिपोर्ट की तुलना में वृक्षावरण में 721 वर्ग किलोमीटर की वृद्धि हुई है, जो 0.76% है। अब है भारत में वन एवं वृक्ष आवरण के संपूर्ण आंकड़े को देखिएगा तो यहाँ पे दिया है कि वनावरण, वनावरण यहाँ का क्षेत्रफल है सात लाख तेरह हजार सात सौ उनासी वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल है वनावरण का, यानी प्रतिशत में इक्कीस दशमलव सात एक प्रतिशत है और पंद्रह सौ चालीस वर्ग किलोमीटर की वनावरण में वृद्धि हुआ है। वही है वृक्षावरण, वृक्षावरण है पंचानवे हजार सात सौ अड़तालीस वर्ग किलोमीटर, वृक्षावरण है पंचानवे हजार सात सौ अड़तालीस वर्ग किलोमीटर, जिसका प्रतिशत है two point nine one प्रतिशत, टू पॉइंट नाइन वन प्रतिशत और वृद्धि है सात सौ इक्कीस वर्ग किलोमीटर वृद्धि। कुल, कुल देखा जाए तो यहाँ पे है आठ लाख नौ हज़ार पाँच सौ सैंतीस वर्ग किलोमीटर और इसमें जो प्रतिशत है वो चौबीस दशमलव छः दो प्रतिशत है इसका प्रतिशत। वृद्धि यहाँ पे ओवरऑल हुआ है तो वो बाईस सौ इकसठ वर्ग किलोमीटर की ओवरऑल वृद्धि हुई है। ठीक है, आप देखेंगे यहाँ पे क्षेत्रफल के अनुसार सर्वाधिक वनावरण वाले राज्य, तो मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा वन है, सतहत्तर हज़ार चार सौ तिरानवे वर्ग किलोमीटर मध्य प्रदेश में जो है आपका वन है। वही छत्ती अरुणाचल प्रदेश सेकेंड स्थान पे है, मध्य प्रदेश के बाद अरुणाचल प्रदेश है, छियासठ हज़ार चार सौ इकतीस वर्ग किलोमीटर है। एंड थर्ड है छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ में पचपन हज़ार सात सौ सत्रह वर्ग किलोमीटर जो है वो वन है। अब है क्षेत्रफल के अनुसार सबसे कम वन, सबसे कम वन आवरण वाला राज्य है हरियाणा, एक हज़ार छः सौ तीन वर्ग किलोमीटर है, एक हज़ार छः सौ तीन वर्ग किलोमीटर हरियाणा में। पंजाब में एक हज़ार आठ सौ सैंतालीस वर्ग किलोमीटर है। एंड थर्ड स्थान पे गोवा है, दो हज़ार दो सौ चौवालीस वर्ग किलोमीटर आपका गोवा का वन आवरण है। ठीक है, उसके अलावा यहाँ पे सर्वाधिक वन आवरण में वृद्धि करने वाले राज्य को देखिए, वृद्धि करने में आंध्र प्रदेश पहले स्थान पे है, सबसे ज़्यादा वृद्धि यहाँ पे हुआ है, छः सौ सैंतालीस वर्ग किलोमीटर वृद्धि हुआ है आंध्र प्रदेश में, छः सौ सैंतालीस वर्ग किलोमीटर। तेलंगाना में छः सौ छत्तीस वर्ग किलोमीटर की वृद्धि हुई है। उड़ीसा में पाँच सौ सैंतीस वर्ग किलोमीटर की वृद्धि हुई है उड़ीसा में। सर्वाधिक वन आवरण में नुकसान करने वाला राज्य है आपका अरुणाचल प्रदेश, सबसे ज़्यादा नुकसान अरुणाचल प्रदेश में हुआ है, दो सौ सत्तावन वर्ग किलोमीटर। मणिपुर में दो सौ उनचास वर्ग किलोमीटर और नागालैंड में दो सौ पैंतीस वर्ग किलोमीटर नागालैंड में। आगे है कि सर्वाधिक वन आवरण प्रतिशत वाले राज्य, सर्वाधिक वन आवरण प्रतिशत वाले राज्य को देखिएगा तो मिजोरम, मिजोरम में चौरासी दशमलव पाँच तीन प्रतिशत की वृद्धि हुई, सॉरी वन आवरण है मिजोरम में। अरुणाचल प्रदेश में उनासी दशमलव तीन तीन प्रतिशत है अरुणाचल प्रदेश में और मेघालय में छिहत्तर परसेंट है।
वहीं अगर केंद्र शासित प्रदेश में सबसे ज़्यादा वन आवरण प्रतिशत पूछे केंद्र शासित प्रदेश में, तो लक्षद्वीप में है नब्बे दशमलव तीन तीन प्रतिशत और अंडमान निकोबार में है इक्यासी दशमलव सात पाँच प्रतिशत अंडमान निकोबार में, ठीक है। अब है भारत में घने एवं खुले वन के आंकड़े। भारत में घने एवं खुले वन के आंकड़े को देखेंगे तो वीडीएफ यानी कि वेरी वेरी क्या बोलते हैं उसको, वेरी डेंस फॉरेस्ट, क्या बोलते हैं उसको, वेरी डेंस फॉरेस्ट वीडीएफ का फुल फॉर्म है बहुत घने वन। तो इसमें सबसे ज़्यादा अरुणाचल प्रदेश शीर्ष पे है, अरुणाचल प्रदेश जिसका क्षेत्रफल है इक्कीस हज़ार पंचानवे वर्ग किलोमीटर। और मतलब मध्यम रूप से घने वन में देखेंगे मीडियम, मीडियम में, तो मीडियम जो है आपका मीडियम में हो जाएगा मध्य प्रदेश, है ना, मीडियम में जो हो जाएगा वो मध्य प्रदेश हो जाएगा, चौंतीस हज़ार तीन सौ इकतालीस वर्ग किलोमीटर है, ठीक है। M D F, M D F का क्या फुल फॉर्म है, तो इसमें हो जाएगा मीडियम डेंस फॉरेस्ट। और खुले वन, ओपन फॉरेस्ट में मध्य प्रदेश पहले स्थान पे है, ओपन फॉरेस्ट में छत्तीस हज़ार चार सौ पैंसठ वर्ग किलोमीटर यहाँ पे कुल क्षेत्रफल है, ठीक है। अब आगे देखिए अन्य बिंदु जो कि एग्जाम के बेसिस से इम्पोर्टेंट है। तो बाघ अभ्यारण्य में वन क्षेत्र, वन क्षेत्र पचपन हज़ार छः सौ छियासठ दशमलव दो सात, दो सात वर्ग किलोमीटर आपका बाघ अभ्यारण्य में वन क्षेत्र है, जो देश के कुल वन क्षेत्र का सात दशमलव आठ प्रतिशत है। पूरे देश का कितना वन क्षेत्र है, सेवन पॉइंट एट प्रतिशत। और टाइगर रिजर्व के कुल क्षेत्रफल का चौहत्तर दशमलव पाँच एक प्रतिशत है, मतलब टाइगर रिजर्व के कुल क्षेत्रफल का चौहत्तर दशमलव पाँच एक प्रतिशत है। देश में बाघ अभ्यारण्य लगभग चौहत्तर चौहत्तर हज़ार सात सौ दस दशमलव पाँच तीन वर्ग किलोमीटर आपका देश में बाघ अभ्यारण्य है, मतलब फैला हुआ है, जो कि भारत के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का पूछे तो टू पॉइंट टू सेवन प्रतिशत है कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का। क्षेत्रफल के अनुसार सबसे बड़ा वन क्षेत्र नागार्जुन सागर श्रीशैलम टाइगर रिजर्व है, जो आंध्र प्रदेश में है और क्षेत्रफल के अकॉर्डिंग सबसे बड़ा वन क्षेत्र है नागार्जुन आंध्र प्रदेश का। यहाँ पे दो हज़ार नौ सौ बत्तीस दशमलव नौ पाँच वर्ग किलोमीटर इसका क्षेत्रफल है। और प्रतिशत के अनुसार सबसे बड़ा वन क्षेत्र पूछे तो वो पक्के टाइगर रिजर्व है, क्षेत्रफल के अनुसार सबसे बड़ा पक्के टाइगर रिजर्व जो अरुणाचल प्रदेश में है और इसका क्षेत्रफल 96.83% है। रिपोर्ट के अनुसार देश के जंगल में कुल कार्बन स्टॉक 7,204 मिलियन टन होने का अनुमान है और 2019 के अंतिम आकलन की तुलना में देश के कार्बन स्टॉक में 79.4 मिलियन टन की वृद्धि हुई है। रिपोर्ट के अनुसार देश के जंगल में कुल कार्बन स्टॉक 77,204 मिलियन टन है होने का अनुमान है और 2019 के अंतिम आकलन की तुलना में देश के कार्बन स्टॉक में 79.4 मिलियन मिलियन टन की वृद्धि हुई है, है ना। अब है आपका मैंग्रोव वनस्पति क्षेत्र। मैंग्रोव वनस्पति क्षेत्र को देखेंगे तो वन स्थिति रिपोर्ट 2021 के आधार पर देश में कुल मैंग्रोव या फिर कक्ष वन उनचास सौ बिरानवे वर्ग किलोमीटर है, जो देश के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का 0.15% है, 0.15%। 2019 की तुलना में मैंग्रोव के क्षेत्रफल में 17 वर्ग किलोमीटर की वृद्धि हुई है। सर्वाधिक मैंग्रोव वृद्धि वाले राज्य और केंद्रशासित प्रदेश को देखिए। पहला स्थान जो है वो पश्चिम बंगाल का है, पहला स्थान पश्चिम बंगाल का, दूसरा स्थान गुजरात का है। अच्छा, पश्चिम बंगाल में जो मैंग्रोव मैंग्रोव क्षेत्रफल है वो 2114 वर्ग किलोमीटर है पश्चिम बंगाल का, 2114 वर्ग किलोमीटर। सेकेंड स्थान पे गुजरात है और गुजरात का मैंग्रोव क्षेत्रफल है 1175 वर्ग किलोमीटर, 1175 वर्ग किलोमीटर। एंड थर्ड स्थान है अंडमान निकोबार द्वीप समूह का। अंडमान निकोबार द्वीप समूह का जो क्षेत्रफल है वो 616 वर्ग किलोमीटर है, 616 वर्ग किलोमीटर। उसके बाद यहाँ पे हम देखेंगे कि राज्य में राज्य में देखेंगे तो उड़ीसा पहले स्थान पे है, उड़ीसा, जिसका 8 वर्ग किलोमीटर की वृद्धि हुआ है मैंग्रोव वन में, उड़ीसा में 8 वर्ग किलोमीटर। दूसरे स्थान पे महाराष्ट्र है और महाराष्ट्र में 4 वर्ग किलोमीटर की वृद्धि हुई है महाराष्ट्र में। एंड तीसरे स्थान पे है कर्नाटक, कर्नाटक में 3 वर्ग किलोमीटर की वृद्धि हुई है, कर्नाटक में 3 वर्ग किलोमीटर की वृद्धि हुई है। नेक्स्ट है आपका स्वतंत्रता के 75 वर्ष में भारत के 75 रामसर स्थल के बारे में सबसे पहले देखिए तो इंडिया में कितने 75 रामसर स्थल हो चुके हैं वर्तमान में। तो 2022 में रामसर स्थल में शामिल भारत की महत्वपूर्ण आर्द्रभूमि को देखेंगे तो सबसे पहले देखिएगा कि आर्द्रभूमि संरक्षण हेतु नौ सौ इकहत्तर ईस्वी में नौ सौ इकहत्तर में ईरान के रामसर सम्मेलन हुआ था और इसके समझौते 1975 से प्रभावी हुए। भारत इसमें उन्नीस सौ बिरासी में शामिल हुआ, भारत उन्नीस सौ बिरासी में इसमें शामिल हुआ। विश्व में 2400 से अधिक रामसर स्थल है, पूरे विश्व में देखा जाए तो 2400 से भी ज़्यादा रामसर स्थल है। वहीं अक्टूबर 2022 तक, अक्टूबर 2022 तक भारत में अंतर्राष्ट्रीय महत्व की आर्द्रभूमि की कुल संख्या 75 हो चुकी है। पचहत्तरवां रामसर स्थल के रूप में सालबुंग आर्द्रभूमि जो जम्मू कश्मीर में है, ये पचहत्तरवां रामसर स्थल है, सालबुंग आर्द्रभूमि। और एग्जाम में ज़्यादातर यही क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है, ठीक है। वर्ष 2022 में रामसर अभिसमय में शामिल भारत की आर्द्रभूमियाँ वर्ष 2022 में सबसे पहले देखेंगे खिजरिया वन्यजीव अभ्यारण्य आर्द्रभूमि स्थल जो फरवरी 2022 में शामिल हुआ था, ये गुजरात में है। खिजरिया वन्यजीव अभ्यारण्य गुजरात में है। वखीरा वन्यजीव अभ्यारण्य उत्तर प्रदेश में है, वखीरा वन्यजीव अभ्यारण्य उत्तर प्रदेश में है। सांख्य सागर मध्य प्रदेश में है, सांख्य सागर कहाँ पे है? मध्य प्रदेश में है। पाला आर्द्रभूमि मिजोरम में, पाला आर्द्रभूमि मिजोरम में।
पीजबरम मैंग्रोव है, ये तमिलनाडु में है। पीजवरम मैंग्रोव तमिलनाडु में। Pallikaranai marsh reserve reserve forest ये तमिलनाडु में है। पल्लीकरनई मार्श रिजर्व फॉरेस्ट ये तमिलनाडु में है। करीकिली पक्षी अभ्यारण्य तमिलनाडु में है। करीकली पक्षी अभ्यारण्य तमिलनाडु में। उसके अलावा है कुन कुनथनकुलम। कुनथनकुलम पक्षी अभ्यारण्य जो है वो अगस्त 2022 में शामिल हुआ था, ये तमिलनाडु में है। कुनथनकुलम कहाँ पे? तमिलनाडु में। मन्नार की खाड़ी समुद्री बायोस्फीयर रिजर्व ये भी तमिलनाडु में है। मन्नार की खाड़ी तमिलनाडु में। बेम्बनूर वेटलैंड कॉम्प्लेक्स ये भी तमिलनाडु का है। बेम्बनूर वेटलैंड कॉम्प्लेक्स तमिलनाडु में। वेलोड पक्षी अभ्यारण्य तमिलनाडु में है। वेलोड पक्षी अभ्यारण्य तमिलनाडु का। वेदांत थंगल पक्षी अभ्यारण्य तमिलनाडु का है। वेदांत थंगल पक्षी अभ्यारण्य तमिलनाडु। उदय मार्तंडपुरम पक्षी अभ्यारण्य तमिलनाडु में है। उदय मार्तंडपुरम तमिलनाडु में है। चित्रागुंडी पक्षी अभ्यारण्य तमिलनाडु में। सुचिंद्रम थेरूर वेटलैंड कॉम्प्लेक्स तमिलनाडु में है। सुचित्रम थेरूर वेटलैंड कॉम्प्लेक्स तमिलनाडु में है। उसके अलावे क्या है? वुडूर पक्षी अभ्यारण्य तमिलनाडु में। वुडूर पक्षी अभ्यारण्य तमिलनाडु में। काजीर कुलम पक्षी अभ्यारण्य तमिलनाडु में। काजीर कुलम पक्षी अभ्यारण्य तमिलनाडु में है। सतकोसिया गर्ज आपका उड़ीसा में है। सतकोसिया गर्ज उड़ीसा में। तपारा झील उड़ीसा में है। तमपारा झील उड़ीसा में। अंशुपा झील आपका उड़ीसा में है। अंशुपा झील उड़ीसा में। हीराकुंड जलाशय भी उड़ीसा में है। हीराकुंड जलाशय उड़ीसा में। सिरपुर वेटलैंड मध्य प्रदेश में है। सिरपुर वेटलैंड मध्य प्रदेश में है। उसके अलावे यशवंत सागर ये भी मध्य प्रदेश का है। यशवंत सागर मध्य प्रदेश का। ठाणे क्रिक, ठाणे क्रिक आपका महाराष्ट्र में है। ठाणे क्रिक महाराष्ट्र में। नंदा झील गोवा का है। नंदा झील गोवा। रंगनाथित्तु पक्षी अभ्यारण्य कर्नाटक का है। रंगनाथित्तु पक्षी अभ्यारण्य कर्नाटक का। Haigam wetland conservation reserve Jammu Kashmir में है। Haigam wetland reserve conservation reserve Jammu Kashmir में। सालबुंग वेटलैंड कंजर्वेशन रिजर्व जो कि पचहत्तरवा है, ये जम्मू कश्मीर में है। सालबुंग पचहत्तरवा जम्मू कश्मीर में। नोट देखिएगा कि यूनाइटेड किंगडम के एक सौ एक सौ पचहत्तर से अधिक रामसर स्थल इस सूची में शामिल है। यूनाइटेड किंगडम के रामसर सूची में शामिल होने वाले प्रथम स्थल ऑस्ट्रेलिया के कोबोर्ग कोबोर्ग प्रायद्वीप था जो 1974 में शामिल हुआ था रामसर स्थल में। पहला स्थान है ऑस्ट्रेलिया का। उसके बाद भारत के पहले रामसर स्थल के रूप में शामिल आर्द्रभूमि चिल्का झील है। भारत के पहले रामसर स्थल के रूप में शामिल आर्द्रभूमि चिल्का झील है। भारत का सबसे बड़ा आर्द्रभूमि स्थल सुंदरवन वेटलैंड है जो पश्चिम बंगाल का है। और इसका दो इसका जो आप देखेंगे क्षेत्र जो है वो दो दो हज़ार पाँच सौ उनचास दशमलव चार चार वर्ग किलोमीटर इसका क्षेत्र है आर्द्रभूमि का। वही आपका इसको परसेंटेज में बता दे तो ninety six point seven six percent है क्षेत्र आर्द्रभूमि, ninety six point seven six percent.
भारत का सबसे छोटा आर्द्रभूमि स्थल रेणुका वेटलैंड है जो हिमाचल प्रदेश में है। रेणुका वेटलैंड सबसे छोटा आर्द्रभूमि है और ये जो है रेणुका हिमाचल प्रदेश में है। भारत का पहला कृत्रिम आर्द्रभूमि स्थल पूछे तो हरिके बैराज है। भारत का पहला कृत्रिम आर्द्रभूमि स्थल हरिके बैराज है। कान्हा टाइगर रिजर्व दोस्तों कहाँ है? तो ये यहाँ पे कान्हा टाइगर रिजर्व जो है इसमें सबसे अधिक चार सौ इकसठ आर्द्रभूमि है, जिनमें से अधिकांश 2.25 हेक्टेयर से कम आकार के हैं कान्हा टाइगर रिजर्व। और भारत में सर्वाधिक रामसर स्थल तमिलनाडु में टोटल चौदह है। सबसे ज़्यादा रामसर स्थल तमिलनाडु में है, टोटल चौदह है। दूसरे स्थान पे उत्तर प्रदेश है, उत्तर प्रदेश में दस है, जो कि पहले यूपी पहले स्थान पे था, है ना। भारत के पचहत्तर रामसर स्थल जो हैं वो तेरह हजार सॉरी तेरह लाख छब्बीस हजार छः सौ सतहत्तर हेक्टेयर यानी तेरह दशमलव तीन लाख हेक्टेयर में फैला हुआ है भारत का पचहत्तर रामसर स्थल। वर्ष 2014 से लेके 2022 तक देश के रामसर स्थल की सूची में उनचास नई आर्द्रभूमि जोड़ी गई है, 49 को नया जोड़ा गया है। अब है बाघ गणना रिपोर्ट 2022। बाघ गणना रिपोर्ट 2022 को देखेंगे तो 29 जुलाई 2023 को अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस के रूप में मनाया जाता है, जानते ही हैं। और इसे जारी करता है भारतीय वन्यजीव संस्थान यानी डब्ल्यू आई आई जो है वो भा-, भारतीय बाघ गणना रिपोर्ट को जारी करता है। भारत में बाघों की कुल संख्या छत्तीस सौ बिरासी है। भारत में बाघों की कुल संख्या छत्तीस सौ बिरासी है और इसे, इसमें जो है इससे पूर्व 9 अप्रैल 2023 को जारी रिपोर्ट के अनुसार बाघों की कुल संख्या इकतीस सौ सड़सठ बताई गई है। पुनः 29 जुलाई 2023 को प्रकाशित रिपोर्ट के अनुसार बाघों की कुल संख्या छत्तीस सौ बिरासी हो चुकी है, है ना। 29 जुलाई 2023 के रिपोर्ट के अनुसार बाघों की कुल संख्या छत्तीस सौ बिरासी हो चुकी है। विश्व का 75% बाघ केवल भारत में है। विश्व का 75% बाघ जो है वो केवल भारत में पाया जाता है। वही 2018 से 22 के बीच, 18 से 22 के बीच जो बाघों की आबादी थी उसमें 24.1% की वृद्धि दर्ज की गई है। 24.1% की वृद्धि हुई है। 2018 में, 2018 में बाघों की संख्या में दो, 2018 में बाघों की संख्या उनतीस सौ सड़सठ थी, है ना। अब है बाघों की संख्या और राज्य या क्षेत्र, तो मध्य प्रदेश में 2018 में 526 था और अभी आपका 2022 में 785 हो चुका है, यानी कि यहाँ पे जो है वो वृद्धि हुई है मध्य प्रदेश में 526 से 785 पहुंच चुकी है। कर्नाटक में पहले 524 था 2018 में 524, अब यहाँ पाँच सौ तिरसठ हो चुका है कर्नाटक में 2022 के रिपोर्ट के अकॉर्डिंग।
उत्तराखंड, उत्तराखंड में 442 था 2018 में और अभी 560 हो चुका है। उत्तराखंड में पहले 442 था और अभी 560 हो चुका है। उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश में पहले 173 था और अभी 205 हो चुका है बाघ। उत्तर प्रदेश में 173 से 205 हो चुका है। और बिहार में बाघों की संख्या पहले 31 थी 2018 में 31 थी और अब जाके चौवन हो चुकी है, 54। ठीक है। अरुणाचल प्रदेश, उड़ीसा, झारखंड, छत्तीसगढ़, तेलंगाना। अरुणाचल प्रदेश, उड़ीसा, झारखंड, छत्तीसगढ़, तेलंगाना में बाघों की संख्या में गिरावट दर्ज की गई है। साथ ही भारत के 18 टाइगर रिजर्व ऐसे हैं जिनमें बाघों की संख्या 10 से भी कम है। 18 टाइगर रिजर्व ऐसे हैं जिनमें बाघों की संख्या 10 से भी कम है। जिम कॉर्बेट टाइगर रिजर्व जो उत्तराखंड का है, जिम कॉर्बेट देश का सबसे ज़्यादा बाघ यहाँ पे है 260। Jim Corbett tiger reserve Uttarakhand में देश के सबसे ज़्यादा बाघ हैं 260। हाल ही में चौवनवा रामसर चौवनवा टाइगर रिजर्व धौलापुर करौली राजस्थान और तिरपनवा रानीपुर यूपी बन गया है। हाल ही में चौवनवा टाइगर रिजर्व पूछे तो धौलपुर करौली राजस्थान में है, धौलपुर करौली, और तिरपनवा है रानीपुर यूपी में। बिहार में बाघों की संख्या 2014 में 28 थी, 2014 में 28 थी, 2018 में 31 और 2022 में चौवन हो गई है। इस प्रकार पिछले आठ वर्ष में बाघों की संख्या में बढ़कर दोगुना हो चुका है बिहार में। और बिहार एकमात्र टाइगर रिजर्व वाल्मीकि नगर पश्चिमी चंपारण में स्थित है, बिहार का एकमात्र टाइगर रिजर्व। पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय द्वारा हाल ही में जारी रिपोर्ट के अनुसार भारत में बाघों की कुल आबादी 2925 हो गई है और वार्षिक वृद्धि दर 6.1% दर है, 6.1%। आगे है राष्ट्रीय हरित हाइड्रोजन मिशन। राष्ट्रीय हरित हाइड्रोजन मिशन शुरू करने का उल्लेख वित्त मंत्री श्रीमती निर्मला सीतारमन ने केंद्रीय बजट 2021 से 22 में प्रस्तुत किया था। किस चीज़ को? तो राष्ट्रीय हरित हाइड्रोजन मिशन को। और भारत सरकार ने 4 जनवरी 2023 को 19,744 करोड़ रुपए की लागत से, भारत सरकार ने 4 जनवरी 2023 को 19,744 करोड़ रुपए की लागत से राष्ट्रीय हरित हाइड्रोजन मिशन को मंजूरी दे दी। इस मिशन के कार्यान्वयन के लिए नोडल एजेंसी के रूप में नवीन नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय को बनाया गया। नोडल एजेंसी कौन बना? नवीन एवं नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय। इसकी मुख्य विशेषता है कि प्रति वर्ष कम से कम 5 एमएमटी यानी कि मिलियन मीट्रिक टन की हरित हाइड्रोजन उत्पादन क्षमता विकसित की जाएगी इससे 5 मिलियन मीट्रिक टन। और दूसरा कि जीवाश्म ईंधन के आयात में जीवाश्म ईंधन के आयात में 1 लाख करोड़ से अधिक संचयी कमी और 6 लाख से अधिक नौकरियां का सृजन होने का भी उम्मीद है। उसके बाद अक्षय ऊर्जा की क्षमता में लगभग 125 गीगावाट की वृद्धि, ग्रीन हाउस गैस के वार्षिक उत्सर्जन में लगभग 50 एमएमटी की कमी की जाएगी।
अक्षय ऊर्जा की क्षमता में लगभग 125 गीगावाट की वृद्धि और ग्रीन हाउस गैस के वार्षिक उत्सर्जन में लगभग 50 एमएमटी की कमी की जाएगी। नेक्स्ट है कि जो नीति आयोग है, नीति आयोग के रिपोर्ट के अनुसार, नीति आयोग की रिपोर्ट के अनुसार भारत में हरित हाइड्रोजन बाजार का संचयी मूल्य वर्ष 2030 तक 8 बिलियन अमेरिकी डॉलर और वर्ष 2050 तक 340 बिलियन अमेरिकी डॉलर हो जाएगा। क्या तो हरित हाइड्रोजन बाजार का संचय मूल्य 2030 में जो है 2030 तक 8 बिलियन अमेरिकी डॉलर और 2050 तक 340 बिलियन अमेरिकी डॉलर हो जाएगा। इसके अलावे हरित हाइड्रोजन को अपनाने से वर्ष 2050 तक संचयी कार्बन डाइऑक्साइड के उत्सर्जन में 3.6 गीगावाट टन की कमी आएगी, 3.6 गीगावाट की कमी आएगी। अब है प्रोजेक्ट चीता। प्रोजेक्ट चीता के बारे में मैं आपको बता दूं कि जो प्रोजेक्ट चीता है वो वर्ष उन्नीस सौ बावन में भारत से विलुप्त हुए चीतों को प्रोजेक्ट चीता के तहत भारत में लाने की शुरुआत की जा रही है। उन्नीस सौ बावन में विलुप्त हो चुका था। प्रोजेक्ट चीता के तहत 17 सितंबर 2022 को नामीबिया से 8 अफ्रीकी चीते, जिसमें 5 मादा और 3 नर को मध्य प्रदेश के कूनो राष्ट्रीय उद्यान में लाया गया था। इसकी निगरानी हेतु 9 सदस्यीय एक कार्यबल को 2 वर्ष की अवधि के लिए गठित किया गया था। 9 सदस्य को 2 वर्ष के लिए। और यह विश्व की पहली अंतर महाद्वीपीय चीता पुनर्वास योजना है। यह विश्व की पहली अंतर महाद्वीपीय चीता पुनर्वास परियोजना है। कूना राष्ट्रीय कूनो राष्ट्रीय उद्यान में दक्षिण अफ्रीका से 12 चीते को लाया गया था, 12। और इस प्रोजेक्ट के तहत अगले 5 वर्ष में कुल 50 चीतों को भारत में लाने की योजना है, 50 चीते को। आगे देखते हैं कि केंद्र सरकार, यहाँ पे से पहले इधर इसको देख लेते हैं ना, कॉप 27 सम्मेलन को जरा देख लीजिए। कॉप 27 सम्मेलन का आयोजन शर्म अल शेख मिस्र में किया गया। कहाँ पे? शर्म अल शेख मिस्र में। इसका महत्वपूर्ण निर्णय ये रहा कि जो अनुकूल कोष में 230 मिलियन डॉलर से अधिक योगदान का नया संकल्प लिया गया, 230 मिलियन डॉलर का। जलवायु परिवर्तन से प्रभावित विकासशील एवं अल्प विकसित देशों को लॉस एंड डैमेज फंड के तहत वित्त पोषण प्रदान करने पर सहमति व्यक्त की गई, लॉस एंड डैमेज फंड के तहत। कॉप 27 में mangrove alliance for climate MAC को लॉन्च किया गया। मैंग्रोव अलायंस फॉर क्लाइमेट एक अंतर सरकारी गठबंधन है जो मैंग्रोव परिस्थितिक के संरक्षण को बढ़ावा देता है, मैंग्रोव परिस्थिति तंत्र के संरक्षण को बढ़ावा देता है। कॉप ट्वेंटी सम्मेलन में भारत, कॉप ट्वेंटी सेवन कॉप twenty seven में भारत को देखेंगे तो भारत 4 नवंबर 2022 को कॉप 27 में अपनी दीर्घावधि कम उत्सर्जन विकास रणनीति प्रस्तुत की। इसकी विशेषता है कि भारत राष्ट्रीय हरित हाइड्रोजन नीति के उद्देश्य को शामिल किया। भारत राष्ट्रीय हरित हाइड्रोजन नीति के उद्देश्य को शामिल किया। 2032 तक परमाणु क्षमता में 3 गुना वृद्धि करेगा।
2032 तक में परमाणु ऊर्जा क्षमता में तीन गुना वृद्धि करेगा और जैव ईंधन के उपयोग में वृद्धि और पेट्रोल में 20 परसेंट एथेनॉल सम्मिश्रण भी किया जाएगा। कॉप ट्वेंटी सम्मेलन जो है, कॉप ट्वेंटी कॉप ट्वेंटी सिक्स सम्मेलन में भारत, कॉप ट्वेंटी सिक्स सम्मेलन जो हुआ था उसमें भारत को देखेंगे तो जलवायु परिवर्तन को लेकर ग्लासगो स्कॉटलैंड में, कहाँ पे? ग्लासगो स्कॉटलैंड में कॉप ट्वेंटी सिक्स शिखर सम्मेलन का आयोजन किया गया था, जिसमें भारत की ओर से प्रधानमंत्री मोदी जी ने भाग लिया था और उन्होंने पंचामृत मंत्र दिया था। पंचामृत मंत्र, वो पंचामृत मंत्र था, पहला था कि 2030 तक अपनी गैर जीवाश्म ऊर्जा क्षमता को 500 गीगावाट तक पहुंचाना। कब तक? 2030 तक। दूसरा था कि भारत 2030 तक अपनी 50 प्रतिशत ऊर्जा की जरूरत अच्छा गैर जीवाश्म ऊर्जा से पूरी करेगी। कितना परसेंट? 50 परसेंट दो हज़ार तीस तक। तीसरा था कि भारत अब से लेकर भारत अब से लेकर 2030 तक के कुल अनुमानित कार्बन उत्सर्जन में एक बिलियन यानी अरब टन की कमी करेगा। चौथा है 2030 तक भारत अपनी अर्थव्यवस्था की कार्बन तीव्रता को 45 प्रतिशत से भी कम करेगा 2005 के स्तर से। और पांचवा है कि वर्ष 2070 वर्ष 2070 तक भारत नेट जीरो का लक्ष्य हासिल करेगा। यही पंचामृत था। एंड नेक्स्ट आप देखेंगे यहाँ पे केंद्र सरकार द्वारा 2022-23 में लाए गए नए अधिनियम। तो केंद्र सरकार के द्वारा जो नया अधिनियम लाया गया है इसे आप देखेंगे तो सबसे पहले इसमें देखें, एक मिनट थोड़ा सा छोटा करना पड़ेगा, है ना। वन संरक्षण नियम 2022, वन संरक्षण नियम 2022 जो है ये पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय ने वन संरक्षण नियम 2022 को वन अधिनियम 1980 के तहत अधिसूचित किया है। वन संरक्षण नियम 2022 जो है ये पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय ने वन संरक्षण नियम 2022 को वन अधिनियम 1980 के तहत अधिसूचित किया। दूसरा है वन्यजीव संरक्षण संशोधन अधिनियम 2022, वन्यजीव संरक्षण संशोधन अधिनियम 2022 यह अधिनियम 1 अप्रैल 2023 से लागू होगा और इसके तहत 1972 के वन्यजीव संरक्षण अधिनियम में संशोधन होगा। तीसरा है बैटरी अपशिष्ट प्रबंधन नियम 2022, बैटरी अपशिष्ट प्रबंधन नियम 2022 सरकार ने 24 अगस्त 2022 को इस नियम को प्रकाशित किया ताकि बेकार बैटरियों का पर्यावरणीय रूप से उचित प्रबंधन सुनिश्चित किया जा सके। नए नियम बैटरी प्रबंधन और हैंडलिंग नियम 2001 की जगह हो लेगा। किसका? तो इसमें नए बैटरी प्रबंधन और हैंडलिंग नियम 2001 की जगह लेगा बैटरी अपशिष्ट प्रबंधन नियम 2022। ई कचरा प्रबंधन नियम 2022, ई कचरा प्रबंधन नियम 2022 जो है ये 2 नवंबर 2022 को इस नियम को अधिसूचित किया गया। 2 नवंबर 2022 को ये नियम ई कचरा प्रबंधन नियम 2016 की जगह लेगा और 1 अप्रैल 2023 से प्रभावी होगा।
अगला है प्लास्टिक अपशिष्ट प्रबंधन संशोधन नियम 2021। प्लास्टिक अपशिष्ट प्रबंधन संशोधन नियम 2021 ये 12 अगस्त 2021 को इस नियम को अधिसूचित किया गया और इस नियम के अनुसार पूरे देश में 1 जुलाई 2022 से एकल उपयोग वाले प्लास्टिक वस्तुओं के निर्माण, आयात, बिक्री और उपयोग पर पूर्ण प्रतिबंध लगा दिया गया। ठीक है, चलिए अब आता है environment to the point. Environment to the point को आप देखेंगे। वैश्विक समुदाय से कवक के महत्व पर जोर देने के लिए संयुक्त राष्ट्र जैव विविधता ने फंगा अभियान अभियान शुरू किया है। फंगा अभियान को शुरू किसने किया है? तो वैश्विक समुदाय से कवक के महत्व पर जोर देने के लिए संयुक्त राष्ट्र जैव विविधता ने फंगा अभियान अभियान शुरू किया है, जिसमें वनस्पति और जीवों, फ्लोरा और फौना, फ्लोरा और फौना के साथ साथ कवक यानी फंगा शब्द को शामिल करने का आग्रह किया गया है। ठीक है, नेक्स्ट है 2005 से 2019, 2005 से 2019 तक भारत ने अपनी ग्रीन हाउस उत्सर्जन दर में उल्लेखनीय रूप से 33% की कमी की है। ग्रीन हाउस गैस में भारत ने 2005 से 2019 में 33% की कमी की है। यह भारत की यूनिसेफ के प्रति उसकी प्रतिबद्धता से और अधिक रेखांकित होता है। यह भारत की यूनिसेफ के प्रति उसकी प्रतिबद्धता से और अधिक रेखांकित होता है। 2030 तक 2030 तक भारत ने अपनी उत्सर्जन तीव्रता को 2005 के स्तर से 45% कम करने का संकल्प लिया है। ब्राजील के ब्राजील के शहर बेलेम आयोजित बेलेम में आयोजित अमेज़न सहयोग संधि संगठन शिखर सम्मेलन के दौरान दक्षिणी अमेरिका देशों के प्रमुख ने अमेज़न वर्षावन की सुरक्षा को प्राथमिकता दी। ब्राजील के शहर बेलेम आयोजित अमेज़न सहयोग संधि संगठन शिखर सम्मेलन के दौरान दक्षिणी अमेरिका देशों के प्रमुख ने अमेज़न वर्षावन की सुरक्षा को प्राथमिकता दी। नेक्स्ट है भारत की जी ट्वेंटी अध्यक्षता के तहत चौथी पर्यावरण और जलवायु स्थिरता कार्य समूह और पर्यावरण जलवायु मंत्रियों की बैठक 26 से 28 जुलाई 26 से 28 जुलाई 2023 तक चेन्नई में आयोजित की गई। चौथी पर्यावरण और जलवायु स्थिरता कार्य समूह कहाँ पे? चेन्नई में। बॉम्बे हाई कोर्ट की गोवा पीठ ने बॉम्बे हाई कोर्ट की गोवा पीठ ने गोवा सरकार को महादेई वन्यजीव अभ्यारण्य और अन्य क्षेत्रों को वन, अन्य क्षेत्रों को वन्यजीव संरक्षण के तहत बाघ रिजर्व घोषित करने का निर्देश दिया है। बॉम्बे हाई कोर्ट की गोवा पीठ ने गोवा सरकार को कहाँ है महादेई वन्यजीव अभ्यारण्य और अन्य क्षेत्रों को वन्यजीव संरक्षण के तहत बाघ रिजर्व घोषित करने का निर्देश दिया है। 22 से 23 जून 2023 तक नए वैश्विक वित्तीय संधि के लिए शिखर सम्मेलन का आयोजन पेरिस फ्रांस में किया गया और इस शिखर सम्मेलन की घोषणा संयुक्त राष्ट्र की पार्टियों ने 27वें सम्मेलन में की थी। 22 से 23 जून 2023 तक नई वैश्विक वित्तीय संधि के लिए शिखर सम्मेलन का आयोजन पेरिस फ्रांस में किया गया और इस शिखर सम्मेलन की घोषणा जो कॉप 27 हुआ था उसी में किया गया था।
सात जून 2023 को हवाई में स्थित सक्रिय ज्वालामुखी किलाउ किलाउ में विस्फोट की घटना हुई है। पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्री भूपेंद्र यादव ने 15 मई 2023 को नई दिल्ली में मेरी लाइफ नामक एक मोबाइल एप्लीकेशन को शुभारंभ किया है। मेरी लाइफ किसने किया है? भूपेंद्र यादव ने दिल्ली में शुरू किए हैं। और यह ऐप जो है वो पर्यावरण को बचाने में नागरिकों, विशेषकर युवाओं की शक्ति को प्रदर्शित करेगा। क्या नाम है? मेरी लाइफ ऐप इसका नाम है। यूरोपीय संघ ने ग्रीन हाउस गैस के उत्सर्जन को कम करने के लिए, यूरोपीय संघ ने ग्रीन हाउस गैस के उत्सर्जन को कम करने के लिए fit for 55, fit for 55 नामक एक व्यापक जलवायु कार्य योजना को पेश की है। उद्देश्य 2030 तक शुद्ध ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन को कम से कम पचास सॉरी पचपन परसेंट तक लाना है। शुद्ध ग्रीन हाउस गैस को 50% तक लाना। ब्रिटेन के प्रधानमंत्री ऋषि सुनक ने ब्राजील के अमेज़न फंड में एक सौ एक, एक सौ एक बिलियन, एक सौ एक मिलियन डॉलर से भी अधिक का योगदान दिया है ऋषि सुनक ने अमेज़न फंड में, और जो दक्षिण अमेरिका वर्षा वन में वनों की कटाई को रोकने का प्रयास करता है। संस्था UN economy and social commission for Asia and Pacific ESCAP ने हाल ही में रेस टू नेट जीरो शीर्षक से एक रिपोर्ट जारी की है। जो ESCAP एक संस्था है, इसने रेस टू नेट जीरो शीर्षक से एक रिपोर्ट जारी की है। इसका फुल फॉर्म है economy and social commission for Asia the Pacific और इसे यूएन संस्था ने किया है। नेक्स्ट है मई 2023 में यूएनईपी द्वारा यूएनईपी द्वारा turning off the tap how the world can end plastic pollution and create a circular economy econom economy शीर्षक की एक रिपोर्ट जारी की है। किसने? यूएनईपी के द्वारा turning off the tap how the world can end plastic pollution and create the circular economy शीर्षक से एक रिपोर्ट जारी की है। अगला है राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण ने हाल में यह घोषणा किया है कि अरुणाचल प्रदेश में दिबांग वन्यजीव अभ्यारण्य को जल्द ही बाघ अभ्यारण्य के रूप में अधिसूचित किया जाएगा। दिबांग वन्यजीव अभ्यारण्य अरुणाचल प्रदेश का एनटीसीए ने यह घोषणा किया है। ऑस्ट्रेलिया में कार्बन डाइऑक्साइड के उत्सर्जन को कम करने के लिए सेफ गार्डेड, क्या है? Safe guarded, safe guarded mechanism launch किया गया। सेफ गार्डेड मैकेनिज्म लॉन्च किया गया। 9 अप्रैल को गज उत्सव 2023 का उद्घाटन काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान असम में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू द्वारा किया गया है। गज उत्सव का आयोजन कहाँ पे? काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान असम में किया गया है। तमिलनाडु सरकार ने थानथाई पेरियार वन्यजीव अभ्यारण्य को राज्य का थानथाई वन्यजीव अभ्यारण्य को राज्य का अठारहवां वन्यजीव अभ्यारण्य घोषित किया है तमिलनाडु ने अठारहवां। ट्रांसलोकेशन प्रोजेक्ट के तहत गुजरात सरकार ने 40 वयस्क और उपवयस्क एशियाई शेरों को राज्य में वरडा वन्यजीव अभ्यारण्य में स्थानांतरित करने की योजना बनाई। ट्रांसलोकेशन प्रोजेक्ट के तहत गुजरात सरकार ने 40 वयस्क और उपवयस्क एशियाई शेरों को राज्य में वरडा वन्यजीव अभ्यारण्य में स्थानांतरित करने की योजना बनाई।
भारत ने बड़ी बिल्लियों की रक्षा के लिए अपने नेतृत्व में एक मेगा वैश्विक गठबंधन करने शुरू करने और शुरू करने और 100 मिलियन डॉलर की गारंटीकृत धनराशि के साथ पाँच वर्ष में समर्थन का आश्वासन दिया है। भारत ने नई नई भारत में बड़ी बिल्लियों की रक्षा के लिए अपने नेतृत्व में एक मेगा वैश्विक गठबंधन शुरू करने के लिए 100 मिलियन डॉलर की गारंटीकृत धनराशि पाँच वर्ष में समर्थन का आश्वासन दिया है। और प्रस्तावित international big cat international big cat alliance सात बड़ी बिल्ली बाघ, शेर, तेंदुआ, हिम तेंदुआ, प्यूमा, जागुआर और चीता के संरक्षण के पुनर्वास की दिशा में काम करेगा। बाघ हो गया, शेर, तेंदुआ, हिम तेंदुआ, प्यूमा, जागुआर और चीता। अमृत धरोहर योजना के उद्देश्य आर्द्रभूमि इष्टतम उपयोग को बढ़ावा दे देकर उनका संरक्षण करना है अमृत धरोहर योजना का उद्देश्य। मिष्टी मिष्टी योजना का मुख्य उद्देश्य समुद्र तट के किनारे मैंग्रोव वृक्षारोपण करना, देश के तटीय इलाकों में मैंग्रोव के पौधे रोपे जाएंगे, ये है मिष्टी योजना। केंद्र सरकार ने गुजरात के एक क्षेत्र गिर में एशियाई शेर के संरक्षण के लिए lion at the rate forty seven vision for Amrit Kaal योजना का अनावरण किया है। केंद्र सरकार ने गुजरात के एक क्षेत्र में, गुजरात के क्षेत्र गिर में एशियाई शेर के संरक्षण के लिए lion at the rate forty seven vision for Amrit Kaal योजना का अनावरण किया है। उन्नीस सौ बहत्तर में स्टॉकहोम सम्मेलन में 50 वर्ष पूरे होने के उपलक्ष्य में स्वीडन की राजधानी स्टॉकहोम में स्टॉकहोम प्लस फिफ्टीन का आयोजन किया गया। कहाँ पे? स्टॉकहोम में स्टॉकहोम फिफ्टीन का आयोजन किया गया। संयुक्त राष्ट्र महासागर सम्मेलन 2022 केन्या और पुर्तगाल की सह मेजबानी में लिस्बन में आयोजित किया गया। संयुक्त राष्ट्र महासागर सम्मेलन 2022 केन्या और पुर्तगाल की सह मेजबानी में लिस्बन में आयोजित किया गया और यह सम्मेलन लिस्बन घोषणा पत्र के साथ समाप्त हुआ। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गुजरात के केवड़िया में स्थित स्टेचू ऑफ यूनिटी से मिशन लाइफ की शुरुआत की। Mission life, life style for environment. इसका उद्देश्य पर्यावरण की रक्षा और संरक्षण के लिए व्यक्तिगत एवं सामूहिक कार्रवाई को बढ़ावा देना है। इसके अंतर्गत कम से कम 80 प्रतिशत गांव और शहरी स्थानीय निकायों को 2028 तक पर्यावरण के अनुकूल बनाने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। 2028 तक 80 परसेंट गांव और शहरी स्थानीय निकाय को। नेक्स्ट है कि केंद्रीय पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्री भूपेंद्र यादव ने 28 सितंबर 2022 को दुबई, संयुक्त अरब अमीरात में आठवां वर्ल्ड ग्रीन इकोनॉमी समिट के दौरान मंत्री स्तरीय गोलमेज सम्मेलन में भारत का प्रतिनिधित्व किया। किसका? भारत का। अगला है जम्मू कश्मीर। जम्मू कश्मीर का पल्ली पंचायत भारत का पहला कार्बन न्यूट्रल पंचायत बन चुका है, पल्ली।
यमुना पर आज़ादी का अमृत महोत्सव कार्यक्रम में अर्थ गंगा अवधारणा के तहत नई पहलों की शुरुआत की गई। ध्यान रखिएगा कि यमुना पर आज़ादी का अमृत महोत्सव कार्यक्रम में गंगा अवधारणा के तहत नई पहल की शुरुआत की गई। पहला पहल है जलज पहल। जलज पहल का उद्देश्य है गंगा नदी के तटों के आसपास आजीविका के अवसर को बढ़ाना और इसकी शुरुआत 26 स्थानों पर की गई है जलज पहल में। दूसरा है प्राकृतिक खेती और पर्यटन संबंधित पोर्टल I am Avatar. I am Avatar जो है ये स्थानीय उत्पादों के विपणन को बढ़ावा देना एवं पर्यटन को सुविधाजनक बनाना है। भारत टैब, भारत टैब पहल आवास और शहरी मामलों मंत्रालय, इसका उद्देश्य है भारत टैब को शुरू किया है आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय ने। उद्देश्य है कि इसके तहत कम, कम बहाव वाले टैप और फिक्चर, फिक्चर के उपयोग को बढ़ावा दिया जाएगा। जलदूत ऐप ग्रामीण विकास मंत्रालय द्वारा शुरू किया गया है। जलदूत ऐप को ग्रामीण विकास मंत्रालय द्वारा इसका प्रयोग गांव में चयनित कुओं के जल स्तर की पहचान करने के लिए किया जाएगा। यूएनसीसीडी के कॉप 15 का आयोजन कोटे डी आइवर के आबिदजान में किया गया। यूएनसीसी के यूएनसीसीडी के कॉप 15 का आयोजन कोटे डी आइवर के आबिदजान में किया गया। थीम है भूमि, जीवन, विरासत, अभाव से समृद्धि की ओर। चलिए अब आते हैं आगे, इधर देखते हैं, इधर है आपका विभिन्न पत्रिकाओं द्वारा जारी सूची। तो सबसे पहले देखिएगा कि विभिन्न डिक्शनरी द्वारा चयनित वर्ड ऑफ द ईयर 2022 को, तो वर्ड ऑफ द ईयर 2022 को देखेंगे तो ऑक्सफोर्ड, ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी जो है इसने, ऑक्सफोर्ड जो है ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी, इसने word of the year goblin mode को बताया 2022 का। वर्ड ऑफ द ईयर 2022 ऑक्सफोर्ड का गैबलिन मोड है। मैरियम वेबस्टर का वर्ड ऑफ द ईयर 2022 गैस लाइटिंग है, मरियम वेबस्टर का गैस लाइटिंग। कैम्ब्रिज डिक्शनरी का होमर है, कैम्ब्रिज डिक्शनरी के द्वारा होमर को। और कॉलिंस डिक्शनरी ने 2022 में परमा क्राइसिस को दिया है, परमा क्राइसिस को वर्ड ऑफ द ईयर दिया है। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे कि Hurun global rich list 2023, Hurun global rich list 2023 में प्रथम स्थान पे बर्नार्ड अर्नॉल्ट हैं, जो कि लुई बुइटन, बुइटन की मूल कंपनी एल वी एम एच जो आप कंपनी है उसके बर्नार्ड अर्नॉल्ट जो है वो प्रथम स्थान पे है रिच लिस्ट में। दूसरे स्थान पे एलन मास्क हैं, स्पेस कम, स्पेस एक्स और टेस्ला के संस्थापक एलन मास्क। नौवां स्थान है मुकेश अंबानी का, नौवां स्थान मुकेश अंबानी का, भारतीय आई, भारतीय आर आई एल के पूर्व अध्यक्ष हैं। नोट में दिया है कि 2023 के जो अरबपति के लिस्ट में भारत तीसरे स्थान पे और भारत के कुल एक सौ सतासी अरबपति इस लिस्ट में शामिल है, एक सौ सतासी।
2023 की फॉर्मो फॉर्च्यून ग्लोबल 500 सूची, 2023 की फॉर्च्यून ग्लोबल 500 500 की सूची में वैश्विक टॉप थ्री कंपनियां को देखिएगा तो प्रथम स्थान पे वालमार्ट अमेरिका की कंपनी है, पहले स्थान पे अमेरिका की वालमार्ट कंपनी। दूसरे स्थान पे सऊदी अरामको है, सऊदी अरब की, और तीसरे स्थान पे स्टेट ग्रिड चीन की, तीसरे स्थान पे स्टेट ग्रिड चीन की। वहीं भारत वहाँ पे फिर नेक्स्ट देखेंगे टॉप थ्री भारतीय कंपनी को, तो अठासीवां स्थान है रिलायंस इंडस्ट्रीज़ का, अठासीवां स्थान। चौरानवेवां स्थान है इंडियन ऑयल का, चौरानवेवां स्थान इंडियन ऑयल का, और एक सौ सातवां स्थान है एल आई सी का, एक सौ सातवां एल आई सी का। टाइम पत्रिका में शामिल सबसे प्रभावशाली भारतीय व्यक्ति, टाइम पत्रिका में शामिल सबसे प्रभावशाली व्यक्ति में देखेंगे भारतीय व्यक्ति में, तो भारत के कुल दो व्यक्ति को इस पत्रिका के टॉप हंड्रेड में जगह दी गई है, भारत के दो व्यक्ति को। वर्ष 2023 की सूची में कुल दो व्यक्ति को फिल्म अभिनेता शाहरुख खान को दिया गया है 2023 में शाहरुख खान को, और फिल्म निर्देशक एस एस राजामौली को दिया गया है। इसके अतिरिक्त भारतीय मूल के लेखक सलमान रुश्दी और टीवी एंकर पद्मा लक्ष्मी भी शामिल हैं। इसके अतिरिक्त भारतीय मूल के लेखक सलमान रुश्दी और टीवी एंकर पद्मा लक्ष्मी भी शामिल हैं। वहीं 2022 की सूची में तीन व्यक्ति, 2022 की सूची में तीन व्यक्ति करुणानंदी, गौतम अडानी और खुर्रम परवेज। करुणानंदी, गौतम अडानी, खुर्रम परवेज। अब है टॉप 500 सुपर कंप्यूटर में शीर्ष तीन कंप्यूटर, 500 में तीन सुपर कम, तीन टॉप कंप्यूटर को देखेंगे तो विश्व के शीर्ष तीन सुपर कंप्यूटर, विश्व के शीर्ष तीन सुपर कंप्यूटर में पहला स्थान फ्रंटियर का है जो अमेरिका का, पहला स्थान फ्रंटियर अमेरिका का, दूसरा स्थान फुगाकू जापान का, दूसरा स्थान फुगाकू जापान का, तीसरा ल्यूमी फिनलैंड का, ल्यूमी फिनलैंड का। वहीं भारत के शीर्ष तीन सुपरस्टार कंप्यूटर, भारत के तीन शीर्ष सुपरस्टार कंप्यूटर जो है सुपरस्टार कंप्यूटर वो है पचहत्तरवां ऐरावत, पचहत्तरवां कौन है? ऐरावत है। सी डैक पुणे के द्वारा इसे विकसित किया गया है ऐरावत को। एक सौ इकतीसवां है परम सिद्धि, एक सौ इकतीसवां है परम सिद्धि, इसे भी सी डैक पुणे के द्वारा विकसित किया गया है। और एक सौ उनहत्तरवां है प्रत्युष, एक सौ उनहत्तरवां है प्रत्युष जो कि आई I T M Pune द्वारा विकसित किया गया है, आई I T M Pune द्वारा विकसित किया गया है। फोर्ब्स अरबपति सूची 2023, फोर्ब्स की अरबपति सूची में जो रैंक है पहले स्थान पे बर्नार्ड अर्नॉल्ट एंड फैमिली है जो कि फ्रांस की लग्जरी गुड्स टाइफून कंपनी कंपनी के संस्थापक हैं बर्नार्ड अर्नॉल्ट एंड फैमिली, ये पहले स्थान पे है अरबपति की सूची में। सेकंड स्थान पे टेस्ला के संस्थापक एलन मस्क हैं और नौवें स्थान पे मुकेश अंबानी है रिलायंस इंडस्ट्रीज के। तो दुनिया में अरबपति के मामले में भारत, अमेरिका, चीन के बाद तीसरे स्थान पे है भारत, तीसरे स्थान पे।
अब है कि फोर्ब्स शक्तिशाली महिला सूची 2022, फोर्ब्स की महिला देखेंगे, इसमें आप देखेंगे कि इसमें छह भारतीय महिला को शामिल किया गया है, छह भारतीय महिला, जिसमें पूरे विश्व में छत्तीसवां स्थान निर्मला सीतारमन का है। निर्मला सीतारमन छत्तीसवें स्थान पे है। तिरपनवां स्थान पे रोशनी नादर मल्होत्रा है, तिरपनवें स्थान पे रोशनी नादर मल्होत्रा। चौवनवां स्थान माधवीपुरी बुच का है, फिफ्टी फोरवां स्थान माधवीपुरी बुच का। शोभा मंडल का है सड़सठवां स्थान, शोभा मंडल का, सोमा मंडल सड़सठवें स्थान पे। किरण मजुमदार सौ बहत्तरवें स्थान पे है, किरण मजुमदार सौ बहत्तरवें स्थान पे। और फाल्गुनी नायर का नवासीवां स्थान है, फाल्गुनी नायर का नवासीवां स्थान है। इस सूची में पहले स्थान पे उर्सुला वॉन डेर लियोन जो यूरोपियन यूनियन के अध्यक्ष थे वो हैं। इस सूची में पहले स्थान पे उर्सुला वॉन डेर लियोन यूरोपीय यूनियन संघ के अध्यक्ष हैं। अब है Q S best student best student cities ranking, है ना, इसे क्यू एस क्वाइक्वेरेली साइमंड्स द्वारा जारी किया जाता है, जिसे 2023 और 2024 में देखिए तो 2023 में प्रथम स्थान लंदन यूके का है प्रथम स्थान, दूसरा स्थान पे म्यूनिख और सियोल है, दूसरा स्थान पे म्यूनिख और सियोल। एक सौ तीनवां स्थान है मुंबई भारत का, प्रथम स्थान पे है मुंबई, भारत में प्रथम स्थान मुंबई का है और ओवरऑल में एक सौ तीनवां स्थान है मुंबई का। एक सौ चौदहवां स्थान बेंगलुरु का है, एक सौ चौदहवां बेंगलुरु का। वही दो हज़ार चौबीस, दो हज़ार चौबीस के लिए प्रथम स्थान लंदन को दिया गया है, द्वितीय स्थान पे टोक्यो है, द्वितीय स्थान पे टोक्यो, और मुंबई भी एक सौ अठारहवें स्थान पे है, मुंबई एक सौ अठारहवें पे, और एक सौ बत्तीसवां पे दिल्ली हो जाएगा, एक सौ बत्तीस में दिल्ली। अब है वर्ष 2023 के विश्व के शीर्ष 50 महानतम स्थान, महानतम स्थान को देखिएगा तो टाइम पत्रिका के द्वारा इस सूची को जारी किया गया है। प्रथम स्थान टम्पा फ्लोरिडा अमेरिका का है, प्रथम स्थान टम्पा फ्लोरिडा अमेरिका का पहला स्थान पे है। भारत के दो स्थान इस सूची में शामिल है, लद्दाख इकतीसवें स्थान पे है और मयूरभंज बत्तीसवें स्थान पे ओवरऑल वर्ल्ड में। लद्दाख इकतीसवां है और मयूरभंज बत्तीसवां, भारत के दो हैं। अब आप देखते हैं यहाँ पे भारत के नए संसद भवन के बारे में। भारत के नए संसद भवन के बारे में जानेंगे कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 28 मई 2023 को नवनिर्मित संसद भवन का उद्घाटन किया। मोदी जी ने 10 सितंबर 2020 को, 10 सितंबर दो, सॉरी, 10 दिसंबर है, सितंबर बोल दिए, 10 दिसंबर 2020 को नए संसद भवन की आधारशिला मोदी जी ने रखी थी। नए संसद भवन के उद्घाटन के अवसर पर पचहत्तर रुपया का सिक्का भी लॉन्च किया गया था, पचहत्तर रुपया का सिक्का। और भारत की सेंट्रल विस्टा पुनर्विकास परियोजना के हिस्से के रूप में नई दिल्ली में संसद भवन का निर्माण किया गया। नई दिल्ली में आर्किटेक्ट बिमल पटेल द्वारा डिजाइन किया गया, बिमल पटेल के द्वारा। और संसद भवन का निर्माण टाटा प्रोजेक्ट्स लिमिटेड द्वारा किया गया, टाटा प्रोजेक्ट्स लिमिटेड के द्वारा। नए संसद भवन की विशेषता, इसका आकार त्रिकोणीय है। इसका आकार कैसा है? त्रिकोणीय है। इस भवन में के तीनों मुखद्वार जल, थल और नभ को समर्पित है। इसका जो तीन मुखद्वार है, तीनों का नाम है जल, थल और नभ। नए संसद भवन के तीनों मुखद्वार जल, नभ और थल के द्वार को क्रमशः
द्वार को क्रमशः, एक मिनट, ज्ञान द्वार, शक्ति द्वार और कर्म द्वार के नाम से जाना जाता है। छोटा करना पड़ेगा। किस किस नाम से जाना जाता है? तो नए संसद भवन के तीनों मुख्य द्वार जल, नभ, थल द्वार को क्रमशः ज्ञान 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 द्वार, शक्ति द्वार और कर्म द्वार के नाम से जाना जाता है। संसद भवन की छत पर राष्ट्रीय प्रतीक का निर्माण किया गया है। राष्ट्रीय प्रतीक बना हुआ है संसद भवन के ऊपर और राष्ट्रीय प्रतीक कांस्य से बना हुआ है। किससे? कांस्य से बना हुआ है। इसका कुल वजन पंचानवे सौ किलोग्राम है, पंचानवे सौ किलोग्राम। इसकी ऊंचाई साढ़े पाँच, साढ़े छः मीटर है, साढ़े छः मीटर। नए संसद भवन में लोकसभा कक्ष में आठ सौ अठासी और राज्यसभा कक्ष में तीन सौ चौरासी प्रतिनिधि के बैठने की व्यवस्था है। कुल मिलाकर बारह सौ बहत्तर सीटें हो गई है, बारह सौ बहत्तर। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने संसद भवन में नंदी के साथ पवित्र सेंगोल सेंगोल की स्थापना की। सेंगोल को हिंदी में राजदंड कहा जाता है, राजदंड, और इसका इस्तेमाल चोल साम्राज्य से होता आ रहा है। चोल साम्राज्य से ही इसका इस्तेमाल होता आ रहा है। संगोल सत्ता हस्तांतरण की पहचान रहा है और तमिल संस्कृति की शान है संगोल। यह राजदंड पाँच फीट लंबा है, यह राजदंड पाँच फीट लंबा है और इसके शीर्ष पर नंदी बैल हैं जो न्याय के प्रतीक हैं। लोकसभा का आंतरिक हिस्सा राष्ट्रीय पक्षी मोर पर आधारित है। वहीं राज्यसभा का आंतरिक हिस्सा राष्ट्रीय फूल कमल पर आधारित है, राष्ट्रीय फूल कमल पर आधारित है राज्यसभा का आंतरिक हिस्सा। और लोकसभा का जो आंतरिक हिस्सा है वो राष्ट्रीय पक्षी मोर पर आधारित है। संसद परिषद में राष्ट्रीय वृक्ष बरगद है, बरगद का पेड़ भी लगा हुआ है उसमें, पेड़ नहीं लगा हुआ मतलब पेड़ बना हुआ है उसमें, बना हुआ है बरगद का पेड़, है ना, ऐसा बोलना चाह रही थी मैं। अगला है वर्ष 2023 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के विभिन्न देशों को सर्वोच्च राजकीय सम्मान दिया गया, उसके बारे में देखिएगा। सबसे पहले देखिएगा कि विभिन्न देश सम्मान का नाम और तिथि। ग्रीस, ग्रीस जो है वो Grand Cross of the Order of Honour सम्मान इसका नाम है। ग्रीस जो है उसका सम्मान का नाम है Grand Cross of the Order of Honour, जो कि अगस्त 2023 में दिया गया मोदी जी को। फ्रांस ने अपना सर्वोच्च सम्मान Grand Cross of the Legion of Honour दिया है, लीजन ऑफ द ऑनर दिया है फ्रांस जुलाई 2023 में। उसके बाद मिस्र के द्वारा ऑर्डर ऑफ द नाइल दिया गया है, ऑर्डर ऑफ द नाइल मिस्र दिया है। पापुआ न्यू गिनी ने Companion of the Order of Logohu, Logohu को दिया है पापुआ न्यू गिनी। फिजी के द्वारा Companion of the Order of Fiji दिया गया है, Companion of the Order of Fiji Fiji के द्वारा। और पलाऊ गणराज्य के द्वारा Ebakel, Ebakel award by the Republic of Palau दिया गया है पलाऊ गणराज्य के द्वारा मई 2023 में। नोट में दिया है कि पिछले नौ वर्ष में भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को विश्व के विभिन्न पंद्रह देशों का, कितने पंद्रह देशों का सर्वोच्च सम्मान मिल चुका है।
आगे देखते हैं, अब है वर्ष 2022-23 में चर्चित पुरस्कार। साहित्य से संबंधित पुरस्कार को देखिएगा, जिसमें मैन बुकर अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार 2023, मैन बुकर पुरस्कार अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार है जो 2023 में दिया गया है जॉर्जी गोस्पोदिनोव को। किसे दिया गया है? जॉर्जी गोस्पोदिनोव को दिया गया है, बुल्गारिया के हैं, इन्हें दिया गया है मैन बुकर अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार 2023 का। और 2022 का दिया गया था मैन बुकर गीतांजलि श्री भारत की, गीतांजलि श्री भारत की। जॉर्जी गोस्पोदिनोव की जो कृति है वो है टाइम शेल्टर। क्या है? Time shelter. और गीतांजलि श्री का जो कृति है वो है टॉम्ब ऑफ सैंड, यानी रेत की समाधि। इसके जो ये tomb of shelter, time of shelter के जो अनुवादक है वो है एंजेला रोडेल। कौन है? एंजेला रेडोल। और जो टॉम्ब ऑफ सैंड है इसका जो अनुवादक है वो है डेजी रॉकवेल। कौन है? डेजी रॉकवेल। उसके बारे में देखेंगे कि जो जॉर्जी गोस्पोदिनोव, जॉर्जी गोस्पोदिनोव हैं ये अंतर्राष्ट्रीय मैन बुकर पुरस्कार पाने वाले बुल्गारिया के प्रथम लेखक हैं, बुल्गारिया के पहले लेखक हैं। वहीं आपके जो गीतांजलि श्री है मैन बुकर पुरस्कार के लिए चयनित होने वाली, वो रेत की समाधि का पहला हिंदी उपन्यास है, पहला हिंदी उपन्यास। तो दोनों अपने आप में थोड़ा सा डिफरेंट है, ठीक है। आगे है बुकर पुरस्कार 2022। बुकर पुरस्कार 2022 ये सेहान करुणातिलका जो कि श्रीलंकाई लेखक है उन्हें दिया गया है बुकर पुरस्कार 2022। इनकी उपन्यास है the seven moons of Maali Almeida, the seven moons of Maali Almeida. और बुकर पुरस्कार 2021 दिया गया डेमन गलगुट को, जो दक्षिण अफ्रीका के हैं, डेमन, डेमन गलगुट, जिनकी उपन्यास है द प्रोमिसेस। क्या है? The promises. अगला है जेसीबी साहित्य, जेसीबी, जेसीबी साहित्य पुरस्कार 2022 ये खालिद जावेद को, उर्दू लेखक हैं, ये खालिद जावेद को दिया गया, उर्दू लेखक, जिनकी पुस्तक है द पैराडाइज ऑफ फूड। क्या है पुस्तक? द पैराडाइज ऑफ फूड के लिए इन्हें दिया गया है। उसके अलावे देखेंगे साहित्य अकादमी पुरस्कार, साहित्य अकादमी पुरस्कार 2022 हिंदी भाषा में दिया गया है बद्री नारायण, जिनकी कविता है तुमरी के शब्द, हिंदी भाषा में। मैथिली भाषा में अजीत आज़ाद को दिया गया, मैथिली भाषा में अजीत आज़ाद को, जिनकी कविता है पेन ड्राइव में पृथ्वी। अंग्रेजी भाषा में अनुराधा राय को दिया गया है, जिनकी उपन्यास है all the lives we never lived. अंग्रेजी भाषा में अनुराधा राय को उपन्यास all the lives we never lived. और उर्दू भाषा में दिया गया है अनीस अशफाक को, अनीस अशफाक जिनकी उपन्यास है ख्वाब शराब। अब है ज्ञानपीठ पुरस्कार। ज्ञानपीठ पुरस्कार सत्तावनवा, सत्तावनवा 2022 के लिए कोंकणी उपन्यासकार दामोदर मोंजे को दिया गया, दामोदर मोंजे को। बाल साहित्य पुरस्कार 2023, बाल साहित्य पुरस्कार 2023 ये साहित्य अकादमी द्वारा दिया गया। कुल 22 व्यक्ति को यह पुरस्कार दिया गया, बाल साहित्य 22 व्यक्ति को। और हिंदी भाषा में सूर्यनाथ सिंह कोटुकू ऐप के लिए इसे दिया गया है।
उसके बाद नेक्स्ट है आपका आ, हिंदी भाषा में सूर्यनाथ सिंह कोटू ऐप के लिए इन्हें दिया गया बाल साहित्य पुरस्कार हिंदी भाषा में, ठीक है। अब है युवा पुरस्कार 2023, युवा पुरस्कार 2023 ये साहित्य अकादमी द्वारा दिया गया और हिंदी भाषा के लिए दिया गया अतुल कुमार, अतुल कुमार राय को। अतुल कुमार राय को युवा पुरस्कार 2023 दिया गया चांदपुर की चंदा के लिए, चांदपुर की चंदा के लिए। और अंग्रेजी भाषा में अनुरुद्ध, अनुरुद्ध कनिसेट्टी को दिया गया लॉन्डर्स ऑफ द डेक्कन के लिए। किसके लिए? लॉन्डर्स ऑफ द डेक्कन के लिए अंग्रेजी भाषा में अनुरुद्ध कनिसेट्टी को युवा पुरस्कार दिया गया। अब है रेमन मैग्सेसे। रेमन मैग्सेसे पुरस्कार 2023, यह पुरस्कार चार लोगों को दिया गया जिसमें एक भारतीय शामिल हैं आर रवि कन्नन। आर रवि कन्नन भारतीय हैं। सर्जिकल, सर्जिकल ऑन्कोलॉजिस्ट, ये मेडिकल के क्षेत्र में इन्हें दिया गया आर रवि कन्नन को। और आर रवि कन्नन असम के कच्छार कैंसर अस्पताल और अनुसंधान केंद्र के निर्देशक हैं आर रवि कन्नन। कोरबी रक्षंद, कोरबी रक्षंद जो है ये बांग्लादेश के हैं और ये शिक्षा और गरीबी के लिए इन्हें दिया गया। कोरबी रक्षंद को बांग्लादेश के हैं, ये शिक्षा और गरीबी के लिए दिया गया रेमन मैग्सेसे पुरस्कार। मिरियम कोरोनेल फेरर, ये फिलीपींस के हैं। मिरियम कोरोनेल फेरर फिलीपींस के। युवा विवाद सुलझाने तथा शासन का विरोध करने के लिए इन्हें दिया गया। युवा विवाद सुलझाने तथा शासन का विरोध करने के लिए दिया गया। यूजेनियो लिमोस, यूजेनियो लिमोस तिमोर लिस्ते के हैं। कहाँ के? तिमोर लिस्ते के। कृषि और प्रकृति के संरक्षण के लिए इन्हें दिया गया, कृषि और प्रकृति संरक्षण के लिए। आगे है सरस्वती सम्मान। सरस्वती सम्मान देखेंगे यहाँ पे, सरस्वती सम्मान 2022 और 2023, सॉरी 2021 और 2022, इकतीसवां और बत्तीसवां दोनों को देखेंगे। तो सरस्वती सम्मान 2021वां में इकतीसवां दिया गया था रामदरस मिश्र को, जिनकी मराठी उपन्यासकार थी मैं तो यहाँ हूँ के लिए 2021 में। और 2022 का बत्तीसवां पुरस्कार है सरस्वती सम्मान, बत्तीसवां है, ये शिवशंकरी को दिया गया है। शिवशंकरी को तमिल लेखिका है और सूर्यवंशम के लिए दिया गया है, तमिल लेखिका सूर्यवंशम के लिए। आगे है व्यास सम्मान। व्यास सम्मान भी इकतीसवां बत्तीसवां, तो इकतीसवां दिया गया था अस्कर वजाहत को महाबली के लिए, व्यास सम्मान 2021 इकतीसवां अस्कर वजाहत को महाबली के लिए। और व्यास सम्मान 2022 बत्तीसवां ये ज्ञान चतुर्वेदी को दिया गया पागल खाना के लिए, ज्ञान चतुर्वेदी को पागल खाना के लिए, ठीक है। आगे है बिहारी पुरस्कार। बिहारी पुरस्कार जो है ये सभी जो है के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा दिया जाता है, याद रखिएगा। बिहारी पुरस्कार भी इकतीसवां और बत्तीसवां है। तो बिहारी पुरस्कार के इकतीसवां के विजेता मधु कंकारिया थे, हम यहाँ थे इसके लिए इकतीसवां पुरस्कार मधु कंकारिया को हम यहाँ थे इसके लिए। और बत्तीसवां भी दिया गया है डॉक्टर माधव हाड़ा को, डॉक्टर माधव हाड़ा को बत्तीसवां पुरस्कार दिया गया है पचरंग चोला पहर सखीरे के लिए, ठीक है।
आगे है कि राजा राम मोहन राय राष्ट्रीय पुरस्कार 2023, राजा राम मोहन राय राष्ट्रीय पुरस्कार 2023 ए बी के प्रसाद को दिया गया, ए बी के प्रसाद को। रविन्द्रनाथ टैगोर साहित्य पुरस्कार 2021-22, रविन्द्रनाथ टैगोर साहित्य पुरस्कार 2021-22 जिसके विजेता हैं सुदीप सेन और शोभना कुमार। सुदीप सेन और शोभना कुमार इसके विजेता हैं और संयुक्त रूप से इन्हें दिया गया है, संयुक्त रूप से, ठीक है। चलिए अब है विभिन्न शांति पुरस्कार। विभिन्न शांति पुरस्कार में गांधी शांति पुरस्कार देखिए, गांधी शांति पुरस्कार 2021 के लिए गीता प्रेस गोरखपुर भारत को दिया गया, गीता प्रेस गोरखपुर भारत के। और 2020 के लिए, 2020 के लिए दिया गया था शेख मुजीबुर रहमान बांग्लादेश के 2020 के लिए। तो इन दोनों को 2020 और 21 के लिए जो है गांधी शांति पुरस्कार दिया गया। अब है यूनेस्को शांति 2022, यूनेस्को शांति पुरस्कार 2022 ये जर्मनी की पूर्व चांसलर एंजेला मार्कल को सीरिया, इराक, अफगानिस्तान आदि से आए शरणार्थी के स्वागत करने के लिए यूनेस्को शांति पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया। वहीं है गांधी मंडेला 2022, गांधी मंडेला पुरस्कार 2022 ये दलाई लामा को दिया गया, हिमाचल प्रदेश के राज्यपाल द्वारा दिया गया। दलाई लामा को हिमाचल प्रदेश के राज्यपाल द्वारा यह पुरस्कार दिया गया। इंदिरा गांधी शांति निरस्त्रीकरण और विकास पुरस्कार 2022, इंदिरा गांधी शांति निरस्त्रीकरण और विकास पुरस्कार ये इंडियन मेडिकल एसोसिएशन एवं trade nurses organisation of India को इस, इस पुरस्कार के लिए चुना गया है। किसे? तो इंडियन मेडिकल एसोसिएशन के trade nurses organisation of India को इस पुरस्कार के लिए चुना गया, ठीक है। आगे देखते हैं राष्ट्रीय खेल पुरस्कार 2022, राष्ट्रीय खेल पुरस्कार 2022 ये राष्ट्र यु, राष्ट्रीय सॉरी केंद्रीय युवा कल्याण और खेल मंत्रालय की ओर से हर साल खेल में उल्लेखनीय प्रदर्शन के लिए उल्लेखनीय प्रदर्शन करने वाले खिलाड़ी को राष्ट्रीय खेल पुरस्कार से सम्मानित किया जाता है, राष्ट्रीय खेल पुरस्कार से। और वर्ष 2022 में 2022 में कुल 40 पुरस्कार वितरित किए गए हैं, 40। उसके अलावा देखेंगे मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार, जिसका पूर्व नाम राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड था, अब इसका नया नाम मेजर ध्यानचंद खेल रत्न हो चुका है। ये शरद कमल अचंता को टेबल टेनिस में दिया गया है, शरद कमल अचंता को। और इस साल राष्ट्रमंडल खेल में 3 स्वर्ण 1 रजत पदक अपने नाम किए थे शरद कमल अचंता, 3 स्वर्ण 1 रजत पदक। और इस पुरस्कार के तहत 25 लाख रुपए की राशि दी जाती है। कितना? 25 लाख रुपए की राशि दी जाती है। शरद कचल शरद कमल अचंता तमिलनाडु के रहने वाले हैं। कहाँ के? तमिलनाडु के।
अब है अर्जुन अवार्ड। अर्जुन अवार्ड पुरस्कार की राशि पंद्रह लाख है। अर्जुन अवार्ड पुरस्कार की राशि पंद्रह लाख है और इस बार पच्चीस खिलाड़ी को अर्जुन अवार्ड दिया गया है, पच्चीस खिलाड़ी को, जिसमें तीन आपके एथलीट हैं। सीमा पूनिया डिस्कस थ्रो की एथलीट हैं सीमा पूनिया, एल्डा हॉसपॉल, एल्डा हॉसपॉल जो है एथलीट हैं ट्रिपल जंप की, और अविनाश मुकुंद साबले, अविनाश मुकुंद साबले जो है ये स्टीपल चेंज एथलीट हैं, स्टीपल चेंज के एथलीट हैं। वहीं लक्ष्य सेन और एस एस प्रणय, ये दोनों को बैडमिंटन में दिया गया, लक्ष्य सेन और S S Pranay, H S Pranay को बैडमिंटन में। बॉक्सिंग में अमित पंघाल और निखत जरीन को बॉक्सिंग में, अमित पंघाल और निखत जरीन को बॉक्सिंग में। उसके बाद भक्ति प्रदीप कुलकर्णी, रमेश बाबू प्रज्ञानंद दोनों को शतरंज में दिया गया, भक्ति प्रदीप कुलकर्णी और रमेश बाबू प्रज्ञानंद को दोनों को शतरंज में। उसके बाद दीप ग्रेस इक्का हॉकी में, दीप ग्रेस इक्का को हॉकी में। सुशीला देवी जूडो, सुशीला देवी जूडो में। साक्षी कुमारी कबड्डी, साक्षी कुमारी कबड्डी में। नयन मोनी शौकिया को लॉन बाउल्स के लिए दिया गया है, नयन मोनी शौकिया को लॉन बाउल्स के लिए। सागर कैलाश ओभलकर मलखम के लिए, सागर कैलाश ओभलकर मलखम के लिए। एलावेनिल वलारिवन शूटिंग के लिए, एलावेनिल वलारिवन शूटिंग के लिए। ओम प्रकाश मिथरवाल शूटिंग में, ओम प्रकाश मिथरवाल शूटिंग में। श्रीजा अंकुला टेबल टेनिस के लिए, श्रीजा अंकुला टेबल टेनिस में। विकास ठाकुर वेट लिफ्टिंग से हैं, विकास ठाकुर को वेट लिफ्टिंग में दिया गया है। अंशु को कुश्ती में, सरिता भी कुश्ती में है, अंशु और सरिता कुश्ती में। प्रवीण विशु, प्र, प्रवीण को दिया गया है विशु खेल में। मानसी गिरीश चंद्र जोशी को पैरा बैडमिंटन में और तरुण ढिल्लो, इन दोनों को पैरा बैडमिंटन में। पैरा बैडमिंटन में दो व्यक्ति को, मानसी गिरीश चंद्र जोशी और तरुण ढिल्लो को दिया गया। पैरा स्विमिंग पैरा स्विमिंग में दिया गया है स्वप्नमिल संजय पाटिल को, स्वप्नमिल संजय पाटिल को पैरा स्विमिंग में दिया गया। जरलीन अनिका जे, जरलीन अनिका जे को डेफ बाधिर और बैडमिंटन में दिया गया, डेफ बैडमिंटन में। ये अर्जुन पुरस्कार आपका हो गया। अब है द्रोणाचार्य अवार्ड लाइफ टाइम श्रेणी में। द्रोणाचार्य लाइफ टाइम श्रेणी में पुरस्कार की राशि भी पंद्रह लाख है और इसके तहत कुल तीन व्यक्ति को पुरस्कार दिया गया है। द्रोणाचार्य अवार्ड लाइफ टाइम श्रेणी में तीन व्यक्ति को दिया गया है जिसकी राशि पंद्रह लाख है। वहीं द्रोणाचार्य अवार्ड सामान्य श्रेणी में दस लाख की राशि है। द्रोणाचार्य अवार्ड सम्मान श्रेणी में दस लाख की राशि है और इसके तहत चार व्यक्ति को दिया गया है। नोट में दिया है कि खेल कूद गेम में वर्ष 2022 के लिए चार व्यक्तियों को लाइफ टाइम अचीवमेंट ध्यानचंद पुरस्कार दिया गया। खेल कूद और गेम्स में वर्ष 2022 के लिए चार व्यक्तियों को लाइफ टाइम अचीवमेंट ध्यानचंद पुरस्कार दिया गया। खेल प्रोत्साहन पुरस्कार 2022 के लिए कुल तीन व्यक्तियों को यह पुरस्कार दिया गया, तीन व्यक्तियों को।
अब है पद्म पुरस्कार 2023। पद्म पुरस्कार 2023 पहली बार उन्नीस सौ चौवन में प्रदान किया गया था, उन्नीस सौ चौवन में। 2023 में कुल 106 लोगों को पद्म पुरस्कार देने की घोषणा की गई, 106 लोगों के, जिसमें 6 आपका पद्म विभूषण, 9 पद्म भूषण और इक्यानवे पद्मश्री। पद्म विभूषण 6, पद्म भूषण 9 और पद्मश्री इक्यानवे, जिनमें 19 महिलाएं, 2 विदेशी और एनआरआई हैं और 7 को मरणोपरांत दिया गया है। 19 महिलाएं, 2 विदेशी एनआरआई और 7 को मरणोपरांत। आगे देखेंगे पद्म विभूषण के विजेता 6 लोगों को। पद्म विभूषण विजेता 6 लोगों को देखिएगा तो श्री बालकृष्णन दोषी, ये इन्हें मरणोपरांत दिया गया है बालकृष्णन दोषी को। ये वास्तुकला से संबंधित है, गुजरात के रहने वाले। वास्तुकला से संबंधित है बालकृष्ण दोषी, गुजरात के रहने वाले। उसके बाद श्री जाकिर हुसैन, जाकिर हुसैन कला से संबंधित है, महाराष्ट्र के रहने वाले हैं। जाकिर हुसैन महाराष्ट्र में कला से। श्री एस एम, श्री एस एम कृष्णा लोक कार्य से संबंधित है, कर्नाटक के। श्री दिलीप महालनोबिस चिकित्सक में इन्हें भी मरणोपरांत दिया गया है महालनोबिस को, ये पश्चिम बंगाल के हैं। श्री निवास, नेक्स्ट है श्री श्रीनिवास वर्धन, इन्हें विज्ञान और इंजीनियरिंग में दिया गया, यूएसए के हैं। श्री श्रीनिवासन वर्धन विज्ञान और इंजीनियरिंग में यूएसए के हैं। उसके अलावा श्री मुलायम सिंह यादव को भी मरणोपरांत दिया गया, मुलायम सिंह यादव को, जो कि लोक कार्य के लिए दिया गया, यूपी से थे। कहाँ से? यूपी से। उसके बाद है पद्म भूषण विजेता, पद्म भूषण विजेता 9 लोगों को, संबंधित क्षेत्र और संबंधित राज्य देखिए। श्री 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 एस एल भैरप्पा साहित्य और शिक्षा में दिया गया, कर्नाटक के हैं, भैरप्पा कर्नाटक के हैं। श्री कपिल कपूर साहित्य और शिक्षा में दिया गया, दिल्ली के हैं कपिल कपूर, साहित्य और शिक्षा में दिल्ली के। कुमार मंगलम बिरला को वाणिज्य और व्यापार में दिया गया, महाराष्ट्र के हैं कुमार मंगलम बिरला, वाणिज्य और व्यापार में महाराष्ट्र के रहने वाले हैं। श्री दीपक धर, दीपक धर को विज्ञान और इंजीनियरिंग में दिया गया, ये महाराष्ट्र के हैं दीपक धर। श्री बानी जयराम, श्री बानी जयराम कला के क्षेत्र में दिया गया, तमिलनाडु के। श्री सुमन कल्याणपुर कला के क्षेत्र में महाराष्ट्र के। उसके बाद श्री स्वामी चित्रा, चित्रा जियर, सॉरी चिन्ना जियर, स्वामी चिन्ना जियर, ये अन्य आध्यात्मिक से हैं, तेलंगाना के। कहाँ के? तेलंगाना के हैं। और श्री कमलेश, श्री कमलेश डी पाटिल, ये अन्य आध्यात्मिक तेलंगाना के ये भी हैं। श्री सुधा मूर्ति, श्री सुधा मूर्ति समाज सेवा के लिए कर्नाटक की हैं। ठीक है, आप देखेंगे कि इक्यानवे व्यक्तियों को जो पद्म श्री पुरस्कार दिया गया, इसमें से जो इम्पोर्टेंट है उसे आप देखिएगा। तो इक्यानवे व्यक्ति में जो इम्पोर्टेंट है उसे ही देखेंगे, बाकी को नहीं। तो आनंद कुमार साहित्य और शिक्षा के क्षेत्र में बिहार से हैं, आनंद कुमार साहित्य और शिक्षा में बिहार से। कपिल देव प्रसाद कला में बिहार से, कपिल देव प्रसाद कला में बिहार से। सुभद्रा देवी कला बिहार से, सुभद्रा देवी कला में बिहार से। रवीना टंडन कला महाराष्ट्र में, रवीना टंडन कला महाराष्ट्र से है, कला की है, महाराष्ट्र की रहने वाली। उमाशंकर पांडे ये सामाजिक कार्यकर्ता हैं उत्तर प्रदेश की।
उमाशंकर पांडे। हीराबाई लोबी, ये भी सामाजिक कार्यकर्ता हैं गुजरात की, हीराबाई लोबी। उसके बाद है एम एम किरवानी, ये कला के क्षेत्र में इन्हें दिया गया है, आंध्र प्रदेश के हैं एम एम किरवानी। राकेश राधेश्याम झुनझुनवाला, राकेश राधेश्याम झुनझुनवाला ये व्यापार एवं उद्योग महाराष्ट्र से हैं। जोधाबाई बैंगा ये कला एमपी से, और डॉक्टर सुकमा आचार्य अध्यात्म हरियाणा से, सुकमा आचार्य अध्यात्म से। तो ये आपका जो है पद्म भूषण, पद्म विभूषण और पद्मश्री आपने देखा। अब है कि 2022-23 के फिल्म से संबंधित पुरस्कार।
राष्ट्रीय खेल पुरस्कार 2022 का देखिएगा। राष्ट्रीय खेल पुरस्कार तो युवा कल्याण और खेल मंत्रालय की ओर से हर साल खेल में उल्लेखनीय प्रदर्शन करने वाले खिलाड़ी को राष्ट्रीय खेल पुरस्कार से सम्मानित किया जाता है। 2022 में कुल 40 पुरस्कार वितरित किए गए हैं, 40 प्लस पुरस्कार वितरित किए गए हैं, जिसमें कि मुझे लगता है ये तो करवा दिया, सॉरी सर ये पेज आपका हो चुका है ना, हाँ ये हो चुका है, फिर वहीं पे आ गए थे, यहाँ थे ना। <clears throat> वर्ष 2022-23 के फिल्म संबंधित पुरस्कार, फिल्म संबंधित पुरस्कार को देखेंगे तो अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार देखेंगे। अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार में सबसे पहले हैं पंचानवां ऑस्कर पुरस्कार, 95वां ऑस्कर अवार्ड 2023, ये लॉस एंजल्स में आयोजित किया गया। कहाँ पे? लॉस एंजल्स में। सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार everything everywhere all at once को दिया गया। सर्वश्रेष्ठ film everything everywhere all at once को दिया गया। सर्वश्रेष्ठ निर्देशक का पुरस्कार डेनियल क्वान और डैनियल सेइनॉट को दिया गया। सर्वश्रेष्ठ निर्देशक डेनियल क्वान और डैनियल सेइनॉट। सर्वश्रेष्ठ अभिनेता ब्रेंडन फ्रेजर the well के लिए दिया गया। सर्वश्रेष्ठ अभिनेता ब्रेंडन फ्रेजर the well के लिए। सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री मिशेल यो, सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री Michelle Yeoh. Best original song Naatu Naatu को दिया गया, जिसकी फिल्म है आर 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 के लिए, आर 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 सॉन्ग का, sorry film R R R R song, जो आर आर फिल्म है उसका सॉन्ग है नाटू नाटू, इसे बेस्ट ओरिजिनल सॉन्ग का जो है अवार्ड दिया गया। Best documentary short film the elephant whispers को चुना गया। Best documentary short film the elephant whispers को। और अन्य तथ्य में दीपिका पादुकोण ऑस्कर में प्रस्तुति देने वाली तीसरी भारतीय बनी। ऑस्कर में प्रस्तुति देने वाली तीसरी भारतीय कौन बनी? दीपिका पादुकोण। आर आर का नाटू नाटू सॉन्ग जो है इस संगीत के संगीतकार हैं एम एम किरवानी। कौन है इसके संगीतकार? एम एम किरवानी। गीतकार हैं इसके चंद्र बोस, चंद्र बोस इसके गीतकार हैं। गायक हैं काल भैरव और राहुल सिप्लिगुंज। कोरियोग्राफर हैं, कोरियोग्राफर हैं Prem, Prem Rakshit. The elephant whispers, the elephant whispers के निर्माता हैं गुनीत मोंगा, गुनीत मोंगा और इसके निर्देशक हैं कार्तिकेय गोजालविस, कार्तिकेय गोजालविस। अब है कि <clears throat> अस्सीवां गोल्डन ग्लोब अवार्ड 2023 और छिहत्तरवां बाफ्टा पुरस्कार।
तो सर श्रेणी देखेंगे सर्वश्रेष्ठ फिल्म में। सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अस्सीवां गोल्डन ग्लोब अवार्ड मिला है द फैबलमैन्स को। सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार द फैबलमैन्स को दिया गया है अस्सीवां गोल्डन ग्लोब अवार्ड। और छिहत्तरवां बाफ्टा में सर्वश्रेष्ठ film All Quiet on the Western Front को दिया गया है। छिहत्तरवां बाफ्टा में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार All Quiet on the Western Front. सर्वश्रेष्ठ अभिनेता, सर्वश्रेष्ठ अभिनेता को अस्सीवां गोल्डन ग्लोब अवार्ड दिया गया है ऑस्टिन बटलर को। किसे? ऑस्टिन बटलर को सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का। और अस्सीवां गोल्डन ग्लोब में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री केंट ब्लेस्टैन, केट ब्लैंचेट। और सर्वश्रेष्ठ निर्देशक चुने हैं स्टीवन स्पीलबर्ग। सर्वश्रेष्ठ निर्देशक Steven Spielberg. Best song Naatu Naatu RR film के लिए, बेस्ट सॉन्ग आरआर फिल्म का आरआर को दिया गया है नाटू नाटू, है ना। उसके बाद सर्वश्रेष्ठ अभिनेता में छिहत्तरवां बाफ्टा पुरस्कार पाने वाले हैं ऑस्टिन बटलर। छिहत्तरवां पुरस्कार पाने वाले, छिहत्तरवां बाफ्टा पुरस्कार पाने वाले सर्वश्रेष्ठ अभिनेता। और सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री हैं केंट ब्लेचर्ट, ब्लेंचेट। और सर्वश्रेष्ठ निर्देशक, सर्वश्रेष्ठ निर्देशक हैं एडवर्ड वर्चर, है ना, एडवर्ड वर्चर। आगे है तिरपनवा अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव। तिरपनवा अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव 2022, इसका आयोजन गोवा में किया गया। Satyajit Ray life time achievement award Carlos Saura को दिया गया। Satyajit Ray life time achievement award Carlos Saura को दिया गया। Indian film personality of the year Chiranjeevi को दिया गया। Indian film personality of the year Chiranjeevi को। यूनेस्को गांधी पुरस्कार पायम इस्कंदरी, पायम इस्कंदरी को ईरानी फिल्म नरगेसी के निर्देशक को दिया गया। बेस्ट फिल्म के, बेस्ट फिल्म के लिए गोल्डन पीकॉक पुरस्कार दिया गया है I have electric dreams, Spanish film है आई हैव इलेक्ट्रिक ड्रीम्स के लिए बेस्ट फिल्म के लिए गोल्डन पीकॉक पुरस्कार दिया गया। उसके बाद है छिहत्तरवां कांस फिल्म महोत्सव। छिहत्तरवां कांस फिल्म महोत्सव देखेंगे तो इसमें जो है पालमे डी और पुरस्कार एनाटॉमी ऑफ अ फॉल जिसके निर्देशक हैं जस्टिन ट्रायट को दिया गया। पालमे डी और पुरस्कार एनाटॉमी ऑफ अ फॉल निर्देशक जस्टिन ट्रायट को दिया गया। पचहत्तरवां कांस फिल्म महोत्सव दो हज़ार <coughs> पचहत्तरवां कांस फिल्म महोत्सव 2022, इसे भारतीय फिल्म के निर्माता है शौनक सेन। कौन है? शौनक सेन। और उनके वृत्त, उनका वृत्त चित्र है all the, all that breathes. क्या है? ऑल द ब्रेथ्स के लिए दिया गया द गोल्डन आई। क्या है? द गोल्डन आई आई और ल वाइल्ड डी और पुरस्कार प्रदान किया गया, द वाइल्ड डी और पुरस्कार दिया गया है। वहीं आपका देखेंगे कि भारत देश को कंट्री ऑफ ऑनर से सम्मानित किया गया। भारत को कंट्री ऑफ ऑनर से भी सम्मानित किया गया। पैंसठवां ग्रैमी अवार्ड 2023 संगीत के क्षेत्र में दिया गया है ग्रैमी अवार्ड संगीत के क्षेत्र में, और ये दिया तीसरी बार रिकी केज को दिया गया है, तीसरी बार रिकी केज को, जो कि भारतीय म्यूजिक कंपोजर हैं। कंपोजर ने सर्वश्रेष्ठ इशारमिस एसारमिस आडियो एल्बम ऑडियो एल्बम श्रेणी में डिवाइन टाइडस डिवाइन टाइडस के लिए जीता है।
उसके बाद आगे देखेंगे यहाँ पे कि राष्ट्रीय पुरस्कार, राष्ट्रीय पुरस्कार में उनहत्तरवां राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार 2023, उनहत्तरवां राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार देखिएगा तो रॉकेटरी द नावी इम्पैक्ट सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार दिया गया है। रॉकेटरी द नावी इम्पैक्ट को उनहत्तरवां राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार दिया गया। सर्वश्रेष्ठ अभिनेता चुने गए हैं अल्लू अर्जुन पुष्पा द राइज के लिए, अल्लू अर्जुन को सर्वश्रेष्ठ अभिनेता चुना गया है। सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री चुनी गई आलिया भट्ट गंगूबाई कठियावाड़ी के लिए और कृति सेनन मिमी के लिए। ठीक है, सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री आलिया भट्ट गंगूबाई कठियावाड़ी के लिए और कृति सेनन मिमी के लिए। सर्वश्रेष्ठ निर्देशक निखिल महाजन गोदावरी के लिए, सर्वश्रेष्ठ निर्देशक निखिल महाजन गोदावरी के लिए और सर्वश्रेष्ठ हिंदी फिल्म सरदार उधम को, है ना। आगे देखते हैं अठहत्तरवां फिल्म फेयर अवार्ड 2023, अठहत्तरवां फिल्म फेयर अवार्ड दिया गया है सर्वश्रेष्ठ फिल्म का गंगूबाई कठियावाड़ी को। सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार राजकुमार राव को दिया गया है बधाई दो के लिए, राजकुमार राव को। सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री बनी आलिया भट्ट गंगूबाई कठियावाड़ी के लिए अठहत्तरवां फिल्म फेयर अवार्ड में दिया गया है अभिनेत्री में आलिया भट्ट को। और सर्वश्रेष्ठ निर्देशक चुने गए हैं संजय संजय लीला भंसाली गंगूबाई कठियावाड़ी के लिए। अड़सठवां फिल्म फेयर अवार्ड 2023 सर्वश्रेष्ठ निर्देशक संजय लीला भंसाली को दिया गया है। अब है आईफा अवार्ड 2023। आईफा अवार्ड 2023 का आयोजन आबू धाबी में किया गया। कहाँ पे? आबू धाबी में। आईफा अवार्ड में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता चुने गए हैं ऋतिक रोशन, जो कि विक्रम बेधा के लिए ऋतिक रोशन को। अभिनेत्री आलिया भट्ट ये गंगूबाई कठियावाड़ी के लिए और सर्वश्रेष्ठ निर्देशक आर माधवन, सर्वश्रेष्ठ निर्देशक आर माधवन और सर्वश्रेष्ठ फिल्म दृश्यम टू, सर्वश्रेष्ठ फिल्म दृश्यम टू को दिया गया आईफा अवार्ड। अब है Dada Saheb Phalke international film festival award 2023। Dada Saheb Dada Saheb film festival पुरस्कार में सर्वश्रेष्ठ फिल्म के लिए द कश्मीर फाइल को चुना गया, द कश्मीर फाइल को। Film of the year R R, जिसके निर्देशक हैं S S S S Rajamouli को दिया गया फिल्म ऑफ द ईयर पुरस्कार आर आर को। सर्वश्रेष्ठ अभिनेता रणबीर कपूर, सर्वश्रेष्ठ अभिनेता रणबीर कपूर ब्रह्मास्त्र के लिए। <coughs> सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री आलिया भट्ट गंगूबाई कठियावाड़ी के लिए और सर्वश्रेष्ठ निर्देशक चुने गए हैं आर बल्कि चुप के लिए, आर बल्कि चुप के लिए। अब है अन्य फिल्म पुरस्कार। अन्य फिल्म पुरस्कार में देखिएगा मेलबर्न, मेलबर्न ऑस्ट्रेलिया में आयोजित होने वाले चौदहवें भारतीय फिल्म महोत्सव में भारतीय अभिनेता कार्तिक आर्यन को भारतीय सिनेमा का राइजिंग ग्लोबल सुपरस्टार पुरस्कार दिया गया है। राइजिंग ग्लोबल सुपरस्टार पुरस्कार कार्तिक आर्यन को दिया गया है, जो कि चौदहवें भारतीय फिल्म महोत्सव में, कहाँ पे? मेलबर्न ऑस्ट्रेलिया में। 2024 में उनहत्तरवें फिल्म फेयर अवार्ड की मेजबानी गुजरात को सौंपी गई है। उनहत्तरवें फिल्म फेयर अवार्ड 2024 में होगा, इसकी मेजबानी गुजरात को सौंपी गई है। भारतीय संगीतकार अरुणा साईराम और शशांक सुब्रमण्यम को फ्रांसीसी सरकार द्वारा सेवेलियर अवार्ड से सम्मानित किया गया। भारतीय संगीतकार अरुणा साईराम को और शशांक सुब्रमण्यम को फ्रांसीसी सरकार द्वारा सेवेलियर अवार्ड से सम्मानित किया गया।
जिनेवा में आयोजित हेल्थ फॉर <coughs> सॉरी जिनेवा में आयोजित हेल्थ फॉर फिल्म फेस्टिवल में भारतीय film when climate change turn violent को डब्ल्यू एच पुरस्कार प्रदान किया गया। जिनेवा में आयोजित हेल्थ फॉर फिल्म फेस्टिवल में भारतीय film when climate change turns violent को डब्ल्यू एच ओ पुरस्कार प्रदान किया गया। नेक्स्ट है British Academy of Film and Television Arts यानी बाफ्टा। बाफ्टा द्वारा ब्रिटेन ब्रिटेन में भारतीय मूल की अभिनेत्री और लेखिका मीरा सयाल को बाफ्टा फेलोशिप पुरस्कार मिला है। किसको? मीरा सयाल को बाफ्टा फेलोशिप पुरस्कार। भारत की महान गायिका आशा भोसले को संगीत में उनके योगदान के लिए लता दीनानाथ मंगेशकर 2023 से सम्मानित किया गया। साथ ही अभिनेत्री विद्या बालन को भी यह पुरस्कार दिया गया है। आशा भोसले को और लता दीनानाथ पुरस्कार दिया गया और किन्हें? विद्या बालन को। लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को पहली बार दिया गया था, याद है ना, पहली बार। डॉक्टर प्रभा अत्रे, डॉक्टर प्रभा अत्रे महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे द्वारा Pandit Hariprasad Pandit Hariprasad Chaurasia life time achievement award से सम्मानित किया गया डॉक्टर प्रभा अत्रे को। अगला है संगीत कलानिधि पुरस्कार 2023। बॉम्बे जयश्री के प्रसिद्ध नाटक, प्रसिद्ध संगीत, प्रसिद्ध कर्नाटक संगीतज्ञ हैं। संगीत कलानिधि पुरस्कार 2023। International Federation of Film Festival Critics द्वारा पांथेर पंचाली को सर्वकालिक सर्वश्रेष्ठ भारतीय फिल्म के रूप में घोषित किया गया। International Federation of Film Festival Critics द्वारा पांथेर पंचाली को। भारतीय सिनेमा की मशहूर अभिनेत्री आशा पारेख को 2020 के, के दादा साहब फाल्के अवार्ड से सम्मानित किया गया। चलिए आगे देखते हैं पर्यावरण से संबंधित पुरस्कार। पर्यावरण से संबंधित पुरस्कार को देखेंगे। सबसे पहले देखेंगे स्वच्छ सुजल शक्ति सम्मान 2023। स्वच्छ सुजल शक्ति सम्मान 2023 जल शक्ति मंत्रालय के तहत राष्ट्रपति श्रीमती द्रौपदी मुर्मू ने छत्तीसवां महिला महिला वॉश चैंपियनशिप को स्वच्छ सुजल शक्ति सम्मान 2023 प्रदान किया। स्वच्छ सुजल शक्ति सम्मान। जल शक्ति अभियान कैच द रेन 2023 की शुरुआत की गई। जल शक्ति अभियान कैच द रेन 2023 की शुरुआत की गई, जिसका मुख्य विषय है पेयजल के लिए स्थिर स्रोत। क्या है? पेयजल के लिए स्थिर स्रोत। टैगलाइन है catch the rain where is fall when is when it falls. Tagline है catch the rain where is falls when it falls. यह पुरस्कार तीन श्रेणी में प्रदान किया जाता है। पर्यावरण पुरस्कार तीन श्रेणी में दिया जाता है। एक तो स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण के तहत, दूसरा जल जीवन मिशन और तीसरा राष्ट्रीय जल मिशन। तो स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण, स्वच्छ सॉरी जल जीवन मिशन और राष्ट्रीय जल मिशन। स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण के तहत बिहार की बबीता गुप्ता जो मुजफ्फरपुर को राष्ट्रपति पुरस्कार से पुरस्कृत किया गया। स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण के तहत बिहार की बबीता गुप्ता जो मुजफ्फरपुर की है, उन्हें राष्ट्रपति से पुरस्कृत किया गया।
चौथा राष्ट्रीय जल पुरस्कार 2022, चौथा राष्ट्रीय जल पुरस्कार 2022 ये जल शक्ति मंत्रालय द्वारा घोषित उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ द्वारा प्रदान किया गया। घोषणा की जल शक्ति मंत्रालय और जो इसका इसको प्रदान किए वो उपराष्ट्रपति। सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाला राज्य मध्य प्रदेश, इसमें चौथा राष्ट्रीय जल पुरस्कार के लिए सबसे ज़्यादा अच्छा प्रदर्शन किसी राज्य का रहा है तो वो मध्य प्रदेश का। सर्वश्रेष्ठ जिला गंजम उड़ीसा का, सर्वश्रेष्ठ जिला गंजम उड़ीसा का। सर्वश्रेष्ठ ग्राम पंचायत जगन्नाथपुरम तेलंगाना का सर्वश्रेष्ठ ग्राम पंचायत है जगन्नाथपुरम तेलंगाना का। आपदा प्रबंधन पुरस्कार, आपदा प्रबंधन पुरस्कार एक तो दिया जाता है सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2023 और एक है 2022 का। तो सबसे पहले हम 22 में देखते हैं फिर 23 को देखेंगे, ठीक है। तो सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2022 में संस्थागत श्रेणी में गुजरात आपदा प्रबंधन संस्थान को दिया गया था संस्थागत में, और व्यक्तिगत श्रेणी में प्रोफेसर विनोद शर्मा को दिया गया था 2022 में। 2022 में गुजरात आपदा प्रबंधन संस्थान और प्रोफेसर विनोद शर्मा को दिया गया। वही 2023 में सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार संस्थागत में दिया गया है उड़ीसा राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण एवं लुंगलेई फायर स्टेशन मिजोरम को। <coughs> दो संस्था को दिया गया है, उड़ीसा राज्य के आपदा प्रबंधन प्राधिकरण को और दूसरा लुंगलेई फायर स्टेशन मिजोरम को। और व्यक्तिगत श्रेणी में व्यक्ति किसी को इस बार नहीं दिया गया है, व्यक्तिगत श्रेणी में नहीं दिया गया है। अब है अन्य पर्यावरण पुरस्कार। भारत पांच भारतीय युवाओं को पांच भारतीय युवाओं को किशोर पर्यावरण कार्यकर्ता के रूप में मान्यता दी गई है, किशोर, और ये गंभीर पर्यावरणीय चुनौती से निपटने में उनके प्रयास के लिए 2023 में अंतर्राष्ट्रीय युवा इको हीरो पुरस्कार से सम्मानित किया गया। कौन सा पुरस्कार? अंतर्राष्ट्रीय युवा इको हीरो पुरस्कार से। भारतीय मूल की सात वर्षीय स्कूली छात्रा मोक्ष राय, मोक्ष राय ने पर्यावरण के क्षेत्र में मदद के लिए ब्रिटिश प्रधानमंत्री पॉइंट ऑफ लाइट पुरस्कार जीता है, पॉइंट ऑफ लाइट पुरस्कार। आईआईटी मद्रास के प्रोफेसर थलपिप्पल प्रदीप को थलपिप्पल प्रदीप को पर्यावरण तथा ऊर्जा के क्षेत्र में वैज्ञानिक अनुसंधान के लिए प्रतिष्ठित एनी अवार्ड से सम्मानित किया गया। किसको? प्रोफेसर थलपिप्पल प्रदीप को एनी अवार्ड से सम्मानित किया गया। भारतीय कंपनी अडानी ट्रांसमिशन लिमिटेड को पावर ट्रांसमिशन सेक्टर में गोल्डन पीकॉक पर्यावरण प्रबंधन पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया, गोल्डन पीकॉक से। लंदन को ग्रीन ऑर्गेनाइजेशन लंदन को ग्रीन ऑर्गेनाइजेशन सॉरी लंदन को ग्रीन ऑर्गेनाइजेशन ने शहरी और रियल एस्टेट सेक्टर श्रेणी के तहत तेलंगाना के पांच इमारतों को अंतर्राष्ट्रीय ग्रीन एप्पल पुरस्कार से सम्मानित किया गया। तेलंगाना के पांच इमारतों को अंतर्राष्ट्रीय ग्रीन एप्पल पुरस्कार से सम्मानित किया गया।
कार्बन उत्सर्जन कम करने के लिए यूके के ग्रीन ऑर्गेनाइजेशन ने चेन्नई मेट्रो रेल लिमिटेड को ग्रीन वर्ल्ड अवार्ड 2023 प्रदान किया है। किसको? चेन्नई को, चेन्नई मेट्रो को ग्रीन वर्ल्ड अवार्ड 2023 प्रदान किया है। नेक्स्ट है कि जगदीश जगदीश एस वाकन को, जगदीश एस वाकन को मन्नार की खाड़ी बायोस्फीयर रिजर्व के प्रबंधन के लिए प्रतिष्ठित यूनेस्को पुरस्कार मिशेल बैटिस अवार्ड 2023 से सम्मानित किया गया। मिशेल बैटिस अवार्ड 2023 से। बंदरगाह, नौवहन और जलमार्ग मंत्रालय ने 2022-23 में जहाज़ों के सर्वश्रेष्ठ टर्न राउंड समय के लिए कोच्चि पोर्ट अथॉरिटी को सागर श्रेष्ठ सम्मान से सम्मानित किया है। तो सागर श्रेष्ठ सम्मान से सम्मानित किया गया है कोच्चि पोर्ट अथॉरिटी को, है ना। याद रखिएगा कि जो बंदरगाह, नौवहन और जलमार्ग मंत्रालय द्वारा जहाज़ों के सर्वश्रेष्ठ टर्न राउंड के समय के लिए कोच्चि पोर्ट अथॉरिटी को सागर श्रेष्ठ सम्मान से सम्मानित किया गया। ब्राजील के अमेजॉन के आदिवासी महिला एल्सेंड्रा कोराप मुडरुक्कू, क्या नाम है? एल्सेंड्रा कोराप मुडरुक्की, जो कि ब्राजील में अमेजॉन जंगल की आदिवासी हैं, को पर्यावरण रक्षा के लिए गोल्डमैन पर्यावरण पुरस्कार 2023 दिया गया है। गोल्डमैन पर्यावरण पुरस्कार 2023 एल्सेड्रा कोराप मुडरुक्कू को दिया गया, जो ब्राजील के अमेजॉन आदिवासी हैं, अमेजॉन जंगल की आदिवासी हैं। आगे है भेल। भेल को सौर ऊर्जा में सर्वश्रेष्ठ योगदान के लिए Central Board of Irrigation and Power Award 2022 से सम्मानित किया गया भेल को। तेलंगाना में स्थित एक स्टार्टअप यानी खेती को अर्थ शॉट पुरस्कार प्रदान किया गया। अर्थ शॉट पुरस्कार खेती को दिया गया तेलंगाना में। संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण <clears throat> संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम यानी यूएनईपी ने भारतीय जीव वैज्ञानिक पूर्णिमा देवी बर्मन को आर्द्रभूमि पक्षी संरक्षण के लिए चैंपियन ऑफ the earth से सम्मानित किया है। किसको? चैंपियन ऑफ the earth किसे दिया गया? पूर्णिमा देवी को। हाल ही में हरियाणा को कृषि अनुकूल नीतियों के लिए India agri business best state award से सम्मानित किया गया। हरियाणा को India agri business best state award से सम्मानित किया गया। हिम तेंदुए के संरक्षण के लिए विटली गोल्ड अवार्ड 2023 सॉरी 2022 है ना, विटली गोल्ड अवार्ड 2022 चारुदत्त मिश्रा को दिया गया हिम तेंदुए के संरक्षण के लिए। आईयूसीएन आईयूसीएन तथा World Commission on Protected Areas UCPA द्वारा असम में स्थित ओरांग नेशनल पार्क को इंटरनेशनल रेजर अवार्ड 2022 प्रदान किया गया। इंटरनेशनल रेजर अवार्ड 2023 प्रदान किया, रेजर नहीं रेंजर है, सॉरी रेंजर अवार्ड प्रदान किया गया। हैदराबाद तेलंगाना के A I P H A I P H World Green City Award 2022 से सम्मानित किया गया हैदराबाद तेलंगाना को। वैश्विक ऊर्जा पुरस्कार 2022 ये प्रोफेसर कैसिक राजशेखर को दिया गया। प्रोफेसर कैसिक राजशेखर को विद्युत ऊर्जा के कुशल उपयोग हेतु उनके उत्कृष्ट योगदान के लिए यह पुरस्कार दिया गया। बर्लिन जर्मनी में आयोजित एक समारोह में भारतीय रेलवे को जीरो कार्बन तकनीक के सर्वश्रेष्ठ उपयोग हेतु UIC UIC International Sustainable Railway Award से सम्मानित किया गया।
संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम। <clears throat> संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम ने प्रकृति के संरक्षण हेतु डेविड एटनबरो को champion of the earth lifetime achievement award से सम्मानित किया है। आगे है सौंदर्य के क्षेत्र में पुरस्कार 2022-23, सौंदर्य के क्षेत्र में, तो इसे देखिएगा। सबसे पहले आयोजन देखेंगे इकहत्तरवां मिस वर्ल्ड का। इकहत्तरवां मिस वर्ल्ड 2022 में हुआ भारत में, और <clears throat> सत्तरवां जो है, सत्तरवां मिस वर्ल्ड 2021 में प्यूर्टो रिको में हुआ था, सत्तरवां, और इकहत्तरवां भी भारत में हुआ है। विजेता दिसंबर 2023 में विजेता की घोषणा की जाएगी, अभी नहीं की गई है इसकी, ठीक है। इकहत्तरवां मिस वर्ल्ड का बस आयोजन भारत में हुआ, इसको याद रखिएगा। और फिलहाल 2021 की जो मिस वर्ल्ड है उनका नाम है कैरोलिना बिलवास्का, पोलैंड की है कैरोलिना बिलवास्का, ठीक है। आगे देखिएगा कि मिस यूनिवर्स, मिस यूनिवर्स 2022, मिस यूनिवर्स 2022 बनी है आर बोनी गैब्रियल अमेरिका की, विजेता है आर बोनी गैब्रियल अमेरिका की मिस यूनिवर्स 2022 है, इकहत्तरवें नंबर की। अमेरिका में इसका आयोजन किया गया था, मतलब अमेरिका में इसका आयोजन किया गया है इकहत्तरवां। और वही सत्तरवां जो 2021 का था इजराइल में आयोजन हुआ था, हरनाज संधू पंजाब की रहने वाली थी, ये मिस यूनिवर्स बनी थी। उसके बाद है मिस नीदरलैंड, मिस नीदरलैंड 2023 रिक्की वैलेरी कोले है, पहली ट्रांसजेंडर है रिक्की वैलेरी कोले, पहली ट्रांसजेंडर है, मिस नीदरलैंड 2023 बनी है। मिसेज यूनिवर्स इंडिया 2023 ये माधुरी पटेल है महाराष्ट्र की, जो मिसेज यूनिवर्स इंडिया 2023 है। मिस अर्थ इंडिया 2023 प्रियान सेन राजस्थान की है, प्रियान सेन राजस्थान की मिस अर्थ इंडिया है। फेमिना मिस इंडिया वर्ल्ड 2023 है नंदिनी गुप्ता राजस्थान की फेमिना मिस इंडिया वर्ल्ड 2023। फेमिना मिस इंडिया वर्ल्ड 2022 सिन्नी सेठी है कर्नाटक की। <clears throat> मिसेज इंडिया वर्ल्ड 2022-23 है सरगम कौशल जम्मू कश्मीर के। और मिस डीवा यूनिवर्स 2022 में दिविती राव है कर्नाटक के, दिविती राव, दिविता राव मिस डीवा यूनिवर्स है। अब है खेल से संबंधित पुरस्कार, क्या है खेल से संबंधित पुरस्कार देखिएगा। आईसीसी पुरस्कार 2022, आईसीसी पुरस्कार 2022 को हम देखेंगे, एक मिनट। आईसीसी पुरस्कार 2022 को देखेंगे तो ICC men's cricketer of the year sir Garfield Sobers trophy के लिए बाबर आजम पाकिस्तान के विजेता बने हैं। ICC men's cricketer of the year Babar Azam Pakistan के। आईसीसी पुरुष one day cricket of the year Babar Azam है पाकिस्तान के, जो कि आईसीसी पुरुष one day cricket of the year भी है और मेंस भी है। आईसीसी महिला क्रिकेटर ऑफ द ईयर बनी है नताली सीवर ब्रंट इंग्लैंड की। नताली सीवर ब्रंट जो है इंग्लैंड की, ये आईसीसी महिला क्रिकेट ऑफ द ईयर बनी है। राचेल हियो फिलिप ट्रॉफी ने दिया गया है, राचेल हियो फिलिप ट्रॉफी दिया गया है।
आईसीसी महिला one day cricket of the year, ICC महिला one day cricket of the year Natalie Sciver Brunt England की बनी है। उसके बाद ICC men's test cricket of the year, ICC men's test of cricket of the year Ben Stokes चुने गए हैं। कौन? बेन स्टोक्स, इंग्लैंड के। ICC emerging women cricket of the year Renuka Singh है भारत की। रेणुका सिंह भारत की emerging women cricket of the year चुनी गई है आईसीसी के। ICC emerging men's cricketer of the year है मार्को जानसन, जो कि दक्षिण अफ्रीका के हैं, मार्को जानसन। ये ICC emerging men's cricket of the year चुने गए हैं। ICC men's T twenty international cricket of the year चुने गए हैं सूर्य कुमार यादव, जो कि भारत के हैं। ICC men's T twenty international cricket of the year चुने गए हैं सूर्य कुमार यादव। आईसीसी महिला T twenty international cricket of the year Tahlia McGrath Australia की हैं, ताहलिया मैकार्थ ऑस्ट्रेलिया की। और ICC umpire of the year David Shepherd है, ट्रॉफी विजेता, इन्होंने दिया गया है डेविड शेफर्ड ट्रॉफी, जो कि ICC umpire of the year चुने गए हैं। रिचर्ड एलिंगवर्थ, इनका नाम क्या है? रिचर्ड एलिंगवर्थ, ये इंग्लैंड के हैं। रिचर्ड एलिंगवर्थ कहाँ के? इंग्लैंड के। उसके अलावा इधर देखेंगे कि लॉरियल्स वर्ल्ड स्पोर्ट्स पुरस्कार 2023, लॉरियल्स वर्ल्ड स्पोर्ट्स पुरस्कार 2023, Laureus sports man of the year Lionel Messi को चुना गया, जो अर्जेंटीना की है, लियोनल मेसी। और Laureus sports woman of the year Shelly Ann Fraser Pryce Jamaica के हैं। कौन है? Laureus sports woman of the year Jamaica की बनी है Shelly Ann Fraser Pryce Jamaica की। और मैन में बने हैं लियोनल मेसी अर्जेंटीना के खिलाड़ी। विजडन क्रिकेट्स अवार्ड 2023, विजडन क्रिकेट अवार्ड 2023 में Wisden cricketers of the year Harmanpreet Kaur बने हैं भारत के Harmanpreet Kaur Wisden cricketer of the year चुने गए हैं। और यह अवार्ड पाने वाले पहले भारतीय महिला क्रिकेटर हैं ये, यह अवार्ड पाने वाली पहली भारतीय महिला हरमनप्रीत कौर हैं। Wisden T twenty cricket of the year Surya Kumar Yadav चुने गए हैं भारत से। T twenty cricket of the year में सूर्य कुमार यादव भारत के। Leading cricketer in the world पुरुष में, leading cricketer in the world पुरुष में बेन स्टोक्स है इंग्लैंड के। और leading leading cricketer in the world महिला में बेथ मीनू है ऑस्ट्रेलिया की, बेथ मीनू। अब है FIFA player of the year, FIFA player of the year 2022 सर्वश्रेष्ठ पुरुष खिलाड़ी हैं लियोनल मेसी हैं अर्जेंटीना की हैं। सर्वश्रेष्ठ पुरुष खिलाड़ी लियोनल मेसी अर्जेंटीना के। और सर्व सबसे सर्वश्रेष्ठ महिला खिलाड़ी है एलेक्सिया पुटलेस स्पेन की।
उसके बाद है A I double F award 2023। A I double F award 2023 में ए I double F पुरुष footballer of the year Lalianzu Chhangte Mizoram के चुने गए हैं। ललियांजू चांगटे मिजोरम के ए I double F पुरुष फुटबॉलर ऑफ द ईयर चुने गए हैं। और महिला में मनीषा कल्याण है। सर्वश्रेष्ठ पुरुष कोच बने हैं Clifford Miranda. Clifford Miranda जो है वो सर्वश्रेष्ठ पुरुष कोच चुने गए हैं ए I double F award 2023 में। अब है नोबेल पुरस्कार विजेता 2022। नोबेल पुरस्कार विजेता 2022 को देखिएगा तो भौतिकी में नोबेल पुरस्कार दिया गया है एलेन एस्पेक्ट फ्रांस के, एलन एस्पेक्ट फ्रांस के, जॉन एफ क्लाउंजर यूएसए के, एंटोन जिलिंगर ऑस्ट्रेलिया के। ये तीन व्यक्ति को जो है भौतिकी में नोबेल पुरस्कार दिया गया है, Alain Aspect, John F Clauser, Anton Zeilinger. और इन्हें दिया गया है इनके प्रयोग उलझे हुए फोटोन के प्रयोग के लिए, बेल असमानताओं के उल्लंघन की स्थापना और अग्रणी क्वांटम सूचना विज्ञान के लिए इन तीनों को भौतिकी में नोबेल पुरस्कार दिया गया। अब है साहित्य का। साहित्य में दिया गया है एनी अर्नॉक्स जो फ्रांस के हैं। साहित्य में एक ही व्यक्ति को दिया गया है, एनी अर्नॉक्स को फ्रांस के हैं। और इनकी जो इसके साहस और नैदानिक तीक्ष्णता के लिए दिया गया था, जो इस जिसके साथ वह व्यक्तिगत स्मृति की जड़ों, व्यवस्थाओं और सामूहिक प्रतिबंधों को उजागर करती हैं। उसके बाद है रसायन विज्ञान। रसायन विज्ञान में भी तीन व्यक्ति को दिया गया है। कैरोलिन आर वर्टोजी यूएसए के हैं, Caroline R Bertozzi, Morten Meldal Denmark के हैं, के वेरी शार्पलेस यूएसए के हैं। और इन्हें दिया गया है क्लिक केमिस्ट्री और बायो ऑर्थोगोनल केमिस्ट्री के विकास के लिए कैरोलिन आर बर्टोजी को। और शार्पलेस दो नोबेल पुरस्कार जीतने वाले पांचवें व्यक्ति हैं शार्पलेस। उन्होंने दो हज़ार इक्कीस, दो, सॉरी, दो हज़ार एक में रसायन विज्ञान का नोबेल जीता था, 2001 में भी। चिकित्सा, चिकित्सा में दिया गया है स्वाते पाबो को, जो कि स्टॉकहोम स्वीडन के हैं। स्वाते पाबो इन्हें दिया गया है। और ये जो है विलुप्त होमोनिन और मानव विकास के जीनोम से संबंधित उनकी खोज के लिए दिया गया है चिकित्सा में स्वाते पाबो को नोबेल पुरस्कार। शांति में, शांति में भी दिया गया है दो संस्था और एक व्यक्ति को, एल एस बियालस्की बेलारूस के, मेमोरियल रूस को और centre for civil liberties Ukraine को, सभी को जो है आपको दिया गया है शांति का नोबेल पुरस्कार। एक व्यक्ति एल एस बियालास्की हैं और दो संस्था है, मेमोरियल रूस का है और centre for civil liberties Ukraine का। इसमें रूसी मानवाधिकारी संगठन मेमोरियल की स्थापना उन्नीस सौ सतासी में पूर्व सोवियत संघ में मानवाधिकार कार्यकर्ताओं द्वारा की गई थी और यूक्रेन में मानवाधिकार और लोकतंत्र को आगे बढ़ाने के उद्देश्य से 2007 में कीव में सेंटर फॉर सिविल लिबर्टीज की स्थापना की गई थी। उसके बाद है अर्थशास्त्र। अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार पाने वाले भी तीन व्यक्ति हैं, बेन एस बर्नाके जो कि यूएसए के हैं, बे, Ben S Bernanke, Douglas W Diamond USA के हैं, डगलस डब्ल्यू डायमंड, और फिलिप एच डाइविंग ये यूएसए के हैं। इन्हें बैंकों और वित्तीय संकटों पर शोध के लिए दिया गया।
अब है अन्य महत्वपूर्ण पुरस्कार। अन्य महत्वपूर्ण पुरस्कार में सबसे पहले है लोकमान्य तिलक की 103वीं पुण्यतिथि के अवसर पर पुणे में तिलक मेमोरियल ट्रस्ट द्वारा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को लोगों में देशभक्ति की भावना का प्रचार करने के लिए प्रतिष्ठित लोकमान्य तिलक राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया। किसे? तो याद रखिएगा कि लोकमान्य तिलक की 103वीं जयंती के अवसर पर मोदी जी को जो है तिलक मेमोरियल ट्रस्ट के द्वारा लोकमान्य तिलक राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया। उसके बाद है ब्रिटेन। ब्रिटेन के प्रसिद्ध बाल लेखक माइकल रोसेन को पेन पेन पिंटर पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया। माइकल रोसेन को, जो ब्रिटेन के हैं। राष्ट्रीय खनिज विकास निगम एनएमडीसी, एनएमडीसी को खनिज विकास तथा नियोगिता ब्रांड ब्रांड के लिए एसोचेम पुरस्कार से सम्मानित किया गया। अरुंधति राय को आज़ादी के फ्रेंच अनुवाद के लिए 45वां यूरोपीय निबंध पुरस्कार 2023 लाइफ टाइम अचीवमेंट के लिए सम्मानित किया गया है। अरुंधति राय को क्यों दिया गया? तो आज़ादी के फ्रेंच अनुवाद के लिए फोर्टी फिफ्थ यूरोपीय निबंध पुरस्कार 2023 लाइफ टाइम अचीवमेंट के लिए सम्मानित किया गया। भारतीय मूल के ब्रिटिश अमेरिकी लेखक सलमान रुश्दी, जो कि भारतीय मूल के अमेरिकी लेखक हैं, जर्मन बुक ट्रेड ने 2023 के लिए जर्मन शांति पुरस्कार से सम्मानित किया है सलमान रुश्दी को जर्मन शांति पुरस्कार। उसके बाद है एनटीपीसी कंपनी, भारत की बिजली उत्पादन कंपनी जो एनटीपीसी लिमिटेड को टीम मार्क्समैन, क्या है, मार्क्समैन द्वारा 2023-24 का भारत का सबसे पसंदीदा कार्यस्थल पुरस्कार दिया गया है। इंग्लैंड के विंडसर विंडसर में आयोजित वार्षिक इंडिया यूके अवार्ड्स में भारतीय महिला मुक्केबाज मैरी कॉम को global Indian icon of the year से सम्मानित किया गया है। किसको? तो मैरी कॉम को ग्लोबल इंडियन आइकॉन अवार्ड से सम्मानित किया गया है। साथ ही Elizabeth the golden age film, क्या है, Elizabeth the golden age film के निर्देशक शेखर कपूर को लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड तथा लंदन में स्थित नेहरू सांस्कृतिक केंद्र को ब्रिटेन भारत पुरस्कार से सम्मानित किया गया। तो Elizabeth the golden age film के निर्देशक शेखर कपूर को life time achievement award, London स्थित नेहरू सांस्कृतिक केंद्र को ब्रिटेन भारत पुरस्कार से सम्मानित किया गया। अडानी ग्रुप के संस्थापक कौन है? गौतम अडानी। गौतम अडानी को उन्नीस सौ तिरासी में विश्व कप जीतने वाले टीम इंडिया को सम्मानित करने के लिए अडानी डे नामक अडानी डे नामक कार्यक्रम आयोजित किया गया किया आयोजित किया। साथ ही जीतेंगे हम अभियान की भी शुरुआत की। भारत के प्रसिद्ध गायक और संगीतकार शंकर महादेवन को इंग्लैंड में बर्मिंघम सिटी यूनिवर्सिटी द्वारा डायरेक्टेड की मानव उपाधि से सम्मानित किया गया है। शंकर महादेवन को डायरेक्टेड की उपाधि से। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति ने विश्व स्वास्थ्य संगठन के महानिदेशक डॉक्टर टेड्रोस घेब्रेयसस को कोविड महामारी के दौरान टोक्यो ओलंपिक 2020 को सफल बनाने उनके योगदान के लिए ओलंपिक ऑर्डर से सम्मानित किया है। ओलंपिक ऑर्डर से।
India smart cities award contest के चौथे चरण में इंदौर ने best national smart city award 2022 जीता है। याद रखिएगा कि India smart cities award contract के चौथे संस्करण में इंदौर ने best national smart city award 2022 जीता है। इंदौर के बाद सूरत और आगरा दूसरे और तीसरे नंबर पर है, सूरत और आगरा। उसके बाद आता है ब्रिटेन के प्रधानमंत्री ऋषि सुनक ने यूके इंडिया वीक 2023 कार्यक्रम में द्वितीय विश्व युद्ध में लड़ने वाले जीवित सिख सैनिक राजमिंदर सिंह भट्ट को पॉइंट्स ऑफ लाइफ टाइम सम्मान से सम्मानित किया है। ब्रिटेन के प्रधानमंत्री ऋषि सुनक ने यूके इंडिया वीक 2023 में कार्यक्रम में द्वितीय विश्व युद्ध में लड़ने वाले जीवित सिख सैनिक राजमिंदर सिंह भट्ट को पॉइंट्स ऑफ लाइट सम्मान से सम्मानित किया। आगे है स्वयं सहायता समूह के जरिए महिलाओं के उत्थान के लिए जम्मू कश्मीर ग्रामीण आजीविका मिशन को गोल्डन श्रेणी में state of governance India, state of governance India 2047 theme के साथ स्कॉच पुरस्कार से सम्मानित किया गया, स्कॉच पुरस्कार से। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने नई दिल्ली में, द्रौपदी मुर्मू ने नई दिल्ली में 9 राज्य सचिवों तथा 68 जिला कलेक्टरों को एवं राजस्व निबंधन पदाधिकारी को डिजिटल लैंड रिकॉर्ड्स के लिए भूमि सम्मान से सम्मानित किया, भूमि सम्मान से। हाल ही में यूनेस्को ने मुंबई के भायखला, भायखला रेलवे स्टेशन को एशिया प्रशांत सांस्कृतिक विरासत पुरस्कार से सम्मानित किया है। हाल ही में महाराष्ट्र सरकार ने उद्योगपति रतन टाटा को पहला उद्योग रत्न, हाल ही में महाराष्ट्र सरकार ने उद्योगपति रतन टाटा को पहला उद्योग रत्न अवार्ड प्रदान करने की घोषणा की। अमेरिकी श्रम विभाग ने चेन्नई की वकील और कार्यकर्ता ललिता नटराजन को बाल श्रम उन्मूलन के लिए 2023 का इकबाल मसीह पुरस्कार से सम्मानित किया है। तो इकबाल मसीह पुरस्कार से दिया गया है, सम्मानित किया गया है ललिता नटराजन को, जो कि अमेरिका श्रम विभाग ने चेन्नई की वकील कार्यकर्ता है ये ललिता नटराजन, इन्हें दिया गया है। नेक्स्ट है लंदन में सेंट्रल बैंकिंग अवार्ड में भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर शक्तिकांत दास को 2023 के लिए governor of the year award से सम्मानित किया गया है। शक्तिकांत दास को गवर्नर ऑफ द ईयर से सम्मानित किया गया है। अगला है भारतीय मूल के वैज्ञानिक जोईता गुप्ता, क्या नाम है इनका? जोईता गुप्ता को डच विज्ञान में उत्कृष्ट योगदान के लिए स्पिनोजा पुरस्कार से सम्मानित किया गया, स्पिनोजा पुरस्कार से। लोकसभा के पूर्व सांसद पंडित रामकिशन को समाजवाद में उनके योगदान के लिए नई दिल्ली में शताब्दी पुरुष मैन ऑफ द सेंचुरी से सम्मानित किया गया है पंडित रामकिशन को। चंडीगढ़ के पशुपालन एवं मत्स्य पालन विभाग को पशुओं के मेडिकल रिकॉर्ड के कंप्यूटरीकरण तथा ई गवर्नेंस के लिए स्कॉच सिल्वर अवार्ड 2023 से सम्मानित किया गया, स्कॉच सिल्वर अवार्ड 2023 से।
संसदीय कार्य मंत्रालय द्वारा आयोजित 24वीं राष्ट्रीय युवा संसद प्रतियोगिता 2022-23 में जवाहर नवोदय विद्यालय नदिया पश्चिम बंगाल पटना क्षेत्र ने प्रथम स्थान प्राप्त किया है। याद रखिएगा कि संसदीय कार्य मंत्रालय द्वारा आयोजित 24वीं राष्ट्रीय युवा संसद प्रतियोगिता 2023 में जवाहर नवोदय विद्यालय नदिया पश्चिम बंगाल पटना क्षेत्र ने प्रथम स्थान प्राप्त किया है। भारत के पूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने उत्तर प्रदेश को भयमुक्त बनाने के लिए मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को भारत रत्न डॉक्टर अंबेडकर पुरस्कार से सम्मानित किया है। योगी आदित्यनाथ को क्यों? क्योंकि भयमुक्त बनाने के लिए। लंदन में भारतीय विद्या भवन केंद्र के निर्देशक एवं संस्कृत विद्वान डॉक्टर एम एन नंद कुमार को ब्रिटेन में भारतीय शास्त्रीय कलाओं में उनके योगदान के लिए किंग चार्ल्स तृतीय द्वारा मानद एमबीई से सम्मानित किया गया। लंदन में भारतीय विद्या भवन केंद्र के निर्देशक संस्कृत विद्वान डॉक्टर एम एन नंद कुमार को ब्रिटेन में भारतीय शास्त्रीय कलाओं में उनके योगदान के लिए किंग चार्ल्स तृतीय द्वारा मानद एमबीई से सम्मानित किया गया। आगे है 26 अप्रैल 2023 को रैमन मैग्सेसे अवार्ड फाउंडेशन द्वारा दलाई लामा को तिब्बती समुदाय के पवित्र धर्म की रक्षा करने हेतु उन्नीस सौ उनसठ के रैमन मैग्सेसे पुरस्कार से सम्मानित किया गया, जो कि 1959 का पुरस्कार था। और इस अवार्ड के लिए उन्हें उन्नीस सौ उनसठ में ही चुना गया था, जो चौंसठ वर्ष बाद उन्हें यह पुरस्कार मिला है। आगे है पोलैंड में मानवाधिकार की रक्षा के लिए, पोलैंड में मानवाधिकार की रक्षा के लिए यूक्रेन के राष्ट्रपति जेलेंस्की को पोलैंड के सर्वोच्च सम्मान order of the white eagle से सम्मानित किया गया, व्हाइट ईगल से, जो कि पोलैंड का सम्मान है। वाशिंगटन डीसी क्या है? वाशिंगटन डीसी यूएसए में आयोजित वर्ल्ड वैक्सीन कांग्रेस 2023 में सर्वश्रेष्ठ वैक्सीन उत्पाद के लिए हैदराबाद को हैदराबाद की वैक्सीन निर्माता कंपनी भारत बायोटेक को प्रोसेस डेवलपमेंट अवार्ड से सम्मानित किया गया है। तो प्रोसेस डेवलपमेंट अवार्ड दिया गया है हैदराबाद की वैक्सीन निर्माता कंपनी भारत बायोटेक को। भारतीय वायुसेना के विंग कमांडर दीपिका मिश्रा को मध्य प्रदेश में बाढ़ के दौरान आपदा राहत अभियान के दौरान असाधारण साहस के लिए वायुसेना पदक यानी वीरता से सम्मानित किया गया और यह वीरता पुरस्कार पाने वाली भारतीय वायुसेना की पहली महिला अधिकारी बन चुकी है। कौन? तो इनका नाम है, इनका नाम क्या है? तो ये जो इनका नाम है दीपिका मिश्रा। पीएम गति शक्ति, पीएम गति शक्ति राष्ट्रीय मास्टर प्लान, पीएम गति शक्ति राष्ट्रीय मास्टर प्लान को लोक प्रशासन में उत्कृष्टता के लिए पुरस्कार प्रदान किया गया। पीएम गति शक्ति पहल की शुरुआत अक्टूबर 2021 में विभिन्न क्षेत्रों में बुनियादी ढांचे के विकास के लिए की गई थी।
आगे है भारतीय अमेरिकी नी, नीली बेंदापुरी। नीली बेंदापुरी को अमेरिका में शिक्षा के क्षेत्र में महत्वपूर्ण योगदान के लिए इमिग्रेंट अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया गया है। अमेरिकी नीली बेंदापुरी को इमिग्रेंट अचीवमेंट अवार्ड से, और वो अमेरिका में पेन स्टेट यूनिवर्सिटी की अध्यक्ष हैं। पेन यूनिवर्सिटी के अध्यक्ष हैं कौन? तो नीली बेंदापुरी। आगे है Telugu association of London. Telugu association of London ने भारत के breast surgeon doctor Raghuram Pilar Pilar Sethi को लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार सम्मान से सम्मानित किया और डॉक्टर रघुराम ने नवीनतम उपायों को लागू कर ब्रेस्ट कैंसर के इलाज के लिए परिवर्तन लाए। डॉक्टर रघुराम ने ब्रेस्ट कैंसर के इलाज में परिवर्तन लाए। वैश्विक परिवहन क्या है? वैश्विक परिवहन कंपनी फेडेक्स, फेडेक्स जो अमेरिकी कंपनी है फेडेक्स के सीईओ राज सुब्रमण्यम को प्रवासी भारतीय सम्मान से सम्मानित किया गया है। प्रवासी भारतीय सम्मान किसे दिया गया? तो फेडेक्स कंपनी के सीईओ राज सुब्रमण्यम को। और यह पुरस्कार भारतीय विदेशवासियों को दिया जाता है जो विदेश में विभिन्न क्षेत्रों में अपना योगदान दे रहे हैं। ठीक है, आगे अगला है कि केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने समाज सुधारक दत्तात्रेय नारायण, दत्तात्रेय नारायण धर्माधिकारी जो कि अप्पा साहब धर्माधिकारी के नाम से भी जाने जाते हैं, को महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार से सम्मानित किया गया। भारतीय अमेरिकी गणितज्ञ सांख्यिकीविद सी राधाकृष्ण राव को सांख्यिकी का 2023 का अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार प्रदान किया गया। तो सांख्यिकी का 2023 अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार सी राधाकृष्णन राव को दिया गया और इस पुरस्कार को सांख्यिकी का नोबेल पुरस्कार भी कहा जाता है। सार्बिया और सूरीनाम की यात्रा के दौरान राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को सूरीनाम के सर्वोच्च नागरिक सम्मान grand order of the honour sorry grand honour of the chain of the yellow star, क्या है? Grand order of the chain of the yellow star से सम्मानित किया गया है राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को। सूरीनाम का यह सर्वोच्च नागरिक सम्मान है और यह पुरस्कार पाने वाली वो पहली भारतीय बन गई हैं। कौन? मुर्मू। आगे है संयुक्त राष्ट्र ने ईरान के जेल में बंद तीन महिला पत्रकारों नीलोफर हामिदी, नीलोफर हामिदी, इलाहे मोहम्मदी और नरगिस मोहम्मदी को संयुक्त राष्ट्र प्रेस स्वतंत्रता पुरस्कार से सम्मानित किया है। भारत फ्रांस के बीच व्यापारिक संबंध को बढ़ाने के लिए टाटा समूह के अध्यक्ष एन चंद्रशेखरन को फ्रांस के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार Chevalier de Chevalier de la Legion d'Honneur से सम्मानित किया गया। Chevalier de la Legion order से सम्मानित किया गया है फ्रांस के सर्वोच्च नागरिक सम्मान से। प्रशांत महासागर में स्थित द्वीपीय देश पापुआ न्यू गिनी, प्रशांत महासागर में स्थित द्वीपीय देश पापुआ न्यू गिनी तथा फिजी ने भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को देश के सर्वोच्च सम्मान से सम्मानित किया है। आगे है भारत ऑस्ट्रेलिया द्विपक्षीय संबंध को मजबूत करने के लिए भारतीय उद्योगपति रतन टाटा को ऑस्ट्रेलिया के सर्वोच्च नागरिक सम्मान ऑर्डर ऑफ ऑस्ट्रेलिया से सम्मानित किया गया है। रतन टाटा को ऑर्डर ऑफ ऑस्ट्रेलिया से।
भारतीय मूल के नोबेल पुरस्कार विजेता प्रोफेसर वेंकी राधाकृष्णन को वेंकी राधाकृष्णन को यूके के ऑर्डर ऑफ मेरिट से सम्मानित किया गया। यूके के ऑर्डर ऑफ मेरिट से सम्मानित किया गया। भारतीय मूल के सिख स्वयंसेवक अमर सिंह को New South Wales Australian of the year award 2023 से सम्मानित किया गया। अमर सिंह जो कि भारतीय मूल के सिख स्वयंसेवक हैं अमर सिंह, और इन्हें New South Wales Australian of the year award 2023 से सम्मानित किया गया। उन्हें यह अवार्ड बाढ़, जंगल की आग और महामारी के दौरान समुदाय का समर्थन करने के लिए दिया गया। अगला है कि पूर्व प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंह को आर्थिक और राजनीतिक जीवन में उनके योगदान के लिए लंदन के इंडिया यूके अचीवर्स और ऑनर्स द्वारा लाइफ टाइम अचीवमेंट से सम्मानित किया गया है। भारतीय उद्योगपति डॉक्टर स्वाति पीरामल डॉक्टर स्वाति पीरामल को भारत फ्रांस संबंधों को मजबूत करने और उनके योगदान के लिए फ्रांस के सर्वोच्च नागरिक सम्मान Knight of the Legion of Honour से सम्मानित किया गया। नेक्स्ट है लंदन। लंदन में आयोजित विश्व बैंकिंग शिखर सम्मेलन में केनरा बैंक ने भारत खंड के लिए बैंकर्स ऑफ द ईयर पुरस्कार 2022 जीता है। बैंकर्स ऑफ द ईयर पुरस्कार 2022 केनरा बैंक ने जीता है। यूनेस्को ने एशिया प्रशांत पुरस्कार समारोह 2022 में छत्रपति शिवाजी महाराज वास्तु संग्रहालय को सांस्कृतिक विरासत संरक्षण के लिए ऑर्डर ऑफ एक्सीलेंस से सम्मानित किया है। तो याद रखिएगा कि जो छत्रपति शिवाजी महाराज वास्तु संग्रहालय को सांस्कृतिक विरासत संरक्षण के लिए ऑर्डर ऑफ एक्सीलेंस से सम्मानित किया गया है। आगे है, अगला है कि सऊदी अरब। सऊदी अरब में आयोजित Red Sea International Film Festival में भारतीय अभिनेता शाहरुख खान को ग्लोबल आइकन अवार्ड से सम्मानित किया गया है। ग्लोबल आइकन अवार्ड से शाहरुख खान को। आगे है भारतीय सेना के प्रमुख। भारतीय सेना के प्रमुख जनरल मनोज पांडे को भारत और फ्रांस के बीच सैन्य सहयोग बढ़ाने के लिए Paris of guard of honour से सम्मानित किया गया। तो पेरिस में, सॉरी, पेरिस में दिया गया है। पेरिस में गार्ड ऑफ ऑनर से किसे सम्मानित किया गया? तो जनरल मनोज पांडे को भारत और फ्रांस के बीच सैन्य सहयोग बढ़ाने के लिए दिया गया। अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक शोध पत्रिका सेंट्रल बैंकिंग सेंट्रल बैंकिंग द्वारा 2023 के लिए गवर्नर ऑफ द ईयर की उपाधि से आरबीआई के गवर्नर शक्तिकांत दास को सम्मानित किया गया है। भारत के, भारत सरकार के पर्यटन मंत्रालय ने आईटीवी आईटीवी बर्लिन 2023 में आयोजित टीवी या cinema commercial international and country international की श्रेणी के लिए international golden city gate tourism award 2023 में गोल्डन और सिल्वर स्टार पुरस्कार हासिल किया है। याद रखिएगा कि जो भारत सरकार के पर्यटन मंत्रालय ने आईटीवी बर्लिन 2023 में आयोजित टीवी या cinema commercial international and country international की श्रेणी के लिए international golden city gate tourism award 2023 में गोल्डन और सिल्वर स्टार पुरस्कार हासिल किया है।
प्रित्जर आर्किटेक्चर पुरस्कार 2023, प्रित्जर आर्किटेक्चर पुरस्कार 2023 ये सर डेविड एलन चिपरफील्ड को दिया गया। सर डेविड एलन चिपरफील्ड को यह पुरस्कार दिया गया। आगे देखते हैं, आगे देखेंगे तो अगला है कि आठवें राष्ट्रीय फोटोग्राफी पुरस्कार समारोह नई दिल्ली में सिप्रा दास को लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार से सम्मानित किया गया। सिप्रा दास को। आईआईटी इंदौर के नियति नियति तोतला और नीला कल्पेश कुमार, क्या है, नील कल्पेश कुमार पारिक को मिस्र के राष्ट्रपति अब्दुल फताह अल सिसी द्वारा the globe best the global best M government award से सम्मानित किया गया। मतलब कि आईआईटी इंदौर के नियाति नियाति तोतला और नील कल्पेश कुमार पारिक को मिस्र के राष्ट्रपति अब्दुल फताह अल सिसी द्वारा the global best M government award से सम्मानित किया गया। आगे है भारतीय अमेरिकी नताशा पेरियानगम, क्या है, नताशा पेरियाननायगम ने दुनिया की सबसे प्रतिभाशाली छात्रा का खिताब जीता है। नताशा। कंप्यूटर वैज्ञानिक हरि बालकृष्णन को मार्कोनी पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया। हरि बालकृष्णन को मार्कोनी पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया। उड़ीसा के शिक्षक एवं सामाजिक कार्यकर्ता डॉक्टर महेंद्र कुमार मिश्र को बांग्लादेश के ढाका में प्रधानमंत्री शेख हसीना द्वारा अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। डॉक्टर महेंद्र कुमार मिश्र को मातृभाषा पुरस्कार। प्रतिभा विकास के क्षेत्र में उद्यम सफलता प्रदर्शित करने के लिए एसोसिएशन फॉर टैलेंट डेवलपमेंट यानी ईडीटी, ईडीटी यूएसए द्वारा एनटीपीसी को लगातार छठे वर्ष एडीटी सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार 2023 एनटीपीसी को दिया गया। एडीटी सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार छठे वर्ष दिया गया है। आगे है प्रसिद्ध चिकित्सक डॉक्टर तपन सौकिया, तकन तपन सौकिया असम के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार असम वैभव से सम्मानित किए गए हैं। भारत के सीजेआई सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ को हार्वर्ड लॉ स्कूल सेंटर द्वारा अवार्ड फॉर ग्लोबल लीडरशिप से सम्मानित किया गया है डीवाई चंद्रचूड़ को, जो कि भारत के सीजेआई है। आगे है भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान मद्रास आईआईटी मद्रास, आईआईटी मद्रास को 2021 से 22 तक के लिए राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा पुरस्कार से सम्मानित किया गया, राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा पुरस्कार से। नेक्स्ट है अंचार्क नानसेन पुरस्कार 2022। अंचार्क नानसेन पुरस्कार 2022 पूर्व जर्मन चांसलर एंजेला मार्कर को अपने कार्यकाल के दौरान शरणार्थियों को शरण प्रदान करने के लिए दिया गया है। शस्त्र रामानुजन पुरस्कार 2022। शस्त्र रामानुजन पुरस्कार कैलिफोर्निया विश्वविद्यालय के सहायक प्रोफेसर यूनकिंग तांग को दिया गया, यूनकिंग तांग को दिया गया।
और सखारोव पुरस्कार 2022 ये यूक्रेन के लोगों को उनकी बहादुरी के लिए दिया गया सखारोव पुरस्कार यूक्रेन के लोगों को। यात्रा लेखकों के एक वैश्विक संगठन ने पश्चिम बंगाल को संस्कृति के लिए सर्वश्रेष्ठ गंतव्य घोषित किया है। यात्रा लेखकों के एक वैश्विक संगठन ने पश्चिम बंगाल को संस्कृति के लिए सर्वश्रेष्ठ गंतव्य घोषित किया है। भारत के थल सेना प्रमुख मनोज पांडे को नेपाल की राष्ट्रपति विद्यादेवी भंडारी ने नेपाली सेना के जनरल की मानद उपाधि प्रदान की है। सिंगापुर की राष्ट्रपति ने भारतीय नौसेना के पूर्व प्रमुख एडमिरल सुनील लांबा को दोनों देश के बीच रक्षा संबंधों को मजबूत करने के लिए मेधावी सेवा पदक से सम्मानित किया है सिंगापुर के राष्ट्रपति ने। अब आता है आपका भारत की जी ट्वेंटी की अध्यक्षता के तहत जो बैठक हुई है उससे रिलेटेड। सबसे पहले भारत की अध्यक्षता के तहत होने वाले जी ट्वेंटी बैठक को देखिए। तो जी ट्वेंटी महिला सशक्तिकरण पर मंत्री स्तरीय बैठक, महिला सशक्तिकरण पर जो मंत्री स्तरीय बैठक हुआ था अगस्त 2023 में गांधीनगर गुजरात में किया गया। कहाँ पे किया गया? गांधीनगर गुजरात में किया गया। नेक्स्ट है कि आ, सांस्कृतिक मंत्रियों की बैठक कहाँ हुई? तो सांस्कृतिक मंत्रियों की बैठक हुई वाराणसी उत्तर प्रदेश में। सांस्कृतिक मंत्रियों की बैठक उत्तर प्रदेश वाराणसी में हुआ। युवा ट्वेंटी, युवा ट्वेंटी शिखर सम्मेलन, युवा ट्वेंटी शिखर सम्मेलन ये भी वाराणसी उत्तर प्रदेश में हुआ। भ्रष्टाचार विरोधी कार्य समूह की तीसरी मंत्री स्तरीय बैठक कोलकाता में हुआ। भ्रष्टाचार विरोधी कार्य समूह की तीसरी मंत्री स्तरीय बैठक कोलकाता में। साइंस ट्वेंटी शिखर सम्मेलन कोयम्बटूर तमिलनाडु में हुआ। साइंस ट्वेंटी शिखर सम्मेलन कोयम्बटूर तमिलनाडु में। उसके बाद पर्यावरण और जलवायु मंत्रियों एवं स्थिरता कार्य समूह की चौथी बैठक आयोजित की गई चेन्नई तमिलनाडु में। चेन्नई तमिलनाडु में पर्यावरण और जलवायु मंत्रियों की स्थिरता कार्य समूह की बैठक हुई। वित्त मंत्रियों और सेंट्रल बैंक के गवर्नर की तीसरी बैठक हुई गांधीनगर गुजरात में। वित्त मंत्रियों और सेंट्रल बैंक के गवर्नर की तीसरी बैठक हुई गांधीनगर गुजरात में। पर्यटन मंत्री एवं कार्य समूह की चौथी एवं अंतिम बैठक हुई गोवा में। पर्यटन मंत्रियों एवं कार्य समूह की चौथी एवं अंतिम बैठक हुई गोवा में। शिक्षा मंत्रियों की बैठक कहाँ पे हुई? पूना महाराष्ट्र में शिक्षा मंत्रियों की बैठक हुई है पूना महाराष्ट्र में। आर्थिक एवं सामाजिक विकास मंत्रियों की बैठक आयोजित किया गया वाराणसी उत्तर प्रदेश में। आर्थिक एवं सामाजिक विकास मंत्रियों की बैठक यूपी वाराणसी में किया गया। टूरिज्म वर्किंग ग्रुप की बैठक श्रीनगर में हुई। टूरिज्म वर्किंग ग्रुप की बैठक श्रीनगर में। उसके अलावे आप देखेंगे कि भारत जी ट्वेंटी की अध्यक्षता के तहत सौवीं बैठक कहाँ किया है? तो वाराणसी उत्तर प्रदेश में सौवीं बैठक हुआ अप्रैल 2023 में। जी ट्वेंटी भारत की जो भारत की जी ट्वेंटी की अध्यक्षता के तहत सौवीं बैठक आयोजित की गई वाराणसी उत्तर प्रदेश में। विदेश मंत्री की बैठक नई दिल्ली में हुई। विदेश मंत्रियों की बैठक नई दिल्ली में।
एंटी करप्शन वर्किंग ग्रुप की पहली बैठक जो हुई थी वो गुरुग्राम हरियाणा में। एंटी करप्शन वर्किंग ग्रुप की पहली बैठक गुरुग्राम हरियाणा में। मॉडल जी ट्वेंटी की बैठक फरवरी 2023 में नई दिल्ली में हुआ। मॉडल जी ट्वेंटी बैठक नई दिल्ली में। जी ट्वेंटी शेरपा की चौथी बैठक कहाँ हुई थी? दिल्ली में। जी ट्वेंटी शेरपा की चौथी बैठक दिल्ली में हुई थी। शेरपा की तीसरी बैठक हम्पी कर्नाटक में हुआ था। शेरपा की तीसरी बैठक हम्पी कर्नाटक में। शेरपा की दूसरी बैठक केरल में हुई। शेरपा की दूसरी बैठक केरल में और शेरपा की पहली बैठक हुई उदयपुर राजस्थान में। तो ऐसे याद कीजिएगा कि शेरपा की पहली बैठक उदयपुर राजस्थान में, दूसरी बैठक केरल में, तीसरी बैठक हम्पी कर्नाटक में और चौथी बैठक कहाँ पे हुई? तो नई दिल्ली, सॉरी दिल्ली में। ठीक है, चलिए अब आगामी बैठक या सम्मेलन को देखिए। आगामी बैठक या सम्मेलन को तो इसमें आप सबसे पहले देखने वाले हैं उन्नीसवां शिखर सम्मेलन जो होगा जी ट्वेंटी का। उन्नीसवां जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2024 में इसका आयोजन ब्राजील करेगा। कौन करेगा? ब्राजील करेगा, जो कि अठारहवां होगा भारत में। अठारहवां होगा भारत में, मतलब सॉरी अठारहवां भी वर्तमान भारत में चल रहा है, है ना। और इसका जो जी ट्वेंटी है इसका स्थापना हुआ था 26 दिसंबर 1999 को। कब? 26 दिसंबर 1999 को। इसमें कुल 19 देश और एक यूरोपियन यूनियन शामिल है, यानी टोटल 20 शामिल है। कॉप ट्वेंटी एट, कॉप ट्वेंटी एट संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन 2023 का आयोजन दुबई में किया जाएगा, दुबई में होगा। और 27 जो हुआ वो शर्म अल शेख मिस्र में, 27 शर्म अल शेख मिस्र में, और आगे जो होगा 28 वो दुबई संयुक्त अरब अमीरात में। इसकी पहली बैठक उन्नीस सौ पंचानवे में जर्मनी के बर्लिन में आयोजित की गई थी। कॉप ट्वेंटी, कॉप, कॉप की जो पहली बैठक थी वो कॉप फर्स्ट जो हुआ था, है ना। चौबीसवां एससीओ शिखर सम्मेलन ये कजाकिस्तान में होगा। चौबीसवां एससीओ शिखर सम्मेलन 2023 कजाकिस्तान में होगा। फोर्टी ट्वेंटी थ्रीवा तेईसवां जो हुआ था वो भारत में, तेईसवां भारत में। और एससीओ का स्थापना 15 जून 2001 को किया गया। एससीओ का स्थापना 15 जून 2001 को। इसमें कुल 9 देश हैं, जिसका मुख्यालय बीजिंग है। एससीओ का मुख्यालय बीजिंग। पचासवां जी सेवन शिखर सम्मेलन 2024, पचासवां जी सेवन शिखर सम्मेलन 2024 ये होगा आपका कहाँ? तो इसका आयोजन किया जाएगा ये इटली में। कहाँ किया जाएगा? इटली में किया जाएगा। और फोर्टी नाइनवा होगा जापान में। फोर्टी नाइनवा कहाँ पे हुआ? जापान में हुआ। और जी सेवन का स्थापना 1975 में किया गया। जी सेवन का स्थापना 1975 में किया गया। और इसमें जो है कुल 7 देश सम्मिलित हैं। कितना? 7 देश। आगे है बयालीसवां और तैंतालीसवां आसियान शिखर सम्मेलन इंडोनेशिया में। बयालीसवां और तैंतालीसवां आसियान शिखर सम्मेलन इंडोनेशिया में आयोजित किया गया, मतलब किया जाएगा। और चालीसवां और इकतालीसवां कंबोडिया में हुआ। चालीसवां और इकतालीसवां कंबोडिया में। उसके बाद आसियान शिखर सम्मेलन का स्थापना हुआ था उन्नीस सौ सड़सठ में। कब हुआ था? उन्नीस सौ सड़सठ में। कुल इसमें 10 देश सम्मिलित हैं, 10 देश सम्मिलित हैं। इसका मुख्यालय जकार्ता इंडोनेशिया में है आसियान का।
तैंतीसवां नाटो शिखर सम्मेलन, तैंतीसवां नाटो शिखर सम्मेलन लिथुआनिया में होगा। कहाँ पे? लिथुआनिया में। और बत्तीसवां जो हुआ है वो मैड्रिड स्पेन में बत्तीसवां हुआ। और तैंतीसवां नाटो शिखर सम्मेलन का आयोजन 1949 में इसका स्थापना हुआ था। नाटो का स्थापना उन्नीस सौ उनचास में हुआ था। कुल 31 देश इसमें सम्मिलित हैं। नाटो में 31 देश हैं। नाटो का मुख्यालय ब्रुसेल्स बेल्जियम में है। नाटो का मुख्यालय ब्रुसेल्स बेल्जियम में। उन्नीसवां नैम शिखर सम्मेलन 2023, उन्नीसवां ये युगांडा में होगा उन्नीसवां। और अठारहवां 2019 में बाकू में हुआ था, अजरबैजान बाकू में उन्नीसवां अठारहवां हुआ था। नैम का स्थापना 1961 में किया गया और 120 देश इसमें सम्मिलित हैं। नाम में 1961 में इसका स्थापना हुआ, 120 देश इसमें सम्मिलित हैं। आगे है, आगे है कि सत्ताईसवां, सत्ताईसवां, सत्ताईसवां चोगम सम्मेलन 2024, सत्ताईसवां चोगम सम्मेलन 2024। तो ये चोगम का फुल फॉर्म है Commonwealth heads of government meeting, है ना। तो ये जो आपका चोगम है, ये चोगम आपका समोआ में होगा। कहाँ पे? समोआ में 2024 में। और छब्बीसवां हुआ था आपका रवांडा में, छब्बीसवां 2022 में हुआ था रवांडा में। उसके बाद ये जो आपका चोगम है इसका स्थापना 1926 में हुआ। चोगम का स्थापना 1926 में। कुल छप्पन देश इसमें सम्मिलित है और मुख्यालय इसका लंदन है। कहाँ पे? मुख्यालय लंदन है। सोलहवां ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 2024, ये भी ब्राजील में होगा। सोलहवां ब्रिक्स शिखर सम्मेलन ब्राजील में होगा। चौदहवां दक्षिण अफ्रीका में, सॉरी पंद्रहवां कहाँ हुआ? दक्षिण अफ्रीका में पंद्रहवां हुआ। सोलहवां होगा ब्राजील में। और ब्रिक्स का स्थापना 2009 में किया गया था। ब्रिक्स का स्थापना 2009 में। कुल इसमें पांच देश सम्मिलित हैं, जिसका मुख्यालय कहाँ पे है? शंघाई में इसका मुख्यालय है। अब आता है आपका राष्ट्रीय सम्मेलन 2022-23। देखिए, सब पश्चिमी क्षेत्रीय परिषद की 26वीं जो बैठक होगी वो अगस्त 2023 में हुई है गांधीनगर में। पश्चिमी क्षेत्रीय परिषद की 26वीं बैठक गांधीनगर में किया और गृह, केंद्रीय गृह एवं सहकारिता मंत्री श्री अमित शाह ने इसकी अध्यक्षता की है। पश्चिमी क्षेत्रीय परिषद की किसने किया अध्यक्षता? तो अमित शाह ने, गृह मंत्री। गांधीनगर में हुआ। 26वीं नेशनल ई गवर्नेंस कॉन्फ्रेंस ये इंदौर मध्य प्रदेश में हुआ। 26वीं national e conference e governance conference Indore Madhya Pradesh में। इसका विषय है विकसित भारत नागरिकों का सशक्तिकरण। विकसित भारत नागरिकों का सशक्तिकरण, ये इसका विषय था। आगे है ग्लोबल फूड रेगुलेटर समिट 2023, ये जुलाई 2023 में नई दिल्ली में हुआ। ग्लोबल फूड रेगुलेटर समिट 2023 नई दिल्ली में, और केंद्रीय मंत्री डॉक्टर मनसुख मंडाविया ने इस उद, इसका उद्घाटन किया। फंजाई द्वारा भारत में पहली बार आयोजित किया गया है global food food regulator summit को।
सत्रहवीं भारतीय सहकारी कांग्रेस, सत्रहवीं भारतीय सहकारी कांग्रेस जुलाई 2023 में हुआ नई दिल्ली में। और इसका विषय है अमृतकाल जीवित भारत के लिए सहयोग के माध्यम से समृद्धि था। इसकी अध्यक्षता केंद्रीय सहकारिता मंत्री अमित शाह ने की है। इसका विषय क्या था? अमृतकाल जीवित भारत के लिए सत्रहवीं भारतीय सहकारी कांग्रेस का विषय था। पांचवा हेलीकॉप्टर एवं लघु विमान शिखर सम्मेलन हेलो समिट, हेलो समिट खजुराहो मध्य प्रदेश में हुआ। हेलो समिट खजुराहो मध्य प्रदेश में। उद्देश्य है उड़ान योजना के तहत सुदूर पहाड़ी इलाकों में विमान की उपलब्धता को सुनिश्चित करना। सेमिकॉन इंडिया जुलाई 2023 में गांधीनगर में हुआ। सेमिकॉन इंडिया 2023 का आयोजन गांधीनगर में हुआ। सेमिकॉन इंडिया के दूसरे संस्करण का उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया। किसने? नरेंद्र मोदी ने। आगे है राष्ट्रीय योग ओलंपियाड 2023। राष्ट्रीय योग ओलंपियाड 2023 जून में हुआ। जून 2023 में मध्य प्रदेश में, मध्य प्रदेश में आयोजन किया गया है और इसका आयोजन जो है वो शिक्षा मंत्रालय तथा एनसीईआरटी द्वारा संयुक्त रूप से किया गया है और इसका उद्घाटन राज्यपाल राज्य राज्यपाल मंगू भाई पटेल ने किया। राज्यपाल मंगू भाई पटेल ने राष्ट्रीय योग ओलंपियाड 2023 का अध्यक्षता। अगला है पहला, पहला खनन स्टार्टअप शिखर सम्मेलन, ये भी मई 2023 में हुआ। पहला खनन स्टार्टअप शिखर सम्मेलन मुंबई में आयोजन किया गया। मुंबई में इसका आयोजन हुआ। उद्देश्य है खनन क्षेत्र में नवाचार और तकनीकी को बढ़ावा देना। नवाचार और तकनीकी को बढ़ावा देना। खान मंत्रालय एवं आईआईटी बॉम्बे द्वारा संयुक्त रूप से पहला खनन स्टार्टअप शिखर सम्मेलन का आयोजन किया गया। आगे है राष्ट्रीय होम्योपैथिक सम्मेलन होम्योकन। होम्योकन 2023 ये भी मई 2023 में हुआ देहरादून में। होम्योपैथिक सम्मेलन कहाँ हुआ? देहरादून में। और इसका उद्घाटन उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने किया, जिसका उद्देश्य चिकित्सा पद्धति में होम्योपैथी की उपयोगों को बढ़ावा देना है। पहला वैश्विक बौद्धिक शिखर सम्मेलन, पहला वैश्विक बौद्धिक शिखर सम्मेलन अप्रैल 2023 में नई दिल्ली में हुआ। कहाँ पे? नई दिल्ली में हुआ। संस्कृत मंत्रालय द्वारा इस सम्मेलन का आयोजन किया गया, जिसका उद्घाटन माननीय प्रधानमंत्री जी के द्वारा किया गया और इसमें भारतीय बौद्ध संगठन के 150 प्रतिनिधि, 30 देशों के प्रतिनिधि ने इसमें भाग लिया था, जो बौद्ध संगठन थे उससे। हेरिटेज फेस्टिवल 2023, हेरिटेज फेस्टिवल 2023 अप्रैल 2023 में गोवा में हुआ। हेरिटेज फेस्टिवल कहाँ पे? गोवा में। उद्देश्य क्या है कि गोवा में पर्यटन संस्कृति को बढ़ावा देना और गोवा सरकार के पर्यटन विभाग द्वारा इसका आयोजन किया गया। ग्लोबल मिलेट्स यानी श्री अन्न सम्मेलन मार्च 2023 में नई दिल्ली में हुआ। ग्लोबल मिलेट्स कहाँ पे? नई दिल्ली में। उद्घाटन मोदी जी द्वारा किया गया है और मिलेट्स की गुणों के प्रति जागरूकता लाना इसका उद्देश्य है। मिलेट्स के गुणों के प्रति जागरूकता लाना।
राष्ट्रीय युवा संसद महोत्सव फोर्थ संस्करण था। राष्ट्रीय युवा महोत्सव संसद का चौथा संस्करण था। ये नई दिल्ली में आयोजित किया गया, नई दिल्ली में। इसका थीम है बेहतर कल के लिए आइडिया पूरे विश्व के लिए भारत। बेहतर कल के लिए आइडिया पूरे विश्व के लिए Bharat. One world city summit March 2023 में हुआ। One world city summit March 2023 में वाराणसी यूपी में। इसमें 32 से अधिक देश के प्रतिनिधियों ने भाग लिया। 32 से ज़्यादा देशों के प्रतिनिधि ने इसमें भाग लिया वन वर्ल्ड टीवी समिट में। एरो इंडिया का चौदहवां संस्करण, एरो इंडिया का चौदहवां संस्करण फरवरी 2023 में हुआ बेंगलुरु में। थीम है the runway to a billion opportunities, the runway to a billion opportunities. सत्रहवां प्रवासी भारतीय दिवस, सत्रहवां प्रवासी भारतीय दिवस ये जनवरी 2023 में हुआ इंदौर मध्य प्रदेश में। कहाँ पे? इंदौर मध्य प्रदेश में। थीम था प्रवासी अमृत काल में भारत की प्रगति के लिए विश्वसनीय भागीदार। मुख्य अतिथि गयाना के राष्ट्रपति डॉक्टर मोहम्मद इरफान अली थे मुख्य अतिथि, और विशेष अतिथि थे सूरीनाम के राष्ट्रपति चंद्रिका प्रसाद संतोखी मुख्य विशेष अतिथि थे। आगे है द्वितीय मुख्य सचिवों का राष्ट्रीय सम्मेलन। क्या है? द्वितीय मुख्य सचिवों का राष्ट्रीय सम्मेलन ये जनवरी 2023 में नई दिल्ली में हुआ। अध्यक्षता मोदी जी द्वारा किया गया। 108वां विज्ञान कांग्रेस, 108वां भारतीय विज्ञान कांग्रेस जनवरी 2023 में नागपुर महाराष्ट्र में हुआ। नागपुर महाराष्ट्र में विज्ञान कांग्रेस का आयोजन हुआ। थीम है महिला सशक्तिकरण के साथ सतत विकास के लिए विज्ञान और प्रौद्योगिकी। पूर्वोत्तर कृषि कुंभ, पूर्वोत्तर कृषि कुंभ जनवरी 2023 में मेघालय में हुआ। कहाँ पे? मेघालय में पूर्वोत्तर कृषि कुंभ का आयोजन हुआ। उद्घाटन केंद्रीय कृषि और किसान कल्याण मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर के द्वारा किया गया। छब्बीसवां राष्ट्रीय युवा महोत्सव जनवरी 2023 में हुआ। छब्बीसवां राष्ट्रीय युवा महोत्सव दो जनवरी 2023 में हुबली कर्नाटक में हुआ। हुबली कर्नाटक में। थीम है विकसित युवा विकसित भारत, विकसित युवा विकसित भारत। तीसवीं राष्ट्रीय बाल विज्ञान कांग्रेस, तीसवीं राष्ट्रीय बाल विज्ञान कांग्रेस का आयोजन भी जनवरी 2023 में अहमदाबाद में हुआ। कहाँ पे? अहमदाबाद में। और इसका जो थीम है वो स्वस्थ स्वास्थ्य और भलाई के लिए पारिस्थितिक तंत्र को समझना। भारत पर्व 2023 जनवरी 2023 में नई दिल्ली में हुआ। भारत पर्व कहाँ पे? नई दिल्ली में। पर्यटन मंत्रालय द्वारा भारत पर्व का आयोजन हुआ। नो मनी फॉर टेरर सम्मेलन, नो मनी फॉर टेरर सम्मेलन ये भी नई दिल्ली में हुआ। उद्देश्य है आतंकवाद को वित्त पोषण को रोकने के लिए अंतर्राष्ट्रीय मंच तैयार करना। पीएम गति शक्ति मल्टी मॉडल जलमार्ग सम्मेलन, पीएम गति शक्ति मल्टी मॉडल जलमार्ग सम्मेलन नवंबर 2022 में वाराणसी में हुआ। कहाँ पे? वाराणसी में। केंद्रीय बंदरगाह जहाजरानी और जलमार्ग मंत्रालय द्वारा इसका आयोजन किया गया। इंडिया गेम 2022, इंडिया गेम 2022 का आयोजन नवंबर 2022 में हुआ। कहाँ पे? नवंबर 2022 में नई दिल्ली में। थीम है vision 2030 chemicals and petrochemicals build India.
बारहवां डिफेंस एक्सपो अक्टूबर 2022 में गांधीनगर गुजरात में हुआ। इसमें सस, इसमें सशस्त्र बलों द्वारा प्रदर्शन किया गया, जिसमें भारतीय स्टार्टअप तथा निवेश को बढ़ावा मिलेगा। और मुख्य विषय इसका क्या था? पाथ टू प्राइड। बारहवां डिफेंस एक्सपो का आयोजन गांधीनगर गुजरात में हुआ। अब है प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन 2022-23।
अठारहवां जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन जो है ये सितंबर 2023 में नई दिल्ली में हुआ। अठारहवां जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन कहाँ पे हुआ? तो ये नई दिल्ली में हुआ और भारत के अध्यक्षता में आयोजित किया गया है। इस बार का जो जी ट्वेंटी है वो भारत की अध्यक्षता में आयोजित किया गया है। मुख्य विषय है इसका वासुदेव कुटुंबकम, है ना। One earth one family one future इसका ध्येय वाक्य था, one earth one family one future. तैंतालीसवां ASEAN शिखर सम्मेलन ये सितंबर 2023 में जाकर्ता इंडोनेशिया में आयोजित किया गया फोर्टी थ्रीवां आसियान शिखर सम्मेलन, जिसका मुख्य विषय है आसियान मामले विकास का केंद्र। आसियान मामले विकास का केंद्र तैंतालीसवां आसियान शिखर सम्मेलन का मुख्य विषय है। अगला है बीसवां आसियान भारत शिखर सम्मेलन और अठारहवां पूर्व एशिया शिखर सम्मेलन, ये दोनों सितंबर 2023 में जाकर्ता इंडोनेशिया में हुआ। बीसवां आसियान भारत शिखर सम्मेलन और अठारहवां पूर्वी एशिया शिखर सम्मेलन में भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इस सम्मेलन में भाग लिया। भारत के प्रधानमंत्री इसमें भाग लिए थे। पांचवी विश्व कॉफी सॉरी पांचवी विश्व कॉफी सम्मेलन सितंबर 2023 में बेंगलुरु में हुआ कॉफी सम्मेलन, जो कि पांचवी विश्व पांचवी विश्व कॉफी सम्मेलन था और भारत में पहली बार विश्व कॉफी सम्मेलन की मेजबानी की गई। पंद्रहवां ब्रिक्स शिखर सम्मेलन, पंद्रहवां ब्रिक्स शिखर सम्मेलन का आयोजन अगस्त 2023 में जोहान्सबर्ग दक्षिण अफ्रीका में हुआ। जोहान्सबर्ग में मुख्य विषय है ब्रिक्स और अफ्रीका। ब्रिक्स और अफ्रीका पारस्परिक रूप से त्वरित सतत विकास और समावेशी बहुपक्षवाद के लिए साझेदारी। और ये 1 जनवरी 2024 से छह नए देश अर्जेंटीना, मिस्र, इथोपिया, यूएई, सऊदी अरब शामिल होंगे पंद्रहवें विश्व शिखर सम्मेलन में। इथोपिया के अलावा ईरान भी है इसमें, ये छोटा इधर ढक गया था, नहीं दिखा था। तो पंद्रहवां ब्रिक्स शिखर सम्मेलन जोहान्सबर्ग दक्षिण अफ्रीका में आयोजित किया गया। मुख्य विषय है ब्रिक्स और अफ्रीका पारस्परिक रूप से त्वरित विकास, सतत विकास और समावेशी बहुपक्षवाद के लिए साझेदारी। एक जनवरी दो हज़ार छः, एक जनवरी 2024 से नए छह सदस्य देश इसमें शामिल हो रहे हैं और वो हो, वो है अर्जेंटीना, मिस्र, इथोपिया, ईरान, यूएई, सऊदी अरब। हरित हाइड्रोजन अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन ये जुलाई 2023 में होगा, मतलब हुआ। हरित हाइड्रोजन पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन जो जुलाई 2023 में हुआ नई दिल्ली में। कहाँ पे हुआ? नई दिल्ली में। और हरित हाइड्रोजन के क्षेत्र में नवीनतम प्रगति और उभरती प्रौद्योगिकी पर चर्चा करना इसका उद्देश्य है।
यूएई भारत आर्थिक शिखर सम्मेलन, यूएई भारत आर्थिक शिखर सम्मेलन जुलाई 2023 में हुआ अबू धाबी में। कहाँ पे? अबू धाबी में। थीम है इसका सहक्रियताओं को बढ़ावा देना, फाल्कन और टाइगर अर्थव्यवस्थाओं को एकजुट करना, फाल्कन और टाइगर की अर्थव्यवस्थाओं को एकजुट करना। प्रथम बिम्स्टेक शिखर सम्मेलन, प्रथम बिम्स्टेक सॉरी शिखर सम्मेलन नहीं है, प्रथम बिम्स्टेक विदेश मंत्री की बैठक, ये बैंकॉक थाईलैंड में जुलाई 2023 में प्रथम बिम्स्टेक विदेश मंत्री की बैठक हुई। भारत के विदेश मंत्री एस जयशंकर ने इस सम्मेलन में भाग लिया। एस जयशंकर ने। तेईसवां आसियान तेईसवां एससीओ समिट 2023, तेईसवां एससीओ समिट 2023 ये जुलाई 2023 में नई दिल्ली में हुआ। कहाँ पे? नई दिल्ली में। पहली बार भारत की अध्यक्षता में वर्चुअल आयोजित हुआ और इस सम्मेलन में ईरान नौवें सदस्य देश के रूप में सदस्यता प्राप्त किया है ईरान। मुख्य विषय है towards a secure SCO, towards a secure SCO इसका मुख्य विषय है। आगे है आपका स्टार्टअप ट्वेंटी शिखर सम्मेलन। स्टार्टअप ट्वेंटी शिखर सम्मेलन जुलाई 2023 में हुआ गुरुग्राम में। कहाँ पे? गुरुग्राम हरियाणा में। भारत की अध्यक्षता में आयोजित किया गया। भारत की अध्यक्षता में इसका आयोजन किया गया। आगे है आठवां वैश्विक फार्मास्यूटिकल गुणवत्ता शिखर सम्मेलन 2023। आठवां वैश्विक फार्मास्यूटिकल गुणवत्ता शिखर सम्मेलन जून 2023 में हुआ मुंबई में। कहाँ पे? मुंबई में। विषय रोगी केंद्रितता विनिर्माण और गुणवत्ता का नया प्रतिमान है। रोगी केंद्रितता विनिर्माण और गुणवत्ता का नया प्रतिमान है। एक सौ ग्यारह में अंतर्राष्ट्रीय श्रम सम्मेलन, एक सौ ग्यारह में अंतर्राष्ट्रीय श्रम सम्मेलन जून 2023 में हुआ जिनेवा स्विट्जरलैंड में। जून 2023 में जिनेवा स्विट्जरलैंड में हुआ। केंद्रीय श्रम एवं रोजगार तथा पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्री भूपेंद्र यादव ने इस सम्मेलन को संबोधित किया। एक सौ ग्यारह में अंतर्राष्ट्रीय श्रम सम्मेलन को। छठा हिंद महासागर सम्मेलन मई 2023 में ढाका बांग्लादेश में हुआ। छठा हिंद महासागर सम्मेलन ढाका बांग्लादेश में। इसका मुख्य विषय है शांति, समृद्धि और एक लचीले भविष्य के लिए साझेदारी। छिहत्तरवीं विश्व स्वास्थ्य सभा, छिहत्तरवीं विश्व स्वास्थ्य सभा ये मई 2023 में हुआ जिनेवा स्विट्जरलैंड में। और यह डब्ल्यू एच ओ के निर्णय लेने वाली संस्था है और थीम है इसका डब्ल्यू एच एट सेवेंटी फाइव जीवन बचाना सभी के लिए स्वास्थ्य चलाना। एससीओ देशों विदेश मंत्रियों की बैठक, एससीओ देश की विदेश मंत्रियों की बैठक मई 2023 में गोवा में हुई। भारत के विदेश मंत्री की अध्यक्षता में संपन्न इस बैठक में 15 अहम समझौते पर सहमति बनी एससीओ देश की विदेश मंत्रियों की बैठक में। आगे बात करते हैं Quad leader summit. Quad leader summit मई 2023 में हुआ हिरोशिमा जापान में। कहाँ पे? हिरोशिमा जापान में। पहले यह बैठक ऑस्ट्रेलिया में होने वाली थी। भारत वर्ष 2024 में इस बैठक की मेजबानी करेगा भारत। आगे है उनचासवां जी सेवन शिखर सम्मेलन। उनचासवां जी सेवन शिखर सम्मेलन मई 2023 में हुआ हिरोशिमा जापान में। कहाँ पे? हिरोशिमा जापान में। इस सम्मेलन के दौरान भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हिरोशिमा में महात्मा गांधी की प्रतिमा का अनावरण किया।
आगे है बयालीसवां आसियान शिखर सम्मेलन, मई 2023 में हुआ बयालीसवां आसियान शिखर सम्मेलन लाबुआन बाजो इंडोनेशिया में। लाबुआन बाजो इंडोनेशिया में बयालीसवां आसियान शिखर सम्मेलन हुआ। थीम है ASEAN matters epicentrum of growth. क्या है? ASEAN matters epicentrum of growth ASEAN शिखर सम्मेलन का थीम है फोर्टी टूमा का। अब है एससीओ देशों के रक्षा मंत्रियों की बैठक, अप्रैल 2023 में हुआ एससीओ देश के रक्षा मंत्री की बैठक नई दिल्ली में। इसकी अध्यक्षता रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने की और इस बैठक के लिए भारत ने एससीओ देशों के साथ बेलारूस और ईरान के रक्षा मंत्रियों को आमंत्रित किया था। आगे है आपका कि सम्मेलन, बैठक और तिथि, स्थल और मुख्य बिंदु। यहाँ पे और दिया हुआ है, एक मिनट छूटा तो नहीं। जी सेवन पर्यावरण मंत्रियों की बैठक, जी सेवन पर्यावरण मंत्रियों की बैठक अप्रैल 2023 में जापान में हुआ। कहाँ पे? जापान में। 2035 तक पावर ग्रिडों की डीकार्बोनाइज करने एवं घरेलू बोरो, बोरोटोप कोयला बिजली को चरणबद्ध तरीकों से समाप्त करना, ये जी सेवन पर्यावरण मंत्रियों की बैठक का उद्देश्य है। 2035 तक जापान में आयोजित किया गया। अगला है पहला संयुक्त राष्ट्र जल सम्मेलन। पहला संयुक्त राष्ट्र जल सम्मेलन मार्च 2023 में न्यूयॉर्क में हुआ। कहाँ पे? न्यूयॉर्क में। और पहला जल, पहला संयुक्त जल राष्ट्र जल सम्मेलन का उद्देश्य है सतत विकास लक्ष्य छः को पूरा करना तथा जल के सतत प्रबंधन को सुनिश्चित करना, जिसका थीम है आवर वाटर शेड मोमेंट्स। क्या है? आवर वाटर शेड मोमेंट्स। हाँ, इसका थीम क्या दिया है कि आवर वाटर शेड मोमेंट्स। उसके बाद है अनयूनिटी, सॉरी अनयूनिटी नहीं है, अनटैनिंग है ना, untying the world of for water, untying for the, untying the world for water, ठीक है। उसके बाद है आपका अंतर्राष्ट्रीय, सॉरी अंतर्राष्ट्रीय आयुर्वेद सम्मेलन। अंतर्राष्ट्रीय आयुर्वेद सम्मेलन मार्च 2023 में हरिद्वार में हुआ। कहाँ पे? हरिद्वार में। और विषय है इसका पशु चिकित्सा और आयुर्वेद। क्या है? पशु चिकित्सा और आयुर्वेद। राष्ट्रमंडल विधि सम्मेलन मार्च 2023 में गोवा में हुआ। राष्ट्रमंडल विधि सम्मेलन उद्घाटन गोवा के राज्यपाल श्रीधरन पिल्लई द्वारा किया गया। सातवें अंतर्राष्ट्रीय धर्मधम सम्मेलन, सातवें अंतर्राष्ट्रीय धर्मधम सम्मेलन का आयोजन किया गया मार्च 2023 में भोपाल मध्य प्रदेश में। भोपाल मध्य प्रदेश में आयोजन इंडो इंडिया फाउंडेशन द्वारा किया गया। इंडिया फाउंडेशन द्वारा इसका आयोजन किया गया। नए युग के लिए पूर्वी मानवतावाद इसका विषय है। नए युग के लिए पूर्वी मानवतावाद सातवें अंतर्राष्ट्रीय धर्मधम सम्मेलन का विषय है। आगे है अंतर्राष्ट्रीय योग महोत्सव 2023। ये मार्च 2023 में ऋषिकेश में आयोजित किया गया अंतर्राष्ट्रीय योग महोत्सव। कहाँ पे? ऋषिकेश में। इस महोत्सव का शुभारंभ उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने किया।
रायसीना डायलॉग का आठवां संस्करण मार्च 2023 में हुआ। रायसीना डायलॉग का आठवां संस्करण मार्च 2023 में नई दिल्ली में। मुख्य अतिथि इटली के प्रधानमंत्री जियोर्जी मेलोनी थे, मुख्य अतिथि थे। योग महोत्सव 2023 मार्च 2023 में नई दिल्ली में हुआ। आयोजन आयुष मंत्रालय द्वारा किया गया। पांचवा आसियान भारत शिखर सम्मेलन मार्च 2023 में कुआलालंपुर मलेशिया में पांचवा आसियान भारत व्यापार शिखर सम्मेलन हुआ कुआलालंपुर मलेशिया में। विषय रणनीति व्यापार साझेदारी के लिए आसियान भारत आर्थिक संबंधों को मजबूत करना और आगे बढ़ाना है। विषय विश्व पुस्तक मेला। विश्व पुस्तक मेला फरवरी 2023 में हुआ नई दिल्ली में और आयोजन एनबीटी और आईटीपीओ ने किया। एनबीटी और आईटीपीओ ने किया है इसका जो आयोजन है वो। वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट 2023 ये फरवरी 2023 में दुबई में हुआ। वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट 2023 विषय है इसका भविष्य की सरकारों को आकार देना। जो भविष्य की सरकार है उसको आकार देना वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट 2023 का विषय है। बारहवां विश्व हिंदी सम्मेलन। बारहवां विश्व हिंदी सम्मेलन जो है ये फरवरी 2023 में फिजी में आयोजित किया गया, फिजी में। इसका थीम है हिंदी पारंपरिक ज्ञान से आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। विदेश मंत्री एस जयशंकर और फिजी के प्रधानमंत्री सतुनी सत, सत, सितवनी राबुका ने बारहवें विश्व हिंदी सम्मेलन का उद्घाटन किया। आठवां भारतीय अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव। आठवां भारतीय अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव जनवरी 2023 भोपाल मध्य प्रदेश में हुआ, भोपाल मध्य प्रदेश में। Marching towards Amrit Kaal with science technology and innovation इसका थीम है। Marching towards Amrit Kaal with science technology by technology and innovation. Bharat एवं फ्रांस की छत्तीसवीं सामरिक वार्ता जनवरी 2023 में हुई। भारत एवं फ्रांस की छत्तीसवीं सामरिक जनवरी 2023 में नई दिल्ली में हुई। विषय विज्ञान प्रौद्योगिकी और नवाचार के साथ अमृत काल की ओर अग्रसर है। शंघाई सहयोग संगठन फिल्म महोत्सव जनवरी 2023 में मुंबई में। शंघाई सहयोग संगठन फिल्म महोत्सव जनवरी 2023 मुंबई में हुआ और एससीओ देशों में फेस्टिवल फिल्मों को बढ़ावा देने की चुनौतियों और संभावनाओं पर चर्चा की गई। आगे है नौवां विश्व नौवां विश्व आयुर्वेद कांग्रेस और आरोग्य एक्सपो 2022। नौवां विश्व आयुर्वेद कांग्रेस और आरोग्य एक्सपो 2022 ये दिसंबर 2022 में गोवा में आयोजित किया गया। विश्व आयुर्वेद कांग्रेस का उद्देश्य है आयुर्वेद क्षेत्र को मजबूत करना एवं आयुर्वेद वाणिज्य को बढ़ावा देना। आयुर्वेद क्षेत्र को मजबूत करना और आयुर्वेद वाणिज्य को बढ़ावा देना।
आगे है अंतर्राष्ट्रीय पर्यटन मार्ट। अंतर्राष्ट्रीय पर्यटन मार्ट 2022 नवंबर 2022 में हुआ मिजोरम में। अंतर्राष्ट्रीय पर्यटन मार्ट 2022 मिजोरम में हुआ। उद्देश्य है अंतर्राष्ट्रीय बाजार में उत्तर पूर्वी क्षेत्र की पर्यटन क्षमता को उजागर करना। अंतर्राष्ट्रीय बाजार में उत्तर क्षेत्र की पर्यटन क्षमता को उजागर करना। अगला है इकतालीसवां भारत अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेला। इकतालीसवां भारत अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेला नवंबर 2022 में हुआ नई दिल्ली में। Vocal for local, local to global पर आधारित है ये और फोकस राज्य यूपी और केरल रहा है। भारत अंतर्राष्ट्रीय व्यापार व्यापार मेला का यूपी और केरल इसका फोकस राज्य रहा है। भागीदार राज्य रहा है बिहार, झारखंड और महाराष्ट्र। बिहार, झारखंड, महाराष्ट्र इसका भागीदार राज्य रहा है। Global media congress, global media congress November 2022 में आयोजित किया गया आबू धाबी में। कहाँ पे? आबू धाबी में। थीम है shaping the future of the media industry. Shaping the future of media industry global media congress का थीम है। कॉप 27 नवंबर 2022 में हुआ। कॉप 27 मार्च नवंबर 2022 में शर्म अल शेख मिस्र में आयोजित किया गया। कमजोर देश को लॉस एंड डैमेज फंड के तहत वित्त पोषण प्रदान करने के लिए समझौता पर हस्ताक्षर किए गए कॉप 27 सम्मेलन में। जल पर राज्य मंत्रियों की पहली अखिल भारतीय वार्षिक सम्मेलन नवंबर 2022 में हुआ। जल पर जल पर राज्य मंत्रियों की पहली अखिल भारतीय वार्षिक सम्मेलन नवंबर 2022 में भोपाल मध्य प्रदेश में हुआ, जिसका थीम है Jal vision at the rate two thousand forty seven. Jal vision at the rate दो हज़ार सैंतालीस इसका थीम है। इंटरपोल का नौवीं नब्बेवीं महासभा, इंटरपोल की नब्बे महासभा अक्टूबर 2022 में नई दिल्ली में हुआ, नई दिल्ली में। वर्ष उन्नीस सौ सत्तानवे के बाद भारत ने दूसरी बार अंतर्देशीय आपराधिक पुलिस संगठन की नब्बेवीं महासभा की मेजबानी की। विश्व ब्लॉकचेन शिखर सम्मेलन अक्टूबर 2022 में हुआ। विश्व ब्लॉकचेन शिखर सम्मेलन अटलांटिस दुबई में आयोजित किया गया, अटलांटिस दुबई में। और ये शिखर सम्मेलन ब्लॉकचेन पर बातचीत और कार्यवाही को शुरू करने के लिए जो सरकार और उसके निवेश सहित विशेषज्ञों को एक साथ लाने का प्रयास किया गया। चलिए ये भी फाइनली आपका डन हो गया। अब हम आते हैं प्रमुख खेल घटनाक्रम की तरफ, जो कि काफ़ी लंबा जाएगा आपका खेल घटनाक्रम, आपको पता ही है कि कम से चार से पाँच पेज का आपका ये जाने वाला है। तो हम स्टार्ट करते हैं क्रिकेट से। बहुत सारे लोगों के लिए इंटरेस्टिंग टॉपिक होगा, लेकिन रियली मुझे बहुत बोरिंग लगता है, बट आपके लिए भी और मेरे लिए भी मुझे इसे पढ़ना पड़ेगा। आईसीसी विश्व टेस्ट चैंपियनशिप 2023, आईसीसी विश्व टेस्ट चैंपियनशिप 2023 का आयोजन लंदन में किया गया। कहाँ पे? लंदन में हुआ। विश्व टेस्ट चैंपियनशिप आईसीसी का विजेता ऑस्ट्रेलिया रहा है और उपविजेता भारत रहा है। उपविजेता भारत रहा है। Player of the match Travis Head ने, प्लेयर ऑफ द मैच बने हैं ट्रेविस हेड। और सभी आईसीसी का खिताब जीतने वाले ऑस्ट्रेलियाई दुनिया की पहली टीम बन चुकी है। सभी आईसीसी का खिताब जीतने वाले ऑस्ट्रेलिया दुनिया की पहली टीम बन चुकी है।
Indian Premier League 2023, Indian Premier League 2023 यह आईपीएल का सोलहवां संस्करण था। यह आईपीएल का सोलहवां संस्करण। विजेता टीम चेन्नई सुपर किंग्स था पांचवीं बार। सीएसके इसका विजेता था पांचवीं बार। उप विजेता गुजरात टाइटंस था। उप विजेता Gujarat Titans. Player of the match final में डेवन कॉनवे हैं। Player of the match final में डेवन कॉनवे। ऑरेंज कप सबसे ज़्यादा रन के लिए शुभमन गिल को दिया गया था। आठ सौ आठ सौ नब्बे रन के लिए ऑरेंज कप शुभमन गिल को दिया गया था सर्वाधिक रन। और पर्पल कप सर्वाधिक विकेट के लिए मोहम्मद शमी को दिया गया था पर्पल कप। सॉरी, कप नहीं लिखा है, कैप लिखा है, फिर आप लोग कमेंट कीजिएगा गलत पढ़ दिए, बट मेरे से निकल गया। ऑरेंज कैप दिया गया था शुभमन गिल को और पर्पल कैप दिया गया था मोहम्मद शमी को, ठीक है, अट्ठाईस विकेट के लिए। वही emerging player of the season Yashasvi Jaiswal. Emerging player of the season कौन है? यशस्वी जायसवाल। राजस्थान रॉयल्स टीम के गेंदबाज युजवेंद्र चहल आईपीएल में सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाले खिलाड़ी बन गए हैं युजवेंद्र चहल। उन्होंने 145 मैचों में कुल एक सौ सतासी विकेट लिए हैं युजवेंद्र चहल, एक सौ सतासी विकेट। राजस्थान रॉयल्स के बल्लेबाज यशस्वी जायसवाल के मात्र तेरह गेंदों में आईपीएल में सबसे तेज अर्धशतक लगाने का रिकॉर्ड अपने नाम किए हैं। राजस्थान रॉयल्स के बल्लेबाज यशस्वी जायसवाल ने मात्र तेरह गेंद में आईपीएल में सबसे तेज अर्धशतक लगाने का रिकॉर्ड अपने नाम किया है। विराट कोहली आईपीएल में सर्वाधिक शतक सात शतक लगाने वाले क्रिकेटर बन गए हैं विराट कोहली, और साथ ही आईपीएल में सात हजार रन बनाने वाले पहले खिलाड़ी भी बन चुके हैं। कौन? विराट कोहली। आगे बात करते हैं प्रथम महिला प्रीमियर लीग डब्ल्यू पी एल यानी कि वुमेन प्रीमियर लीग का 2023 में। वुमेन प्रीमियर लीग का आयोजन सभी मैच महाराष्ट्र में हुआ, जितने भी मैच हुए थे इसके सभी महाराष्ट्र में हुए। विजेता इसका था मुंबई इंडियंस, जिसकी कप्तान थी हरमनप्रीत कौर, मुंबई इंडियंस इसके विजेता थे। दिल्ली कैपिटल्स उप विजेता था जिसका, जिसका कप्तान थी मेग लैनिंग, मेग लैनिंग इसकी कप्तान थी, उप विजेता दिल्ली कैपिटल्स की। पर्पल कैप, पर्पल कैप सर्वाधिक विकेट के लिए हैली मैथ्यूज को दिया गया, हैली मैथ्यूज को। और ऑरेंज कैप सर्वाधिक रन के लिए मेग लैनिंग को मिला, मेग लैनिंग को ऑरेंज कप मिला सर्वाधिक रन के लिए। Emerging player of the season Yastika Bhatia, emerging player of the year Yastika Bhatia. Final match, final match में player of the match Natalie Sciver Brunt है। फाइनल मैच में player of the match Natalie Sciver Brunt. अब नेक्स्ट है आपका पहला अंडर 19 महिला क्रिकेट विश्व कप 2023। पहला अंडर 19 महिला क्रिकेट विश्व कप 2023 का आयोजन दक्षिण अफ्रीका में किया गया। कहाँ पे? दक्षिण अफ्रीका में। भारत इसका विजेता था और इंग्लैंड इसका उपविजेता था, इंग्लैंड उपविजेता। प्लेयर, इसमें आप देखेंगे कि जो player of the tournament Grace Scrivens है, player of the tournament Grace Scrivens. और फाइनल में प्लेयर ऑफ द मैच है तीता साधु, तीता साधु, सीधा तातु जो है तीता साधु फाइनल में प्लेयर ऑफ द मैच बने हैं। भारतीय टीम के कप्तान हैं सैफाली वर्मा, भारतीय टीम के कप्तान हैं सैफाली वर्मा।
और आ देखिए यहाँ पे दिया है कि आठवां पुरुष टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2022 और आठवां टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2023 महिला का, पुरुष और महिला का देखिए, आठवां पुरुष और आठवां महिला। तो सबसे पुरुष में देखेंगे तो पुरुष का आयोजन ऑस्ट्रेलिया में हुआ था और महिला वाला दक्षिण अफ्रीका में हुआ था। पुरुष वाला का आयोजन ऑस्ट्रेलिया में और महिला वाला का आयोजन दक्षिण अफ्रीका में। पुरुष में विजेता इंग्लैंड रहा था, पुरुष टीम में विजेता इंग्लैंड रहा था और महिला वाला में विजेता ऑस्ट्रेलिया रहा था, महिला में ऑस्ट्रेलिया। उपविजेता पाकिस्तान है पुरुष में, पुरुष टी ट्वेंटी में पाकिस्तान उपविजेता था और दक्षिण अफ्रीका महिला टी ट्वेंटी का उपविजेता था, महिला टी ट्वेंटी का उपविजेता दक्षिण अफ्रीका रहा। पुरुष टी ट्वेंटी में player of the tournament Sam Curran बने, player of the tournament Sam Curran, और फाइनल में player of the match Sam Curran बने, दोनों में, ठीक है। वहीं महिला की बात करें, महिला टी ट्वेंटी में प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट तो एस्ले गार्डनर बने, एस्ले, एस्ले गार्डनर जो है ये प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट और फाइनल में प्लेयर ऑफ द मैच बने बेथ मीनू। कौन? बेथ मीनू। उसके बाद है दलीप ट्रॉफी 2023 और दलीप ट्रॉफी 2022। देखिए दलीप ट्रॉफी 2023 के विजेता साउथ जोन है और उपविजेता वेस्ट जोन है। दलीप, दलीप ट्रॉफी 2023 के साउथ जोन विजेता है और वेस्ट जोन उपविजेता है। वहीं 2022 वाला वेस्ट जोन विजेता था और साउथ जोन इसका उपविजेता था। इस, इस गेम को पलट दिया है ना, याद रखिएगा कि 2022 में जो था उसका जस्ट अपोजिट हो चुका है 2023 में। अब है ईरानी ट्रॉफी 2023, ईरानी ट्रॉफी 2023 और 2022 दोनों पढ़ेंगे तो शेष भारत इसका 2022 में भी विजेता रहा था और 2023 में भी विजेता रहा है शेष भारत। लेकिन उप विजेता 2023 में मध्य प्रदेश है, 2023 में उप विजेता मध्य प्रदेश है और 2022 में उप विजेता सौराष्ट्र है, 2022 का सौराष्ट्र था। अब है रणजी ट्रॉफी 2022-23 और रणजी ट्रॉफी 21-22। रणजी ट्रॉफी 21-22 और 22-23 दोनों को देखिएगा। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं 21-22 से। तो रणजी ट्रॉफी 21-22 जो हुआ था फाइनल मैच बेंगलुरु में हुआ था और विजेता मध्य प्रदेश था और उपविजेता मुंबई था। रणजी ट्रॉफी 2021-22 का आयोजन फाइनल मैच बेंगलुरु में हुआ, विजेता मध्य प्रदेश रहा, उपविजेता मुंबई रहा। वहीं रणजी ट्रॉफी 2022-23 में फाइनल मैच कोलकाता में हुआ। कहाँ पे? कोलकाता में। विजेता टीम रहा है सौराष्ट्र, दूसरी बार विजेता रहा है सौराष्ट्र और उपविजेता बंगाल रहा है, उपविजेता बंगाल रहा है। उसके बाद यहाँ पे नोट में दिया है कि सौराष्ट्र टीम के कप्तान जयदेव उनादकट, जयदेव उनादकट रणजी ट्रॉफी के पहले ओवर में हैट्रिक यानी दिल्ली के खिलाफ लेने वाले पहले खिलाड़ी बन चुके हैं जयदेव उनादकट।
नेत्रहीन के लिए क्या है? नेत्रहीन के लिए तीसरा टी ट्वेंटी विश्व कप 2022 का आयोजन केरल भारत में किया गया। नेत्रहीन के लिए तीसरा टी ट्वेंटी विश्व कप का आयोजन केरल भारत में हुआ और इसका विजेता तीसरी बार भारत बनता है। तीसरी बार इसका विजेता भारत रहा है और उपविजेता बांग्लादेश, उपविजेता बांग्लादेश रहा है। इस विश्व कप का ब्रांड एम्बेसडर युवराज सिंह को बनाया गया। युवराज सिंह इसके टी ट्वेंटी जो आपके नेत्रहीन वाला था उसके ब्रांड एम्बेसडर युवराज सिंह को बनाया गया। और नेत्रहीन के लिए चौथा टी ट्वेंटी विश्व कप 2023 में पाकिस्तान में आयोजित किया जाएगा, पाकिस्तान में किया जाएगा। अब है अन्य घटनाक्रम। 30 अगस्त को एशिया कप 2023 की शुरुआत हुई, जिसकी मेजबानी पाकिस्तान श्रीलंका द्वारा की जा रही है। 30 अगस्त को एशिया कप 2023 की शुरुआत हुई, जिसकी मेजबानी पाकिस्तान श्रीलंका द्वारा की गई, <coughs> जिसमें कुल जिसमें कुल छः टीमों ने हिस्सा लिया है। और कल का मैच कितना इंटरेस्टिंग था आप लोगों ने देखा होगा, डबल सेंचुरी वाला। तो इंग्लैंड के तेज गेंदबाज स्टुअर्ट ब्रांड ने इंटरनेशनल क्रिकेट से अपने रिटायरमेंट <coughs> सॉरी एक मिनट, इंग्लैंड के तेज गेंदबाज स्टुअर्ट ब्रांड ने इंटरनेशनल क्रिकेट से अपने रिटायरमेंट की घोषणा कर दी। स्टुअर्ट ब्रांड ने। भारतीय क्रिकेटर विराट कोहली ने अपने 500वें अंतर्राष्ट्रीय मैच में शतक बनाने वाले पहले बल्लेबाज बन चुके हैं। कौन? विराट कोहली, 500वें अंतर्राष्ट्रीय मैच में। भारतीय अभिनेता शाहरुख खान को आईसीसी विश्व कप 2023 का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। शाहरुख खान को आईसीसी विश्व कप 2023 का ब्रांड एम्बेसडर शाहरुख खान को। क्रिकेट के इतिहास क्रिकेट के इतिहास में पिता पुत्र को आउट करने वाले रविचंद्रन अश्विन पहले गेंदबाज बने हैं, जो कि पिता पुत्र को आउट करने वाले पहले गेंदबाज बने हैं। आचार संहिता के उल्लंघन के आरोप में भारतीय महिला क्रिकेटर हरमनप्रीत कौर को दो अंतर्राष्ट्रीय मैचों से निलंबित किया गया है। हरमनप्रीत कौर को किस लिए? तो आचार संहिता का उल्लंघन करने के आरोप में। भारत की युवा स्पिन गेंदबाज श्रेयंका पाटिल महिला कैरेबियन प्रीमियर लीग में चुनी जाने वाली पहली भारतीय क्रिकेटर बनी है। कौन? स्पिन गेंदबाज है श्रेयंका पाटिल। मलेशिया के तेज गेंदबाज स्याज स्याजरुल एजात इंद्रस पुरुष टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में सात विकेट लेने वाले पहले खिलाड़ी बन चुके हैं। मलेशिया के तेज गेंदबाज स्याजरुल एजात इंद्रस पुरुष टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में सात विकेट लेने वाले पहले खिलाड़ी बन चुके हैं। हाल ही में एमसीसी विश्व क्रिकेट समिति में तीन नए सदस्य इंग्लैंड की हीथर नाइट, इयोन मॉर्गन और भारतीय महिला क्रिकेट की झूलन गोस्वामी को शामिल किया गया। हाल ही में एमसीसी विश्व क्रिकेट समिति में तीन नए सदस्य इंग्लैंड की हीथर नाइट, इयोन मोर्गन और भारतीय महिला क्रिकेट झूलन गोस्वामी को शामिल किया गया।
ऑस्ट्रेलिया के स्पिनर <coughs> ऑस्ट्रेलिया के स्पिनर नाथन लियोन ने लगातार सौ टेस्ट मैच खेलने वाले दुनिया के पहले गेंदबाज बन चुके हैं नाथन लियोन। बायजूज की जगह ड्रीम इलेवन को भारतीय राष्ट्रीय क्रिकेट टीम का प्रायोजक चुना गया है। बायजूज की जगह पे ड्रीम इलेवन को। बीसीसीआई ने एडिडास को भारतीय क्रिकेट टीम का नया किट स्पॉन्सर चुना है। किसने? बीसीसीआई ने एडिडास को नया किट स्पॉन्सर चुना है। इकतीस अगस्त 2023 से 17 सितंबर 2023 तक पाकिस्तान और श्रीलंका में एशिया कप 2023 का आयोजन किया गया जाएगा। पाकिस्तान और श्रीलंका में 17 सितंबर तक चलेगा। पाकिस्तान क्रिकेट टीम के कप्तान बाबर आजम वनडे क्रिकेट में सभी सबसे तेज 5000 रन बनाने वाले बल्लेबाज बन गए हैं बाबर आजम। और बाबर आजम ने संतानवे पारियों में 5000 रन बनाया है, संतानवे पारियों में। इसके साथ ही अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में सचिन तेंदुलकर के बाद सबसे तेज 12000 रन बनाने वाले दूसरे एशियाई बल्लेबाज बन गए हैं। यूएई में स्थित Sharjah cricket stadium best stand के नाम से सचिन तेंदुलकर के नाम पर रखा गया। यूएई में स्थित शारजाह क्रिकेट स्टेडियम के बेस्ट स्टैंड का नाम सचिन तेंदुलकर के नाम पर रखा गया और ये सचिन सचिन के पच्चीसवें पचासवें ये सचिन के पचासवें जन्मदिन के अवसर पर किया गया। श्रीलंका के स्पिनर प्रशांत जयसूर्या टेस्ट क्रिकेट में सबसे तेज पचास विकेट लेने वाले स्पिनर बन गए हैं। जयसूर्या प्रभात सॉरी प्रभात है इनका नाम, प्रभात जयसूर्या जो है वो टेस्ट क्रिकेट में सबसे तेज पचास विकेट लेने वाले स्पिनर बन चुके हैं। उन्होंने सात टेस्ट में पचास विकेट लिए हैं। पाकिस्तान के गेंदबाज शाहीन अफरीदी टी ट्वेंटी क्रिकेट में 200 विकेट लेने वाले सबसे युवा गेंदबाज बने हैं शाहीन अफरीदी। न्यूजीलैंड की किम कॉटन न्यूजीलैंड की किम कॉटन पुरुषों के अंतर्राष्ट्रीय टी ट्वेंटी मैच में अंपायर बनने वाली पहली महिला बन चुकी है। उसके अलावे इक्कीसवां विजय हजारे ट्रॉफी 2022 इक्कीसवां विजय हजारे ट्रॉफी 2022 को सौराष्ट्र ने महाराष्ट्र को हराकर जीता। और विजय हजारे ट्रॉफी एक दिवसीय क्रिकेट मैच में महाराष्ट्र के कप्तान ऋतुराज गायकवाड़ ने उत्तर प्रदेश के खिलाफ एक ओवर में सात छक्के लगाकर वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है। समझ गए? तो याद रखिएगा कि जो ऋतुराज गायकवाड़ हैं वो उत्तर प्रदेश के खिलाफ एक ओवर में सात छक्के लगाकर वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाए हैं। बेन स्टोक्स टेस्ट क्रिकेट में, बेन स्टोक्स टेस्ट क्रिकेट में सबसे ज़्यादा छक्के लगाने वाले खिलाड़ी बने। विराट कोहली जो है, विराट कोहली अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट टीम में, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में पच्चीस हज़ार रन बनाने वाले विश्व के छठे और दूसरे भारतीय खिलाड़ी बन चुके हैं। कौन? विराट कोहली। साथ ही वह सबसे तेज पच्चीस हज़ार रन बनाने वाले खिलाड़ी बने। उन्होंने चार सौ बिरानवे मैच में यह उपलब्धि हासिल की, चार सौ बिरानवे मैच में। इंग्लैंड के इयोन मोर्गन, इयोन मोर्गन ऑस्ट्रेलिया के एरोन फिंच, इंग्लैंड के इयोन मोर्गन, ऑस्ट्रेलिया के एरोन फिंच और भारतीय क्रिकेट के सुरेश रैना और मुरली विजय ने क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की।
भारतीय क्रिकेट टीम खिलाड़ी शुभमन गिल को जनवरी माह के लिए ICC men's player of the month चुना गया है। तो ICC men's player of the month जनवरी माह के शुभमन गिल बने हैं। रविचंद्रन अश्विन टेस्ट क्रिकेट के सभी तेज 450 विकेट लेने वाले भारतीय गेंदबाज बने हैं। रविचंद्रन अश्विन टेस्ट क्रिकेट में सबसे तेज 400 विकेट लेने वाले। शुभमन गिल वनडे में दोहरा शतक लगाने वाले पांचवें भारतीय खिलाड़ी बने हैं और एवं सबसे कम उम्र के खिलाड़ी भी बने हैं शुभमन गिल वनडे में। सबसे तेज दोहरा शतक लगाने वाले खिलाड़ी ईशान किशन हैं। सबसे तेज दोहरा शतक लगाने वाले खिलाड़ी ईशान किशन। सूर्य कुमार यादव टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय सबसे तेज 1500 रन बनाने वाले बल्लेबाज बन गए हैं। सूर्य कुमार यादव टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीयों में सबसे तेज 1500 रन बनाने वाले बल्लेबाज बन चुके हैं। भारत ने श्रीलंका को वनडे में 317 रन से हराकर वनडे क्रिकेट के इतिहास में सबसे अधिक अंतर से जीतने का रिकॉर्ड बनाया है। भारत ने श्रीलंका को वनडे में 317 रन से हराकर वनडे क्रिकेट के इतिहास में सबसे अधिक अंतर से जीतने का रिकॉर्ड बनाया। उसके बाद आईसीसी आईसीसी एक दिवसीय महिला क्रिकेट विश्व कप 2022 का आयोजन न्यूजीलैंड न्यूजीलैंड में हुआ है ना। आईसीसी एक दिवसीय महिला क्रिकेट विश्व कप का आयोजन कहाँ पे हुआ? न्यूजीलैंड में, और जिसके विजेता टीम ऑस्ट्रेलिया था, विजेता ऑस्ट्रेलिया था और उपविजेता इंग्लैंड, उपविजेता इंग्लैंड था। आगे देखते हैं इधर कि वर्ष 2022-23 में आयोजित विभिन्न खेलों के शुभंकर, अलग अलग खेलों के जो शुभंकर है उसको आप देखिए। पंद्रहवां हॉकी विश्व कप 2023 आयोजन कहाँ किया गया? उड़ीसा में किया गया। पंद्रहवां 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 हॉकी विश्व कप 2023 का आयोजन उड़ीसा में किया गया, जिसके शुभंकर ओली है, जिसका शुभंकर ओलिव है और ओली जो है ये कछुआ की एक प्रजाति है, ओलिव रिडले कछुआ है ना। फीफा महिला विश्व कप 2023 ये नौवां संस्करण है। फीफा महिला विश्व कप 2023 का नौवां संस्करण है, जिसका आयोजन ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में किया गया, ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में। तजुनी जो कि एक पेंगुइन है और ये इसका शुभंकर है फीफा का तजुनी। महिला विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2023, महिला विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2023 का आयोजन नई दिल्ली में हुआ। बीरा यानी जो चीता है, बीरा चीता जो इसका शुभंकर है महिला विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप का। फीफा अंडर विश्व कप 2022, फीफा अंडर 17 महिला विश्व कप 2022 सातवां संस्करण का आयोजन भारत में किया जाएगा। भारत में हुआ, मतलब किया नहीं जाएगा, हो गया। और ईभा इसका शुभंकर है, ईभा, ईभा मतलब एशियाई शेरनी है जो इसका शुभंकर है। फीफा पुरुष विश्व कप 2022 बारहवां संस्करण था, जिसका आयोजन कतर में किया गया। फीफा पुरुष विश्व कप 2022 का बाईसवां संस्करण कतर में हुआ। लाइव, लाइव जो कि दक्षता वाला खिलाड़ी के लिए ही विशेषकर है, और ये लाइव जो है इसका शुभंकर है फीफा पुरुष विश्व कप का।
सैंतीसवां राष्ट्रीय खेल 2023 गोवा में आयोजित किया गया। सैंतीसवां राष्ट्रीय खेल 2023 गोवा में। और मोगा, मोगा बाइसन, बाइसन जो है इसका शुभांकर है मोगा। छत्तीसवां राष्ट्रीय खेल 2022 ये गुजरात में आयोजित किया गया। छत्तीसवां राष्ट्रीय खेल 2022 ये सावज एशियाई शेर है, सावज इसका जो है शुभंकर है। छत्तीसवां राष्ट्रीय खेल का सावज शुभंकर है। बाईसवां राष्ट्रमंडल खेल 2022 ये बर्मिंघम में हुआ। बाईसवां राष्ट्रमंडल खेल 2022 बर्मिंघम में। पेरू पेरी बुल इसका जो है शुभंकर है। और नेक्स्ट है चौवालीसवां शतरंज ओलंपियाड 2022। चौवालीसवां शतरंज ओलंपियाड 2022 चेन्नई में हुआ। कहाँ पे? चेन्नई में। थाम्बी छोटा भाई होता है, थाम्बी का मतलब वो इसका शुभंकर है। आगे है छत्तीसवें राष्ट्रीय खेल 2022। छत्तीसवें राष्ट्रीय खेल 2022 को देखेंगे तो इसका स्थान जो है गुजरात। कहाँ पे हुआ आयोजन? गुजरात में हुआ, 29 सितंबर से 12 अक्टूबर 2022 तक। शुभंकर सावज जो कि एशियाई शेर है, छत्तीसवें राष्ट्रीय खेल का सावज। उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा किया गया इसका उद्घाटन। आदर्श वाक्य है celebrating unity through sports. Celebrating unity through sports इसका आदर्श वाक्य है। सर्वश्रेष्ठ पुरुष खिलाड़ी हैं साजन प्रकाश जो कि एक तैराकी हैं, साजन प्रकाश। सर्वश्रेष्ठ महिला खिलाड़ी है हंसिका रामचंद्रन तैराकी, हंसिका रामचंद्रन तैराकी हैं। और 10 वर्षीय सौरजीत खैरे जो कि मलखम के खिलाड़ी हैं, वो राष्ट्रीय खेलों में पदक जीतने वाले सबसे कम उम्र के खिलाड़ी बने हैं। पूजा पाटिल, पूजा पाटिल योगा आसन में गोल्ड जीतने वाली पहली खिलाड़ी बनी हैं। इकसठ स्वर्ण पदक सहित कुल 128 पदक के साथ सर्विसेज पदक तालिका में शीर्ष पर रहा है, 128 पदक के साथ। राष्ट्रीय खेल 2022, राष्ट्रीय खेल 2022 में मलखम, योगासन, स्केटबोर्डिंग, गोल्फ और सॉफ्ट, सॉफ्ट टेनिस को शामिल किया गया है। ठीक है। बिहार, गोवा और सिक्किम, बिहार, गोवा और सिक्किम एकमात्र ऐसे राज्य थे जिन्होंने कोई, कोई स्वर्ण पदक नहीं जीता। अक्टूबर 2023, अक्टूबर 2023 में गोवा में होने वाले सैंतीसवें राष्ट्रीय खेल पंजाब के पारंपरिक गतका मार्शल आर्ट को आधिकारिक रूप से शामिल किया। अक्टूबर 2023 में गोवा में होने वाले सैंतीसवें राष्ट्रीय खेल में पंजाब के पारंपरिक गतका मार्शल आर्ट को आधिकारिक रूप में शामिल किया गया। अब है पदक तालिका। पदक तालिका की बात करें तो पदक तालिका में राज्य और यूनियन टेरिटरी को मिला के सर्विसेज जो है वो पहले स्थान पे है। सर्विसेज, सर्विसेज ने इकसठ स्वर्ण पदक, 35 रजत पदक और 32 कांस्य पदक जीते हैं सर्विसेज ने, यानी कि कुल 128 पदक सर्विसेज के हाथ गया है, 128 पदक। महाराष्ट्र दूसरे स्थान पे है, महाराष्ट्र दूसरे स्थान पे है। महाराष्ट्र उनचालीस स्वर्ण पदक, 39 स्वर्ण पदक, 38 रजत पदक और 63 कांस्य पदक के साथ टोटल 140 पदक महाराष्ट्र ने जीते हैं।
नेक्स्ट है थर्ड स्थान पे हरियाणा। हरियाणा जो है वो अड़तीस स्वर्ण, अड़तीस रजत, अड़तीस स्वर्ण, अड़तीस रजत और चालीस कांस्य पदक जीते हरियाणा ने। टोटल 116 पदक हरियाणा ने जीता है, टोटल 116 पदक। और बिहार का स्थान इसमें इकतीसवां है, बिहार का रैंक इकतीसवां है। बिहार जो है वो ना ना स्वर्ण जीता है ना गोल्ड जीत, सॉरी रजत जीता है, ओनली कांस्य मेडल दो जीता है, यानी कि टोटल दो ही मेडल इसको कांस्य लग, हाथ लगे हैं। अब इधर आप देखेंगे फुटबॉल। फुटबॉल की बात करते हैं तो फुटबॉल बाईसवां फीफा विश्व कप 2022 का आयोजन कतर में किया गया। फीफा विश्व कप कहाँ पे हुआ? कतर में हुआ। और शुभंकर इसका लाइव है। क्या है शुभंकर? लाइव। विजेता अर्जेंटीना है, विजेता अर्जेंटीना है। तीसरी बार, तीसरी बार इसका विजेता अर्जेंटीना बना है। पहली बार 1978 में, फिर 1986 में, फिर 2022 में। कंटिन्यू, कंटिन्यू नहीं मतलब तीन, तीसरी बार जो है ये विजेता बना है अर्जेंटीना। उपविजेता इसका फ्रांस है, उपविजेता फ्रांस है। गोल्डन बूट किलियान एम्बाप्पे को दिया गया है, गोल्डन बूट किलियान एम्बाप्पे को। और golden ball Lionel Messi, golden ball Lionel Messi. Golden gloves Emiliano Martinez, Emiliano Martinez golden gloves विजेता रहे हैं। और 20 नवंबर को कतर में फीफा वर्ल्ड कप 2022 की शुरुआत की गई, फीफा वर्ल्ड कप 2022 की। जर्मनी और कोस्टारिका के बीच होने वाले मैच में स्टेफनी फ्रापार्ट पहली महिला रेफरी बनी है, पहली महिला रेफरी बनी है। Deepika Padukone, Deepika Padukone FIFA world cup 2022 के फाइनल मैच की ट्रॉफी का अनावरण करने वाली पहली ग्लोबल स्टार बन चुकी है दीपिका पादुकोण। कतर में आयोजित हुए फीफा वर्ल्ड कप 2022 के लिए नई गेंद यानी फुटबॉल जारी किया है जिसका नाम अल रिहला है, रखा गया अल रिहला, और इसे एडिडास द्वारा जारी किया गया है। किसके द्वारा? एडिडास के द्वारा, जिसके प्रायोजक भारतीय कंपनी बायजूस हैं। कौन है? बायजूस। फीफा महिला फुटबॉल विश्व कप 2023, फीफा, फीफा महिला फुटबॉल विश्व कप 2023 का आयोजन ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में किया गया, ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में। विजेता इसका स्पेन रहा है, पहली बार विजेता स्पेन रहा है। उपविजेता इंग्लैंड रहा है, उपविजेता इंग्लैंड। अगला है सैफ चैंपियंस फुटबॉल 2023। सैफ चैंपियंस फुटबॉल 2023 का आयोजन बेंगलुरु कर्नाटक में किया गया। भारत नौवीं बार सैफ चैंपियंस का विजेता रहा है, भारत नौवीं बार इसका विजेता रहा है। और उपविजेता कुवैत रहा है, उपविजेता Kuwait. Intercontinental football tournament 2023, intercontinental football tournament 2023 का आयोजन भुवनेश्वर उड़ीसा में किया गया। कहाँ पे? भुवनेश्वर उड़ीसा में। इंटरकॉन्टिनेंटल फुटबॉल टूर्नामेंट के विजेता भारत हैं। कौन है? भारत। और उपविजेता है लेबनान, उपविजेता लेबनान है।
आगे है डुरंड कप 2023 और डुरंड कप 2022। 2022 में डुरंड कप 131वां संस्करण था और डुरंड कप 2023 में बत्तीस, एक सौ बत्तीसवां संस्करण है। तो सबसे पहले हम 2023 वाला को देखते हैं, फिर 2022 का देख लेंगे। तो 132वां संस्करण है डुरंड कप का 2023 में और इसके विजेता टीम है 2023 में 132वें संस्करण के मोहन बगान। कौन है? मोहन बगान इसके विजेता है और ईस्ट बंगाल उपविजेता है, ईस्ट बंगाल उपविजेता। वहीं 131वां संस्करण जो 2022 में हुआ था उसका विजेता टीम बेंगलुरु एफसी था पहली बार। बेंगलुरु एफसी पहली बार इसका विजेता बना था 2022 में और मुंबई सिटी इसमें उपविजेता था, मुंबई सिटी उपविजेता। छिहत्तरवां संतोष ट्रॉफी 2023, छिहत्तरवां संतोष ट्रॉफी 2022-23 का आयोजन भारत और सऊदी अरब में हुआ। कहाँ पे हुआ 2023 वाला? भारत और सऊदी अरब में। विजेता इसका कर्नाटक रहा है, विजेता कर्नाटक रहा है और मेघालय उपविजेता रहा है, मेघालय उपविजेता। वहीं पचहत्तरवां संतोष ट्रॉफी 2022, पचहत्तरवां संतोष ट्रॉफी 2022 बेंगलुरु में आयोजित किया गया था। केरल विजेता था और पश्चिम बंगाल उपविजेता था। बेंगलुरु आयोजन हुआ, केरल विजेता बना, पश्चिम बंगाल उपविजेता रहा। आगे है तेईसवां फीफा अंडर ट्वेंटी विश्व कप 2023। तेईसवां फीफा अंडर ट्वेंटी विश्व कप 2023 का विजेता उरुग्वे पहली बार रहा है, उरुग्वे, और उपविजेता इटली रहा है, उपविजेता इटली। अगला है नौवां Hero Indian Super League football. नौवां Hero Indian Super League football ये इसका विजेता रहा है एटी के मोहन बगान, एटी के मोहन बगान और उपविजेता रहा है बेंगलुरु एफसी। कौन? Bengaluru FC. La Liga football 2023, La Liga football 2023 जो है विजेता एफसी बार्सिलोना था सत्ताईसवीं बार, एफसी बार्सिलोना सत्ताईसवीं बार इसका विजेता बना है। फीफा क्लब विश्व कप 2022, फीफा क्लब विश्व कप 2022 का आयोजन मोरक्को में किया गया। कहाँ पे? मोरक्को में। विजेता रियल मैड्रिड है, विजेता रियल मैड्रिड है और अल हिलाल इसका उपविजेता है, अल हिलाल। तमिलनाडु महिला फुटबॉल टीम ने, तमिलनाडु महिला फुटबॉल टीम ने हरियाणा को हराकर सीनियर राष्ट्रीय महिला फुटबॉल चैंपियंस 2023 का खिताब जीत लिया है, सीनियर राष्ट्रीय महिला फुटबॉल चैंपियंस का। पुर्तगाल के कप्तान क्रिस्टियानो रोनाल्डो 200 अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल मैच खेलने वाले पहले फुटबॉलर बने हैं क्रिस्टियानो रोनाल्डो। अगला है FIFA under 17। FIFA under 17 महिला विश्व कप का आयोजन भारत के तीन राज्य महाराष्ट्र, गोवा, उड़ीसा में हुआ। महाराष्ट्र, गोवा और उड़ीसा में। शुभंकर इसका इभा है, इभा का शुभंकर है। विजेता है इसका स्पेन। फीफा अंडर 17 महिला विश्व कप का विजेता कौन है? स्पेन है और उपविजेता कोलंबिया है, उपविजेता कोलंबिया।
अब है हॉकी। हॉकी की बात करें तो hockey junior Asia cup 2023, hockey junior Asia cup 2023 का आयोजन पुरुष में ओमान में हुआ। पुरुष वाला आयोजन ओमान में और महिला वाला आयोजन जापान में। पुरुष में ओमान और महिला में जापान। पुरुष के विजेता भारत रहा है, पुरुष विजेता भारत रहा है और महिला में भी भारत रहा है। और पुरुष टीम का विजेता पाकिस्तान था, पुरुष टीम का उप विजेता पाकिस्तान और महिला टीम का उप विजेता दक्षिण कोरिया, महिला टीम का दक्षिण कोरिया। अब है एफ I H hockey विश्व कप। एफ I H hockey विश्व कप जो है इसका आयोजन किया गया 2023 में उड़ीसा में। एफ I H पुरुष हॉकी विश्व कप 2023 का आयोजन उड़ीसा में हुआ और एफ I H पुरुष हॉकी विश्व कप के विजेता तीसरी बार जर्मनी रहा है, तीसरी बार। और बेल्जियम इसका उपविजेता है, बेल्जियम। और महिला एफ I H महिला हॉकी विश्व कप 2022 स्पेन नीदरलैंड में हुआ, स्पेन और नीदरलैंड में। नीदरलैंड इसका विजेता बना था महिला वाला का और अर्जेंटीना उपविजेता, अर्जेंटीना उपविजेता। अब है F I H hockey five S Asia cup, F I H five S Asia cup ये जो है आपका एफ I H पुरुष hockey five S Asia cup 2023 का आयोजन ओमान में हुआ। कहाँ पे? ओमान में। और ओमान में आयोजन हुआ, भारत इसका विजेता बनता है पुरुष का और पाकिस्तान उपविजेता बनता है पुरुष hockey five S Asia cup का। पुरुष टीम में विजेता भारत और उपविजेता पाकिस्तान। वहीं F I H, F I H महिला हॉकी फाइव एस एशिया कप का आयोजन ओमान में होता है। भारत विजेता तो बनता है लेकिन थाईलैंड इसका उपविजेता है, थाईलैंड महिला वाला में। अब है हॉकी इंडिया ने, हॉकी इंडिया ने तुषार खंडाकर को जूनियर महिला राष्ट्रीय टीम का कोच नियुक्त किया है। हॉकी इंडिया ने तुषार खंडाकर को जूनियर महिला राष्ट्रीय टीम का कोच नियुक्त किया है और वर्तमान महिला हॉकी टीम की कोच जेनेक शॉपमैन है। कौन है? जेनेक शॉपमैन, शापमैन। चेन्नई में पुरुष एशियाई हॉकी चैंपियनशिप ट्रॉफी 2023 के शुभंकर बोम्बन, बोम्बन का अनावरण किया गया है, बोम्बन का, जो कि चेन्नई में पुरुष एशियाई हॉकी चैंपियनशिप ट्रॉफी का जो शुभंकर है उसका अनावरण किया गया, जो है बोम्मन। मध्य प्रदेश ने चंडीगढ़ को हराकर तेरहवें हॉकी इंडिया जूनियर पुरुष राष्ट्रीय चैंपियनशिप 2023 का खिताब जीता है। तेरहवें हॉकी इंडिया जूनियर पुरुष राष्ट्रीय चैंपियनशिप 2023 का खिताब मध्य प्रदेश ने चंडीगढ़ को हराकर जीता है, जिसका आयोजन उड़ीसा में किया गया था, आयोजन उड़ीसा में। तेरहवीं हॉकी इंडिया सीनियर, तेरहवीं हॉकी इंडिया सीनियर महिला राष्ट्रीय चैंपियनशिप का खिताब मध्य प्रदेश ने महाराष्ट्र को हराकर जीता, मध्य प्रदेश ने महाराष्ट्र को हराकर। आगे हरियाणा, हरियाणा ने तमिलनाडु को हराकर बारहवीं सीनियर पुरुष राष्ट्रीय हॉकी चैंपियनशिप का खिताब जीता है। हरियाणा ने तमिलनाडु को हराकर बारहवीं सीनियर पुरुष राष्ट्रीय हॉकी चैंपियनशिप का खिताब जीता है। अगला टॉपिक है मुक्केबाजी। मुक्केबाजी में है कि महिला विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2023 का तेरहवां संस्करण है। महिला विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2023 में तेरहवां संस्करण आयोजन किया गया था नई दिल्ली में, आयोजन किया गया नई दिल्ली में।
भारत ने कुल चार गोल्ड मेडल जीता। भारत ने कुल चार गोल्ड मेडल जीता और नीतू घंघास ने 48 किलोग्राम भार वर्ग में स्वर्ण पदक जीती। नीतू घंघास ने 48 किलोग्राम भार वर्ग में। स्वीटी बुरा ने इक्यासी किलोग्राम भार वर्ग में गोल्ड मेडल जीती स्वीटी बुरा। लवलीना बोरगोहेन 75 किलोग्राम भार वर्ग में स्वर्ण पदक जीती है लवलीना। निखत जरीन 50 किलोग्राम भार वर्ग में स्वर्ण जीती है। ठीक है, आगे है महिला विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप। महिला विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2023 में एमसी मैरी कॉम और बॉलीवुड अभिनेता फरहान अख्तर को ब्रांड एम्बेसडर के रूप में नामित किया गया है। वीरा जो कि चीता है, इस मुक्केबाजी चैंपियनशिप का शुभंकर है। महिला विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप का शुभंकर वीरा है। जॉर्डन ने अम्मान में आयोजित जॉर्डन के अम्मान में आयोजित एशियाई मुक्केबाजी चैंपियनशिप में भारतीय मुक्केबाजी लवलीना बोरगोहेन ने स्वर्ण पदक जीती है। चलिए अब इधर देखिएगा Australia lawn tennis. Lawn tennis सबसे पहले ऑस्ट्रेलियाई ओपन 2023 को देखिए। ऑस्ट्रेलियाई ओपन 2023 पुरुष एकल का विजेता है नोवाक जोकोविच, जो कि सर्बिया के खिलाड़ी हैं। नोवाक जोकोविच सर्बिया के हैं, पुरुष एकल के विजेता हैं ऑस्ट्रेलियन ओपन में। और ऑस्ट्रेलियन ओपन में उपविजेता है स्टेफानोस सित्सिपास, जो ग्रीस के खिलाड़ी हैं। स्टेफानोस सित्सिपास ग्रीस के। महिला एकल विजेता है आर्याना साबलेंका, बेलारूस की। आर्याना साबलेंका बेलारूस की महिला एकल विजेता है। और उपविजेता महिला में एलेन एलेना रायबाकिना है। रायबाकिना कजाकिस्तान की उपविजेता है। मिश्रित युगल विजेता लुइसा स्टेफनी और राफेल मंटोस हैं। लुइसा स्टेफनी और राफेल मंटोस मिश्रित युगल विजेता हैं। और उपविजेता सानिया मिर्जा और रोहन बोपन्ना है। सानिया मिर्जा और रोहन बोपन्ना उपविजेता हैं ऑस्ट्रेलियाई ओपन 2023 का। अब है फ्रेंच ओपन 2023। फ्रेंच ओपन 2023 ये जो है तेईसवां ग्रैंड स्लैम है और इसमें पुरुष एकल के विजेता हैं नोवाक जोकोविच सर्बिया के। तेईसवें ग्रैंड स्लैम का खिताब इन्होंने जीता है। कौन? नोवाक जोकोविच फ्रेंच ओपन 2023 में। उप विजेता कैस्पर रूड है नॉर्वे के। उप विजेता कौन है? कैस्पर रूड है नॉर्वे के। और महिला एकल के विजेता है ईगा स्विटेक पोलैंड के, ईगा स्विटेक। उप विजेता कैरोलिना मुचोवा, कैरोलिना मुचोवा चेक गणराज्य के उप विजेता हैं। अब है फ्रेंच ओपन के बाद होता है विंबलडन। विंबलडन 2023 में देखिएगा पुरुष एकल का विजेता है कार्लोस अल्कराज, जो कि स्पेन के खिलाड़ी हैं। पुरुष एकल विजेता है कार्लोस अल्कराज, स्पेन के खिलाड़ी हैं। उप विजेता है नोवाक जोकोविच सर्बिया के। उप विजेता है नोवाक जोकोविच सर्बिया के। और महिला एकल विजेता है मार्ग्रे, मार्गरेट बोड्रोशोवा चेक गणराज्य के। एक महिला एकल के विजेता है मार्गरेटा बोड्रोशोवा चेक गणराज्य के। और उप विजेता है महिला एकल में ओन्स जेवियर ट्यूनेशिया के, ओन्स जोवियर ट्यूनेशिया के।
यूएस ओपन 2022, यूएस ओपन 2022 में पुरुष एकल के विजेता कार्लस अल्कराज हैं स्पेन के। कार्लस अल्कराज स्पेन के उप सॉरी विजेता हैं और उप विजेता कैस्पर रूड है नॉर्वे के। कैस्पर रूड जो है वो उप विजेता हैं। महिला एकल विजेता है एगा स्वितेग। महिला एकल विजेता ईगा स्वितेग है पोलैंड के और उपविजेता ओंस जाबूर ट्यूनेशिया के। उपविजेता ओंस जाबूर ट्यूनेशिया के। अब है Davis cup tennis 2022। Davis cup tennis का 2022 का डेविस कप के विजेता है कनाडा। कौन है विजेता? टेनिस का विजेता है कनाडा और उप विजेता ऑस्ट्रेलिया है। उप विजेता ऑस्ट्रेलिया है। भारतीय टेनिस खिलाड़ी रोहन बोपन्ना और उसके ऑस्ट्रेलियाई साथी मैथ्यू एबडेन एटीपी मास्टर्स 1000 खिताब जीतने वाले सबसे उम्रदराज युगल बन चुके हैं। मैथ्यू एबडेन और रोहन बोपन्ना ऑस्ट्रेलियाई साथी इनके हैं और इसमें जो है एटीपी मास्टर्स में 1000 खिताब जीतने वाले सबसे उम्रदराज युगल बन चुके हैं। युगल मतलब जोड़ा। अंतर्राष्ट्रीय टेनिस महासंघ द्वारा ईगा स्विटेक और राफेल नडाल, ईगा स्विटेक और राफेल नडाल को 2022 आईटीएफ वर्ल्ड चैंपियनशिप के रूप में नामित किया गया है। आईटीएफ वर्ल्ड चैंपियनशिप के रूप में। हाल ही में स्विट्जरलैंड के टेनिस खिलाड़ी रोजर फेडरर ने टेनिस से संन्यास की घोषणा की है। स्विट्जरलैंड के टेनिस खिलाड़ी रोजर फेडरर ने टेनिस से संन्यास की घोषणा कर दी और उन्होंने 20 ग्रैंड स्लैम का खिताब जीता है। अमेरिका की टेनिस खिलाड़ी सेरेना विलियम्स ने टेनिस से संन्यास लेने की घोषणा की है। सेरेना विलियम्स ने अपने कैरियर में उन्होंने कुल 23 एकल ग्रैंड स्लैम का खिताब जीता है, 23। और कुश्ती देखिएगा, कुश्ती में है अंडर 20 विश्व कुश्ती चैंपियनशिप 2023 का आयोजन अम्मान जॉर्डन में किया गया। अंडर 20 विश्व कुश्ती चैंपियनशिप 2023 का आयोजन अम्मान जॉर्डन में किया गया। सिल्वर सॉरी यहाँ पे भारतीय टीम ने कुल 14 मेडल प्राप्त किए। भारतीय टीम ने 14 मेडल प्राप्त किए जिसमें 4 गोल्ड था, 4 गोल्ड, तीन सिल्वर, तीन सिल्वर मेडल और 7 ब्रॉन्ज मेडल शामिल थे। टोटल 14 था। अंतिम पंघाल लगातार दो बार अंडर 20 वर्ल्ड कुश्ती चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीतने वाले भारत की पहली महिला पहलवान बन चुकी है। कौन? अंतिम पंघाल। अंतिम पंघाल लगातार दो बार अंडर 20 वर्ल्ड कुश्ती चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीतने वाली भारत की पहली महिला पहलवान बन गई है। मोहित कुमार, प्रिया मल्लिक, सविता ने गोल्ड मेडल जीता। मोहित कुमार, प्रिया मल्लिक, सविता ने भी गोल्ड मेडल जीता। आगे है 36वीं एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप 2023। 36वीं एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप 2023 का आयोजन कजाकिस्तान में किया गया। कहाँ पे? कजाकिस्तान में। भारत का इसमें सातवां स्थान है। भारत का सातवां स्थान है। कुल 14 पदक जीते हैं भारत ने और एकमात्र स्वर्ण पदक अमन सहरावत ने जीता है। एकमात्र स्वर्ण पदक अमन सहरावत। अंडर 17 महिला एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप 2023। अंडर 17 महिला कुश्ती चैंपियनशिप 2023 का आयोजन बिश्केक किर्गिस्तान में हुआ। बिश्केक किर्गिस्तान में। विजेता टीम भारत है। कुल 9 पदक के साथ विजेता टीम भारत है। 7 स्वर्ण पदक, 1 रजत पदक और 1 कांस्य पदक भारत ने जीते हैं। कुल 9 पदक।
भारतीय कुश्ती महासंघ, भारतीय कुश्ती महासंघ को चुनाव में देरी के लिए United World Wrestling United World Wrestling ने अस्थायी रूप से निलंबित कर दिया है और इस निलंबन की वजह से भारतीय पहलवानों को भारतीय ध्वज के तहत आगामी विश्व चैंपियनशिप में प्रतिस्पर्धा करने की अनुमति नहीं मिलेगी। अमन सहरावत स्पेन में आयोजित अंडर 23 विश्व कुश्ती प्रतियोगिता में स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी बने। कौन? अमन सहरावत। अब आता है आपका नेक्स्ट शतरंज। शतरंज एफ I D E शतरंज विश्व कप 2023, एफ I D E शतरंज विश्व कप 2023 का आयोजन बाकू अजरबैजान में हुआ, अजरबैजान में। विजेता इसका मैग्नस कार्लसन है, नॉर्वे के इसके विजेता है मैग्नस कार्लसन। उपविजेता रमेश बाबू प्रज्ञानंद है तमिलनाडु के, रमेश बाबू प्रज्ञानंद तमिलनाडु के उप विजेता हैं। और इस वर्ष आर प्रज्ञानंद ने हंगरी में सुपर जीएम शतरंज टूर्नामेंट जीता है, सुपर जीएम शतरंज टूर्नामेंट को जीता है। चौवालीसवां शतरंज ओलंपियाड 2022, चौवालीसवां शतरंज ओलंपियाड 2022 का आयोजन चेन्नई तमिलनाडु में पहली बार भारत में हुआ। पहली बार भारत में हुआ है चौवालीसवां शतरंज ओलंपियाड का आयोजन चेन्नई तमिलनाडु में। आयोजक इसका तमिलनाडु राज्य सरकार, ए आई सी एफ और एफ I D E इसका आयोजक है। तमिलनाडु राज्य सरकार, ए आई सी एफ और एफ I D E ये इसका शुभंकर है, सॉरी आयोजक है, शुभंकर नहीं आयोजक है। शुभंकर थम्बी है, शुभंकर थम्बी है, एक शतरंज नाइट होता है, शतरंज नाइट। ओपन वर्ग में स्वर्ण पदक उज्बेकिस्तान ने जीता है। ओपन वर्ग में शतरंज में ओपन वर्ग में स्वर्ण पदक उज्बेकिस्तान ने जीता है और कांस्य पदक भारत बी टीम ने जीता है, कांस्य पदक भारत के बी टीम ने। महिला वर्ग में स्वर्ण पदक यूक्रेन ने जीता है, महिला वर्ग में स्वर्ण पदक यूक्रेन ने जीता है और कांस्य पदक भारत ए टीम ने जीता है। अंतर्राष्ट्रीय शतरंज महासंघ द्वारा जारी अंतर्राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय महासंघ द्वारा जारी घोषणा के अनुसार 45वें शतरंज ओलंपियाड की मेजबानी बुडापेस्ट हंगरी द्वारा की जाएगी, बुडापेस्ट हंगरी द्वारा। आदित्य सामंत महाराष्ट्र भारत के तिरासीवें ग्रैंड मास्टर बने हैं। आदित्य सामंत तिरासीवें ग्रैंड मास्टर महाराष्ट्र के हैं। विपुल प्रणीत तेलंगाना के हैं, विपुल प्रणीत तेलंगाना के, ये बेरासीवें ग्रैंड मास्टर बने हैं। कजाकिस्तान में आयोजित विश्व बिलर्ड विश्व बिलर्ड्स शतरंज चैंपियनशिप में भारत की कोनेरू हम्पी ने महिला वर्ग में रजत पदक जीता। याद रखिएगा कि कजाकिस्तान में आयोजित विश्व बिलर्ड शतरंज चैंपियनशिप में भारत की कोनेरू हम्पी ने महिला वर्ग में रजत पदक जीता। 16 वर्षीय भारतीय खिलाड़ी डी गुकेश विश्व शतरंज चैंपियनशिप मैग्नस कार्लसन को हराने वाले सबसे युवा खिलाड़ी बन गए हैं। डी गुकेश मात्र 16 वर्ष के खिलाड़ी हैं और सबसे युवा खिलाड़ी बने हैं जिसने मैग्नस कार्लसन को हराया है। पिछला रिकॉर्ड आर प्रज्ञानंद तमिलनाडु के नाम था।
अब है बैडमिंटन। बैडमिंटन में सात्विक साईराज और चिराग शेट्टी, सात्विक साईराज और चिराग शेट्टी भारत के नंबर वन पुरुष युगल जोड़ी हैं। भारतीय युगल जोड़ी ने कोरिया ओपन 2023 का खिताब जीता है। सात्विक साईराज और चिराग शेट्टी ने कोरियाई ओपन 2023 जीता है युगल में। कोरिया ओपन 2023 में भारतीय बैडमिंटन खिलाड़ी सात्विक साईराज और रंकी रेड्डी ने सबसे तेज बैडमिंटन स्मैश यानी पाँच सौ पैंसठ किलोमीटर पर आवर का गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड भी बनाया है। इंडोनेशिया ओपन 2023 के पुरुष युगल में स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले भारतीय जोड़ी हैं ये। इंडोनेशिया ओपन 2023 के पुरुष युगल में स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले भारतीय जोड़ी हैं। आगे है वर्ल्ड टूर सुपर थाउजेंड का खिताब जीतने वाले यह पहली भारतीय जोड़ी हैं। वर्ल्ड टूर सुपर थाउजेंड का खिताब जीतने वाले यह पहली भारतीय जोड़ी हैं। वी डब्ल्यू एफ वी डब्ल्यू एफ विश्व बैडमिंटन चैंपियनशिप 2022 इन्होंने कांस्य पदक जीता है। बैडमिंटन एशियाई चैंपियनशिप 2023 में पुरुष युगल ने स्वर्ण पदक जीता। बैडमिंटन एशियाई चैंपियनशिप 2023 के पुरुष युगल में स्वर्ण पदक जीता। नेक्स्ट है बी डब्ल्यू एफ विश्व बैडमिंटन चैंपियनशिप 2023 का आयोजन कोपेनहेगन डेनमार्क में किया गया। बी डब्ल्यू एफ विश्व बैडमिंटन चैंपियनशिप 2023 का आयोजन कोपेनहेगन डेनमार्क में किया गया। एच एस प्रणय ने पुरुष एकल वर्ग में कांस्य पदक जीता। एच एस प्रणय ने पुरुष एकल में कांस्य पदक जीता। आगे है Canada open 2023 badminton tournament. Canada open 2023 badminton tournament का आयोजन कनाडा में किया गया। कहाँ पे? कनाडा में। और पुरुष एकल का विजेता लक्ष्य सेन है। पुरुष एकल का विजेता लक्ष्य सेन, उप विजेता लीशी फेंग है, लीशी फेंग चीन के। आगे है सुदीरमन कप 2023। सुदीरमन कप 2023 का आयोजन चीन में किया गया। चीन इसका विजेता रहा था और दक्षिण कोरिया उप विजेता। चीन विजेता और दक्षिण कोरिया उप विजेता। थॉमस कप पुरुष बैडमिंटन 2022 बैंकॉक थाईलैंड में आयोजित किया गया। थॉमस कप पुरुष बैडमिंटन 2022 बैंकॉक थाईलैंड में आयोजित किया गया। विजेता भारत है पहली बार, थॉमस कप का पहली बार भारत विजेता बना है और इंडोनेशिया इसका उप विजेता है, इंडोनेशिया। उबेर कप महिला का बैडमिंटन है और महिला बैडमिंटन उबेर कप 2022 ये भी बैंकॉक थाईलैंड में आयोजित हुआ था। दक्षिण कोरिया इसका विजेता बनता है, दक्षिण कोरिया, और उपविजेता चीन है, उपविजेता चीन। विश्व बधिर युवा बैडमिंटन चैंपियनशिप 2023 का आयोजन ब्राजील में किया गया। विश्व बधिर युवा बैडमिंटन चैंपियनशिप 2023 का आयोजन ब्राजील में। भारत ने चार रजत पदक और पांच कांस्य पदक यानी कुल नौ पदक भारत ने जीते हैं। भारत ने कुल नौ पदक जीते हैं।
अन्य खेल में देखेंगे विश्व एथलीट चैंपियनशिप। अन्य खेल में विश्व एथलीट चैंपियनशिप 2023 का उन्नीसवां संस्करण बुडापेस्ट हंगरी में हुआ। विश्व एथलीट चैंपियनशिप 2023 का उन्नीसवां संस्करण था जो बुडापेस्ट हंगरी में हुआ। अमेरिका इसमें पहले स्थान पे है, अमेरिका इसमें पहले स्थान पे। भारत इसमें अठारहवें स्थान पे है। भारत को मात्र एक पदक मिला। और नीरज चोपड़ा ने भाला फेंक, नीरज चोपड़ा ने भाला फेंक में 88.17 मीटर थ्रो के साथ गोल्ड मेडल हासिल करने वाले प्रथम भारतीय खिलाड़ी बन गए नीरज चोपड़ा। वही आपका 2022 में जो 18वां संस्करण हुआ था विश्व एथलीट चैंपियनशिप का 18वां संस्करण यूजीन ओरेगोन अमेरिका में, यूजीन ओरेगोन अमेरिका में, और प्रथम स्थान अमेरिका को मिला था। अमेरिका पहले स्थान पे था और इसमें भारत का स्थान तैंतीसवां था। भारत को इसमें पहले एक ही पदक मिला था, तैंतीसवां स्थान था। और नीरज चोपड़ा ने भाला फेंक में 88.13 मीटर थ्रो के साथ रजत पदक करने वाले, रजत पदक हासिल करने वाले प्रथम भारतीय खिलाड़ी बने थे। अब है एशियाई एथलीट चैंपियनशिप 2023 का आयोजन बैंकॉक में हुआ। एशियाई एथलीट चैंपियंस 2023 का आयोजन कहाँ पे? बैंकॉक में। प्रथम स्थान जापान को मिला सैंतीस पदक के साथ, पहले स्थान पे जापान था। तीसरा स्थान भारत को मिला है कुल सत्ताईस पदक के साथ। भारत ने छह स्वर्ण, बारह रजत और नौ कांस्य पदक के साथ टोटल सत्ताईस पदक भारत ने जीते हैं। आगे है under twenty Asia athlete championship 2023, आयोजन दक्षिण कोरिया में किया गया। Under twenty Asia athlete championship 2023 का आयोजन दक्षिण कोरिया में किया गया। प्रथम स्थान पे जापान है कुल कुल तेईस पदक के साथ और भारत का स्थान तीसरा है उन्नीस पदक के साथ। भारत ने छह स्वर्ण, सात रजत और छह कांस्य पदक जीते हैं और तीसरा स्थान हासिल किया। वर्ल्ड यूनिवर्सिटी गेम्स 2023, इसका आयोजन चेंगदू चीन में किया गया। वर्ल्ड यूनिवर्सिटी गेम्स का चेंगदू चीन में। भारत सातवां स्थान, भारत का इसमें सातवां स्थान है। कुल 26 पदक भारत ने जीते हैं, 11 स्वर्ण, 5 रजत और 10 कांस्य पदक के साथ भारत ने टोटल 26 पदक जीते हैं और सातवां स्थान हासिल किया है। 103 स्वर्ण पदक सहित कुल 178 पदकों के साथ चीन शीर्ष पर रहा है। तीसरा खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स 2023 तीसरा था और तेईस है तो तीसरा संस्करण था। आयोजन किया गया था उत्तर प्रदेश में। उत्तर प्रदेश में शुभंकर है जीतू, जीतू एक बरसिंघा इसका शुभंकर है। तीसरा खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स का। पहला स्थान इसमें पंजाब यूनिवर्सिटी का है, प्रथम स्थान पंजाब यूनिवर्सिटी का। 26 स्वर्ण, 17 रजत और 26 कांस्य पदक के साथ 69 पदक जीता है पंजाब यूनिवर्सिटी ने। दूसरे स्थान पे गुरु नानक देव यूनिवर्सिटी अमृतसर का है दूसरे स्थान पे।
अब है खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2022, पांचवा संस्करण है खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2022 का पांचवा संस्करण। आयोजन मध्य प्रदेश में किया गया। शुभंकर आशा चीता और मोगली है। थीम गीत हिंदुस्तान का दिल धड़का दो है। शीर्ष स्थान महाराष्ट्र को मिला है छप्पन स्वर्ण के साथ कुल छप्पन गोल्डन गोल्ड मेडल के साथ टोटल एक सौ इकसठ पदक जीता था महाराष्ट्र ने। और पहली बार जल खेलों को इसमें शामिल किया गया था खेलो इंडिया यूथ गेम्स में पहली बार जल खेल को शामिल किया गया था। खेलो इंडिया विंटर्स गेम्स, ये भी तीसरा संस्करण था। खेलो इंडिया विंटर्स गेम्स का तीसरा संस्करण था। शुभंकर इसका आयोजन किया गया था जम्मू कश्मीर गुलमर्ग में। शुभ कहाँ किया गया था? गुलमर्ग में इसका आयोजन किया गया था। शुभंकर इसका है हिम तेंदुआ। क्या है शुभंकर? हिम तेंदुआ है। और जम्मू और कश्मीर ने 26 स्वर्ण, 25 रजत और 25 कांस्य पदक के साथ शीर्ष स्थान हासिल किया, जबकि महाराष्ट्र दूसरे स्थान पर रहा। आगे है C A V A. C A V A महिला वॉलीबॉल चैलेंज कप 2023 काठमांडू में आयोजन किया गया। सी ए वी ए महिला वॉलीबॉल चैलेंज कप 2023 का आयोजन काठमांडू में। विजेता भारत रहा है और उपविजेता कजाकिस्तान रहा है। विजेता भारत और उपविजेता कजाकिस्तान। वर्ल्ड स्नूकर चैंपियनशिप 2023 का आयोजन इंग्लैंड में किया गया। वर्ल्ड स्नूकर चैंपियनशिप का आयोजन कहाँ पे किया गया? कहाँ किया गया? इंग्लैंड में। और विजेता लुका ब्रेसेल बेल्जियम के, लुका ब्रेसेल बेल्जियम के विजेता रहे हैं। वर्ल्ड स्नूकर चैंपियनशिप 2022 के विजेता रानी ओसुलिवन इंग्लैंड के बने थे, रानी ओसुलिवन। अब है स्क्वैश विश्व कप 2023, ये भी चेन्नई में आयोजित हुआ था। स्क्वैश, स्क्वैश जो है चेन्नई में हुआ था विश्व कप 2023 का। स्क्वैश विश्व कप 2023 के विजेता टीम मिस्र है और उपविजेता मलेशिया रहा है, उपविजेता मलेशिया। तीसरा स्थान भारत और जापान ने संयुक्त रूप से लिया। ISSF shooting world cup Baku 2023 में हुआ। ISSF shooting world cup 2023 Baku में हुआ, सॉरी बाकू अजरबैजान में। हाँ, प्रथम स्थान पे चीन था, प्रथम स्थान पे चीन, दूसरा स्थान भारत को मिला है चार पदक के साथ, जिसमें कि भारत ने एक गोल्डन, दो रजत पदक और एक कांस्य पदक, टोटल चार पदक भारत ने जीते हैं। और गोल्ड मेडल सरबजोत सिंह और दिव्या टीएस जो है दस मीटर पिस्टल में युगल में इन्होंने गोल्ड मेडल जीता था। ठीक है, चलिए अब कुछ आपका यहाँ पे है, इसे देख लेते हैं। आईएसएसएफ राइफल्स या पिस्टल विश्व कप 2023 का आयोजन भोपाल में किया गया। आईएसएसएफ राइफल्स या पिस्टल विश्व कप का आयोजन कहाँ हुआ? भोपाल में। इसमें प्रथम स्थान चीन को मिला है और चीन ने इसमें जो है आठ स्वर्ण, दो रजत और दो कांस्य पदक चीन ने जीते हैं। वही दूसरा स्थान भारत का है। भारत ने एक स्वर्ण पदक, एक रजत पदक और पांच कांस्य पदक भारत ने जीते हैं।
वही ISSF junior shooting world championship 2023, ISSF junior shooting world championship 2023 इसका आयोजन दक्षिण कोरिया में हुआ। कहाँ पे? दक्षिण कोरिया में। प्रथम स्थान पे चीन है, प्रथम स्थान पे चीन है, दूसरे स्थान पे भारत है और कुल सत्रह पदक भारत के हाथ लगे हैं। कितना? सत्रह पदक। उसके बाद है एशियाई कबड्डी चैंपियनशिप 2023। अच्छा, मैं यहाँ पे थोड़ा सा अलग लैंग्वेज का यूज की हूँ, आप लोग बुरा मत मानिएगा, बस ऐसे बोल दी, ठीक है। एशियाई कबड्डी चैंपियनशिप 2023, एशियाई कबड्डी चैंपियनशिप 2023 का आयोजन दक्षिण कोरिया में किया गया। कहाँ पे? दक्षिण कोरिया में। विजेता इसका भारत रहा है और उप विजेता ईरान है। कौन है? ईरान उप विजेता है। विश्व युवा तीरंदाजी चैंपियनशिप 2023, विश्व युवा तीरंदाजी चैंपियनशिप का आयोजन आयरलैंड में किया गया। कहाँ पे? आयरलैंड में। प्रथम स्थान पे दक्षिण कोरिया है और दूसरा स्थान पे भारत है। प्रथम स्थान दक्षिण कोरिया का और दूसरा स्थान भारत का है। भारत ने ग्यारह पदक जीते हैं। कितना? ग्यारह पदक। Pro Kabaddi league season nine, pro Kabaddi league season nine के विजेता हैं Jaipur pink panther. Jaipur pink panther इसका विजेता है। उप विजेता पुनेरी पलटन है। उप विजेता पुनेरी पलटन। भारतीय एथलीट नीरज चोपड़ा ने लुसाने डायमंड लीग में 87.66 मीटर थ्रो के साथ यह खिताब जीता है। भारतीय एथलीट नीरज चोपड़ा ने लुसाने डायमंड लीग में 87.66 मीटर थ्रो के साथ खिताब जीता है। भारतीय एथलीट अरिजीत सिंह ने पेरिस में आयोजित पैरा एथलेटिक्स चैंपियनशिप में भाला फेंककर स्वर्ण पदक जीता है। भाला फेंककर। भारत की अनाहत सिंह, भारत की अनाहत सिंह ने चीन में आयोजित एशियाई जूनियर स्क्वैश चैंपियनशिप की लड़कियों के अंडर 17 वर्ग में स्वर्ण पदक जीता। कौन? अनाहत सिंह। चीन में आयोजित एशियाई मिश्रित युगल स्क्वैश टूर्नामेंट, चीन में आयोजित एशियाई मिश्रित युगल स्क्वैश टूर्नामेंट में भारतीय जोड़ी दीपिका पल्लिकल, दीपिका पल्लिकल और हरिंदर पाल सिंह सिंधु ने स्वर्ण पदक जीता है। हाल ही में खेल और युवा मामलों के मंत्रालय ने खेलो इंडिया महिला लीग का नाम बदलकर अस्मिता महिला लीग कर दिया है। जो खेलो इंडिया महिला लीग है इसका नाम बदलकर अस्मिता महिला लीग कर दिया है। अस्मिता का फुल फॉर्म है achieving sports milestone by inspiring womens through action. भारतीय खेल प्राधिकरण एस ए आई, भारतीय खेल प्राधिकरण एस ए आई ने अम्ब्रेला अभियान चीयर इन चीयर फॉर इंडिया के तहत हांगझो एशियाई खेल में जाने वाले एथलीट को प्रोत्साहित करने के लिए एक लघु फिल्म श्रृंखला हल्ला बोल शुरू की है। लघु फिल्म श्रृंखला जिसका नाम है हल्ला बोल। ज्योति सुरेखा बेन्नम, ज्योति सुरेखा बेन्नम, परनीत कौर और आदिति गोपीचंद स्वामी की भारतीय महिला कंपाउंडेड टीम ने जर्मनी के बर्लिन में विश्व तीरंदाजी चैंपियनशिप 2023 में स्वर्ण पदक जीता। यह किसी भी वर्ग में तीरंदाजी विश्व चैंपियनशिप में भारत का पहला स्वर्ण पदक है। ठीक है, आदिति स्वामी जर्मनी के बर्लिन में आयोजित विश्व तीरंदाजी चैंपियनशिप में महिलाओं का व्यक्तिगत खिताब जीतने वाली पहली भारतीय महिला बनी गई है। आदिति स्वामी जर्मनी ने जर्मनी की बर्लिन में आयोजित विश्व तीरंदाजी चैंपियनशिप में महिलाओं का व्यक्तिगत खिताब जीतने वाली पहली भारतीय महिला बन गई है। अगला है आयरलैंड। आयरलैंड में आयोजित विश्व युवा तीरंदाजी चैंपियनशिप में भारतीय जोड़ी प्रियांश और अवनीत कौर ने स्वर्ण पदक जीता है। अवनीत कौर ने। चीन में आयोजित junior Asia cup judo championship में त्रिपुरा की अस्मिता डे ने गोल्ड मेडल हासिल किया है। चीन में आयोजित junior Asia cup judo championship में त्रिपुरा की अस्मिता डे ने गोल्डन मेडल हासिल किया है। खेल मंत्रालय ने भारतीय हैंडबॉल संघ को देश में खेल आयोजित करने के लिए आधिकारिक आधिकारिक संस्था के रूप में मान्यता दी। खेल मंत्रालय ने भारतीय हैंडबॉल संघ को देश में खेल आयोजित करने के लिए आधिकारिक संस्था के रूप में मान्यता दी। भारत में पहली बार उत्तर प्रदेश के ग्रेटर नोएडा में एशियाई युवा और जूनियर भारोत्तोलन चैंपियनशिप 2023 का आयोजन किया गया और भारतीय दल ने कुल बयालीस पदक जीता है। भारतीय दल ने बयालीस पदक। संयुक्त अरब अमीरात संयुक्त अरब अमीरात में आयोजित चौंतीसवां अंतर्राष्ट्रीय जीव विज्ञान ओलंपियाड भारत ने जीता है। अंतर्राष्ट्रीय जीव विज्ञान ओलंपियाड भारत ने जीता है। आगे है चीन में आयोजित एशियाई तलवारबाजी चैंपियनशिप में भारतीय तलवारबाज भवानी देवी ने कांस्य पदक जीता। भवानी देवी ने कांस्य पदक जीता। ट्यूनेशिया में आयोजित विश्व टेबल टेनिस कंटेंडर कंटेंडर टूर्नामेंट में भारत की सुतीर्था सुतीर्था मुखर्जी और आहिका मुखर्जी की महिला युगल जोड़ी ने वीमेंस डबल्स कैटेगरी का खिताब जीता है। आगे देखेंगे, दुबई में आयोजित पहली बार महिला कबड्डी लीग को कोलकाता टीम ने पंजाब की टीम को हराकर जीत लिया। दुबई में आयोजित पहली भारतीय महिला कबड्डी लीग को कोलकाता टीम ने पंजाब की टीम को हराकर जीत लिया। कोलंबिया में आयोजित अंडर 18 तीरंदाजी विश्व कप में भारतीय तीरंदाज अदिति गोपीचंद ने शीर्ष स्थान हासिल किया है। शीर्ष स्थान आदित्य गोपीचंद ने। बर्लिन जर्मनी में विशेष ओलंपिक यात्रा के लिए भारतीय अभिनेता आयुष्मान खुराना को भारतीय दल के एम्बेसडर के रूप में चुना गया। बर्लिन जर्मनी में विशेष ओलंपिक यात्रा के लिए भारतीय अभिनेता आयुष्मान खुराना को भारतीय दल के एम्बेसडर के रूप में चुना गया। हाल ही में फोर्ब्स के द्वारा जारी दुनिया के सबसे ज़्यादा कमाने वाले खिलाड़ी की सूची में पुर्तगाल के फुटबॉल खिलाड़ी क्रिस्टियानो रोनाल्डो प्रथम स्थान पर हैं। Cristiano Ronaldo. आगे है दोहा में आयोजित डायमंड लीग 2023। दोहा में आयोजित डायमंड लीग 2023 में भारत के नीरज चोपड़ा ने 88.67 मीटर जैवलिन थ्रो के साथ जीत हासिल की है और वही जैवलिन रैंकिंग में नीरज चोपड़ा शीर्ष स्थान पे हैं। नीरज चोपड़ा शीर्ष स्थान पे।
Zurich diamond league 2022, Zurich diamond league 2022 में भाला फेंक का आयोजन स्विट्जरलैंड में किया गया। कहाँ पे? स्विट्जरलैंड में। विजेता नीरज चोपड़ा हैं ज्यूरिख के, और इसमें जो है भाला फेंके 88.44 मीटर, 88.44 मीटर। आगे है केंद्रीय युवा मामले एवं खेल मंत्रालय द्वारा 10 से 31 मार्च तक खेलो इंडिया दस, खेलो इंडिया 10 का दम टूर्नामेंट का आयोजन 10 अलग अलग शहर में किया गया और इस प्रतियोगिता की शुरुआत 10 मार्च को नई दिल्ली में की गई। भारतीय जिम्नास्ट दीपा कर्माकर अंतर्राष्ट्रीय परीक्षण एजेंसी द्वारा किए गए डोप टेस्ट में फेल होने के कारण उन पर 21 महीने का प्रतिबंध लगाया। कितने महीने का? 21 महीने का। काहिरा में आयोजित आईएसएसएफ विश्व कप 2023 में पुरुषों की 100 मीटर एयर राइफल स्पर्धा में भारत के रुद्रांश वाला साहब, क्या है? रुद्रांश वाला साहब पाटिल ने स्वर्ण पदक जीता है। भारत में पहली बार फार्मूला ई वर्ल्ड चैंपियनशिप का आयोजन 11 फरवरी को हैदराबाद में किया गया। फार्मूला ई वर्ल्ड चैंपियनशिप का आयोजन 11 फरवरी को हैदराबाद में। यह फार्मूला ई सीजन नौ, नाइन की चौथी रेस है। फार्मूला ई सीजन नौ, नौ की चौथी रेस है। भारत की अनाहत सिंह ने बर्मिंघम में आयोजित ब्रिटिश जूनियर ओपन टूर्नामेंट में लड़कियों की अंडर 15 स्क्वैश टूर्नामेंट का खिताब जीता है। मार्च 2023 तक भारत के सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क के माध्यम से शिलोंग में ऑनलाइन गेमिंग में भारत का पहला उत्कृष्टता केंद्र स्थापित किया जाएगा। मार्च 2023 तक भारत के सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क के माध्यम से शिलोंग में ऑनलाइन गेमिंग में भारत का पहला उत्कृष्टता केंद्र स्थापित किया जाएगा। आगे है नई दिल्ली। नई दिल्ली में आयोजित इंडिया ओपन 2023 में चैंपियनशिप में थाईलैंड के कुनालाबुत कुनालाबुत बिती दर्शन ने पुरुष एकल और दक्षिण कोरिया के एन से यंग ने अब महिला एकल का खिताब जीता है। तो थाईलैंड के कुनला कुंडाबुत बित्ती दर्शन ने पुरुष एकल और दक्षिण कोरिया के एन से यंग ने महिला एकल का खिताब जीता है, जिसका आयोजन नई दिल्ली में किया गया था इंडियन ओपन 2023 का। आगे है कोलंबिया। कोलंबिया में आयोजित विश्व भारोत्तोलन चैंपियनशिप 2022 में मीराबाई चानू ने रजत पदक जीता है विश्व भारोत्तोलन चैंपियनशिप में। आगे है भोपाल में आयोजित राष्ट्रीय निशानेबाजी चैंपियनशिप में मनु भाकर ने 10 मीटर पिस्टल जूनियर महिला स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीता। भोपाल में आयोजित राष्ट्रीय निशानेबाजी चैंपियनशिप में मनु भाकर ने 10 मीटर पिस्टल जूनियर महिला स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीता। आगे है ऑस्ट्रेलिया में आयोजित FINA world swimming swimming champions 2022 में भारत की चाहत अरोरा ने 50 मीटर ब्रेस्ट स्ट्रोक में राष्ट्रीय रिकॉर्ड बनाया है। कौन? तो इनका नाम है चाहत अरोरा।
आगे है सीनियर एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप 28 मार्च से 2 अप्रैल 2023 तक नई दिल्ली में आयोजित की गई एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप। थाईलैंड के बैंकॉक में आयोजित ITTF ATTU Asian cup tournament में मनिका बत्रा कांस्य पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला बनी है। आगे है भारतीय टेबल टेनिस खिलाड़ी अचंत शरद कमल ने 2022 से 26 के लिए अंतर्राष्ट्रीय टेबल टेनिस महासंघ यानी आईटीटीएफ के एथलीट आयोग के लिए चुने जाने वाले देश के पहले खिलाड़ी बन गए। आगे है राष्ट्रमंडल खेल यानी कॉमनवेल्थ गेम्स 2022। तो सबसे पहले बाईसवां राष्ट्रमंडल खेल 2022 का आयोजन 28 जुलाई से 8 अगस्त तक बर्मिंघम यूके में आयोजित किया गया। आठ अट्ठाईस जुलाई से 8 अगस्त तक बर्मिंघम यूके में। खेलों की शुरुआत की घोषणा वेल्स के प्रिंस चार्ल्स तृतीय प्रिंस चार्ल्स ने की थी इस खेल की घोषणा, जिसका शुभंकर है पेरी। पेरी एक बहुरंगी बैल है। इसका आदर्श वाक्य है सभी के लिए खेल। आदर्श वाक्य क्या है? सभी के लिए खेल। इस बार राष्ट्रमंडल खेल में चार नए नए खेल शामिल किए गए हैं और चार नए खेल हैं बास्केटबॉल, महिला T twenty cricket, para table tennis, wheelchair basketball. क्या है? बास्केटबॉल, महिला T twenty cricket, para table tennis, wheelchair basketball. राष्ट्रमंडल खेल 2022 में बहत्तर देशों के कुल 5000 प्लस एथलीट ने भाग लिया है। बहत्तर देशों के 5000 प्लस एथलीट ने भाग लिया। भारत के 213 एथलीट ने 19 खेलों 19 खेल आयोजन में भाग लिया और पहले यह संख्या 215 थी, लेकिन नीरज चोपड़ा और ऐश्वर्या ऐश्वर्या चोट के कारण जो है राष्ट्रमंडल खेल से बाहर हो गए थे। उद्घाटन समारोह में भारतीय उद्घाटन समारोह में भारतीय दल के ध्वजवाहक मनप्रीत सिंह और पीवी सिंधु थे। उद्घाटन समारोह में ध्वजवाहक, वही समापन समारोह में ध्वजवाहक निखत जरीन और अचंत शरद कमल थे। संकेत सगर सर, सर, सरगर संकेत संकेत सरगर सी डब्ल्यू यानी कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 में पुरुष के 55 किलोग्राम में पदक जीतने वाले पहले भारतीय थे और भारत्तोलन स्पर्धा में इन्होंने रजत पदक जीता है। कौन सा रजत पदक? मीराबाई चानू भारत्तोलन राष्ट्रमंडल खेल 2022 में भारत के लिए गोल्ड मेडल जीतने वाली पहली भारतीय बनी। कौन? मीराबाई चानू। कुश्ती में भारत को सर्वाधिक पदक बारह पदक मिले हैं कुश्ती में। सौरभ घोषाल कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 में पुरुष एकल स्क्वैश खेल में व्यक्तिगत पदक यानी कांस्य पदक अर्जित करने वाले पहले भारतीय एथलीट बने हैं सौरभ घोषाल। तेजस्विन शंकर तेजस्विन शंकर कॉमनवेल्थ गेम में ऊंची कूद स्पर्धा में भारत के लिए पहला पदक जीता। मुरली श्रीशंकर लंबी कूद में राष्ट्रमंडल खेलों में रजत पदक जीतने वाले पहले भारतीय पुरुष एथलीट बने हैं मुरली श्रीशंकर लंबी कूद में। एल्थोस पॉल एल्थोस पॉल ने राष्ट्रमंडल खेलों में ट्रिपल जंप स्पर्धा में भारत के लिए पहला स्वर्ण पदक जीता और अब्दुल्ला अबुर अब्दुल्ला अबूबकर अबूबकर ने रजत पदक जीता।
Lovely Chaubey lead, Lovely Lovely Chaubey lead, Pinky, Nayanmoni Saikia और रूपा रानी टिर्की की भारतीय चौकरी ने राष्ट्रमंडल खेल 2022 में महिलाओं के चौकों में स्वर्ण पदक जीतने के लिए स्वर्ण पदक जीतने के लिए दक्षिण अफ्रीका को हराया। और यह लॉन बाउल्स में, इस किसमें, लॉन बाउल्स में भारत का पहला राष्ट्रमंडल खेल का पदक है। विनेश फोगाट राष्ट्रमंडल खेल में लगातार तीन स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला बनी है विनेश फोगाट। भारत की पुरुष युगल बैडमिंटन जोड़ी, पुरुष युगल, भारत की पुरुष युगल बैडमिंटन जोड़ी सात्विक साईराज रंकी रेड्डी और चिराग शेट्टी ने कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 में इंग्लैंड को हराकर स्वर्ण पदक जीता है और राष्ट्रमंडल खेलों में बैडमिंटन पुरुष युगल स्पर्धा में यह भारत का पहला स्वर्ण पदक है। आगे है पीवी सिंधु। पीवी सिंधु की जीत के साथ भारत ने राष्ट्रमंडल खेल में 200 स्वर्ण पदक पूरे किए हैं, 200, और ऐसा करने वाला वह दुनिया का चौथा देश है। हरमनप्रीत कौर। हरमनप्रीत कौर के नेतृत्व में भारतीय महिला क्रिकेट टीम ने कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 में रजत पदक जीता है और स्वर्ण पदक ऑस्ट्रेलिया को मिला है, स्वर्ण पदक ऑस्ट्रेलिया को। भारतीय पुरुष हॉकी टीम ने कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 में तीसरी बार रजत पदक जीता है। भारतीय पुरुष हॉकी टीम ने कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 में तीसरी बार रजत पदक जीता है और स्वर्ण पदक ऑस्ट्रेलिया जीता है। आगे है कांस्य पदक। कांस्य पदक मैच में भारतीय महिला हॉकी टीम ने न्यूजीलैंड को हराकर अपना तीसरा पदक 16 साल में पहला पदक जीता है, 16 साल में। पदक तालिका आप देखिएगा तो पदक तालिका में पहला स्थान ऑस्ट्रेलिया का है, पदक तालिका में पहला स्थान ऑस्ट्रेलिया का है। सोल सड़सठ इसने स्वर्ण स्वर्ण पदक, सड़सठ स्वर्ण पदक, सत्तावन रजत पदक, चौवन कांस्य पदक के साथ टोटल 178 पदक ऑस्ट्रेलिया ने जीता है, 178। इंग्लैंड दूसरे स्थान पे है। इंग्लैंड जो है, इंग्लैंड इसने छप्पन गोल्ड, पैंसठ रजत पदक और तिरपन कांस्य पदक के साथ 175 मेडल जीता है। किसने? तो ये इंग्लैंड ने 175 पदक इंग्लैंड ने जीता है। कनाडा, कनाडा तीसरे रैंक पे है और 26 गोल्ड, 32 रजत, 34 कांस्य पदक, टोटल बिरानवे पदक कनाडा ने जीता है, बिरानवे पदक कनाडा ने जीता है। आगे है भारत। भारत जो है 22 चौथे स्थान पे है, भारत चौथे स्थान पे 22 स्वर्ण पदक, 16 रजत पदक और 23 कांस्य पदक के साथ टोटल 61 पदक भारत ने जीता है, 61 पदक। अगला है राष्ट्रमंडल खेलों में 2022 में स्वर्ण पदक विजेता की सूची। सबसे पहले मीराबाई चानू की बात करते हैं। मीराबाई चानू महिलाओं की 49 किलोग्राम वर्ग भारत तोलन की खिलाड़ी है मीराबाई चानू। इन्हें दिया गया है स्वर्ण पदक कॉमनवेल्थ में, महिला में 49 किलोग्राम भार वर्ग में मीराबाई चानू को। जेरेमी लाल रिनुंगा, ये जेरेमी लाल रिनुंगा पुरुषों की सड़सठ किलोग्राम भार वर्ग में भारत तोलन जीती है। अचिता अचिंता सुल्ली, अचिंता सुल्ली जो है ये पुरुष के तिहत्तर किलोग्राम वर्ग में भारत तोलन की भारत तोलन में इन्होंने गोल्ड मेडल जीता।
भारतीय महिला टीम, भारतीय महिला टीम ने वुमेन्स फोर्स में लॉन बाउल्स में जो है गोल्ड मेडल जीती है। भारतीय पुरुष टीम, मेंस टीम जो है वो टेबल टेनिस में सुधीर मेंस हैवी वेट में पैरा पावर लिफ्टिंग के प्लेयर हैं ये सुधीर, और इन्होंने भी गोल्ड जीता है। बजरंग पुनिया पुरुष के फ्री स्टाइल 65 किलोग्राम भार वर्ग में कुश्ती में बजरंग पुनिया ने गोल्ड जीता है। साक्षी मलिक महिला फ्री स्टाइल 62 किलोग्राम भार वर्ग में कुश्ती में पदक जीता है। दीपक पुनिया पुरुषों की फ्री स्टाइल छियासी किलोग्राम भार वर्ग में कुश्ती में गोल्ड मेडल जीता है दीपक पुनिया। रवि कुमार दाहिया जो है वो पुरुष के सत्तावन किलोग्राम भार वर्ग में कुश्ती में गोल्ड मेडल रवि कुमार दाहिया जीते हैं। विनेश फोगाट महिलाओं के तिरपन किलोग्राम भार वर्ग में कुश्ती में गोल्ड मेडल जीता है, विनेश फोगाट महिला में जीती हैं। नवीन, नवीन पुरुषों के चौहत्तर किलोग्राम भार वर्ग कुश्ती में नवीन जो है वो गोल्ड मेडल जीते हैं। भाविना पटेल महिला एकल पैरा टेबल टेनिस की खिलाड़ी हैं, इन्होंने गोल्ड जीता है। नीतू घनघास, नीतू घनघास महिला की 48 किलोग्राम वर्ग में मुक्केबाजी में नीतू घनघास ने जो है स्वर्ण पदक जीती है। अमित पंघाल पुरुष के इक्यावन किलो वर्ग में मुक्केबाजी में अमित पंघाल ने गोल्ड जीता है। निखत जरीन की बात करें तो निखत जरीन महिला की 50 किलोग्राम वर्ग के मुक्केबाजी में इन्होंने गोल्ड जीती है, निखत जरीन। एल्थोस पॉल, एल्थोस पॉल पुरुष की ट्रिपल जंप में एथलीट हैं ये, इन्होंने गोल्ड जीता है। शरत कमल और श्रीजा अंकुला, ये दोनों मिश्रित युगल टेबल टेनिस में गोल्ड जीते हैं। शरत कमल और श्रीजा अंकुला मिश्रित युगल में टेबल टेनिस। शरत कमल, शरत कमल पुरुष एकल में टेबल टेनिस में इन्होंने गोल्ड जीता है। पीवी सिंधु, पीवी सिंधु महिला एकल बैडमिंटन में गोल्ड जीती हैं। लक्ष्य सेन पुरुष एकल में बैडमिंटन में गोल्ड जीते हैं लक्ष्य सेन। सात्विक साईराज रंकी रेड्डी एवं चिराग शेट्टी, सात्विक साईराज रंकी रेड्डी और चिराग शेट्टी ने पुरुष युगल में बैडमिंटन में गोल्ड जीता। अब है आपका टोक्यो ओलंपिक 2020। टोक्यो ओलंपिक 2020 की बात करें तो 23 जुलाई से 8 अगस्त 2021 के मध्य टोक्यो जापान में बत्तीसवें ग्रीष्मकालीन ओलंपिक का आयोजन किया गया। बत्तीसवां हुआ था, जिसका शुभंकर क्या था? मिराई तोबा इसका शुभंकर था, मिराई तोबा। कोविड नाइन्टीन महामारी के दौरान पूरी दुनिया में एकजुटता दिखाने के लिए ओलंपिक के आदर्श वाक्य फास्टर हायर स्ट्रॉन्गर को बदलने, फास्टर हायर स्ट्रॉन्गर की जगह पे टुगेदर को कर दिया गया, टुगेदर इसमें ऐड कर दिया गया। फास्टर हायर स्ट्रॉन्गर तो है ही, टुगेदर ऐड किया गया। मुख्य विषय है यूनाइटेड बाय इमोशन, इसका मुख्य विषय है यूनाइटेड बाय इमोशन। कुल इसमें 206 देश ने भाग लिया था, कुल 206 देश ने, और राष्ट्रीय ओलंपिक समिति और शरणार्थी ओलंपिक टीम सहित इसमें 206 भाग लिए थे। कुल प्रतिस्पर्धाएं इसमें 33 खेल थे, 33 खेल थे और तीन सौ उनचालीस प्रतिस्पर्धाएं टोक्यो ओलंपिक 2020 में शामिल थे।
इस बार पांच खेल शामिल किए गए हैं, जिसमें चार खेल पहली बार पदार्पण कर रहे हैं। Karate, skateboard, surfing, sports climbing, ये चार खेल जो है इस बार पहली बार इसमें शामिल हो रहे हैं। तेरह वर्ष के बाद बेसबॉल खेल की वापसी हुई है। तेरह वर्ष के बाद बेसबॉल खेल की वापसी हुई है और बेसबॉल पुरुष जबकि सॉफ्ट बॉल जो है वो महिला वर्ग में खेला जाता है। टोक्यो टोक्यो एशियाई एशिया का पहला शहर बना जिसने दो बार ग्रीष्मकालीन ओलंपिक की मेजबानी की। एक बार उन्नीस सौ चौंसठ में किया था और अभी 2021 में। तो टोक्यो दो बार जो है वो ग्रीष्मकालीन ओलंपिक का आयोजन कर चुका है। Laurel Hubbard Laurel Hubbard New Zealand के प्लेयर हैं। ये जो है भारत्तोलन में महिलाओं के सतासी किलोग्राम भार वर्ग में जो है ओलंपिक खेल प्रतिस्पर्धा करने वाली पहली ट्रांसजेंडर है लॉरेल हबर्ड। कहाँ के हैं? न्यूजीलैंड के हैं। चीन चीन ने टोक्यो ओलंपिक 2020 का पहला गोल्ड जो है अपने नाम किया है चीन। मोमजी नेसिया मोमजी नेसिया जापान ने महिलाओं के स्केटबोर्ड प्रतियोगिता में गोल्ड जीता मोमजी नेसिया और ओलंपिक खेल में व्यक्तिगत प्रतिस्पर्धा में स्वर्ण पदक जीतने वाली सबसे युवा खिलाड़ी बन गई है, जो कि मात्र तेरह वर्ष की, तेरह वर्ष तीन सौ तीस दिन की थी मोमजी नेसिया। आगे है बरमूडा एवं फिलीपींस। बरमूडा एवं फिलीपींस ने ओलंपिक खेलों में अपना पहला स्वर्ण पदक जीता है। टोक्यो ओलंपिक 2020 में भारत ने अब तक का सबसे बड़ा एथलीट का दल भेजा है टोक्यो ओलंपिक में। और 127 बात करें हम 127 दल भेजा था, जिसमें इकहत्तर पुरुष थे और छप्पन महिला। आगे है भारतीय खिलाड़ी ने 18 खेलों के 69 स्पर्धाओं में भाग लिया। भारतीय खिलाड़ियों ने 18 खेलों की 69 स्पर्धाओं में भाग लिया। उद्घाटन समारोह के मार्च पास्ट में भारतीय दल का क्रम इक्कीसवां था। भारतीय दल का क्रम इक्कीसवां था। उद्घाटन समारोह में ध्वजवाहक मनप्रीत सिंह, जो कि पुरुष हॉकी टीम के कप्तान थे, और एमसी मैरीकॉम, जो कि मुक्केबाजी टीम की थी, उद्घाटन समारोह में इन्होंने भाग लिया। समापन समारोह में ध्वजवाहक बजरंग पुनिया थे। कुश्ती में बजरंग पुनिया समापन समारोह के ध्वजवाहक। भारत के लिए पहला पदक जो कि रजत पदक था वो मीराबाई चानू ने जीता था भारत्तोलन में। पहला पदक मीराबाई चानू को दिया गया था। नेत्रा कुमानन जो थे ये नौकायान प्रतियोगिता में भाग लेने वाली भारत की पहली महिला खिलाड़ी थी नेत्रा कुमानन नौकायान में। अदिति अशोक ने गोल्फ प्रतियोगिता में शानदार प्रदर्शन कर चौथा स्थान प्राप्त किया है। अदिति अशोक ने गोल्फ प्रतियोगिता में वह ओलंपिक के लिए क्वालिफाई करने वाली पहली भारतीय गोल्फर थी। आगे है भवानी देवी तलवारबाजी में भाग लेने वाली भारत की पहली महिला खिलाड़ी बनी भवानी देवी। दीपिका का दीपिका दीपक काबरा दीपक काबरा टोक्यो ओलंपिक 2020 में जिम्नास्टिक्स पुरुष में जज की भूमिका निभाने वाले पहले भारतीय बन चुके हैं। उसके बाद पवन सिंह पवन सिंह टोक्यो ओलंपिक 2020 में निशानेबाजी के जूरी सदस्य बनने वाले पहले भारतीय बने जूरी।
आगे है कि टोक्यो ओलंपिक में भारतीय खिलाड़ियों का प्रदर्शन, जो टोक्यो ओलंपिक हुआ था उसमें भारतीय खिलाड़ी का क्या प्रदर्शन था ये देखिए। नीरज चोपड़ा ने सतासी दशमलव पाँच आठ मीटर के थ्रो के साथ स्वर्ण पदक जीतने वाले देश के पहले ट्रैक और फील्ड एथलीट बन गए हैं नीरज चोपड़ा, 87.58 मीटर के थ्रो के साथ gold medal. Neeraj Chopra Olympic के व्यक्तिगत ओलंपिक में व्यक्तिगत स्वर्ण जीतने वाले दूसरे भारतीय बने हैं और पहले भारतीय अभिनव बिंद्रा हैं। 2008 के बीजिंग ओलंपिक में इन्होंने गोल्ड जीता था। आगे है रवि कुमार दाहिया। रवि कुमार दाहिया जो हैं ये दो बार गत विश्व चैंपियनशिप रूस के जाबुर उगुअव से सत्तावन किलोग्राम वर्ग में फाइनल हारने के बाद फाइनल हारने के बाद जो है इन्होंने रजत पदक जीतने वाले दूसरे भारतीय पहलवान बन चुके हैं रवि कुमार दाहिया। मीराबाई चानू। मीराबाई चानू ने टोक्यो ओलंपिक 2020 के 49 किलोग्राम वर्ग में भारत्तोलन में रजत पदक जीता और मीराबाई चानू इस प्रतियोगिता में रजत पदक जीतने के लिए कुल 202 किलोग्राम यानी सत्तासी किलोग्राम प्लस 115 किलोग्राम का भार उठाया। पीवी सिंधु ने टोक्यो ओलंपिक 2020 में सॉरी पीवी सिंधु ने टोक्यो ओलंपिक में चीन के हे बिंग जियाओ हे बिंग जियाओ को हराकर कांस्य पदक जीता पीवी सिंधु ने और वह दो व्यक्तिगत ओलंपिक पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला बन गई। पहले भारतीय सुशील कुमार थे, पहले भारतीय पूछे तो सुशील कुमार थे। लवलीना बोरगोहेन। लवलीना बोरगोहेन ने महिलाओं के बेल्टर वेट जो कि 64 से 69 किलोग्राम मुक्केबाजी में कांस्य पदक जीता लवलीना बोरगोहेन ने। बोरगोहेन विजेंदर सिंह और एमसी मैरी कॉम के बाद विजेंदर सिंह और एमसी मैरी कॉम के बाद ओलंपिक खेल में पदक जीतने वाली तीसरी भारतीय मुक्केबाज बन चुकी हैं। अब है भारत ने जर्मनी को पाँच चार से हराकर भारत जर्मनी को पाँच चार से हराकर पुरुष हॉकी में कांस्य पदक हासिल किया है, पुरुष हॉकी में। और यह बारहवीं बार है जब भारतीय पुरुष हॉकी टीम ने ओलंपिक पदक जीता और पुरुष हॉकी टीम ने कोच ग्राहम रीड थे, पुरुष हॉकी टीम के कोच ग्राहम रीड थे। आगे है बजरंग पुनिया। बजरंग पुनिया ने टोक्यो ओलंपिक में पुरुषों के पैंसठ किलोग्राम कुश्ती में कजाकिस्तान के दौलेट दौलेट नियाज नियाज बेकोव को हराकर कांस्य पदक जीता है। किसने? तो याद रखिएगा बजरंग पुनिया जो है वो कजाकिस्तान के दौलेट नियाज बेकोव को हराकर कांस्य पदक जीता है। महिला हॉकी टीम पहली बार ओलंपिक खेल में सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई की गई है महिला हॉकी टीम। ब्रिटेन से तीन चार से हारने के बाद टीम कांस्य पदक से चूक गई थी और महिला हॉकी टीम के कोच सोड मारिन, कप्तान रानी रामपाल हैं। पदक तालिका देखिएगा ओलंपिक का तो पहले स्थान पे अमेरिका है, पहला रैंक अमेरिका का है, उनचालीस गोल्ड, इकतालीस रजत और तैंतीस कांस्य पदक के साथ अमेरिका ने 113 कुल पदक जीते थे, है ना। अमेरिका पहले स्थान पे 113 पदक के साथ। चीन दूसरे स्थान पे है, चीन दूसरे स्थान पे, जिसमें कि अड़तीस इसे गोल्ड मिला था, बत्तीस रजत पदक मिला था चीन को और अट्ठारह कांस्य पदक, टोटल अट्ठासी पदक जो है वो चीन अपने नाम किया था।
जापान तीसरे स्थान पे है। जापान के पास टोटल अट्ठावन पदक थे, अट्ठावन, जिसमें सत्ताईस गोल्ड, चौदह रजत और सत्रह कांस्य पदक था, सत्ताईस, चौदह और सत्रह। ग्रेट ब्रिटेन चौथे स्थान पे, ग्रेट ब्रिटेन का रैंक चौथा था, जिसमें कि टोटल ग्रेट ब्रिटेन को पैंसठ पुरस्कार मिले थे, सॉरी पैंसठ पदक मिले थे, जिसमें बाईस स्वर्ण था, इक्कीस रजत था और बाईस कांस्य था। और भारत, अपना भारत इसमें अड़तालीसवें स्थान पे था, भारत अड़तालीसवें स्थान पे था। भारत एक गोल्ड जीता था, एक गोल्ड, दो रजत और चार कांस्य पदक भारत ने जीता था, यानी टोटल सात पदक भारत ने अपने नाम किया था। अब है Tokyo para Olympic 2020। Tokyo para Olympic 2020 जो है ये सोलहवें ग्रीष्मकालीन पैरा ओलंपिक खेल का आयोजन 24 अगस्त से 5 सितंबर 2021 के मध्य टोक्यो जापान में किया गया था। कुल तेरह दिन ये भी चला था, सोलहवां ग्रीष्मकालीन पैरा ओलंपिक। ये पैरा ओलंपिक जो होता है ये विकलांग जो खिलाड़ी होते हैं उनके लिए होता है। टोक्यो पैरा ओलंपिक का मोटो है यूनाइटेड बाय इमोशन और उद्घाटन समारोह का थीम है moving forward we have wings. क्या है? Moving forward we have wings इसका उद्घाटन समारोह का थीम है। कुल एक सौ बासठ देश इसने इसमें भाग लिया था और शरणार्थी पैरा ओलंपिक टीम और राष्ट्रीय पैरा ओलंपिक समिति सहित कुल इसमें एक सौ बासठ देश ने भाग लिया। बाईस खेल की संख्या है और इसका शुभंकर जो है वो सोमाइटी है, सोमाइटी इसका शुभंकर है। दो नए खेल इसमें बैडमिंटन और ताइक्वांडो को शामिल किया गया, बैडमिंटन और ताइक्वांडो को शामिल किया गया है। टोक्यो उन्नीस सौ चौंसठ के बाद दूसरी बार पैरा ओलंपिक खेलों का आयोजन करने वाला पहला शहर बन चुका है। टोक्यो पैरा ओलंपिक में पांच देशों ने पहली बार भाग लिया है। टोक्यो पैरा ओलंपिक में भूटान, मालदीव, सेंट विसेंट, पराग्वे और ग्रेनाडिनेस, ये पांच देश इसमें पहली बार भाग लिया है। भूटान, मालदीव, सेंट विसेंट, पराग्वे और ग्रेनाडिनेस। ऑस्ट्रेलियाई साइकिलिस्ट पिच ग्रेको, पिच ग्रेको ने टोक्यो पैरा ओलंपिक खेल का पहला स्वर्ण पदक जीता है। भारत के थीम गीत कर रे कमाल तू है। क्या है? कर रे कमाल तू, जो दिव्यांग क्रिकेटर खिलाड़ी संजीव सिंह द्वारा रचित और गाया भी गया है, कर रे कमाल तू को। टोक्यो पैरा ओलंपिक में भारत भाग लेने वाले चौवन भारतीय खिलाड़ी थे, भारत के चौवन, जिन्होंने नौ खेलों को, नौ खेलों में हिस्सा लिया। नौ खेलों में इसमें चालीस पुरुष और चौदह महिला थी, चालीस पुरुष और चौदह महिला। भारत का पैरा ओलंपिक खेलों में यह सबसे बड़ा दल था, पहली बार इतना बड़ा दल गया था, पहली बार भारत से। उद्घाटन समारोह में ध्वजवाहक टेकचंद्र थे, जैवलिन थ्रो के प्लेयर थे। उद्घाटन समारोह के ध्वजवाहक टेकचंद्र जैवलिन थ्रो से, और समापन समारोह के खिलाड़ी थे पलक कोहली, उन्नीस वर्ष के थे, जो टोक्यो पैरा ओलंपिक में, सॉरी उल्टा बोल दिए, समापन समारोह के ध्वजवाहक थे अवनी लेखरा, जो निशानेबाजी से है, अवनी लेखरा समापन समारोह में ध्वजवाहक।
बैडमिंटन खिलाड़ी पलक कोहली जो हैं, पलक कोहली 19 वर्ष टोक्यो पैरा ओलंपिक में भाग लेने वाली सबसे युवा खिलाड़ी बनी है पलक कोहली। वही प्राची यादव भारत की पहली महिला खिलाड़ी हैं प्राची यादव, जिन्होंने पैरा कैनोइंग यानी कि पैरा कैनोइंग मतलब नौकायान में भाग लिया है Prachi Yadav. Tokyo para Olympic में भारत के लिए पहला पदक जो कि रजत था, उसने भाविना बेन पटेल ने टेबल टेनिस में जीता है। टोक्यो पैरा ओलंपिक में भारत के लिए पहला स्वर्ण पदक अवनी लेखरा ने 10 मीटर एयर राइफल्स में जीता है अवनी लेखरा, पहला गोल्ड मेडल। भारत ने निशानेबाजी खेल में सर्वाधिक पाँच पदक जीते हैं, निशानेबाजी में पाँच पदक जीते हैं सबसे ज़्यादा। टोक्यो पैरा ओलंपिक में टोक्यो पैरा ओलंपिक में भारतीय पदक विजेता अवनी लेखरा राजस्थान की 10 मीटर एयर राइफल्स में स्वर्ण पदक और 50 मीटर एयर राइफल्स में 50 metre air rifles three position shooting में कांस्य पदक जीता है, याद रखिएगा अवनी लेखरा। पैरा ओलंपिक में स्वर्ण पदक जीतने वाली भारत की पहली महिला खिलाड़ी बनी है, जो कि 249.6 अंक बनाकर विश्व रिकॉर्ड की बराबरी की है अवनी लेखरा। आगे है मनीष नरवाल। मनीष नरवाल हरियाणा के प्लेयर हैं और ये 50 मीटर पिस्टल में स्वर्ण पदक जीते हैं मनीष नरवाल। प्रमोद भगत बिहार के खिलाड़ी हैं प्रमोद भगत, और ये बैडमिंटन के पुरुष एकल में स्वर्ण पदक जीते हैं प्रमोद भगत। पैरा ओलंपिक खेल में बैडमिंटन प्रतियोगिता में स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी बने हैं। सुमित अंतिल हरियाणा के हैं, जैवलिन थ्रो भाला फेंक के खिलाड़ी, स्वर्ण पदक इन्होंने जीता है सुमित अंतिल ने, और फाइनल में 68.55 मीटर भाला फेंक कर विश्व रिकॉर्ड कायम किया है। आगे है कृष्णा नागर राजस्थान के। कृष्णा नागर राजस्थान के बैडमिंटन के पुरुष एकल में स्वर्ण पदक जीता है। भाविना बेन पटेल गुजरात से, ये टेबल टेनिस में रजत पदक जीते हैं भाविना बेन पटेल गुजरात के हैं ये। योगेश कथुनिया, ये नई दिल्ली के हैं, डिस्कस थ्रो में रजत पदक इन्होंने जीता है। योगेश कथुनिया डिस्कस थ्रो में रजत पदक जीते हैं। देवेंद्र झांझरिया राजस्थान के प्लेयर हैं, राजस्थान से हैं, जैवलिन थ्रो में इन्होंने रजत पदक जीता है। और पैरा ओलंपिक खेल में तीन पदक जीतकर वो भारत के सबसे सफल पैरा ओलंपिक खिलाड़ी बन चुके हैं देवेंद्र झांझरिया, सबसे सफल प्लेयर। बात करते हैं कि मरियप्पन थंगावेलु, आपने नाम सुना होगा मरियप्पन थंगावेलु का, ये तमिलनाडु की हैं जो कि ऊंची कूद में रजत पदक जीती हैं, ऊंची कूद में, और 2016 के रियो ओलंपिक में इन्होंने स्वर्ण पदक भी जीता था, है ना। प्रवीण कुमार यूपी उत्तर प्रदेश से हैं प्रवीण कुमार, ऊंची कूद में इन्होंने रजत पदक जीता है। निषाद कुमार हिमाचल प्रदेश से हैं, इस इन्होंने भी ऊंची कूद में रजत पदक जीता है निषाद कुमार भी। सुहास यतिराज, इनका नाम काफ़ी चर्चा में था, जो कि एक आईएएस ऑफिसर थे, है ना, और ये पैरा ओलंपिक खेलों में पदक जीतने वाले पहले अधिकारी बने, जो कर्नाटक के खिलाड़ी हैं सुहास यतिराज, और बैडमिंटन में इन्होंने रजत पदक जीता था।
सिंधराज अधाना, सिंधराज अंधाना हरियाणा के खिलाड़ी हैं। ये 50 मीटर पिस्टल श्रेणी में रजत पदक तथा 10 मीटर पिस्टल में कांस्य पदक जीते। तो रजत और कांस्य सिंधराज अंधाना दोनों पदक जीते हैं। शरद कुमार बिहार के हैं। शरद कुमार बिहार के खिलाड़ी हैं और इन्होंने ऊंची कूद में कांस्य पदक जीता शरद कुमार। हरविंदर सिंह हरियाणा के हैं, इन्होंने तीरंदाजी में कांस्य पदक जीता। मनोज सरकार उत्तराखंड के हैं, बैडमिंटन में इन्होंने कांस्य पदक जीता है मनोज सरकार। सुंदर सिंह गुज्जर राजस्थान के हैं, जैवलिन थ्रो यानी भाला फेंक में कांस्य पदक जीते हैं सुंदर सिंह गुज्जर। पदक तालिका को देखिएगा, पदक तालिका पैरा ओलंपिक 2020 में, इसमें चीन पहले स्थान पे था। चीन को 207 पदक मिले थे टोटल, जिसमें चीन ने छियानवे गोल्ड मेडल जीता था, 60 सिल्वर मेडल और इक्यावन ब्रॉन्ज मेडल चीन को मिला था। टोटल 207 मेडल था। सेकेंड स्थान पे ग्रेट ब्रिटेन था, जिसमें 41 जो था इसे गोल्ड मिला था। ग्रेट ब्रिटेन को 41 स्वर्ण पदक, 38 रजत पदक, 45 कांस्य पदक मिला था। टोटल 124 पदक ग्रेट ब्रिटेन ने जीता था। अमेरिका 37 पदक स्वर्ण, 36 रजत और 31 कांस्य पदक के साथ 104 पदक मिला था अमेरिका को और तीसरे स्थान पे अमेरिका था। भारत का स्थान इसमें चौबीसवां था। भारत चौबीसवें स्थान पे था और भारत जो है वो 5 गोल्ड, 8 रजत, 6 कांस्य और उन्नीस, उन्नीस जो है टोटल पदक भारत ने जीते थे। अब है चौबीसवां शीतकालीन ओलंपिक 2022। ये चीन बीजिंग में हुआ था। चीन के बीजिंग में 4 से 20 फरवरी 2022 के बीच आयोजित किया गया था, जिसका शुभंकर बिंग ड्वैन ड्वैन था। चीन में जो शीतकालीन ओलंपिक हुआ था इसका शुभंकर था बिंग ड्वैन ड्वैन। शीतकालीन पैरा ओलंपिक का सुई सुई रॉन रॉन क्या था? शीतकालीन पैरा ओलंपिक का सुई रॉन रॉन था। कुल इक्यानवे देश, 15 खेल और 119 स्पर्धाएं इसमें शामिल था। 91 देश शामिल था, 15 खेल था और 119 स्पर्धाएं इसमें शामिल थी। उद्घाटन समारोह में मुख्य विषय था one world one family, one world one family मुख्य विषय था उद्घाटन समारोह का। आदर्श वाक्य था एक साझा भविष्य के लिए एक साथ, एक साझा भविष्य के लिए एक साथ। वही हैती और सऊदी अरब पहली बार शीतकालीन ओलंपिक में भाग लिया, हैती और सऊदी अरब। भारत की तरफ से केवल एक खिलाड़ी मोहम्मद आरिफ खान जो जम्मू कश्मीर के हैं, उन्होंने भाग लिया था, मोहम्मद आरिफ खान। इन्होंने अल्पाइन स्कीइंग की दो स्पर्धाओं पुरुष स्लालोम और पुरुष ज्वाइंट स्लालोम में भाग लिया है। ठीक है, भारत ने कोई पदक नहीं जीता इसमें, भारत ने इसमें शीतकालीन ओलंपिक में कोई पदक नहीं जीता। पदक तालिका में नॉर्वे शीर्ष स्थान पर रहा है। पदक तालिका में नॉर्वे पहले स्थान पर रहा है कुल सैंतीस पदक के साथ, जिसमें नॉर्वे जो है वो सोलह गोल्ड मिला मिला नॉर्वे को, आठ रजत और तेरह कांस्य पदक, टोटल सैंतीस पदक नॉर्वे को मिला। दूसरे स्थान पे जर्मनी था। जर्मनी ने टोटल बारह गोल्ड मेडल, दस रजत पदक और पाँच कांस्य पदक, टोटल सत्ताईस पदक जो है जर्मनी ने जीता।
और चीन जो है वो चीन तीसरे स्थान पे था। चीन टोटल 15 पदक जीता है, जिसमें 9 था गोल्ड, 4 रजत और 2 कांस्य पदक चीन ने जीता है, टोटल 15 पदक। तो नॉर्वे, जर्मनी और चीन इसका फर्स्ट, सेकंड, थर्ड था। अब है पहला गोल्ड नॉर्वे के थेरेसी जोहांग ने स्काइंग में जीता था, स्कीइंग में जीता था पहला गोल्ड। ग्रीष्मकालीन ओलंपिक 2008 और शीतकालीन ओलंपिक 2022 दोनों की मेजबानी करने वाला पहला शहर बीजिंग बना है। ठीक है, चलिए अब हम देखेंगे आगामी खेलों का आयोजन। क्रिकेट देखिएगा, क्रिकेट आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप, पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप जो है 2024 में अमेरिका और वेस्ट इंडीज में होगा, अमेरिका और वेस्ट इंडीज में। 2026 में भारत और श्रीलंका में होगा, 2026 में भारत और श्रीलंका में। 2028 में ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में, 2028 में ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड और 2030 में इंग्लैंड, आयरलैंड और स्कॉटलैंड। ये जितने भी लैंड है तीनों लैंड में 2030 में होगा। तो ये आपका आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप का आयोजन है। अब हम आईसीसी पुरुष एक दिवसीय विश्व कप को देखेंगे। आईसीसी पुरुष एक दिवसीय विश्व कप को, जिसका 2023 में आयोजन भारत में, 2023 में भारत में, 2027 में दक्षिण अफ्रीका, जिम्बाब्वे और नाम्बिया, दक्षिण अफ्रीका, जिम्बाब्वे और नाम्बिया में 2027 में होगा। और 2031 में जो होगा वो भारत और बांग्लादेश में, है ना, 4 साल पे होता है। उसके बाद चैंपियंस ट्रॉफी 2025 में होगा, चैंपियंस ट्रॉफी 2025 में, 25 के बाद फिर 29 में होगा। कहाँ पे? <clears throat> तो 25 वाला जो होगा वो पाकिस्तान में होगा और 29 वाला होगा वो भारत में होगा। तो चैंपियंस ट्रॉफी 2025 पाकिस्तान में और 2029 भारत में। अगला है कि नौवां आईसीसी महिला टी ट्वेंटी क्रिकेट विश्व कप 2024 ये बांग्लादेश में होगा। नौवां आईसीसी महिला टी ट्वेंटी क्रिकेट विश्व कप 2024 बांग्लादेश में। आईसीसी महिला एक दिवसीय क्रिकेट विश्व कप 2025 भारत में। आईसीसी महिला एक दिवसीय क्रिकेट विश्व कप 2025 भारत में। और अंडर 19 पुरुष टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2024 जो होगा वो श्रीलंका में होगा। अंडर 19 पुरुष टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2024 श्रीलंका में। अंडर 19 महिला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2025 जो होगा वो मलेशिया प्लस थाईलैंड में होगा, मलेशिया प्लस थाईलैंड में। आगे है <clears throat> फुटबॉल। फुटबॉल की बात करते हैं तो तेईसवां फीफा फुटबॉल विश्व कप 2026, तेईसवां फीफा फुटबॉल विश्व कप 2026 यूएसए, मैक्सिको और कनाडा में, यूएसए, मैक्सिको और कनाडा में। फीफा महिला फुटबॉल विश्व कप 2023 जो होगा ऑस्ट्रेलिया प्लस न्यूजीलैंड में, ऑस्ट्रेलिया प्लस न्यूजीलैंड में। फीफा अंडर 20 पुरुष विश्व कप जो होगा 2023 में वो अर्जेंटीना में होगा। कहाँ पे? अर्जेंटीना में। फीफा अंडर 20 महिला विश्व कप 2023 होगा कोलंबिया में। कहाँ पे? कोलंबिया में। फीफा क्लब वर्ल्ड कप 2023 ये जेद्दा सऊदी अरब में होगा। फीफा क्लब वर्ल्ड कप 2023 जेद्दा सऊदी अरब में।
आगे है हॉकी। हॉकी का सोलहवां पुरुष हॉकी विश्व कप 2026 जो होगा वो बेल्जियम नीदरलैंड में होगा। सोलहवां पुरुष हॉकी विश्व कप 2026 बेल्जियम नीदरलैंड में। जूनियर पुरुष हॉकी विश्व कप 2023 मलेशिया में होगा। जूनियर पुरुष हॉकी विश्व कप 2023 मलेशिया में। और जूनियर महिला हॉकी विश्व कप 2023 चिली में होगा। कहाँ पे? चिली में। पहले हॉकी फाइव्स विश्व कप 2024 जो पुरुष और महिला का है वो ओमान में होगा। कहाँ पे? ओमान में पहले हॉकी फाइव्स विश्व कप 2024 होगा पुरुष और महिला का। ओलंपिक, ओलंपिक में तैंतीसवां ग्रीष्मकालीन ओलंपिक जो 2024 में होगा वो पेरिस फ्रांस में चौबीसवां 2024 का तैंतीसवां ग्रीष्मकालीन ओलंपिक होगा पेरिस फ्रांस में। चौंतीसवां ग्रीष्मकालीन ओलंपिक 2028 में लॉस एंजल्स यूएसए में होगा। चौंतीसवां ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेल 2028 लॉस एंजल्स यूएसए में होगा। पैंतीसवां ग्रीष्मकालीन ओलंपिक 2032 ब्रिस्बेन ऑस्ट्रेलिया में होगा, ब्रिस्बेन ऑस्ट्रेलिया में। और पच्चीसवां शीतकालीन ओलंपिक खेल 2026 के मिलान और कार्टिना इटली में होगा, मिलान और कॉर्टिना इटली में। उसके बाद है फोर्थ शीतकालीन युवा ओलंपिक खेल 2024 दक्षिण कोरिया में होगा। फोर्थ शीतकालीन युवा ओलंपिक खेल 2024 दक्षिण कोरिया में। और फोर्थ ग्रीष्मकालीन युवा ओलंपिक खेल 2026 डकार सेनेगल में होगा। कहाँ पे? डकार सेनेगल में। राष्ट्रमंडल खेल देखिएगा, राष्ट्रमंडल खेल दो तेईसवां होगा राष्ट्रमंडल खेल 2026 में विक्टोरिया ऑस्ट्रेलिया में आयोजित किया जाएगा 2026 का राष्ट्रमंडल खेल। <clears throat> और वर्तमान में आयोजन करने से ऑस्ट्रेलिया ने मना कर दिया इसे। आगे है एशियाई खेल। एशियाई खेल उन्नीसवां एशियाई खेल 2022 जो स्थगित हो गया था वो पुनः 2023 में हांगझू चीन में होगा। कहाँ पे? हांगझू चीन में। बीसवां एशियाई खेल 2026 में होगा नगोया जापान में। बीसवां एशियाई खेल होगा नगोया जापान में। इक्कीसवां एशियाई खेल 2030 में दोहा कतर में होगा। इक्कीसवां एशिया खेल 2030 दोहा कतर में। और बाईसवां एशिया खेल 2034 रियाद सऊदी अरब में होगा। बाईसवां एशियाई खेल 2034 रियाद सऊदी अरब में। अब है विविध में, यानी कि मिसलेनियस यहाँ पे है, सब मिक्स होगा आपका, जिसमें कि विश्व एथलीट चैंपियनशिप 2024 ये ग्लासगो यूके में होगा। विश्व एथलीट चैंपियनशिप 2024 ग्लासगो यूके में। पुरुष मुक्केबाजी विश्व चैंपियनशिप 2023 उज्बेकिस्तान में होगा। कहाँ पे? उज्बेकिस्तान में। विश्व भारोत्तोलन चैंपियनशिप 2023 सऊदी अरब में होगा। विश्व भारोत्तोलन चैंपियनशिप 2023 सऊदी अरब में। चौदहवां दक्षिण एशियाई खेल 2024 होगा पाकिस्तान में। चौदहवां दक्षिण एशियाई खेल 2024 पाकिस्तान में। और विश्व बैडमिंटन चैंपियनशिप 2026 का आयोजन भारत में किया जाएगा। विश्व बैडमिंटन चैंपियनशिप 2026 का आयोजन कहाँ पे होगा? भारत में होगा। वही आपका सैंतीसवां जो राष्ट्रीय खेल होगा 2023 का सैंतीसवां राष्ट्रीय खेल वो गोवा में होगा। और अड़तीसवां राष्ट्रीय खेल, अड़तीसवां राष्ट्रीय खेल 2024 उत्तराखंड में होगा। कहाँ पे? उत्तराखंड में।
उसके बाद है इस पुस्तक, सॉरी मुझे लगा ना कि पुस्तक और उसके ऑथर को दिया हुआ है इसलिए वो देख रहे थे, बट कोई नहीं। आगे यहाँ पे आता है यूनियन टेरिटरी और जो भी स्टेट है उस सभी के स्टेट के मुख्यमंत्री एंड राज्यपाल को देखेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे हम पूर्वोत्तर राज्य को देखेंगे। पूर्वोत्तर राज्य में राज्य या केंद्र शासित प्रदेश, उसकी राजधानी, फिर उसके मुख्यमंत्री और वहाँ के जो राज्यपाल हैं या फिर कोई भी यूनियन टेरिटरी जिसके प्रशासक होते हैं उसको हम देखेंगे। तो अरुणाचल प्रदेश की राजधानी कहाँ है? ईटानगर है। अरुणाचल प्रदेश की राजधानी ईटानगर है, जिसके मुख्यमंत्री हैं श्री पेमा खांडू। कौन है इसके मुख्यमंत्री? पेमा खांडू है। और यहाँ के जो राज्यपाल हैं एल टी जनरल केवल त्रिविक्रम परनायक हैं। एल टी जनरल केवल त्रिविक्रम परनायक जो हैं अरुणाचल प्रदेश के राज्यपाल हैं, ठीक है, जिन्हें के टी परनायक के नाम से भी शॉर्टकट में अपन लोग जानते हैं। आगे है त्रिपुरा। त्रिपुरा की राजधानी कहाँ है? अगरतला है, अगरतला। और यहाँ पे जो मुख्यमंत्री हैं वो श्री मनिक साहा यहाँ के मुख्यमंत्री हैं त्रिपुरा के। श्री सत्यदेव नारायण आर, श्री सत्यदेव नारायण आर त्रिपुरा के क्या है? राज्यपाल हैं। आगे है नागालैंड। नागालैंड की राजधानी कोहिमा है। नागालैंड की राजधानी कोहिमा। श्री नेफ्यू रियो यहाँ के मुख्यमंत्री हैं नागालैंड के, और श्री एल ए गणेशन जो है यहाँ के राज्यपाल हैं। मणिपुर की राजधानी इम्फाल है। <clears throat> श्री एन बीरेन सिंह जो है वो मणिपुर के मुख्यमंत्री हैं, और श्रीमती अनुसुईया उइके, अनुसुईया उइके मणिपुर के क्या हैं? तो राज्यपाल हैं। मिजोरम, मिजोरम की राजधानी आइजोल है, आइजोल। और श्री पीयू जोरगम, जोरम, जोरमांग थांगा ये यहाँ के मुख्यमंत्री हैं, पीयू जोरगांग थांगमा। और डॉक्टर कंभमपति हरिबाबू मिजोरम के राज्यपाल है, कंभमपति हरिबाबू। असम, असम राज्य की राजधानी दिसपुर है, असम राज्य राज्य की राजधानी दिसपुर है। और <coughs> उसके <coughs> सॉरी उसके बाद असम राज्य की राजधानी दिसपुर है। श्री हेमंत विश्व शर्मा यहाँ के मुख्यमंत्री हैं और श्री गुलाब चंद्र कटारिया यहाँ के राज्यपाल हैं असम के, गुलाब चंद्र कटारिया। आगे है मेघालय। मेघालय राज्य की राजधानी शिलोंग है, शिलोंग। श्री कोनराड संगमा यहाँ के मुख्यमंत्री हैं, कोनराड संगमा। और श्री फागू चौहान जो हैं, श्री फागू चौहान ये मेघालय के राज्यपाल हैं। अगला है सिक्किम। सिक्किम राज्य की राजधानी गंगटोक है, सिक्किम राज्य की राजधानी गंगटोक है। और यहाँ के जो मुख्यमंत्री हैं वो श्री प्रेम सिंह तवांग हैं, प्रेम सिंह तवांग। यहाँ के राज्यपाल श्री लक्ष्मण प्रसाद आचार्य हैं। ये तो पूर्वोत्तर राज्य में हो गया। अब उत्तर भारत में देखिए, उत्तर भारत में पहले है हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश की राजधानी शिमला है, हिमाचल की राजधानी शिमला है। श्री सुखविंदर सिंह सुक्खू जो है यहाँ के मुख्यमंत्री हैं और श्री शिव प्रताप शुक्ल यहाँ के राज्यपाल है हिमाचल प्रदेश के।
आगे है उत्तराखंड। उत्तराखंड की राजधानी देहरादून गैरसैंण है और श्री पुष्कर सिंह धामी जो है उत्तराखंड के चीफ मिनिस्टर हैं और लेफ्टिनेंट जनरल गुरमीत सिंह यहाँ के राज्यपाल हैं। <clears throat> Punjab की राजधानी और हरियाणा की राजधानी दोनों चंडीगढ़ है। पंजाब की राजधानी चंडीगढ़, श्री भगवंत सिंह मान यहाँ के मुख्यमंत्री हैं और श्री बनवारी लाल पुरोहित यहाँ के राज्यपाल हैं पंजाब के। हरियाणा की राजधानी भी चंडीगढ़ है, जिसके मुख्यमंत्री श्री मनोहर लाल खट्टर हैं और श्री बंडारू दत्तात्रेय हरियाणा के राज्यपाल हैं। उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ है। उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ है। श्री योगी आदित्यनाथ यहाँ के मुख्यमंत्री हैं और श्रीमती आनंदीबेन पटेल यहाँ के राज्यपाल हैं उत्तर प्रदेश की। आगे है पूर्वी भारत। पूर्वी भारत में आप देखेंगे सबसे पहले अपना बिहार। बिहार की राजधानी पटना है। बिहार की राजधानी पटना। यहाँ के मुख्यमंत्री श्री नीतीश कुमार हैं और श्री राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर यहाँ के राज्यपाल हैं। झारखंड झारखंड राज्य की राजधानी रांची है। झारखंड राज्य की राजधानी रांची है और श्री हेमंत सोरेन जो है यहाँ के मुख्यमंत्री हैं, श्री हेमंत विश्व श्री हेमंत सोरेन और श्री सी पी राधाकृष्णन यहाँ के राज्यपाल हैं झारखंड के। पश्चिम बंगाल की राजधानी कोलकाता है। पश्चिम बंगाल की राजधानी कोलकाता। सुश्री ममता बनर्जी यहाँ की मुख्यमंत्री हैं और श्री सी वी आनंद बोस यहाँ के क्या है, राज्यपाल हैं पश्चिम बंगाल के। उड़ीसा की राजधानी भुवनेश्वर है। उड़ीसा की राजधानी भुवनेश्वर। श्री नवीन पटनायक जो हैं वो उड़ीसा के क्या है, <clears throat> उड़ी उड़ीसा के जो मुख्यमंत्री हैं वो श्री नवीन पटनायक हैं और राज्यपाल जो है वो प्रोफेसर गणेशी लाल हैं। मध्य भारत में मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़। मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल है। मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल। श्री शिवराज सिंह चौहान यहाँ के मुख्यमंत्री हैं और श्री मंगू भाई छगन भाई पटेल यहाँ के राज्यपाल हैं। ठीक है, अगला है छत्तीसगढ़ की राजधानी रायपुर है। छत्तीसगढ़ की राजधानी रायपुर और श्री यहाँ के श्री भूपेश बघेल यहाँ के जो हैं श्री भूपेश बघेल छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री हैं और श्री विश्वभूषण हरिचंदन यहाँ के राज्यपाल हैं। आगे है राजस्थान। राजस्थान की राजधानी जयपुर है। राजस्थान की राजधानी जयपुर। श्री अशोक गहलोत यहाँ के मुख्यमंत्री हैं और श्री कलराज मिश्र यहाँ के राज्यपाल हैं। गुजरात की राजधानी गांधीनगर है। गुजरात की राजधानी गांधीनगर। श्री भूपेंद्र भाई पटेल गुजरात के मुख्यमंत्री हैं और श्री आचार्य देवव्रत राज्यपाल हैं गुजरात के। महाराष्ट्र की राजधानी मुंबई है। महाराष्ट्र की राजधानी मुंबई और श्री एकनाथ शिंदे महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री हैं और श्री श्री रमेश बैस यहाँ के राज्यपाल हैं महाराष्ट्र के, श्री रमेश बैस। आगे है कर्नाटक। कर्नाटक की राजधानी बेंगलुरु है। श्री सिद्धारमैया कर्नाटक के मुख्यमंत्री हैं, श्री सिद्धारमैया। श्री थावरचंद गहलोत यहाँ के मुख्यमंत्री हैं, सॉरी मुख्यमंत्री कहते हैं, राज्यपाल हैं थावरचंद गहलोत। सिद्धारमैया यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। गोवा की राजधानी पणजी है। गोवा की राजधानी पणजी। प्रमोद भग प्रमोद सावंत जो हैं गोवा के मुख्यमंत्री और श्री पी एस श्रीधरन पिल्लई जो हैं यहाँ के राज्यपाल हैं गोवा के।
केरल, केरल की राजधानी तिरुवनंतपुरम है, केरल की राजधानी तिरुवनंतपुरम है। एंड केरल के जो मुख्यमंत्री सॉरी मुख्यमंत्री हैं वो पिनरई विजयन है, पिनरई विजयन। राज्यपाल श्री आरिफ मोहम्मद खान है, श्री आरिफ मोहम्मद खान। तमिलनाडु की राजधानी चेन्नई है, तमिलनाडु की राजधानी चेन्नई। श्री एम के स्टालिन यहाँ के सीएम हैं, श्री एम एम के स्टालिन। और श्री एन आर रवि यहाँ के राज्यपाल हैं। तेलंगाना की राजधानी हैदराबाद है, तेलंगाना की राजधानी हैदराबाद। श्री के चंद्रशेखर राव तेलंगाना के मुख्यमंत्री हैं और डॉक्टर तमिलिसाई सौंदरराजन यहाँ के राज्यपाल हैं। आंध्र प्रदेश की राजधानी अमरावती है, आंध्र प्रदेश की राजधानी अमरावती। श्री वाई एस जगन मोहन रेड्डी आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं और न्यायाधीश एस अब्दुल नजीर यहाँ के राज्यपाल हैं, श्री न्यायाधीश एस अब्दुल नजीर। अब है यूनियन टेरिटरी जो कि आठ है, तो जम्मू कश्मीर की राजधानी श्रीनगर है और श्री मनोज सिन्हा यहाँ के राज्यपाल हैं, श्रीनगर जम्मू कश्मीर के। लद्दाख की राजधानी लेह है और लेह के जो राज्यपाल के हैं वो brigadier doctor V D Mishra हैं, राज्यपाल लेह के। दिल्ली की राजधानी सॉरी चंडीगढ़ की राजधानी चंडीगढ़ है, चंडीगढ़ की राजधानी चंडीगढ़। श्री बनवारी लाल पुरोहित यहाँ के राज्यपाल हैं चंडीगढ़ के। दिल्ली की राजधानी दिल्ली है। अरविंद केजरीवाल यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं यानी मुख्यमंत्री हैं अरविंद केजरीवाल। और श्री विनय मोहन कुमार सक्सेना दिल्ली के राज्यपाल हैं, श्री विनय कुमार सक्सेना। पुदुचेरी, पुदुचेरी की राजधानी पुदुचेरी ही है। श्री एन रंगास्वामी यहाँ के मुख्यमंत्री और डॉक्टर तमिलिसाई सौंदरराजन पुदुचेरी के राज्यपाल हैं। दादर नागर हवेली और दमन द्वीप, इसके जो राजधानी है वो दमन है। श्री प्रफुल्ल पटेल यहाँ के राज्यपाल हैं दादर नागर हवेली के। अंडमान निकोबार द्वीप समूह पोर्ट ब्लेयर इसकी राजधानी है, पोर्ट ब्लेयर। और एडमिरल डी के जोशी यहाँ के राज्यपाल हैं। लक्षद्वीप की राजधानी कवरती है, श्री प्रफुल्ल पटेल यहाँ के राज्यपाल हैं। अब एक टॉपिक है आपका सत्रहवीं लोकसभा के मंत्रिपरिषद, देख लेते हैं सत्रहवीं लोकसभा की मंत्रिपरिषद को। प्रधानमंत्री, प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी हैं पंद्रहवें नंबर के। क्रमिक जन शिकायत और पेंशन मंत्रालय भी मोदी जी के पास है, परमाणु ऊर्जा विभाग भी है और अंतरिक्ष विभाग के मंत्री भी हैं प्रधानमंत्री, ठीक है। कैबिनेट मंत्री में श्री राजनाथ सिंह जो है वो रक्षा मंत्री है राजनाथ सिंह। श्री नितिन जयराम गडकरी ये सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री हैं नितिन गडकरी। श्री धर्मेंद्र प्रधान शिक्षा मंत्री के साथ साथ कौशल विकास और उद्यमिता मंत्री भी हैं धर्मेंद्र प्रधान। श्री नारायण तातू राणे ये सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यम मंत्रालय से हैं, मंत्री हैं श्री नारायण तातू राणे एमएसएमई के। डॉक्टर वीरेंद्र कुमार, डॉक्टर वीरेंद्र कुमार सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय के मंत्री हैं। श्री ज्योतिरादित्य एम सिंधिया ये नागरिक विमानन मंत्री हैं और इस्पात मंत्री भी हैं। ज्योतिरादित्य एम सिंधिया इस्पात मंत्री और नागरिक विमान मंत्री। श्री अश्विनी वैष्णव, श्री अश्विनी वैष्णव रेल मंत्रालय भी इनके पास है, अश्विनी वैष्णव के पास रेल मंत्रालय है, संचार मंत्रालय है और इलेक्ट्रॉनिक सूचना प्रौद्योगिकी मंत्री, ये तीनों हैं अश्विनी वैष्णव।
उसके बाद है श्री नरेंद्र सिंह तोमर, ये कृषि एवं किसान कल्याण मंत्री हैं श्री नरेंद्र सिंह तोमर। श्री अर्जुन मुंडा, अर्जुन मुंडा जो है ये जनजातीय कार्य मंत्री हैं, अर्जुन मुंडा जनजातीय कार्य मंत्री। नेक्स्ट है श्री पीयूष गोयल, पीयूष गोयल ये वाणिज्य उद्योग मंत्री हैं, उपभोक्ता कार्य एवं खाद्य सार्वजनिक मंत्री हैं और कपड़ा मंत्री हैं। वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय, उपभोक्ता कार्य एवं खाद्य सार्वजनिक मंत्री हैं, कपड़ा मंत्रालय, ये सभी मंत्री हैं श्री पीयूष गोयल। श्री प्रहलाद जोशी, श्री प्रहलाद जोशी संसदीय कार्य मंत्री हैं और कोयला मंत्रालय, खान मंत्रालय, ये सभी श्री प्रहलाद जोशी के पास है। खान मंत्रालय हो गया, कोयला मंत्रालय हो गया, संसदीय कार्य मंत्रालय हो गया, प्रहलाद जोशी हैं। उसके बाद यहाँ पे देखिएगा श्री राजकुमार सिंह, श्री राजकुमार सिंह जो हैं दोस्तों ये बिजली मंत्री हैं और नवीन एवं नवीकरणीय ऊर्जा मंत्री हैं श्री राजकुमार सिंह। श्री डॉक्टर, डॉक्टर महेंद्र नाथ पांडे, ये भारी उद्योग एवं सार्वजनिक उद्यम मंत्री हैं डॉक्टर महेंद्र नाथ पांडे। उसके बाद श्री मनसुख एल मंडाविया, श्री मनसुख एल मंडाविया ये स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्री, रसायन एवं उर्वरक मंत्री भी हैं। श्री अमित शाह की बात करें तो ये गृह मंत्रालय से हैं और सहकारिता दोनों के मंत्री हैं अमित शाह, गृह मंत्री और अमित और सहकारिता मंत्री अमित शाह हैं। श्रीमती निर्मला सीतारमन ये वित्त मंत्री भी हैं और कॉरपोरेट कार्य की मंत्री भी हैं निर्मला सीतारमन। श्री जी किशन रेड्डी ये संस्कृत मंत्री भी हैं, संस्कृत मंत्रालय के, पर्यटन मंत्रालय और पूर्वोत्तर क्षेत्र विकास मंत्री, ये सभी मंत्री हैं जी किशन रेड्डी। डॉक्टर सुब्रमण्यम जयशंकर, डॉक्टर सुब्रमण्यम जयशंकर ये जो है पशु विदेश मंत्री हैं, विदेश मंत्री हैं। और श्री सर्वानंद सोनोवाल जो है ये आयुर्वेद, योगा, प्राकृतिक चिकित्सा, यूनानी, होम्योपैथिक मंत्रालय यानी कि आयुष मंत्री हैं सर्वानंद सोनोवाल। साथ में ये पतन, पोत, परिवहन और जलमार्ग मंत्री भी हैं सर्वानंद सोनोवाल। पुरुषोत्तम रूपाला, ये पुरुषोत्तम रूपाला पशुपालन, डेयरी और मत्स्य पालन मंत्री हैं पुरुषोत्तम रूपाला। गिरिराज सिंह, गिरिराज सिंह जो है ये ग्रामीण विकास मंत्री और पंचायती राज मंत्री दोनों हैं श्री गिरिराज सिंह, ग्रामीण मंत्री और पंचायती राज मंत्री। श्रीमती स्मृति जुबिन ईरानी, स्मृति जुबिन ईरानी जो है वो महिला एवं बाल विकास मंत्री हैं, साथ में अल्पसंख्यक कार्य मंत्री भी हैं। महिला बाल विकास मंत्री और अल्पसंख्यक कार्य मंत्री दोनों हैं। श्री अर्जुन राम मेघवाल, ये स्वतंत्र प्रभार है इनका, ये कानून एवं न्याय मंत्रालय के मंत्री हैं अर्जुन मेघवाल। श्री हरपुर हरदीप सिंह पुरी, हरदीप सिंह पुरी जो है ये पेट्रोलियम एवं प्राकृतिक गैस मंत्रालय के मंत्री हैं और साथ में आवास एवं शहरी कार्य के मंत्री हैं श्री हरदीप सिंह पुरी। किरण रिजिजू, ये भूविज्ञान मंत्री हैं जो पहले कानून मंत्री थे और कानून मंत्री अर्जुन राम हो गए हैं, तो श्री किरण रिजिजू को भूविज्ञान मंत्री बनाया गया है। और श्री पशुपति कुमार पारस, ये खाद्य मंत्री हैं पशुपति कुमार पारस।
और श्री गजेंद्र सिंह शेखावत, ये शेखावत जल शक्ति मंत्री हैं। साथ में श्री अनुराग सिंह ठाकुर, यह अनुराग सिंह ठाकुर सूचना प्रसारण मंत्री और युवा कार्य एवं खेल मंत्रालय भी हैं इन्हीं के पास, अनुराग सिंह ठाकुर के बाद। भूपेंद्र यादव, भूपेंद्र यादव पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्री, साथ में श्रम एवं रोजगार के मंत्री भी हैं भूपेंद्र यादव। अब आगे देखिएगा केंद्र सरकार की प्रमुख योजनाएं और उसकी प्रारंभिक तिथि बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि जनधन योजना जो है, जनधन योजना इसकी शुरुआत 28 अगस्त 2014 को होती है। जनधन योजना की शुरुआत कब होती है? 28 अगस्त 2014 को। मेक इन इंडिया की शुरुआत 25 दिसंबर 2014 को होता है। मेक इन इंडिया की शुरुआत 25 सितंबर 2014 को। स्वच्छ भारत मिशन की शुरुआत, अच्छा अब ये क्वेश्चन अभी पूछा गया था, नहीं मेक इन इंडिया नहीं पूछा गया था, स्टार्टअप पूछा गया था, है ना। चलिए आगे बताएंगे। स्वच्छ भारत मिशन ये 2 अक्टूबर 2014 को शुरू हुआ था। स्वच्छ भारत मिशन की शुरुआत 2 अक्टूबर 2014 को। हृदय योजना, हृदय योजना 1 जनवरी 2015 को शुरू हुआ। हृदय योजना। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ 22 जनवरी 2015 से शुरू हुआ। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ 2015 से, इक्कीस बाईस जनवरी से, है ना। उसके बाद नेक्स्ट है प्रधानमंत्री मुद्रा योजना। प्रधानमंत्री मुद्रा योजना की शुरुआत कब होती है? तो इसकी शुरुआत होती है 8 अप्रैल 2015 को, प्रधानमंत्री मुद्रा योजना की शुरुआत। उजाला योजना 2015 में शुरू हुआ था, उजाला योजना 2015 में। अटल पेंशन योजना 9 मई 2015 को शुरू हुआ, अटल पेंशन योजना 9 मई 2015 को। प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना 9 मई 2015 को शुरू हुआ। प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना 9 मई 2015 को हुआ। प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना 9 मई 2015 को। स्मार्ट सिटी परियोजना 25 जून 2015 को शुरू हुआ। स्मार्ट सिटी परियोजना 25 जून 2015 को। अमृत योजना ये 25 जून 2015 को शुरू हुआ। 25 जून 2015 को अमृत योजना शुरू हुआ था, अमृत योजना। डिजिटल इंडिया का 1 जुलाई 2015 में स्टार्ट हुआ था, डिजिटल इंडिया मिशन 1 जुलाई 2015 को। स्टार्टअप इंडिया 16 जनवरी 2016 को शुरू हुआ था और यही क्वेश्चन पूछा गया था कि स्टार्टअप इंडिया का कितने साल पूरे हो चुके हैं 2023 में, तो 16 जनवरी 2016 को स्टार्ट हुआ था स्टार्टअप इंडिया। पीएम फसल बीमा योजना, पीएम फसल बीमा योजना 18 फरवरी 2016 को शुरू हुआ। पीएम फसल बीमा योजना 18 फरवरी 2016 को शुरू हुआ। आगे है प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना 1 मई 2016 को शुरू हुआ। प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना 1 मई 2016 को। नमामि गंगे जू, जून 2014 में शुरू हुआ। नमामि गंगे जून 2014 में।
प्रधानमंत्री ग्रामीण डिजिटल साक्षरता अभियान 8 फरवरी 2017 को शुरू हुआ। प्रधानमंत्री ग्रामीण डिजिटल साक्षरता अभियान 8 फरवरी 2017 को शुरू हुआ। उड़ान, उड़ान 27 अप्रैल 2017 को शुरू होता है उड़ान। संपदा, संपदा तीन मई दो तीन दो हज़ार सत्रह को शुरू होता है। संपदा 3 मई 2017 को। सौभाग्य योजना की शुरुआत 25 सितंबर 2017 को होती है। सौभाग्य योजना की शुरुआत 25 सितंबर 2017 को होती है। वनधन योजना, वनधन योजना की शुरुआत 14 अप्रैल 2018 को होती है। वनधन योजना 14 अप्रैल 2018 को। समग्र शिक्षा अभियान की शुरुआत 1 अप्रैल 2018 को हुई। समग्र शिक्षा अभियान 1 अप्रैल 2018 को। पीएम आशा, पीएम आशा 12 सितंबर 2018 को होता है। पीएम आशा की शुरुआत 12 सितंबर 2018। आयुष्मान भारत और साथ में प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना, आयुष्मान भारत और प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना दोनों की शुरुआत 23 सितंबर 2018 को हुआ। 23 सितंबर 2018 को। प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना की शुरुआत फरवरी 2019 में हुआ। प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना की शुरुआत फरवरी 2019 में। और प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि पीएम किसान 24 फरवरी 2019 को शुरू हुआ। पीएम प्रधानमंत्री किसान सम्मान पीएम किसान जो है ये 24 फरवरी 2019 को शुरू हुआ। स्वनिधि, स्वनिधि की शुरुआत 1 जून 2020 को हुआ। स्वनिधि की शुरुआत। उज्ज्वला 2.0 10 अगस्त 2021 को शुरू हुआ। उज्ज्वला 2.0 10 अगस्त 2021 को शुरू हुआ। आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन 27 सितंबर 2021 को शुरू हुआ। आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन 27 सितंबर 2021 को। पीएम गति शक्ति नेशनल प्लान 13 अक्टूबर 2021 को शुरू हुआ। पीएम गति शक्ति नेशनल 13 अक्टूबर 2021 को। पीएम मित्र योजना अक्टूबर 2021 में शुरू हुआ। पीएम मित्र योजना इकतीस सॉरी 2021 में अक्टूबर में। और अग्निपथ योजना की शुरुआत 14 जून 2022 को हुआ है। अग्निपथ योजना की शुरुआत। मिशन लाइफ, मिशन लाइफ की शुरुआत 20 अक्टूबर 2022 को हुई। मिशन लाइफ की शुरुआत। अब आता है आपका विभिन्न योजनाएं, 2022-23 की प्रमुख योजनाएं जो कि अलग-अलग मंत्रालय ने अलग-अलग योजना बनाई है, उसे हम देखेंगे। केंद्र सरकार की योजना में सबसे पहले देखेंगे केंद्र सरकार की योजना लखपति दीदी योजना। ये लखपति दीदी योजना जो है ये उद्देश्य है कि जो एक स्किल डेवलपमेंट ट्रेनिंग प्रोग्राम है, क्या है? स्किल डेवलपमेंट ट्रेनिंग प्रोग्राम है लखपति दीदी योजना, जो देश के 2 करोड़ ग्रामीण महिला की आर्थिक स्थिति सुधार कर उन्हें लखपति बनाने के लिए लॉन्च किया गया है। और इस योजना का प्रमुख उद्देश्य स्वयं सहायता समूह की महिलाओं को लखपति बनाना है, लखपति दीदी योजना का उद्देश्य। दूसरा है पीएम विश्वकर्मा योजना। पीएम विश्वकर्मा योजना जो है इस योजना का उद्देश्य स्किल वाले काम में लगे कारीगरों और शिल्पकारों को जस-, सस्ते ब्याज पर, सस्ते ब्याज पर कर्ज मुहैया कराना। और इस योजना का 5 वर्ष 2022-23 से 24
2023 से 24 से वित्त वर्ष 2027-28 के लिए तेरह हजार करोड़ रुपए का वित्तीय परिव्यय है, जो कि सबसे कम ब्याज दर में इसे कर्ज दिया जाएगा पीएम विश्वकर्मा योजना के लिए, मतलब के अंतर्गत, ठीक है। उसके बाद है अमृत धरोहर योजना। अमृत धरोहर योजना पीएम मोदी के द्वारा शुरुआत किया गया है और उद्देश्य है आर्द्रभूमि के संरक्षण करना, इको टूरिज्म का विकास कर स्थानीय लोगों के लिए रोजगार सृजन करना, ये अमृत धरोहर योजना का उद्देश्य है। पीएम प्रणाम योजना। पीएम प्रणाम योजना रासायनिक उर्वरक के उपयोग को कम करना एवं जैविक उर्वरक के साथ इसके संतुलित उपयोग को प्रोत्साहन देना, ये इसका उद्देश्य है। पीएम डिवाइन योजना। पीएम डिवाइन ये पूर्वोत्तर क्षेत्र में विकास गतिविधियों को बढ़ावा देना इसका उद्देश्य है। पीएम मित्रा योजना। पीएम मित्रा योजना का संबंध है कपड़ा उद्योग में निवेश को आकर्षित करना और इसे विश्व स्तर पर प्रतिस्पर्धा बनाना। अगला है पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय का <clears throat> मिष्टी योजना। मिष्टी योजना किसका है? तो पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय का है मिष्टी योजना। मिष्टी योजना जो है वो वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन द्वारा पेश किए गए बजट 2023-24 के तहत शुरू किया गया है, जिसका उद्देश्य है भारत के तटीय प्रदेशों में मैंग्रोव वनों को संरक्षित करना, तटीय प्रदेश में। आगे है विद्युत मंत्रालय एवं नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय के द्वारा माहिर माहिर मिशन शुरू किया गया है। माहिर मिशन विद्युत मंत्रालय एवं नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय द्वारा, जिसका उद्देश्य है विद्युत क्षेत्र में नवीन प्रौद्योगिकी के स्वदेशी अनुसंधान, विकास एवं प्रदर्शन को सुविधाजनक बनाना, माहिर का है। अगला है वित्त मंत्रालय। वित्त मंत्रालय ने शुरू किया वित्त मंत्रालय ने शुरू किया है महिला सम्मान बचत पत्र योजना। वित्त मंत्रालय ने महिला सम्मान बचत पत्र योजना शुरू किया है, जिसका उद्देश्य है महिलाओं के निवेश को प्रोत्साहित करना। आगे है कपड़ा मंत्रालय। कपड़ा मंत्रालय ने सम्राट सम, कपड़ा मंत्रालय ने सम्राट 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 योजना शुरू किया है, जिसका उद्देश्य है कपड़ा उद्योग और संबंधित क्षेत्रों को प्रोत्साहन करना और रोजगार सृजित करना, ये सम्राट योजना का उद्देश्य है। एमएसएमई मंत्रालय ने एमएसएमई प्रतिस्पर्धा योजना को शुरू किया है और एमएसएमई क्षेत्र में वैश्विक प्रतिस्पर्धात्मक के लिए एक रोड मैप प्रदान करना इसका उद्देश्य है। रेल मंत्रालय ने अमृत भारत स्टेशन को शुरू किया है। अमृत भारत स्टेशन योजना को पूरे देश में रेलवे स्टेशन का नवीकरण करना इसका उद्देश्य है। केंद्रीय ऊर्जा मंत्रालय ये पावरथॉन 2022 जो है इस योजना को शुरू किया है केंद्रीय ऊर्जा मंत्रालय ने पावरथॉन 2022 को, जिसमें गुणवत्तापूर्ण बिजली की आपूर्ति, बिजली वितरण में मौजूद समस्याओं का निपटान भी होगा।
अगला है नमस्ते योजना। नमस्ते योजना को सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय और आवास एवं शहरी मामले के मंत्रालय ने शुरू किया है। नमस्ते योजना को सीवर और सेप्टिक टैंक की सफाई के लिए मशीनीकृत स्वच्छता परिवेश विकसित करने के लिए और इसके अंतर्गत सफाई कर्मियों की सुरक्षा के लिए आवश्यक मशीन और उपकरण का प्रयोग किया जाएगा। यह है नमस्ते योजना का उद्देश्य। आगे देखेंगे हम अल्पसंख्यक मंत्रालय। अल्पसंख्यक मंत्रालय ने शुरू किया है नया सवेरा योजना और नया सवेरा योजना का उद्देश्य है छह अधिसूचित अल्पसंख्यक समुदाय जो कि सिख है, जन्म सॉरी सिख, जैन, मुस्लिम, ईसाई, बौद्ध और पारसी से संबंधित छात्रों की योग्यता परीक्षाओं के लिए विशेष कोचिंग के माध्यम से सहायता करने के लिए नया सवेरा योजना यानी मुफ्त कोचिंग और संबंध योजना शुरू की गई है, जो कि अल्पसंख्यक मंत्रालय द्वारा। आगे है केंद्रीय गृह मंत्रालय। केंद्रीय गृह मंत्रालय ने विलेज डिफेंस गार्ड योजना शुरू किया है। विलेज डिफेंस गार्ड योजना को उद्देश्य है जम्मू कश्मीर के गांवों में आतंकवादी गतिविधि से निपटने के लिए। शिक्षा मंत्रालय ने युवा 2.0 शुरू किया है। शिक्षा मंत्रालय ने युवा 2.0 30 वर्ष या से कम आयु युवा लेखकों को प्रोत्साहित करना एवं परामर्श करना इसका उद्देश्य है। आगे है सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय। इसने स्माइल योजना को शुरू किया है और श्रेष्ठ योजना को। स्माइल और श्रेष्ठ ये दोनों सामाजिक न्याय अधिकारिता मंत्री का योजना है, जिसमें स्माइल योजना का उद्देश्य है ट्रांसजेंडर व्यक्ति तथा भिखारियों को कानूनी तथा सामाजिक सुरक्षा प्रदान करना, स्माइल योजना का उद्देश्य। वहीं श्रेष्ठ योजना का उद्देश्य है कि अनुसूचित जाति के छात्रों को गुणवत्तापूर्ण आवासीय शिक्षा प्रदान करना। उसके बाद है पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय। पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय ने अनुसंधान, शिक्षा और प्रशिक्षण आउटरीच योजना को शुरू किया है और ये पृथ्वी प्रणाली विज्ञान की विभिन्न घटकों की प्रमुख क्षेत्र में विभिन्न अनुसंधान एवं विकास गतिविधियों का समर्थन करना जो विषय और आवश्यकता पर आधारित है, है ना। ये पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय का उद्देश्य है। आगे देखेंगे हम, आगे आता है आपका विभिन्न राज्य सरकार की प्रमुख योजना। राज्य सरकार की, आप केंद्र सरकार में हो गया, आप राज्य सरकार में आइए। राज्य सरकार की योजना बहुत लंबा जाएगा, है ना। सबसे पहले है झारखंड। झारखंड राज्य ने शुरू किया है अबुआ आवास योजना को। अबुआ आवास योजना का उद्देश्य है पंद्रह हजार करोड़ रुपए की लागत से अगले दो वर्ष में जरूरतमंदों के लिए घर उपलब्ध कराना अबुआ आवास योजना का उद्देश्य है। दूसरा है राजस्थान। राजस्थान ने शुरू किया है मुख्यमंत्री निःशुल्क अन्नपूर्णा फूड पैकेट योजना। अन्नपूर्णा फूड पैकेट योजना का उद्देश्य है कि राज्य में 1.04 करोड़ से अधिक परिवारों को हर माह निःशुल्क अन्नपूर्णा फूड पैकेट का वितरण किया जाएगा। और इंदिरा गांधी फ्री स्मार्टफोन योजना, ये इसके तहत 1.3 करोड़ महिलाओं को तीन साल का डेटा के साथ मुफ्त स्मार्टफोन दिया जाएगा और पहले चरण में 40 लाख महिलाओं को स्मार्टफोन बांटा जाएगा।
उसके बाद है बिहार। बिहार बिहार में जो योजना है वो है हर घर गंगाजल योजना। हर घर गंगा जल योजना ये दो हज़ार इक्यावन की, दो हज़ार इक्यावन की जनसंख्या को टारगेट करते हुए गंगा नदी को पाइपलाइन से, पाइपलाइन के जरिए राजगीर हो गया, गया, बोध गया और नवादा को उपलब्ध करवाना है हर घर गंगाजल योजना का उद्देश्य। वही है मुख्यमंत्री डिजिटल हेल्थ योजना बिहार का। मुख्यमंत्री डिजिटल हेल्थ योजना बिहार का। इस योजना की सहायता से अब डिजिटल हेल्थ ऐप के जरिए अस्पताल में डॉक्टर और बेड की उपलब्धता की जानकारी मिल सकेगी। अगला है उड़ीसा। उड़ीसा सरकार का योजना है मिशन शक्ति स्कूटर योजना। मिशन शक्ति स्कूटर योजना जो है इसमें लाभार्थी को स्कूटर की खरीद पर एक लाख रुपए तक बैंक ऋण पर छूट दी जाएगी, जो स्कूटर की खरीद पर। और एक है अम्मा पोखरी योजना। अम्मा पोखरी योजना जो है इसमें राज्य के 115 शहरी स्थानीय निकाय में 2000 जल निकाय को पुनर्जीवित करना ये अम्मा पोखरी योजना का उद्देश्य है। मोघर योजना। मोघर योजना भी उड़ीसा का है और इसका उद्देश्य है मौजूदा आवास योजना से छूटे हुए लोगों को आवास के लिए वित्तीय सहायता देना, ये मोघर योजना का उद्देश्य है। साथ में एक नेक्स्ट है उड़ीसा का मुख्यमंत्री शिक्षा पुरस्कार योजना। मुख्यमंत्री शिक्षा पुरस्कार योजना ये भी उड़ीसा का है और इसमें छात्र, शिक्षकों, प्रधानाचार्य आदि को शिक्षा के क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य करने के लिए पुरस्कार प्रदान करना इसका उद्देश्य है। आगे है मेघालय। मेघालय का योजना, मेघालय ने नागरिक जुड़ाव और संचार कार्यक्रम को शुरू किया है। मेघालय ने नागरिक जुड़ाव और संचार कार्यक्रम को सरकार की सभी योजनाओं को जमीनी स्तर तक पहुंचाना और अधिक से अधिक लोगों को लाभ दिलाना, दिलाना ये मेघालय योजना का मेघालय के नागरिक जुड़ाव और संचार कार्यक्रम का उद्देश्य है। आगे है तमिलनाडु। तमिलनाडु ने शवास योजना ऐप को लॉन्च किया है, शवास योजना ऐप को, और इसमें स्वच्छ स्वच्छता कर्मचारी और उनके परिवार के सदस्यों के कल्याण को बढ़ावा देना इसका उद्देश्य है। आगे है छत्तीसगढ़ सरकार। छत्तीसगढ़ सरकार ने शुरू किया है ग्रामीण आवास न्याय योजना को और ग्रामीण आवास न्याय योजना का उद्देश्य है जो लोग जरूरतमंद हैं और प्रधानमंत्री आवास योजना से वंचित हैं वैसे लोगों को आवास उपलब्ध कराना। और एक योजना है मुख्यमंत्री महतारी न्याय रथ योजना। मुख्यमंत्री महतारी न्याय रथ योजना ये राज्य की महिला आयोग के द्वारा महिलाओं के अधिकारों के बारे में जागरूकता बढ़ाना इसका उद्देश्य है। अगला है हिमाचल प्रदेश का योजना। हिमाचल प्रदेश की योजना है सशक्त महिला ऋण योजना। सशक्त महिला ऋण योजना, इसमें महिलाओं को स्वरोजगार के लिए ऋण प्रदान किया जाएगा, साथ ही बैंक से लोन मिलने के बदले उन्हें कोई संपत्ति गिरवी नहीं रखनी होगी। इंदिरा गांधी महिला सम्मान निधि योजना ये भी हिमाचल प्रदेश का है और इसमें महिलाओं को आत्मनिर्भर बनने के लिए हर महीने पंद्रह सौ रुपया आर्थिक सहायता दिया जाएगा।
सुख आश्रय योजना, ये भी हिमाचल प्रदेश का है सुख आश्रय योजना। इसमें राज्य के अनाथ और जरूरतमंद बच्चों को बेहतर जीवन और शिक्षा के अवसर को प्रदान करना इसका उद्देश्य है। अगला है संजीवनी परियोजना। संजीवनी परियोजना क्या है कि छोटे डेयरी किसानों को उनके पशुधन के लिए दरवाजे तथा गुणवत्तापूर्ण देखभाल सुनिश्चित करना। अब है उत्तराखंड। उत्तराखंड राज्य की योजना को देखेंगे। उत्तराखंड राज्य का योजना है कौशल उन्नयन रोजगार योजना, जो उत्तराखंड ने शुरू किया है और इसमें विदेश में कैरियर बनाने के जो इच्छुक युवा हैं उनको प्रशिक्षण दिया जाएगा, यानी ट्रेनिंग दिया जाएगा। एक है मुख्यमंत्री एकल महिला स्वरोजगार योजना उत्तराखंड का। मुख्यमंत्री एकल महिला स्वरोजगार योजना और इसका उद्देश्य है ये योजना राज्य की एकल महिलाओं जैसे विधवा, परित्यागता, तलाकशुदा, किन्नर, ये सभी को अपना काम शुरू करने के लिए वित्तीय सहायता प्रदान करेगी और उन्हें आर्थिक रूप से मजबूत बनाने में मदद मदद करेगी। थर्ड है रेशम कीट बीमा कार्यक्रम। रेशम कीट बीमा कार्यक्रम इसे रेशम उत्पादों को जलवायु परिवर्तन, पानी की कमी और अन्य खतरों के प्रभाव से बचाने के लिए फसल बीमा उपलब्ध कराना ये रेशम कीट बीमा कार्यक्रम का उद्देश्य है। आगे है कर्नाटक। कर्नाटक सरकार ने शुरू किया है शक्ति स्मार्ट कार्ड योजना। शक्ति स्मार्ट कार्ड योजना का उद्देश्य है महिलाओं को बसों में मुफ्त यात्रा का लाभ उठाने के लिए स्मार्ट कार्ड प्रदान करना। आगे है तेलंगाना। तेलंगाना ने शुरू किया है गृह लक्ष्मी योजना को। राज्य की एसएससी और एसटी ओबीसी महिलाओं को घर बनाने के लिए तीन लाख रुपए की राशि प्रदान करना और इस योजना के तहत घरों की मुखिया महिलाओं को बैंक खातों में सीधे दो हजार रुपया प्रति माह ट्रांसफर किए जाएंगे गृह लक्ष्मी योजना के तहत। एक है तेलंगाना का योजना ही गीता कार्मिक योजना। गीता कार्मिक योजना है ताड़ी निकालने वाले को पाँच लाख रुपया का बीमा प्रदान करना। और असरा पेंशन योजना ये वृद्ध, विधवा और दिव्यांग बीड़ी श्रमिकों के लिए पेंशन सुविधा उपलब्ध कराएगा आसरा पेंशन योजना। महाराष्ट्र राज्य की योजना को देखेंगे। आगे है महाराष्ट्र। महाराष्ट्र राज्य ने शुरू किया है भगवान बिरसा मुंडा सड़क योजना और भगवान बिरसा मुंडा सड़क योजना का उद्देश्य है राज्य के सत्रह जिलों की सभी आदिवासी बस्तियों को मुख्य रास्ते से जोड़ना है, मुख्य रास्ते से जोड़ना। उसके बाद है नमो शेतकारी महासम्मान योजना, ये भी महाराष्ट्र का है नमो शेतकारी। इसमें किसान को छः हजार रुपया वार्षिक वित्तीय सहायता दी जाएगी किसान को। और एक महाराष्ट्र का योजना है जीवला योजना, महाराष्ट्र का जीवला योजना। इसका उद्देश्य है जेल में बंद कैदी को तीन साल से जो अधिक की सजा काट रहे हैं उन्हें पचास हजार रुपया तक का पर्सनल लोन दिया जाएगा, है ना, जो कि अपनी जमानत की राशि नहीं जुटा पा रहे हैं उनके लिए।
उसके बाद है दिल्ली। दिल्ली की योजना है make India number one mission. Delhi की योजना है make India number one mission और ये मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने भारत को नंबर वन बनाने के लिए पांच मंत्र दिए हैं। हर बच्चे को मुफ्त में शिक्षा, युवा को रोजगार, सर्वोत्तम चिकित्सा, महिला को सम्मान तथा किसानों को उपज की उचित मूल्य दिलाना। ये पांच मंत्र दिए हैं अरविंद केजरीवाल ने make in India number one mission के तहत। अगला है यूपी सरकार का योजना। उत्तर प्रदेश की योजना है नंद बाबा दुग्ध मिशन योजना। ये नंद बाबा पूछा गया है एग्जाम में, ध्यान रखिएगा, अभी बीपीएससी टीचर वाला में भी पूछा गया है। और ये दुग्ध उत्पादन को बढ़ावा देने और दूध उत्पादों को सहकारी समितियों के उचित मूल्य पर दूध को बेचने का अवसर देता है। वहीं है पंचामृत योजना उत्तर प्रदेश का। पंचामृत योजना है किसानों की आय बढ़ाने के लिए गन्ने की उत्पादन लागत को कम करना तथा दलहन हो गया, तिलहन हो गया, सब्जी को उगाने के लिए प्रोत्साहित करना, जिससे उनकी आय क्या हो सके, दोगुनी हो सके। उसके बाद है मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश सरकार की योजना है मुख्यमंत्री सीखो कमाओ योजना। मुख्यमंत्री सीखो कमाओ योजना, इसका उद्देश्य है कि जो राज्य में बेरोजगार युवा हैं उनको अलग अलग क्षेत्रों में सात सौ विभिन्न कार्यों में प्रशिक्षण देना और उन्हें रोजगार के अवसर भी उपलब्ध कराना। साथ में है मुख्यमंत्री मुख्य मुख्यमंत्री आवासीय भू अधिकार योजना। मुख्यमंत्री आवासीय भू अधिकार योजना, इसके तहत प्रत्येक लाभार्थी परिवार को आवास निर्माण के लिए लगभग 600 वर्ग फीट का भूखंड दिया जाएगा। लाडली बहना योजना, इसके तहत क्या है कि गरीब बहनों को प्रति माह एक हज़ार की आर्थिक सहायता प्रदान की जाएगी जो आयकर के दायरे में नहीं आती है, वो है लाडली बहना योजना। ये भी मध्य प्रदेश का है। मध्य प्रदेश ने लाडली बहना योजना का 2.0 भी शुरू किया है और 2.0 में क्या है कि जो बारहवीं कक्षा की परीक्षा पास कर कॉलेज में एडमिशन लेने वाली बच्चियों को पच्चीस हज़ार की जो रकम है वो दो किस्तों में अलग अलग दी जाएगी, जबकि मेडिकल, आईआईएम, आईआईटी या इस तरह के किसी भी संस्थान में एडमिशन लेने पर पूरी फीस राज्य सरकार भरेगी। ठीक है, लाडली लक्ष्मी योजना 2.0 का उद्देश्य है। वहीं आपका मुख्यमंत्री बाल आशीर्वाद योजना, ये भी मध्य प्रदेश का है। बाल आशीर्वाद योजना, इसमें 18 वर्ष की उम्र के बाद अनाथ बच्चों को प्रति माह पाँच हजार रुपया आर्थिक सहायता भी दी जाएगी। अब है आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश ने शुरू किया है मत्स्यकारा भरोसा योजना। मत्स्यकारा भरोसा योजना, इसमें समुद्री मछली पकड़ने पर वार्षिक प्रतिबंध के समय मछुआरों को वित्तीय सहायता प्रदान करना, ये इसका उद्देश्य है मत्स्यकारा भरोसा योजना का, जो कि आंध्र प्रदेश का है। अगला है असम। असम राज्य का योजना है अरुणोदय 2.0। अरुणोदय 2.0 जो है इसमें राज्य के लगभग 17 लाख महिलाओं को प्रति माह डीबीटी के माध्यम से 1250 रुपये की आर्थिक सहायता प्रदान करना, ये है अरुणोदय 2.0 योजना का उद्देश्य। वहीं असम ने विद्यारथ स्कूल ऑन व्हील्स परियोजना को भी शुरू किया है असम ने, विद्यारथ को। और ये विद्यारथ क्या है कि आर्थिक रूप से कमजोर विकलांग बच्चों को मुफ्त में प्रारंभिक शिक्षा उपलब्ध कराना इसका उद्देश्य है विद्यारथ स्कूल ऑन व्हील्स परियोजना का।
असम का ही एक ऐप है, असम का ही एक प्रोजेक्ट है रिहैब प्रोजेक्ट। रिहैब प्रोजेक्ट जो है ये मानव बस्तियों में हाथियों के प्रवेश को रोकने के लिए उनके मार्ग में मधुमक्खी का बाड़ लगाना, ये इसका उद्देश्य है। अब है हरियाणा। हरियाणा की योजना है सुशासन पुरस्कार योजना। सुशासन पुरस्कार योजना जिसका उद्देश्य है कार्यस्थल पर असाधारण प्रयास करने वाले व्यक्तियों को सम्मानित करना। चिराग योजना भी हरियाणा का है और चिराग योजना का उद्देश्य है कि जो वन पॉइंट लाख, वन पॉइंट एट लाख वार्षिक से कम आय वाले परिवार के बच्चों को कक्षा की दूसरी से बारहवीं तक निजी स्कूल में मुफ्त प्रवेश दिया जाएगा, फ्री में एडमिशन करवाया जाएगा। वहीं हरियाणा सरकार का मातृ उद्यमिता योजना भी है। हरियाणा का ही मातृ उद्यमिता योजना है जिनमें महिलाओं की पारिवारिक वार्षिक आय पाँच लाख से कम है, उन्हें तीन लाख रुपए का ऋण सात परसेंट की ब्याज दर से उपलब्ध करवाया जाएगा। आगे है पंजाब। पंजाब का योजना है school of eminence project. School on eminence project का उद्देश्य कक्षा नौ से लेकर बारह तक के सरकारी स्कूलों को स्कूल ऑफ एमिनेंस में अपग्रेड किया जाएगा। लोक मिलनी योजना। लोक मिलनी योजना का उद्देश्य है जनसंपर्क बढ़ाना तथा राज्यों तथा राज्य के लोगों की शिकायतों के निवारण के लिए मंच प्रदान करना, ये है लोक मिलनी योजना का उद्देश्य। अगला है केरल राज्य की योजना। केरल ने शुरू किया है एक पंचायत एक खे, एक खेल का मैदान परियोजना। और एक पंचायत एक खेल के मैदान जो है इसमें खेल संस्कृति को बढ़ावा देने के लिए स्थानीय स्तर पर खेल के मैदान का निर्माण करना इसका उद्देश्य है। एक है प्रौद्योगिकी हस्तांतरण योजना, ये भी केरल का है प्रौद्योगिकी हस्तांतरण योजना। देश में सरकारी अनुसंधान संस्थानों से प्रौद्योगिकी लाइसेंस प्राप्त करने के लिए नए स्टार्टअप उद्यमियों द्वारा किए गए व्यय की पूर्ति के लिए योजना बनाना, ये है केरल का प्रौद्योगिकी हस्तांतरण योजना का उद्देश्य। केरल की एक योजना है स्टाइपेंड योजना। स्टाइपेंड योजना जो है इसमें राज्य के कनिष्ठ वकीलों को हर महीने तीस तीन हजार रुपये का भुगतान किया जाएगा, कनिष्ठ वकीलों को हर महीने। नेक्स्ट है त्रिपुरा। त्रिपुरा की जो योजना है वो है मुख्यमंत्री चा श्रमिक कल्याण प्रकल्प योजना। चा श्रमिक, इसमें राज्य के सात हजार चाय बागान श्रमिकों को सामाजिक सुरक्षा प्रदान करना, ये है चा श्रमिक योजना का उद्देश्य। अब है आपका वर्ष दो हज़ार बाईस तेईस में शुरू किए गए नए विभिन्न अभियान को। अभियान है उसे अभियान को कौन जारी किया है, साथ में उसके जो उसका जो उद्देश्य है, उसका मुख्य बिंदु है, उसे हम देखेंगे। सबसे पहले है गजह कोथा अभियान। गजह कोथा अभियान जो है इसे असम सरकार द्वारा शुरू किया गया है। गजह कोथा अभियान को असम सरकार ने शुरू किया है। उद्देश्य है जो मानव है और हाथी है, इस दोनों के संघर्ष वाले संघर्ष वाले गांव में लोगों को हाथियों के व्यवहार और क्षेत्र की जो परिस्थिति है उसके बारे में शिक्षित करना, यानी कि हाथी और मानव के बीच में जो संघर्ष होता है उसके बारे में लोगों को शिक्षित करना, ये गजा कोथा अभियान जो असम सरकार ने शुरू किया है इसका उद्देश्य है। अगला है पॉलिटेक्निक चलो अभियान। पॉलिटेक्निक चलो अभियान जो है इसे शुरू किया है उत्तर प्रदेश सरकार ने। उत्तर प्रदेश सरकार ने शुरू किया है और इसका उद्देश्य है
तकनीकी शिक्षा को बढ़ावा देना तथा रोजगार के अवसर को बढ़ाना। पॉलिटेक्निक चलो अभियान का उद्देश्य है तकनीकी शिक्षा को बढ़ावा देना तथा रोजगार के अवसर को बढ़ाना। ओपीएस क्लीन अभियान, ओपीएस क्लीन अभियान जो है इसे पंजाब पुलिस ने शुरू किया है और पंजाब पुलिस ने जिसका उद्देश्य है कि जो राज्य को नशा मुक्त बनाना, महिलाओं को आर्थिक रूप से आत्मनिर्भर बनाने के लिए एक हजार रुपया प्रति माह दिए जाएंगे। ओपीएस क्लीन अभियान का उद्देश्य है जो पंजाब पुलिस ने शुरू किया है। अगला है अमृत सृजन। अमृत सृजन अभियान, इसे मेटा और महिला एवं बाल विकास मंत्रालय ने शुरू किया है अमृत सृजन योजना को। उद्देश्य है कि देश में देश के युवाओं को अपनी आकांक्षा तथा रचनात्मकता प्रदर्शित करने के लिए मंच प्रदान करना, ये अमृत सृजन अभियान का उद्देश्य है। आगे है पोषण भी पढ़ाई भी अभियान। पोषण भी पढ़ाई भी अभियान को महिला एवं बाल विकास मंत्रालय ने शुरू किया है। उद्देश्य है आंगनवाड़ी केंद्रों में पोषण के साथ साथ बच्चों को पूर्व प्राथमिक शिक्षा प्रदान करना। आंगनवाड़ी केंद्रों में पोषण के साथ साथ बच्चों को पूर्व प्राथमिक शिक्षा प्रदान करना, ये पोषण भी और पढ़ाई भी अभियान का उद्देश्य है जिसे महिला एवं बाल विकास में शुरू किया है। मेरी लाइफ मेरा स्वच्छ शहर अभियान। मेरी लाइफ मेरा स्वच्छ शहर अभियान को केंद्रीय मंत्री हरदीप सिंह पुरी ने शुरू किया है, जिसका उद्देश्य है शहरी क्षेत्र में रिड्यूस रीयूज रिसाइकिल यानी कि ट्रिपल आर, ट्रिपल आर को अपनाना तथा कचरे का सही उपयोग करना, रिड्यूस रीयूज और रिसाइकिल को अपनाना। वहीं है स्कूल हेल्थ कार्यक्रम। स्कूल हेल्थ कार्यक्रम को यूपी सरकार ने शुरू किया है। यूपी सरकार ने। उद्देश्य क्या है कि नगर निगम के स्कूली छात्रों के शारीरिक तथा मानसिक स्वास्थ्य में सुधार करना। ये है स्कूल हेल्थ कार्यक्रम का उद्देश्य जिसे उत्तर प्रदेश सरकार ने शुरू किया है। आगे है संगठन से समृद्धि अभियान। संगठन से समृद्धि अभियान को ग्रामीण विकास मंत्रालय ने शुरू किया है। ग्रामीण विकास मंत्रालय, जिसका उद्देश्य है कि ग्रामीण महिलाओं को स्वच्छ सहायता समूह से जोड़ना और प्रत्येक महिला की आय यानी कि इनकम में एक लाख रुपया प्रतिवर्ष करना। उसके बाद है किसान संपर्क अभियान। किसान संपर्क अभियान जम्मू कश्मीर सरकार ने शुरू किया है, जिसका उद्देश्य है किसानों को एकजुट कर उन्हें सरकारी योजनाओं से अवगत कराना और उन्हें शिक्षित करना। ये है किसान संपर्क अभियान का उद्देश्य जिसे जम्मू कश्मीर सरकार ने शुरू किया है। आगे है ए हेल्थ अभियान। ए हेल्थ अभियान जो है ये उत्तराखंड सरकार ने शुरू किया है, उत्तराखंड सरकार ने, और इसका उद्देश्य है ग्रामीण इलाकों में पशुओं के विभिन्न संक्रामक रोगों के प्रसार को रोकना और पशुधन बीमा योजना का क्रियान्वयन करना। ये ए हेल्थ कार्यक्रम जो उत्तराखंड सरकार ने शुरू किया है उसका उद्देश्य है, यानी ये पशु से रिलेटेड है। नेक्स्ट है सुजलाम सुफलाम जल अभियान। सुजलाम सुफलाम जल अभियान जो है इसे गुजरात ने शुरू किया है और मुख्यमंत्री भूपेंद्र पटेल ने इस अभियान के छठे चरण की शुरुआत की है फरवरी 2023 में। इसका उद्देश्य है भूजल स्तर को उठाना और वर्षा जल को अधिकतम उपयोग, वर्षा जल का अधिकतम उपयोग करना। ये है सुजलाम सुफलाम अभियान का उद्देश्य।
हर घर ध्यान अभियान। हर घर ध्यान अभियान ये संस्कृति मंत्रालय ने शुरू किया है और आज़ादी के अमृत महोत्सव के तहत संस्कृति मंत्रालय ने लोगों को फिर योग और मेडिटेशन की तरफ ध्यान केंद्रित करने के लिए इस अभियान की शुरुआत की है, हर घर ध्यान अभियान योजना का। अगला है स्वच्छतम अभियान। स्वच्छतम अभियान को केंद्रीय आवास और शहरी मामले के मंत्री ने शुरू किया है, जिसका उद्देश्य है स्वच्छ भारत मिशन यानी शहरी के तहत महिलाओं का नेतृत्व वाला तीन सप्ताह का स्वच्छता स्वच्छता अभियान चलाना। ये है स्वच्छता स्वच्छ स्वच्छो उत्सव अभियान का उद्देश्य, जिसे किसने शुरू किया है? केंद्रीय आवास और शहरी मामलों के मंत्री ने। आगे है जल जन अभियान। जल जल अभियान को जो है जल शक्ति मंत्रालय और ब्रह्म कुमारी संस्थान ने जारी किया है। जल जन अभियान को जल शक्ति मंत्रालय के साथ ब्रह्म कुमारी संस्थान ने शुरू किया है, जिसका उद्देश्य है जल संरक्षण को जन जागरूकता बढ़ाना। जल संरक्षण पर जन जागरूकता बढ़ाना। इसकी शुरुआत प्रधानमंत्री मोदी जी ने राजस्थान के सिरोही जिला से किया है। आगे है नई चेतना अभियान। नई चेतना अभियान को केंद्र सरकार ने शुरू किया है और इसे 25 नवंबर को राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन के तहत इस अभियान की शुरुआत की गई थी। कौन सी योजना? नई चेतना अभियान की 25 नवंबर को, जिसका थीम है लिंग आधारित लिंग आधारित हिंसा, ये इसका थीम है। वहीं उद्देश्य क्या है कि जो लैंगिक हिंसा के खिलाफ महिलाओं और लड़कियों को जागरूक करना नई चेतना अभियान का उद्देश्य है। आगे है एंटी डस्ट अभियान। एंटी डस्ट अभियान को दिल्ली सरकार ने शुरू किया है, दिल्ली सरकार ने। और एंटी डस्ट अभियान का उद्देश्य है निर्माण स्थलों पर प्रदूषण मानदंडों के अनुपालन के लिए। स्वच्छ सागर सुरक्षित सागर अभियान, इसे केंद्र सरकार ने शुरू किया है। स्वच्छ सागर सुरक्षित सागर को केंद्र सरकार ने केंद्र सरकार के पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय, पर्यावरण मंत्रालय तथा तटरक्षक बल के सहयोग से शुरू किया गया। और इस अभियान के तहत तीन जुलाई से सत्रह सितंबर, तीन जुलाई से सत्रह सितंबर 2022 तक पचहत्तर दिनों के लिए पचहत्तर समुद्री तटों पर सफाई अभियान चलाया गया था। ये इसका थीम है। आगे है अमलन अभियान। अमलन अभियान उड़ीसा सरकार ने शुरू किया है। अमलन अभियान को उड़ीसा सरकार ने शुरू किया है और इसका उद्देश्य है महिलाओं और बच्चों में एनीमिया का पूर्ण उन्मूलन सुनिश्चित करना। एनीमिया का पूर्ण उन्मूलन सुनिश्चित करना, ये है अमलन अभियान का उद्देश्य। डिजिटल शक्ति 4.0 अभियान। डिजिटल शक्ति 4.0 अभियान को राष्ट्रीय महिला आयोग ने शुरू किया है और राष्ट्रीय महिला आयोग ने इसे शुरू किया है साइबर क्राइम के खिलाफ महिलाओं को डिजिटल रूप से कुशल बनाना, साइबर क्राइम के खिलाफ। आगे है प्रधानमंत्री टीबी मुक्त भारत अभियान। प्रधानमंत्री टीबी मुक्त भारत अभियान ये राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने शुरू की है। 2025 तक भारत को टीबी मुक्त करना इनका उद्देश्य है।
एक लास्ट है हमर बेटी हमर मान अभियान, ये छत्तीसगढ़ सरकार का है, हमर बेटी हमर मान अभियान। इसमें महिलाओं को सशक्त बनाने हेतु उन्हें जो कानूनी अधिकार है, साइबर अपराध है या फिर यौन शोषण आदि से जुड़े जो विशेष जानकारी है वो इसमें दी जाएगी। इसे छत्तीसगढ़ सरकार ने शुरू किया है। अब है वर्ष 2022-23 में शुरू किए गए मोबाइल ऐप को। सबसे पहले है सिंह सूचना ऐप। सिंह सूचना ऐप को गुजरात सरकार ने लॉन्च किया है, जारी किया है सिंह सूचना ऐप को, जिसमें शेरों की गतिविधि पर निगरानी रखने के लिए इसे शुरू किया है, शेर की गतिविधि पर निगरानी रखने के लिए। वही है मोबाइल दोस्त ऐप। मोबाइल दोस्त ऐप को जम्मू कश्मीर द्वारा शुरू किया गया है और नागरिक को मोबाइल के माध्यम से सरकार की जितनी भी योजनाएं हैं वहां तक लोगों को जोड़ा जाएगा। उसके बाद है उल्लास ऐप। उल्लास ऐप को शिक्षा मंत्री जो धर्मेंद्र प्रधान है उन्होंने लॉन्च किया है उल्लास ऐप को। और उल्लास ऐप का उद्देश्य है लोगों को बुनियादी साक्षरता उपलब्ध कराना और उनमें प्रौद्योगिकी क्षमता का विकास करना, उल्लास योजना का उद्देश्य है। अगला है ई सारस ऐप। ई सारस ऐप जो है ये इसे शुरू किया है ग्रामीण विकास मंत्रालय द्वारा और इसका उद्देश्य है कि स्वयं सहायता समूह की जो महिला हैं उनके द्वारा बनाए गए उत्पादों को ई कॉमर्स से जोड़ना। ये सारांश ऐप जो शुरू हुआ है ग्रामीण विकास मंत्रालय द्वारा, उसका उद्देश्य है। आगे है PM Kisan mobile app. PM Kisan mobile app जो है इसे केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने लॉन्च किया है और ई के वाई सी के लिए फेस ऑथेंटिक फीचर उपलब्ध कराना, ई के वाई सी के लिए फेस ऑथेंटिक फीचर उपलब्ध कराना पीएम किसान मोबाइल ऐप का उद्देश्य है। आगे है report fish disease app. Report fish disease app इसे केंद्रीय पशुपालन मंत्री जो पुरुषोत्तम रूपाला हैं उन्होंने लॉन्च किया है। इसमें जलीय पशु रोगों से निपटने के लिए मछली स्वास्थ्य विशेषज्ञों को एक साथ लाना है। जली जल, जलीय पशु रोगों से निपटने के लिए मछली स्वास्थ्य विशेषज्ञों को एक साथ लाना। पैच रिपोर्टिंग ऐप, ये पैच रिपोर्टिंग ऐप को उत्तराखंड ने शुरू किया है और उत्तराखंड इसे शुरू किया, लॉन्च किया है राज्य में सड़कों पर गड्ढा से संबंधित शिकायत दर्ज करने के लिए। आगे है मेरी लाइफ ऐप। मेरी लाइफ ऐप को पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय ने जारी किया है। इसमें लोगों को पर्यावरण, लोगों को पर्यावरण संरक्षण के लिए प्रोत्साहित करना तथा मिशन लाइफ की प्रगति को ट्रैक करना ये मेरी लाइफ ऐप का उद्देश्य है। वोरक्सा मोबाइल ऐप। वोरक्सा मोबाइल ऐप को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने शुरू किया है और इस ऐप में विभिन्न राज्यों के हेल्पलाइन नंबर, महिलाओं से संबंधित योजनाएं होगी जो महिला जो महिला सुरक्षा को सुनिश्चित भी करेगी। ये है वोरक्सा ऐप। आगे है खनन प्रहरी ऐप। इसे कोयला मंत्रालय ने शुरू किया है खनन प्रहरी ऐप को। इस ऐप को अवैध कोयला खनन गतिविधि पर अंकुश लगाने के लिए इसे शुरू किया गया है खनन प्रहरी ऐप को। आपसे पूछा जाएगा कि खनन प्रहरी ऐप का संबंध किससे है तो या फिर किसने जारी किया है, तो कोयला मंत्रालय ने।
आगे है stop tobacco app. Stop tobacco app को कर्नाटक सरकार ने शुरू किया है, जारी किया है सार्वजनिक स्थानों पर जो धूम्रपान है उस पर अंकुश लगाने के लिए। आगे है प्रहरी ऐप। प्रहरी ऐप को जारी किया है गृह मंत्री अमित शाह ने। प्रहरी ऐप को जारी किया है गृह मंत्री अमित शाह ने। और इस ऐप के माध्यम से सीमा सुरक्षा बल के जवान अपने मोबाइल पर व्यक्तिगत जानकारी, आवास, अवकाश संबंधित जानकारी को प्राप्त भी कर सकते हैं। ये है प्रहरी ऐप। आगे है स्वस्थ गर्भ ऐप। स्वस्थ गर्भ ऐप को दिल्ली एम्स जो है, दिल्ली का एम्स इसने जारी किया है। इसमें जो गर्भवती महिला है उसको प्रसव के पूर्व देखभाल, वास्तविक समय पर चिकित्सक सहायता प्रदान करना, साथ में एम्स दिल्ली ने आईआईटी रुड़की के सहयोग से इस ऐप को विकसित किया है, स्वस्थ गर्भ ऐप को। आगे है नाइट नेविगेशन ऐप। इसे असम सरकार ने जारी किया है नाइट नेविगेशन ऐप। ये नेविगेशन है मतलब कि जो गुवाहाटी में ब्रह्मपुत्र नदी पर जो नौका सेवा है उसके लिए भारत का पहला नाइट नेविगेशन सिस्टम को लॉन्च किया गया है गुवाहाटी में ब्रह्मपुत्र नदी पर नौका सेवा के लिए। उसके बाद है इसमें जो है आ, और इस नाइट नेविगेशन सिस्टम के साथ रात की जो पहली यात्रा गुवाहाटी से उत्तरी गुवाहाटी के बीच की गई है, पहली यात्रा। आगे है C I double S app, सिस ऐप। सिस ऐप जो है इसे राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग ने जारी किया है सिस ऐप को। इसमें बाल स्वराज पोर्टल के तहत इस एप्लीकेशन को लॉन्च किया गया है और उद्देश्य है जो सड़क पर रहने वाले बच्चे हैं उसको पुनर्निवास का व्यवस्था करना, पुनर्निवास नहीं पुनर्वास का व्यवस्था करना। आगे है इसमें ईवी यात्रा ऐप। ईवी यात्रा ऐप को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने शुरू किया है। राष्ट्रपति ऊर्जा संरक्षण दिवस जो कि 14 दिसंबर को मनाते हैं, उसके अवसर पर राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने दिल्ली में ईवी यात्रा मोबाइल एप्लीकेशन को लॉन्च किया है। और ईवी यात्रा सॉरी ईवी ईवी जो आपका ये यात्रा ऐप है, इसमें लोगों को नज़दीकी ईवी चार्जिंग स्टेशन को ढूंढने में मदद भी मिलेगी। उसके बाद है थाउजेंड सिक्सटी फोर भ्रष्टाचार मुक्त ऐप। दस सौ चौंसठ भ्रष्टाचार मुक्त ऐप को उत्तराखंड सरकार ने शुरू किया है और इस ऐप के माध्यम से लोग भ्रष्टाचार संबंधित शिकायत कर सकेंगे। Beach vigil app. Beach vigil app Goa सरकार ने शुरू किया है। उद्देश्य है समुद्री तटों का प्रबंधन करना और पर्यटन के क्षेत्र में काम करने वाले लोगों को लाभान्वित करना। उसके बाद है ए सी बी चौदह हज़ार चार सौ ऐप। ए सी बी चौदह हज़ार चार सौ ऐप को आंध्र प्रदेश सरकार ने शुरू किया है और राज्य के अधिकारियों के खिलाफ जो भ्रष्टाचार संबंधित शिकायत है उसको दर्ज करने के लिए इस ऐप को आंध्र प्रदेश सरकार ने शुरू किया है। आई I T D आप प्रहरी ऐप क्या है? आई I T D आप प्रहरी ऐप इसे शुरू किया है आई इसे आई I T Delhi ने शुरू किया है और शहरी क्षेत्रों में जल जमाव की समस्या से निपटने के लिए।
आगे है जलदूत ऐप। जलदूत ऐप को ग्रामीण विकास मंत्रालय ने जारी किया है देश भर के गांवों को चयनित कुओं में जल स्तर का पता लगाने के लिए। उसके बाद है स्केल ऐप। स्केल ऐप को केंद्रीय शिक्षा मंत्री जो धर्मेंद्र प्रधान है उन्होंने जारी किया है। और स्केल ऐप जो है ये चमड़ा उद्योग के क्षेत्र में लोगों के रोजगार के अवसर उपलब्ध कराना और कौशल का विकास करना, ये है इसका उद्देश्य। अब आता है आपका वेब पोर्टल। देखते हैं इसे वेब पोर्टल को। सबसे पहले हम पोर्टल को देखेंगे, फिर जारी करता, फिर उसके उद्देश्य को। तो सुस्वागतम ऑनलाइन पोर्टल जो है इसे सर्वोच्च न्यायालय ने जारी किया है सुस्वागतम ऑनलाइन पोर्टल को, जिसका उद्देश्य है अदालत परिसर में प्रवेश के लिए आगंतुकों के लिए जो ऑनलाइन इलेक्ट्रॉनिक पास बनाने हेतु इसे लॉन्च किया गया है सुस्वागतम ऑनलाइन पोर्टल को। आगे है e care portal. E care portal को स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्री ने शुरू किया है। उद्देश्य है विदेश में मरने वाले जो भारतीय हैं उनके शवों को वापस लाने की जो प्रक्रिया है उसे आसान बनाने के लिए ई केयर पोर्टल को शुरू किया गया है स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय द्वारा। आगे है champions 2.0 portal. Champions 2.0 portal जो है इसे केंद्रीय एमएसएमई मंत्री श्री नारायण राणे द्वारा लॉन्च किया गया है, जिसका उद्देश्य है एमएसएमई को अधिक समावेशी बनाने के लिए पोर्टल का विकास करना। संचार साथी पोर्टल। संचार साथी पोर्टल को शुरू किया है केंद्रीय संचार मंत्री अश्विनी वैष्णव ने। उद्देश्य है जो खोए हुए मोबाइल को ट्रैक करने हेतु आवश्यक सेवाएं उपलब्ध कराना तथा लोगों को जागरूक करना, ये है संचार साथी पोर्टल का उद्देश्य। Him data portal. Him data portal Himachal Pradesh का है। इससे कल्याणकारी योजनाओं के वितरण एवं जनता की बेहतर सेवा के लिए जो संगठन है और उसकी डेटा को एकत्रित करना इसका हिम डेटा पोर्टल का उद्देश्य है। आगे है प्रवाह पोर्टल। प्रवाह पोर्टल को आरबीआई ने शुरू किया है, यानी कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने। और प्रवाह पोर्टल का उद्देश्य है अनुरोध किए गए आवेदनों पर निर्णय लेने हेतु समय सीमा प्रदान करना, प्रक्रिया को सरल बनाना, ये है प्रवाह पोर्टल का उद्देश्य। आगे है Saathi mobile app portal. Saathi mobile app portal जो है इसे गृह कृषि मंत्रालय ने जारी किया है। कृषि मंत्रालय, इसका उद्देश्य है किसानों के बीज उत्पादन, गुणवत्तापूर्ण बीज आदि के बारे में ऑनलाइन जानकारी उपलब्ध कराना। नगर सौंदर्य प्रतियोगिता पोर्टल। नगर सौंदर्य प्रतियोगिता पोर्टल इसे आवास एवं शहरी मंत्रालय ने जारी किया है, जिसका उद्देश्य है सुंदर सार्वजनिक स्थल का निर्माण करने के लिए नगरों तथा वार्डों के प्रयास को प्रोत्साहित करना। Right to repair portal. Right to repair portal को उपभोक्ता मंत्री पीयूष गोयल ने जारी किया है और इस पोर्टल पर product manufacturer product details manual को ग्राहक के साथ साझा करेंगे, जिससे जो कस्टमर होंगे, जो उसके कस्टमर के मूल निर्माता पर आत्म मूल निर्माता पर निर्भर रहने के बजाय स्वयं या फिर कोई थर्ड पार्टी द्वारा इसे रिपेयर या काम पूरा किया जा सकता है।
अगला है कृषि निवेश पोर्टल। कृषि निवेश पोर्टल जो है इसे कृषि एवं किसान कल्याण विभाग ने जारी किया है। उद्देश्य कृषि और संबंध क्षेत्र से संबंधित विभिन्न सरकारी योजना का लाभ लाभ प्राप्त करने के लिए कृषि निवेश पोर्टल को शुरू किया गया है। युवा संगम पोर्टल। युवा संगम पोर्टल इसे शिक्षा मंत्रालय ने शुरू किया है। युवा संगम एक भारत श्रेष्ठ भारत के तहत लोगों के बीच संपर्क को मजबूत बनाने के लिए विशेष रूप से उत्तर पूर्वी भारत और अन्य राज्य के युवाओं के बीच एक पहल है Yuva Sangam portal. Vedic heritage portal. Vedic heritage portal इसे गृह केंद्रीय गृह मंत्री ने शुरू किया है और ये इंदिरा गांधी राष्ट्रीय कला केंद्र द्वारा संचालित है। उद्देश्य है शोधकर्ताओं को वैदिक ज्ञान परंपराओं को समझने में सहयोग करना और लोगों के बीच प्राचीन ग्रंथों की सामान्य जानकारी देना, ये है वैदिक वैदिक हेरिटेज पोर्टल का उद्देश्य। अमर सरकार पोर्टल। अमर सरकार पोर्टल त्रिपुरा का है, जिसमें सरकार का आम लोगों तक पहुंच बढ़ाना और आधुनिक तकनीक के बारे में लोगों को जागरूक करना, ये इसका उद्देश्य है। राष्ट्रीय पुरस्कार पोर्टल, ये केंद्र सरकार का है राष्ट्रीय पुरस्कार पोर्टल। उद्देश्य है विभिन्न मंत्रालय या फिर विभाग के सभी पुरस्कारों को डिजिटल प्लेटफॉर्म पर लाना। निर्यात पोर्टल, इसे वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय ने शुरू किया है, जिसे पीएम नरेंद्र मोदी द्वारा लॉन्च किया गया निर्यात पोर्टल को। इसके जरिए आयातक और निर्यातक विदेशी व्यापार संबंधित जानकारी प्राप्त कर सकेंगे। परीक्षा संगम पोर्टल, इसे सीबीएसई द्वारा लॉन्च किया गया है परीक्षा पोर्टल को, और उद्देश्य है इस पोर्टल की मदद से दसवीं और बारहवीं बोर्ड की परीक्षाओं से संबंधित सभी जानकारी, रजिस्ट्रेशन, क्षेत्रीय कार्यालय के साथ संचार सुविधा, परीक्षा सामग्री और सभी प्रकार के रिजल्ट आदि जो जानकारी होंगे छात्र से संबंधित वो परीक्षा संगम पोर्टल पर ही दे दिया जाएगा। आगे है Samarth e governance portal. Samarth e governance portal को उत्तराखंड शिक्षा विभाग ने शुरू किया है और उत्तराखंड शिक्षा विभाग का उद्देश्य है कि जो उच्च शिक्षा में सुधार लाना, छात्रों को क्वालिटी एजुकेशन उपलब्ध कराना। वही है C A P F e Awas portal. C A P F e Awas portal इसे गृह मंत्रालय ने शुरू किया है और इस पोर्टल के माध्यम से केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बल अपनी संतुष्टि के हिसाब से किसी भी स्थान पर घर ढूंढ सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट आपका है प्रमुख पहल। प्रमुख पहल है सबसे पहले मेरी गांव मेरी धरोहर पहल। मेरी गांव मेरी सॉरी मेरा गांव मेरी धरोहर पहल इसे केंद्रीय मंत्री द्वारा संस्कृति मंत्रालय के तहत शुरू किया गया है। उद्देश्य है भारत के राज्यों और केंद्र शासित प्रदेश के गांवों का वर्चुअली सांस्कृतिक मानचित्रण करना। नेक्स्ट है सागर परिक्रमा पहल, जो कि सातवां चरण है सागर परिक्रमा पहल का। इसे मत्स्य पालन, पशुपालन और डेयरी मंत्रालय ने शुरू किया है और इनकी शुरुआत मदकरा केरल से की गई है। मदकरा केरल से की गई है, जिसका उद्देश्य है संपूर्ण देश के जो मछुआरे हैं या फिर अन्य हितधारक के हितों की रक्षा करना, उन्हें प्रोत्साहित करना।
अब है seventy five by twenty five पहल। सेवेंटी फाइव बाई ट्वेंटी फाइव पहल को केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने शुरू किया है, जिसका उद्देश्य है वर्ष 2025 तक देश के 7.5 करोड़ उच्च रक्तचाप और जो मधुमेह प्रेरित यानी डायबिटीज जो प्रेरित लोग हैं उनकी स्वास्थ्य की जांच करना। साहस पहल, साहस पहल को पहल को तेलंगाना ने शुरू किया है। साहस पहल को किसने? तेलंगाना ने। उद्देश्य है कार्यस्थल पर महिलाओं की सुरक्षा सुनिश्चित करना। सरकार आपके द्वार पहल, सरकार आपके द्वार पहल को शुरू किया है महाराष्ट्र सरकार ने। उद्देश्य है आम नागरिकों को सरकारी योजनाओं को लाभ लेने के लिए एवं उसके लिए सरकारी दफ्तरों को चक्कर लगाने से बचने के लिए मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे ने इस पहल की शुरुआत की। विजिट इंडिया ईयर दो, दो, दो हज़ार तेईस पहल, विजिट इंडिया ईयर 2023 का पहल इसे पर्यटन मंत्री जी किशन रेड्डी ने शुरू किया है। उद्देश्य है वर्ष 2023 में देश में पर्यटन को बढ़ावा देना, वर्ष 2023 में। आगे है भिखारी मुक्त शहर पहल। भिखारी मुक्त शहर पहल को नगर निगम नागपुर ने शुरू किया है। नगर निगम नागपुर ने नागपुर सिटी पुलिस और नागपुर नगर निगम समाज कल्याण विभाग द्वारा संयुक्त रूप से भिखारी मुक्त शहर पहल की शुरुआत की गई। अब है लर्निंग साइंस वाया स्टैंडर्ड्स पहल। लर्निंग साइंस वाया स्टैंडर्ड्स पहल इसे भारतीय मानक ब्यूरो ने शुरू किया है और यह पहल छात्रों को वैज्ञानिक अवधारणा, सिद्धांत और कानूनों को बेहतर तरीके से समझने में मदद करेगी। यह है लर्निंग साइंस वाया स्टैंडर्ड पहल। वन नेशन वन चालान पहल। वन नेशन वन चालान पहल को सड़क परिवहन राजमार्ग मंत्रालय ने शुरू किया है और वन नेशन वन चालान पहल सभी संबंधित एजेंसी जैसे यातायात पुलिस और क्षेत्रीय परिवहन कार्यालय को एक मंच पर लाने की जो सरकारी पहल है। और इसमें क्या होगा कि जो प्लेटफॉर्म का उद्देश्य ट्रैफिक जुर्माने के लिए भुगतान प्रक्रिया को केंद्रीकृत करना है। गजमित्र पहल। गजमित्र पहल ये पश्चिम बंगाल ने शुरू किया है और इसमें मानव हाथी संघर्ष की बढ़ती घटनाओं से हाथियों की सुरक्षा के लिए पश्चिम बंगाल सरकार ने 600 स्थानीय युवाओं को गज मित्रों यानी कि हाथियों की सुरक्षा के रूप में नियुक्त किया है पश्चिम बंगाल ने। सेवा आपके द्वार 2.0 पहल। सेवा आपके द्वार 2.0 पहल की शुरुआत किया गया है अरुणाचल प्रदेश सरकार द्वारा और सरकारी योजनाओं और सेवाओं का लाभ राज्यों को लोगों तक पहुंचाना आपके सेवा द्वार योजना का उद्देश्य है। एटीएल सारथी पहल, एटी अटल इसको बोलते हैं, अटल सारथी पहल ये अटल इनोवेशन मिशन ने शुरू किया है और यह अटल टिंकरिंग लैब की कुशल और प्रभावी बनाने में सक्षम करेगा। यह पहल जो है वो अटल टिंकरिंग लैब को कुशल और प्रभावी बनाने में क्या करेगा, सक्षम करेगा। अब है निवेशक दीदी पहल। ये निवेशक दीदी पहल जो है इसे इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक ने शुरू किया है। इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक ने वित्तीय साक्षरता बढ़ाने के लिए महिलाओं के द्वारा महिलाओं के लिए शुरू किया गया है।
संघर्ष पहल, संघर्ष पहल को त्रिपुरा सरकार ने शुरू किया है और सरकारी एवं सरकारी सहायता प्राप्त स्कूलों में सामाजिक और भावनात्मक शिक्षा को प्रोत्साहित करना इसका उद्देश्य है। एक है कि सामुदायिक पहल, सामुदायिक पुलिस पहल। सामुदायिक पुलिस पहल को दिल्ली के उपराज्यपाल ने शुरू किया है और उद्देश्य है लोगों को दिल्ली पुलिस की विभिन्न योजनाओं के प्रति जागरूक करना। वेस्ट पहल, वेस्ट पहल विज्ञान प्रौद्योगिकी और नवाचार सलाहकार परिषद की पहल है। बेस्ट पहल किसका है? साइंस एंड टेक्नोलॉजी का है ये। इसमें क्या होगा कि जो विज्ञान है, गणित है, इंजीनियरिंग पृष्ठभूमि वाली महिलाओं को इस क्षेत्र में कौशल प्रदान करना तथा अनुसंधान के लिए अलग मंच उपलब्ध कराना ये बेस्ट पहल का उद्देश्य है। टेली मानस पहल, ये स्वास्थ्य मंत्रालय ने टेली मानस पहल को शुरुआत किया है। देश में मानसिक स्वास्थ्य सेवा तक पहुंच को बढ़ाना इसका उद्देश्य है। सेतु पहल, सेतु पहल केंद्रीय मंत्री जो पीयूष गोयल ने सैन फ्रांसिस्को में इसे लॉन्च किया है। सेतु पहल को सैन फ्रांसिस्को में। सेतु का फुल फॉर्म है supporting inter supporting entrepreneur in transformation upskilling programme, ये सेतु का फुल फॉर्म है। और ये भारतीय स्टार्टअप को यूएसए के स्टार्टअप से जोड़ना ये सेतु पहल का उद्देश्य है। अब एक लास्ट टॉपिक आपका बच गया है, इसे देख लेते हैं फाइनली। उसके बाद आपका ये topic wise current affair end हो जाएगा। जो आपका इसमें दिया है वर्ष 2022-23 की प्रमुख पुस्तकें और उनका लेखक को, यानी कि बुक एंड ऑथर जो है उसे हम देखेंगे। तो इससे पहले आप बहुत सारे बुक के बारे में जानते भी हैं, बहुत सारी बुक के बारे में मैं speedy में भी करवाए हैं, लेकिन फिलहाल यहाँ पे जो है रिवीजन के तौर पे ही आप लोग इसे देख लीजिए। थोड़ा सा बड़ा करते हैं। सबसे पहले अगस्त 2023 की पुस्तक है how prime minister decide. How prime minister decide पुस्तक के लेखक कौन है? नीरज चौधरी हैं, नीरजा चौधरी। नीरजा चौधरी की पुस्तक है how prime ministers decide. Rishiraj, Rishiraj की पुस्तक है कारगिल एक यात्री की जुबानी। कारगिल एक यात्री की जुबानी ये ऋषिराज की पुस्तक है। Monsoon a poem of love and longing ये अभय के की पुस्तक है। Monsoon a poem of love and longing. Drunk on love the life vision and song of Kabir ये विपुल रेखी की पुस्तक है। विपुल रेखी की पुस्तक है drunk on love the life vision and songs of Kabir. Next है pitch side my life in Indian cricket, ये अमृत माथुर की पुस्तक है pitch side my life in Indian cricket. July 2023 की पुस्तक है prism the eccentric abode of rainbow, ये विनोद मनकारा की पुस्तक है।
Prism the ancient abode of rainbow Vinod Mankara की पुस्तक है। उसके बाद है एज द व्हील टर्न्स, ये रंजीत प्रताप की पुस्तक है एज द व्हील टर्न्स, जो कि पूर्व उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू द्वारा इसका विमोचन किया गया था। APJ Abdul Kalam memories never die, ये नसीमा मरेकायर तथा बाई एस राजन की पुस्तक है। एपीजे अब्दुल कलाम किसकी पुस्तक है? नसीमा मरक्यार और बाई एस राजन की पुस्तक है और इसे अमित शाह के द्वारा इसका विमोचन किया गया था। Through the broken glass T N Seshan की पुस्तक है। टी एन सेशन की पुस्तक है through the broken glass. Next है India rising memoir of scientist, R Chidambaram और सुरेश गंगोत्रा की पुस्तक है। India rising memoir of scientist, R Chidambaram और सुरेश गंगोत्रा। नेक्स्ट है Vajpayee the ascent of the Hindu right 1924 to 1977, ये अभिषेक चौधरी की पुस्तक है वाजपेयी, ठीक है। Colours of devotion, colours of devotion जो है ये अनीता भरत शाह की पुस्तक है। आगे आता है जून 2023 का पुस्तक। जून 2023 में है the Yoga Sutra of for children, Rupa Pai की पुस्तक है the Yoga Sutra for children, Rupa Pai की। India's finance minister from independence to emergency, ये अशोक कुमार भट्टाचार्य की पुस्तक है। India's finance minister from independence to energy, emergency है, सॉरी इमरजेंसी। उसके बाद है R A W Hitman, R A W Hitman जो है एस हुसैन जैदी की पुस्तक है। उसके बाद है कथकली डांस थिएटर, ये के के गोपाल कृष्णन की पुस्तक है, कथकली डांस थिएटर। अब मई 2023 की पुस्तक है कलेक्टिव स्पिरिट कॉन्क्रीट एक्शन, जो कि जिसके लेखक हैं शशि शेखर वेम्पति और प्रधानमंत्री मोदी जी के द्वारा कलेक्टिव स्पिरिट कॉन्क्रीट एक्शन का विमोचन किया गया था और इसके राइटर है Shashi Shekhar Vempati. Made in India 75 years of business and enterprises, ये अमिताभ कांत की पुस्तक है, made in India 75 years of business. My life as a comrade, K K Shailaja की पुस्तक है my life is a comrade, K K Shailaja की। नेक्स्ट है द इंडियन मेट्रोपोलिस, ये फिरोज वरुण गांधी की पुस्तक है, द इंडियन मेट्रोपोलिस फिरोज गांधी फिरो, फिरोज वरुण गांधी की पुस्तक है। नेक्स्ट है the golden years, golden years पुस्तक के लेखक है रस्किन बाउंड। अप्रैल 2023, अप्रैल 2023 की पुस्तक है a resurgent north east narratives to narratives of change, ये आशीष कुंद्रा की पुस्तक है। A resurgent north east narratives of change, ये आशीष कुंद्रा की पुस्तक है। स्मोक एंड एसेस अमिताभ घोष की पुस्तक है स्मोक एंड एसेस। रिफ्लेक्शन ये नारायण बागुल की पुस्तक है रिफ्लेक्शन, और वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने इसका लोकार्पण किया था।
Cross court, cross court Jaideep Mukherjee की पुस्तक है, क्रॉस कोर्ट जयदीप मुखर्जी की। Sachin at the rate celebrating a maestro, ये बोरिया मजुमदार की पुस्तक है। Sachin at the rate fifteen celebrating a maestro, Boria Majumdar की। मार्च 2023 की पुस्तक है a matter of the heart, a matter of the heart education in India, Anurag Behar की पुस्तक है। War and women doctor M A Hasan की पुस्तक है, war and women doctor M A Hasan के। Bipin the man behind the uniform Rachna Bisht Rawat की पुस्तक है, Bipin the man behind the uniform Rachna Bisht Rawat की। As good as my word K M Chandrashekhar Rao Chandrashekhar की पुस्तक है, as good as my word K M Chandrashekhar की। India's vaccine growth story from cowpox to vaccine, ये पुस्तक सज्जन सिंह यादव की है। India's vaccine growth story from cowpox to vaccine Maitri. अब है फरवरी 2023 की पुस्तक। फरवरी 2023 में जो पुस्तक लिखे हैं वो है विक्ट्री सिटी। विक्ट्री सिटी के राइटर हैं स-, शशि थरूर, सॉरी विक्ट्री सिटी के राइटर हैं सलमान रुश्दी। और रिफॉर्म नेशन के पुस्तक के लेखक है गौतम चिकरमाने। गौतम चिकरमाने की पुस्तक है reform nation. The poverty of political economy के लेखक है मेघना देसाई। अब है जनवरी 2023 की अंबेडकर अ लाइफ के लेखक शशि थरूर है। अंबेडकर अ लाइफ के लेखक शशि थरूर। उसके बाद है जादूनामा, जावेद अख्तर पर आधारित पुस्तक है जिसके लेखक है अरविंद मंडलोई, जादूनामा। रिवॉल्यू नेक्स्ट है revolutionaries the author other story of how India won its freedom, सचिव संजीव सन्याल की पुस्तक है। अब है दिसंबर 2022 की पुस्तक brave hearts of Bharat vignettes from the India history, इसके लेखक हैं Vikram Sampath. Brave hearts of Bharat के लेखक विक्रम संपत हैं। Forks in the road my days at RBI and beyond, इसके लेखक सी रंगा राजन है। Forks in the road my days at RBI and beyond. Fit and any age air marshal PV Iyer की पुस्तक है fit and any age. Nalanda, Nalanda until we meet again Gautam Bora की पुस्तक है। Nalanda until we meet again ये गौतम बोरा की पुस्तक है। The Indian navy at seventy five at the rate seventy five reimagining the Voyager, इसके लेखक है रंजीत वी राव और Aritra Banerjee. The India Navya, the India Navya at the rate seventy five reimagining the yoga पुस्तक, सॉरी योगा नहीं है, वोग्या है, वोग्या, इसके लेखक है रंजीत वी राय और अरित्रा बनर्जी। नेक्स्ट है a life in the shadows a memoir, A S Dulat की पुस्तक है a life in the shadows a memoir. Next है the Chipko movement a people's history, Shekhar Pathak की पुस्तक है द चिपको मोमेंट।
नवंबर 2022 की पुस्तक है the light we carry overcoming in uncertain times, Michelle Obama की पुस्तक है। Winning the inner battle, winning the inner battle के लेखक शेन वाटसन है। Delhi university celebrating hundred year glorious year, ये हरदीप सिंह पुरी की रचना है। After, after Tiananmen the rise of China, Vijay Gokhale की रचना है। After Tiananmen the rise of China, Vijay Gokhale की रचना है। अक्टूबर 2022, अक्टूबर 2022 की पुस्तक है from dependence to self reliance, Bimal Jalan की रचना है, बिमल जलान की। The last heroes P Sainathan की रचना है, पी साईनाथन की। नेक्स्ट है September 2022 में, September 2022 की जो पुस्तक है उसमें है Rajneesh, Rajneesh Maitri's life lesson from one of India's most loved superstar, PC Bala Subramaniam की रचना है। उसके बाद है the hero of Tiger Hill autobiography of a Paramvir, ये कप्तान योगेंद्र सिंह यादव की पुस्तक है, कप्तान योगेंद्र सिंह यादव की पुस्तक है the hero of Tiger Hill autobiography of Param, Paramvir. Next है will power the inside story of the incredible, incredible turn, turn round है ना, टर्न, टर्न राउंड लिखा हुआ है, turn round in India women hockey, ये सोन मारिन की पुस्तक है, सोन मारिन की। Will power the India story of the incredible turn round in India women hockey के लेखक है सोन मारिन। दैट मीन्स कि आपका जो यहाँ पे करंट अफेयर था वो फाइनली कंप्लीट हो गया है। अब इसका बच चुका है राष्ट्रीय घटनाक्रम और अंतर्राष्ट्रीय घटनाक्रम, साइंस, साथ में इसमें जो साइंस टेक्नोलॉजी से संबंधित वन लाइनर होगा उसे हम पार्ट टू में देखेंगे। और इस बुक का जो bihar special है उसे हम भी पार्ट वन में कोशिश करेंगे कि इसे कंप्लीट करवा दें, मतलब एक ही पार्ट में पूरे bihar special को। तो होप सो कि आप सभी को हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा। चैनल पे जो लोग नए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।